आप साथ आपके में हुआ पितार रहा है सोशल मीडिया पर मशूर यूट्यूबर एलविश शाद और नौइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापों के जहर की कथित खरीद फरोख्त मामला है पुछताच में उसने आरोप भी कबूल कर लिये है और यह बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रेपार्टी वे मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी वे सापों के जहर के सप्लाई करता था अब उली केई निसा धिकारी दीफलाए ए प्रियाना बने कदे रांगे नावताए ए अजी ने दिखे जे अब आम बिसाड़ा वही कर्दार या परकी पाइं आइ शिरी भाहे शुदाने दॉड़ाने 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 कदी चाहे एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोबराज है पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला सच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लानी से पहले नौईडा पुलिस ने इसी एल्विश यादव के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नौईडा पुलिस के लिए दूर की कौड़ी बने हुए था तभी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुद्धनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादव से NDPS मामले में पूछताच की और अगर सूतरों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रग दिया सूतरों का यहां तक कहना है कि जिन इल्विश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में साम्प और साम्पों का जहर मंगवाता था अल्विश यादव ने पूछताच में खबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला अल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस OTT विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके पाँच लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुलासा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है एल्विश यादो को रविवार को नौईडा पुलिस ने पूच साच के लिए बलाया था де पूच साच के दौरान जो कुछ एल्विश ने खबोल किया उसके बाद ही पुलिस ने उसे गिरफतार कर कोड के सामने पेश कर दिया कोट ने बिना देरी किये एल्विश को 14 दिनों की न्याई खिरासत में भेज दिया नोईडा पुलिस ने एल्विश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोग से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अर्विंद ओजहा, नोईडा आज था एल्विश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया अर्वियों के साथ उनका संपर्ख था और उनसे जान पैचान भी थी आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफे जूते पहने यही एल्विश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोईडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे है इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आखे रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह वही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई के आगे कोई मोल सकता है क्या एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चहर जबसे ये मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरिये शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे अलविश श्यादव का जिक्र सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली एंसियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीरजादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉलोवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तसकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा नाम इल्विश यादो की मुश्किल अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक एल्विश यादो ने पूश्ताच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है मामला बहुत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पढ़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर इल्विश यादव का खास आदमी बताया बलकि इल्विश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तयार हो गया अपने पूरी फैमिली में ने सुना किसी का नाम ना राहूल के नाम से कौन है जो फसा रहा है अगर आप कह रहे हैं कि फात्री की बहुत बड़ी साजिस है जो अल्विश यादव को और हमारी फैमिली को गरीब आदमी हम सफेरा वज़ी से कहानी में एक ट्विस तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे PFA कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सापों को लेकर बलकि 20 एमेल स्नैक वेनम यानि सापों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिल्ली एंसियार में सापों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो गरीब खेल का खुलास अर्विंद ओजह, नौइडा, आज था जो पांच लोग गिरिफतार किये गए थे नौमबर में और उनके पास से 20 एमेल जो साप का जहर बरामद हुआ था और 9 प्रतिबंधित साप बरामद हुए थे उस मामले में FIR दर्च की गई थी, FIR में अलविश का नाम था जो 20 एमेल जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुश्टी हुई कि जो बरामद जहर था वो कोबरा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका FIR में नाम था साथी साथ CDR डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरफतार हुए इसमें जो बड़ी बात यह है क्योंकि इसमें NDPS Act की धाराये भी एड की गई है और काफी संगीन अलग अलग NDPS की धाराये जोड़ी गई है जैसे 27A ये सबसे संगीन धाराये 27A का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रक्स की खरीद फरोक्त में शामिलों फिनांस करता हो और इस असानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लाबा 29 NDPS Act 27 NDPS Act ये तमाम अलग अलग धाराये लगाई गई है और उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में भेजा गया है सूतर ये बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे हुए थे उनसे एलविश यादो की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका ये स्टैबलिश्ट होना साइंटिफिक तोर पर की वो एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था इसलिए इसमें NDPS Act जोडा गया तमाम एविडेंस कलेक किये गया और तब एलविश यादो को गिरफतार किया गया तो यानि यह माना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एलविश ही थे या सिर्फ एलविश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिर्म का कौन कहा जा सकता है वो ज़रा बताईए और आगे आपके र साराएं लगाई हैं नोडा पुलिस में देखे वाइल लाइफ एक्ट का एक जारा तो लगी है क्योंकि भाई प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताया है कि जो दिली के अलग-अलग फार्मा उसमें रेव पार्टी होती थ लेकर जाते थे एलविश मंगवाता था इसलिए इसमें 27A एलविश यादो पर लगाए गया अब 27A का मतलब ही होता है कि ड्रग की खरीद फरोक करना ड्रग की खरीद फरोक के लिए फिनेंस करना पैसे देना फैनेंस करना बकायदा ये गंभीर स्प्रेणी में आता है 29 NDPS Act लगाया गया है यानि कॉंस्प्रेसी ड्रग के किसी मामले में साजिस करना तो 29 NDPS Act 27 A NDPS Act तो इस तरह की कई धाराएं लगाई हैं जिससे ये कम से कम नोड़ा पुलिस का दावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीत फरोग फैनेंसिंग ये तमाम चीज़े तो मोरा बिलकुल एलवी शादो को नहीं कहा जा सकता है सूत्रधार जरूर एलवी शादो को कहा जा सकता है और ये तमाम जो कडिया है वो नोड़ा पुलिस जोड़ रही है नोड़ा पुलिस का कहना है कि और भी टीपियस एक लगा दिया एक सक्स पर तब नोडा पुलिस ने वो लैब की जो टेस्ट रिपोर्ट है वो भेजी और बताया कोट को कि जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी श्यादो की कनेक्टिविटी हमने स्टेबलिस्ट किये लगातार वो संपर्क में थे न उनने जहर रिकवर किया था वह वाकई में जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था तो इस आधार पर घिरफतारी हुए और यह सब कुछ सुनने के बाद फिर जज ने 14 दिन की नियाई खिरासत में एल्विश को भेज दिया है अब 14 दिन तक जो नोड़ पुलिस हा उसके पास ग्राउंड है अगर कुछ और एविदेंस मिलते हैं जरूरी पड़ा एल्विश यादो से पूछ ताज करने के लिए तो पूछ ताज करने के लिए कोट मूव कर सकती है और पुलिस कस्टडी ले सकती है वहीं एल्विश यादो के लिए विकर है क्योंकि अलग अलग कई धाराएं लगाई गई है उसके अलावा एक्ट भी लगाया गया है तो अलविश से भी बड़े नाम इस पूरे रैकित में सामने आ को चुन और बढ़े नामों के खुलाशा हो सकते हैं कुछ और बड़े गिरफ्तारिया ओसकती है तो कि नहीं तो अपका वाजीब सवाल है और आपने सही कहा जो सूठ रहो बताते हैं कि कुछ और यूट्यवर वार रेडॉर पर है पिछाबी सिंगर है वह रेडepende है उससे भी पूश्टाच हो सकती है जो जो लोग रेव पार्टी में शामिल होते थे एलविश के और एलविश ने भी कुछ नामों का खुलासा किया है उनसे आने वाले दिनों में पूश्टाच हो सकती है बहुत मुम्किन है उन पर शिकंजा कसा जा सकता है अर्विन जिस Чтобы मोरे पर शर्णा कि मली कोप अबने गुरां उसने अगर अपने गुनाह को ख्बूल किया है तो कॉर्ट में उसका केज सी होता है टब होता है आकी कि की रहा कितने मुश्किल हो सकती सजा या चुर्माना क्या हो सकता आगे इर आ लो आडोष के लिए नहीं देखिए अभी तो जो पुलिस है वो सबसे पहले चाशिट फाइल करेगी पूरी इनिवेस्टिगेशन करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट करके चाशिट दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तै करेगी वो दोसी है या नहीं दोसी है नमबर ए वाइल्ड एनिमल एक्ट वह लगाए गया है दूसरी तरह ड्रक के इस्तमाल का ड्रक की खरीद फरोक्त का सेक्षन और अलग अलग धाराय लगाई गया दो अलग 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 सेक्षन आई-पी-स के सेक्षन लगाया तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकते यह अलविश को अभ राव साहब कहते हैं फेमस हर्याडवी गीत राव साहब पर एलविश की लाखो रील सोशल मीडिया पर मौझूद है एलविश यादो का एक सामान परिवार का वो लड़का है लेकिन आज वो सोशल मीडिया से प्रिसिद्धी पाकर करोडों रुपए की गाड़ियों और घर में रहता है सोशल मीडिया की सरीए वो सेलिबिर्टी बन गया लेकिन एलविश का सोशल मीडिया पर जो कॉंटेंट है उन नई पीडी को मारपीट दबंग गई के अलावा कुछ और नहीं सिखाता है एलविश यादो का एक फेमस डैलोग है जो यवाओं के बीच काफी लोग प्रिय है एलविश यादो अपनी अधिकान स्रील में कहता नजर आता है कि सिस्टम के नीचे ये सिस्टम एलविश का है एलविश दावा करता है कि उसकी ताकत युवा है और उसकी एक आवाज पर लाखोर नौजवान सडक पर उतर जाते है बच्पन से जवानी की दहलीज पर पहुचे युवाओं का गुट बनाकर एलविश यादो अपनी इमिज एक भाई के तोर पर समझता है एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किलें एलविश पर एंडीपीएस एक्ट की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एलविश यादो की अब मुश्किलें इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताये गया है कि एलविश यादो ऐसी रेव पार्टीज के रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौइडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुठाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहत की गई आईए देखते हैं लविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नडी पियस के सेक्शन 8 बाई 20 के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गाजा या गाजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 नडी पियस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना नडी पियस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ति के जरिये नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना Section 30 NDPS के मताबिक financing या consumption के लिए plan बनाना पूच्टाच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पांच तक पहुँचने में खाम्याब अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो जरा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने ही फैंस के बूते ये मनजिल हासिन की दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाव के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस लाग से ज्यादा फॉल्वर्स है एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गाडियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट है वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अरविंद उसा, नोईडा आज स्था विए बन एक दे रांग नावत आए अजीने तिखे जे अभाम में साथा वही दनार या परकी पाई दाई स्रीवाहे श्वाणने वाई रखे कभी जाहे एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जहर पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला सच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल की इस दर्वाजे तक लानी से पहले नोईडा पुलिस ने इसी एल्विश यादो के सीने में छिपे उस राज को भी गलबाया है जो अभी तक नोईडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए था तभी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुद्धनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादो से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्विश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में साम्प और साम्पों का जहर मंगवाता था एल्विश यादव ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी वीनर एलविश श्यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एलविश श्यादो को 14 दिन की नयाई खिरासत में जेल भेज दिया है एलविश श्यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एलविश श्यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है अलविश श्यादो को रविवार को नोएडा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था और पूछ साच के दौरान जो कुछ अलविश ने खबूल किया उसके बाद ही पुलिस ने उसे गिरफतार कर कोट के सामने पेश कर दिया कोट ने बिना देरी किये एलविश को 14 दिनों की न्याईक हिरासत में भेज दिया नोईडा पुलिस ने एलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोख से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा, नोईडा, आज तक आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोईडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आँके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश यादव का हाथ थाम रखा है यह भही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए देर रात की रेव पार्टी, रेव पार्टी में सांपो का जहर, जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे यह मामला सामने आया है, जबसे सोशल मीडिया के जरिये शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अन्सियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तसकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा नाम मामला बेहत संगीन था पी एफे ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर पी एफे की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एल्विश यादव का खास आदमी बताया बलकि एल्विश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेफ पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तैयार हो गया अपने पूरी फैमिली में ने सुना किसी का नाम ना राहूल के नाम से कौन है जो फसा रहा है अगर आप कह रहे हैं कि फसी की बहुत बड़ी साजिस है जो अल्विश यादव को और हमारी फैमिली को गरीब आदमी हम सर सपेरा वज़ी से एंजियो सो ही है एंजियो की है औ कहानी में एक ट्विस्ट तब आया जब एजिन्ट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफ़े कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजिन्ट ना सिर्फ एक साथ अलग अलग किस्म के नौ सांपों को लेकर बलकि 20 एमिल स्नैक वेनम यानि सांपों के जहर के साथ भी अर्विंद ओजह, नौइडा आज था एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर NDPS Act की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफुलेंसर एलविश यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एलविश यादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नॉइडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुटाएं तभी तो सारी कारवाई एलविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नॉइडा पुलिस ने जैपूर के लेब में जो बरामत सांप का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा लैब की टेस्ट रिपोर्ट नॉइडा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पुष्टी हुई कि जो बरामत सांप का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नॉइडा पुलिस हरकत में आई एल्विश यादो को एक बार फिर नोटिस भेज़ कर पूछ ताच के लिए बुलाए गया पूछ ताच में एल्विश यादो सही ओब नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एल्विश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एल्विश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एल्विश यादो अंतिम पांच तक पहुचने में खामयाब है अगर आपके जहन में एल्विश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई अरे एल्विश भाई क्या ये कोई मोल सकता है क्या ये एल्विश यादव का चलवा गुरुगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एल्विश यादव के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एल्विश ने अपने ही फैंस के बूते ये मन्जिल हासिन की दरसल एल्विश यादव फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एल्विश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एल्विश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एल्विश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एल्विश के 1.30 लाग से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एल्विश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गाडियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोड़ों में है अर्विंद उसा, नॉइडा आज सा एक तरफ हाधिरात यूट्यूवर एल्विश यादव की खामोशी से नॉइडा पुलिस के सामने हाधिरी और दूसरी तरफ अलग अलग डिब्बों में बंद एक से बढ़कर एक जहरीले सांपों को मिलती है आज़ादी ये एक ही सिक्के के दो पहलू हैं जो अलग अलग वक्त में सामने आए लेकिन जब भी ये सामने आए संसनी फैला गए इन दो तस्वीरों का एक दूसरे से बड़ा ही अजीब मगर बहुत दिल्चस्प रिष्टा है एल्विश यादव को जिस इल्जाम में नॉइडा पुलिस के सामने हाधिरी लगानी पड़ी उस इल्जाम के जड़ में ये बेजुबान है इल्विश पर रेव पाटी कर उनमें सामपों के साथ तस्वीरे खिचवाने और सामपों के जहर का नशे के लिए इस्तेमाल करने का संगीन और चौकाने वाला इल्जाम है और फिलहाल नोईडा पुलिस इल्विश पर लगे इन ही इल्जामों के इर्दगिर्द मामले की तफ्तीश कर रही बिग बॉस OTT के विजेता रहे इल्विश के खिलाफ इस सिल्सले में नोईडा के सेक्टर 20 थाने में तीन नवंबर को तब एक F.I.R. धर्च की गई थी जब जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एक गेर सरकारी संस्ताप पीपल्स फॉर एनिमल यानि P.F.A. ने बखायदा एक लिखित शिकायत दी अपने शिकायत में P.F.A. ने बताया कि किस तरह एल्विश के इशारे पर नोईडा समेत दिली इंसियार में कई जगों पर रेव पार्टीज में सांपों का इस्तेमाल हो रहा है इसी दोरान P.F.A. ने अलग-अलग दुरला परजाती के नो सांपों को और उनके बीस मीली लीटर जहर के साथ पांच सपेरों को गिरफतार भी करवाया था सबूत के तोर पर पुलिस को कुछ ऐसे ओडियो और वीडियोज, क्लिप्स मिले जिनमें एक सपेरा एलविश के लिए सांप लेकर जाने की बात कबूल कर रहा था हलाकि एलविश ने उस वक्त एक वीडियो जारी करके इल्जामों से इंकार कर दिया था लेकिन उस वात को चार महीने गुजर जाने के बाद अब गौतम बुधनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एलविश यादव से एंडी पीएस मामले में पूछताच की नोईडा पुलिस ने एलविश यादव पर 29 एंडी पीएस एक्ट लगाया है जब कोई ड्रक्स से जुड़ी साजिश में शामिल हूँ इस एक्ट में आसानी से जमानत नहीं मिलती एलविश यादव को गिरफतार कर लिया गिरफतारी के दोरान पुलिस कष्टडी में एलविश यादव कभी मुस्कुराता तो कभी अदालत में रोता हुआ नजर आया हाला कि उसे बाद में अदालत में पेश किया गया जहां से अदालत ने उसे 14 दिन की न्याई खिरासत में भेज दिया जेल जाते वक्त भी एल्विस का हाव भाव कुछ अलग साही दिख रहा था मानो वो नर्वस हो अपने का ते रांगे नाम अचा यहाए अजी दिखेगे अभाम इसका अधितडारीया परखी पार्खी भाव में अचारीवा हे स्वायाने का इन अचेका दीचाह आए है कई में उसका है एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेव पार्टी में मंगवाया कोबरा जहर पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला सच बिग बॉस के घर से जीत की ट्रोफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादो एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल की इस दरवाजे तक लानी से पहले नोईडा पुलिस ने इसी एल्विश यादो के सीने में छिपे उस राज को भी वलबाया है जो अभी तक नोईडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए था तबी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुधनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादो से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्विश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में साम्प और साम्पों का जहर मंगवाता था एल्विश यादव ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी वीनर एलविश श्यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोट में पेस किया गया जहां अदालत ने एलविश श्यादो को 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है एलविश श्यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दें कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एलविश श्यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है अलविश श्यादो को रविवार को नोएडा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था और पूछ साच के दौरान जो कुछ अलविश ने खबूल किया उसके बाद ही पुलिस ने उसे गिरफतार कर कोट के सामने पेश कर दिया कोट ने बिना देरी किये एलविश को 14 दिनों की न्याईक हिरासत में भेज दिया नोईडा पुलिस ने एलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोख से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा, नोईडा, आज तर आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश यादव है, जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोईडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आखें रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह वही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे यह मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरिये शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली एंसियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती है जहां अमीर्जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते है पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तसकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा नाम इल्विश यादो की मुस्किले अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक एल्विश यादो ने पूछताच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा प्लिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दें कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहत संगीन था पी एफे ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग उपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर पी एफे की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एल्विश यादव का खास आदमी बताया बलकि एल्विश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेफ पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तयार हो गया कहानी में एक ट्विस तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफए कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सांपों को लेकर बलकि 20 एमेल स्नैक वेनम यानि सांपों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिली एंसियार में सांपों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो गरीब खेल का खुलासा हुआ एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर एंडीपियस एक्ट की गंभीर धराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस ओटी टी विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एलविश यादो की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एलविश यादो ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है नवसकार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मैं हूँ अरपितार है और यह बताया कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रेव पार्टी में मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी में साप और सापों के जहर के सप्लाई करता था अपूरी कैने साथी का रिंदी फलाए प्रियाना बने कदे रांगे जावत आए अजी ने किदे आप आम विसाड़ा वही कंदार या परकी पार्टी में भाए श्वाराने दॉए रखे कदी चाहाए एल्विश यादो का बड़ा खबूलना मत रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जैर पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश कुछ कहना है चाहिए है एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला सच बिग बॉस के घर से जीत की ट्रौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दरवाजे तक लाने से पहले नोईडा पुलिस ने इसी एलविश यादो के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नोईडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तभी तो एलविश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुदनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एलविश यादो से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एलविश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इलविश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था एलविश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एलविश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है एल्विश यादो को रविवार को नोड़ा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था पंजिकरत इभ्योग के क्रम में हमारे द्वारा 160 CRPC के नोटिस के अधर को बुलाया गया था विशने के दवरान यह आरो प्रमारी पाये जाने पर हमारे द्वारा मानने ने लेक्समस ट्रस्त लिए जाए नोड़ा पुलिस ने अलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोग से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस Act में आसानी से जमारत नहीं मिलती अर्विंद ओजहा नोड़ा आज ता अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया आरोपियों के साथ उनका संपर्क था और उनसे जान पैचान भी थी नोड़ा पुलिस ने एलविश को 17 मार्च की शाम को गरफतार किया कुछ माईने पहले उसे एक रेव पार्टी में देखा गया था जहां वो अपने दोस्तों के साथ कतित रूप से दुरलब सापों को गले में डाल कर डांस पार्टी कर रहा था आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफे जूते पहने यही एलविश शैदव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोएडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आँके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश यादव का हाथ थाम रखा है यह वही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई के आगे कोई मोल सकता है क्या एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चहरे जब से ये मामला सामने आया है जब से सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे अलविश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अंसियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तथकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ाना इल्विश यादो की मुश्किल अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मताबिक इल्विश यादो ने पूच्टाच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोडा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहुत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एलविश यादव का खास आदमी बताया बलकि एलविश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तैयार हो गया काम करते हैं तो हमारे घर में भी होगा, हमारी बस्ती में भी होगा एक बार आप तेकी था कितकोरो जैल चल के हमारे फ़साने के लिए चकर में कहानी में एक ट्विस्ट तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफए कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सांपों को लेकर बलकि बीस एमल स्नेक वेनम यानि सांपों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिल्ली एंसियार में सांपों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो गरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौइडा, आज दा अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं और आगे कितनी मुसीबतें और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगे हैं पुलिस के जो पांच लोग गिरफतार किये थे नौवंबर में और उनके पास से 20 ml जो साब का जहर बरामद हुआ था और 9 प्रतिबंधित साब बरामद हुए थे उस मामले में F.I.R. दज की गई थी, F.I.R. में अलविश का नाम था जो 20 ml जहर बरामद हुआ था उसको नोडा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुष्टी हुई कि जो अबरामद जहर था वो कोब्रा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलवी श्यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका एफ आई यार में नाम था साथी साथ सीडियार डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरफतार हुए थे वो ल्वी श्यादो के संपर्क में थे जिसके बाद ल्वी श्यादो को नोटीस भेजा गया पूच्च के लिफ बुलाए गया जिसमें उसने कुछ बाते एकसेप्ट की और उस ग्राउंड पर ल्विश श्यादो को गिरफतार कर लिया गया इसमें जो बड़ी बात यह है क्योंकि इसमें NDPS Act की धाराये भी एड की गई है और काफी संगीन अलग अलग NDPS की धाराये जोड़ी गई है जैसे 27A यह सबसे संगीन धाराये 27A का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रक्स की खरीद फरोक्त में शामिलों फिनांस करता हो और इसमें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लावा 29 NDPS Act 27 NDPS Act यह तमाम अलग अलग धाराये लगाई गई है और उसे 14 दिन की नयाई खिरासत में भेजा गया है सूतर यह बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे पूछ हो सकती है लेकिन आप जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी श्यादों की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका यह स्टैबलिश्ट होना साइंटिफिक तौर पर की वो एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था इ यानि यह माना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एल्विश ही थे या सिर्फ एल्विश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिल्म का कौन कहा जा सकता है वो जरह बताईए और आगे आपके रहें जबानत मिलना मुश्किल है सजा कितनी आप सकती है नहीं देखें मोहरा तो नहीं कहेंगे सूत्रधारी कहेंगे कम से कम जो धाराएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखें वाइल लाइफ एक का एक जारा तो लगी है क्योंकि बही प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताय है कि जो दिली के अलग-अलग फारमा उसमें रेव पार्टी होती थी एलविश की उसमें बकायदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वह एलविश की पार्टी में साप और सापों का जहर लेकर जाते थे एलविश मंगवाता था इसलिए इसमें 27A एलविश यादो पर लगाए गया और 27A का मतलब ही होता है कि ड्रग की खरीद फरूक्ट के लिए फिनैंस करना पैसे देना फाइनस करना बकायदा ये गंभीर स्रेणी में आता है देखे ड्रग कंज्यूम करना वो एक अलग धारा होती है कि ड्रग का इस्तमाल करना लेकिन इसमें NDS की कई धाराएं एक नहीं कई धाराएं लगाई है 29 NDPS Act लगाया गया है यानि कांस्परेसी ड्रग के किसी मामले में साजिस करना तो 29 NDPS Act 27 NDPS Act 27 A NDPS Act तो इस तरह की कई धाराएं लगाई है जिससे ये कम से कम नोडा पुलिस का दावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीद फरोग, फैनेंसिंग, ये तमाम चीजे तो मोरा बिल्कुल अलवी शादो को नहीं कहा जा सकता है सूत्रधार जरूर अलवी शादो को कहा जा सकता है और ये तमाम जो कडियां है वो नोडा पुलिस, जोड़ रही है, नोडा पुलिस का कहना है कि और भी एविडेंस अभी इस मामले में कलेक्ट किये जा रहा है जब नोडा पुलिस ने अलवी शादो को कोट में पेश किया, तो जज नहीं पूछा कि आपके पास किराग है कि आपने NDPS Act लगा दिया एक सक्स पर तब नोडा पुलिस ने वो लेब की जो टेस्ट रिपोर्ट है वो भेजी और बताया कोट को कि जो पाँच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी शादो की कनेक्टिविटी हमने स्टेबलिस्ट किये, लगातार वो संपर्क में थे नमबर एक, नमबर दो, जो रिकवरी किया था, वो वाकई में जहर है, और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था, तो इस आधार पर घिरफतारी हुए और ये सब कुछ सुनने के बाद फिर जज ने 14 दिन की नियाई खिरासत में एलविश को भेज दिया है, अब 14 दिन तक जो नोडा पुलिस है, उसक कर अभी ये है, कि वो जमानत की अरजी लगाए और बेल के लिए अप्लिकेशन मूव करें, लेकिन फिलहाल एक बात तो ये जरूर कहीं जा सकती है कि बहुत आसानी से भी जमानत मिलने वाली नहीं है, क्योंकि अलग अलग कई धाराएं लगाई गई है, आई पीसी की धारा हो सकता है, कुछ और बड़ी गिरफ्तारियां हो सकती है, नहीं, बिल्कुल आपका वाजीब सवाल ना, आपने सही कहा, जो सूत रहों बताते हैं कि कुछ और यूट्यूबर, वो रडार पर है, एक पंजाबी सिंगर है, वो रडार पर है, उचसे भी पूस्ताच हो सकती है जो जो लोग रेव पार्टी में शामिल होते थे, एल्विश के, और एल्विश ने भी कुछ नामों का खुलासा किया है, उनसे आने वाले जिनों में पूस्ताच हो सकती है, बहुत मुम्किन हैं उन पर शिकंजा कसा जा सकता है अर्विश के इज सबूत हाथ लगे हैं जिसलिकरी करते लिए यह कंपषक आम किस तरह देखते हैं, किस आपाराधी या किसी आरोपी का मानिए जिस पर इस तदो की आरोप लग रहा है उसने अगर अपने गुना को खबूल किया है, तो कोट में उसका केस एजी होता है, चाशिट फाइल करेगी पूरी इन्वेस्टिगेसन करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट करके चाशिट दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तै करेगी वो दोसी है या नहीं दोसी है नमबर एक नमबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी दूसरी तरफ ड्रक के इस्तमाल का ड्रक की खरीक फरोग का सेक्षन अंडी पीएस की अलग अलग धाराये लगाई गई है तो दो अलग अलग सेक्षन आई पीसी के सेक्षन लगाये तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकती है अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत हर्याणवी, गीत, राव साहब पर एलविश की लाखो रील सोशल मीडिया पर मौझूद है एलविश यादो का एक सामान परिवार का वो लड़का है लेकिन आज वो सोशल मीडिया से प्रिसद्धी पाकर करोणों रुपए की गाडियों और घर में रहता है सोशल मीडिया क अपनी अधिकान श्रील में कहता नजर आता है कि सिस्टम के नीचे ये सिस्टम एलविश का है एलविश दावा करता है कि उसकी ताकत युवा है और उसकी एक आवाज पर लाखोर नौजवान सड़क पर उतर जाते हैं बच्पन से जवानी की दहलीज पर पहुचे युवा पाई जाए तभी फायदा है वरना अन्जाम सामने है अलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले अलविश पर एंडी पियस एक्ट की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस ओटी टी विनर और सोशल मीडिया इंफ्लेंसर अलविश यादो की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद अलविश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि अलविश यादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए हैं जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौईडा पुलिस ने इलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुठाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहट की गई आए देखते हैं इलविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई हैं और इन धाराओं का मतलब क्या है नौईडा पुलिस ने जैपूर के लेब में जो बरामत साब का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा लैब की टेस्ट रिपोर्ट नौईडा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पुष्टी हुई कि जो बरामत साब का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नौईडा पुलिस हरकत में आई एलविश यादो को एक बार फिर नोटिस भेज कर पूछ ताच के लिए बुलाए गया पूछ ताच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नौईडा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस ओटीटी के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर अलविश यादो अन्तिम पाच तक पहुचने में खामयाब है अगर आपके जहन में अलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई अरे एलविश भाई क्या आगे कोई बोल सकता है क्या ये एलविश यादव का चलवा गुरुगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दिवानगी एलविश यादव के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाना का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मन्जिल हासिल की दरसल एलविश यादव फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन ब्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस दाख से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उस्था, नौइडा आज साथ नौइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोग्त मामला है ये और उससे उन्हें अरिस्ट किया गया पुष्टाच में उसने आरोप भी कबूल कर लिया है और ये बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टी में मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी में सापो के जहर की सप्लाई करता था एल्विश कुछ कहना था होगे एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोब्रा जैर्ड पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला रेफ पार्टी में मंगवाया कोब्रा जैर् एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की ट्रॉफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नोईडा पुलिस ने इसी एल्विश यादव के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नोईडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तभी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही थे गौतम बुद्धनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादव से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्जामों को एल्विश अभी तक जूटा और फरे बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था एल्विश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौंबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके पांच लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और नौ प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है अल्विश यादो को रविवार को नौएडा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था और पूछ साच के दौरान जो कुछ अल्विश ने खबूल किया उसके बाद ही पुलिस ने उसे गिरफतार कर कोट के सामने पेश कर दिया कूट ने बिना देरी किये एलविश को 14 दिनों की न्याईक हिरासत में भेज दिया नोईडा पुलिस ने एलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रक के खरीद फरोक से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा, नोईडा आज तार अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया अरुपियों के साथ उनका संपर्क था और उनसे जान पैचान भी थी आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोएड़ा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने अलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह भही अलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाए हुए देर रात की रेव पाट रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे ये मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश श्यादव का जिक्र सांपो के इस किसे से जुड़ा तभी से संसनी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अन्सियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती है जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते है पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तथकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा नाम अल्विश यादो की मुस्किले अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक एल्विश यादो ने पूशताच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है मामला बहुत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पढ़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एल्विश यादव का खास आदमी बताया बलकि एल्विश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तैयार हो गया अपने पूरी फैमिली में ने सुना किसी का नाम नारा हूल के नाम से कौन है जो फसा रहा है अगर आप कह रहे हैं कि फसी की बहुत बड़ी साजी से जो अल्विश यादव को और हमारी फैमिली को गरीब आदमी हम सर कहानी में एक ट्विस तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफ़े कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सापों को लेकर बलकि 20 एमेल स्नैक वेनम यानि सापों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिली NCR में सापों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो घरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौएडा, आज ता अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी उस वक्त जुड़ चुके हैं अर्विंद, ये एल्विश यादो जो बुलंदियों के शिकर पर पहुच रहा था आखिरकर कौन-कौन से ऐसे सबूत हाथ लगें जिसके बाद इनकी मुसीबते बढ़ी हैं इनको गिरफतार किया गया है और आगे कितनी मुसीबते और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगें पुलिस के जो पांच लोग गिरफतार किये थे नौमबर में और उनके पास से 20 ML जो साब का जहर बरामद हुआ था और 9 प्रतिबंदित साब बरामद हुए थे उस मामले में FIR दज की गई थी FIR में अलविश का नाम था जो 20 ML जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुष्टी हुई कि जो बरामद जहर था वो कोबरा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका FIR में नाम था साथी साथ CDR डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरफतार हुए इसमें जो बड़ी बात यह है क्योंकि इसमें एंडी पियस एक की धाराये भी एड की गई है और काफी संगीन अलग अलग एंडी पियस की धाराये जोडी गई है जैसे 27 ये सबसे संगीन धाराये 27 एक का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रक्स की खरीद फरोप्त में शामिलों करता हो और इसमें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लावा 29 एंडी पियस एक्ट 27 एंडी पियस एक्ट ये तमाम अलग अलग धाराये लगाई गई है और उसे 14 दिन की नयाई खिरासत में भेजा गया है सूतर ये बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्य और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका ये स्टैबलिश्ट होना साइंटिफिक तौर पर की वह एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया रहा था इसलिए इसमें एंडी पियस एक्ट जोड़ा गया तमाम एविडेंस कलेक्ट किये गया और तब अलविश के फिल्म का कौन कहा जा सकता है वो जरह बताईए और आगे आपके रहें जमानत मिलना मुश्किल है सजा कितनी है कि देखें मोहरा तो नहीं कहेंगे सूत्रधारी कहेंगे कम से कम जो धाराएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखें वाइल लाइफ एक का एक जहरा तो लगी है क्योंकि प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताया है कि ज नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वो एल्विश की पार्टी में साप और सापों का जहर लेकर जाते थे एल्विश मंगवाता था इसलिए इसमें 27A एल्विश यादो पर लगाए गया अब 27A का मतलब ही होता है कि ड्रग की खरी ड्रग का इस्तमाल करना लेकिन इसमें देपियस की कई धराएं गया गया है यानि बहुतिसादी, पर लग्लिवर का कइक्ति मामले साजिस, तो इस तरह की कई धराएं लगाई है, जिस से यह कम्सेकम नोड़ा पुलिस का धावा है कि वो पूरी साजिस में शामिल था ँसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीद फरोग, फैनेंसिंग ये تمाम चीज़ें तो मोरा बिल्कुल एलवी शादो को नहीं कहा जा सकता है सूतरधार जरूर एलवी शादो को कहा जा सकता है और ये तमाम जो कडिया है वो नोडा पुलिस जोड़ी है नोडा पुलिस का कहना है कि और भी एविडेंस अभी इस मामले में कलेक्ट किये जा रहे हैं जब नोडा पुलिस ने लवीश यादो को कोट में पेश किया तो जज ने पूचा कि आपके पास किराग क्या ग्राउंड है कि आपने NDPS Act लगा दिया एक सक्स पर तब नोड़ा पुलिस ने वो लैब की जो टेस्ट रिपोर्ट है वो भेजी और बताया कोट को कि जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे LV स्यागों की कनेक्टिविटी हमने स्टेबलिस्ट किये लगातार वो संपर्क में थे हमने जहर रिकवर किया था वो वाकई में जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था तो इस आधार पर घिरफतारी हुए और ये सब कुछ सुनने के बाद फिर जज ने 14 दिन की नियाई खिरासत में LV को भेज दिया है अब 14 दिन तक जो नोड़ा पुलिस उसके पास ग्राउंड है अगर कुछ और एविडेंस मिलते हैं जरूरी पड़ा एल्विस यादो से पूछ आज करने के लिए तो पूछ आज करने के लिए कोट मूव कर सकती है और पुलिस कस्टडी ले सकती है वहीं एल्विस यादो के लिए विकरप यह है कि वो जमानत क की अरजी लगाए और आप बेल के लिए अप्लिकेशन मूव करें लेकिन फिलहाल एक बात तो यह जरूर कहीं जा सकती है कि बहुत आसानी से भी जमानत मिलने वाली नहीं है क्योंकि अलग कई धाराएं लगाई गई है आई पीसी की धारा लगाई गई है उसके अलावा एं सकती है नहीं बिल्कुल आपका वाजीब सवाल ना आपने सही कहा जो सूत रहों बताते हैं कि कुछ और यूट्यूबर वो रडार पर है एक पंजाबी सिंगर है वो रडार पर है उससे भी पूस्ताच हो सकती है जो जो लोग रेव पार्टी में शामिल होते थे एल्विश आप जिस तरह से सबूत हाथ लगे हैं जिस अलविश का प्पूल नामा भी सामने आ चुका है यह कबूल नामा आप किस तरह देखते हैं किसी अरोपी का मानिये जिस पर अगर अपने गुनाह को खबूल किया है तो कोर्ट में उसका केस एजी होता है टफ होता है एल्विश करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट करके चाशिड दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तय करेगी वह दोसी है या नहीं दोसी है नमबर एक नमबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी बहुत आसानी से जमानत मिलने वाली नहीं है कोट के चक् की अलग अलग धाराय लगाई गई है तो दो अलग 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 सेक्षण आई पीसी के से लगाए गया तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकती है अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अर्विन तमाम जानकारे के लिए तो या तो सोशल मीडिया पर मौजूद है एलविश्यादो का एक सामान परिवार का वो लड़का है लेकिन आज हो सोशल मीडिया से प्रिसिद्धी पाकर कρωणों रुपए की गाड़ियों और घर में रहता है जोसिल मीडिया की सरही है वो सेस्टम के नीचे सिस्टम् — का है यह सिस्टम् — का है एलव पर लाखोर नौजवान सड़क पर उतर जाते हैं बच्पन से जवानी की दहलीज पर पहुचे युवाओं का गुड बनाकर एलविश यादव अपनी इमिज एक भाई के तौर पर समझता है लेकिन आज एलविश समझ गया होगा कि देश में कानून पुलिस प्रशासन से एलविश यादव की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर एंड़ी पियस एक्ट की गंभीर धराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरोग बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एलविश यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताये गया है कि एलविश यादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नॉइडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुठाएं तभी तो सारी कारवाई NDPS Act के तहत की गई आए देखते हैं लविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है NDPS के सेक्षन 8 by 20 के मताबिक किसी व्यक्ती के पास से गांजा या गांजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है इसमें इस बात की बुश्टी हुई कि जो बरामत साब का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा लैब की टेस्ट रिपोर्ट नोडा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पुष्टी हुई कि जो बरामत साप का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नोडा पुलिस हरकत में आई अलविश यादो को एक बार फिर नोटीस भेज कर पूश्टाच के लिए बुलाए गया पूछताच में एल्विश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एल्विश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एल्विश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एल्विश यादो अंतिम पाच तक पहुँचने में खामयाब है अगर आपके जहन में एल्विश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एल्विश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एल्विश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एल्विश ने अपने ही फैंस के बूते ये मन्जिल हासिल की दरसल एल्विश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकपरियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एल्विश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एल्विश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल है जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एल्विश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन ब्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एल्विश के एक करोड तीस दाख से ज्यादा फॉल्वर्स है एल्विश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट है वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उस्था, नॉइडा आज था नॉसकार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मैं हूँ अर्पिता रहा सोशल मीडिया पर मशूर यूट्यूबर एल्विश शाद और नॉइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोग्त मामला है ये और उससे उन्हें अर्स्ट किया गया पुछताच में उसे आरोप भी कबूल कर ली है और ये बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टी में मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी में सापो के जहर के सप्लाई करता था एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जहर पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नौएडा पुलिस ने इसी एल्विश यादव के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नौएडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तबी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुतनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादव से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्जामों को एल्विश अभी तक जूटा और फरे बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था एल्विश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौंबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके पांच लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और नौ प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है अल्विश यादो को रविवार को नौएडा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था और पूछ साच के दौरान जो कुछ अल्विश ने खबूल किया उसके बाद ही पुलिस ने उसे गिरफतार कर कोट के सामने पेश कर दिया कूट ने बिना देरी किये एलविश को 14 दिनों की न्याईक हिरासत में भेज दिया नोईडा पुलिस ने एलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रक के खरीद फरोक से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा, नोईडा आज तार अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया अरवियों के साथ उनका संपर्ख था और उनसे जान पैचान भी थी आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोईडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश यहादव का हाथ थाम रखा है यह वही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए है देर रात की रेव पार्ट रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे ये मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश श्यादव का जिक्र सांपो के इस किसे से जुड़ा तभी से संसनी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अन्सियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती है जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते है पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तथकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा नाम अलविश यादो की मुस्किले अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक एलविश यादो ने पूशताच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है मामला बहुत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पढ़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एल्विश यादव का खास आदमी बताया बलकि एल्विश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तैयार हो गया अपने पूरी फैमिली में ने सुना किसी का नाम ना राहूल के नाम से कौन है जो फसा रहा है अगर आप कह रहे हैं कि फाताइब की बहुत बढ़ी साजी से जो अल्विश यादव को और हमारी फैमिली को गरीब आदमी हम सर कहानी में एक ट्विस तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफ़े कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सापों को लेकर बलकि 20 एमेल स्नैक वेनम यानि सापों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिली एंसियार में सापों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो घरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौएडा, आजस्ता अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी उस वक्त जुड़ चुके हैं अर्विंद, ये अलविश यादो जो बुलंदियों के शिकर पर पहुच रहा था आखिरकर कौन-कौन से ऐसे सबूत हाथ लगें जिसके बाद इनकी मुसीबते बढ़ी हैं इनको गिरफतार किया गया है और आगे कितनी मुसीबते और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगें पुलिस के जो पांच लोग गिरफतार किये थे नौमबर में और उनके पास से 20 ML जो साब का जहर बरामद हुआ था और 9 प्रतिबंदित साब बरामद हुए थे उस मामले में F.I.R. दर्च की गई थी F.I.R. में अलविश का नाम था जो 20 ML जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुष्टी हुई कि जो बरामद जहर था वो कोबरा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका F.I.R. में नाम था साथी साथ C.D.R. डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरफ प्तार कर लिया गया इसमें जो बड़ी बात यह है क्योंकि इसमें की धाराये भी एड की गई है और काफी संगीन अलग-अलग फिसी धाराये जोड़ी गई है जैसए 27 यह सबसे संगीन धाराये 27 ए का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रुच्स की खरीद फरोक्त में शामिलों फिनांस करता हो और इसमें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लावा 29 NDPS Act 27 NDPS Act ये तमाम अलग-अलग धाराएं लगाई गई है और उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में भेजा गया है सूतर ये बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे पूछ ताच हो सकती है लेकिन जो पांच आरोपी गिरतार हुए थे उनसे लवी शादो की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका ये साइन्टिफिक तौर पर कि वो एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था इसलिए इसमें ंडिपियस एक्ट जोड़ा गया तमाम एविडेंस कलेक्ट किये गया और तब एल्विश यादों को गिरपतार किया गया तो यानि यह माना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एल्विश ही थे या सिर्फ एल्विश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिल्म का कौन कहा जा सकता है वो जड़ा बताईए और आगे आपके रहें जमानत मिलना मुश्किल है सजा कितनी है सकती है नहीं देखे मोहरा तो नहीं कहेंगे सूत्रधारी कहेंगे कम से कम जो धाराएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखे वाइल लाइफ एक का एक जारा तो लगी है क्योंकि बही प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताया है कि जो दिलीक के अलग-अलग फारमाउस में रेव पार्टी होती थी एलविश की उसमें बकायदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वो एलविश की पार्टी में साप और सापों का ज जहर लेकर जाते थे एलविश मंगवाता था इसलिए इसमें 27A एलविश यादो पर लगाये गया और 27A का मतलब ही होता है कि ड्रक की खरीद फरोक्त के लिए फिनैंस करना पैसे देना फाइनस करना वकायदा ये गंभीर स्रेणी में आता है देखें ड्रक कंजियूम करना वो एक अलग धारा होती है कि ड्रक का इस्तमाल करना लेकिन इसमें एंडीपियस की कई धाराएं एक नहीं कई धाराये लगाई है तो इस तरह की कई धाराएं लगाई है जिससे ये कम सिकम नोडा पुलिस का धावा है एक पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा ज़ो ड्रक का इस्तमाल करता था ड्रक की खरीद फरोध, फैनेंसिंग ये तमाम चीज़े तो मोरा बिलकुल एलवी सादो को नहीं कहा जा सकता है सूत्रधार जरूर एलवी सादो को कहा जा सकता है और यjuna प्लिस किया है है कि आपने एक सक्स पर तब नोड़ा पुलिस ने वो लैब की जो टेस्ट रिपोर्ट है वो भेजी और बताया कोट को कि जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी स्यादों की कनेक्टिविटी हमने स्टेबलिस्ट किये लगातार वो संपर्क में थे नंबर एक नंबर दो जो रिकवरी हुई थी 20 ml जो जहर की उसको हमने जैपूर के फॉरंसिक टेस्ट लेब में भेजा उसकी टेस्ट लेब रिपोर्ट आई है और उसमें ये स्टेबलिस्ट हो गया है क जो हमने जहर रिकवर किया था वो वाकई में जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था तो इस आधार पर घिरपतारी हुई और ये सब कुछ सुनने के बाद फिर जज ने 14 दिन की नियाई खिरासत में एल्विश को भेज दिया है अब 14 दिन तक जो नोड श्यादो के लिए विकर पविये हैं कि वो जमानत की अरजी लगाए और बेल के लिए अप्लिकेशन मूव करें लेकिन फिलहाल एक बात तो यह जरूर कहीं जा सकती है कि बहुत आसानी से भी जमानत मिलने वाली नहीं है क्योंकि अलग अलग कई धाराएं लगाई गई है आ अब बड़े नामों का खुलासा हो सकता है कुछ और बड़ी गिरफ्तारियां हो सकती है ने बिल्कुल आपका वाजीब सवाल ना आपने सही कहा जो सूत रहों बताते हैं कि कुछ और यूट्यूबर वह रडार पर है एक पंजाबी सिंगर है वह रडार पर है उससे भी अर्विंद आब जिस तरह से सबूत हाथ लगे है जिस अलविश का खभूल नामा भी सामने आच्चुका है यह कभूल नामा आप किस तरह देखते हैं किसी आप राधि या किसी आरपी का मानिये जिस पर इस तरह के आरोप लग रहे हैं उसमें अगर अपने गुना को से पहले चाशिट करेगी पूरी इन्वेस्टिगेशन करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट करके चाशिट दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तै करेगी वह दोसी है या नहीं दोसी है नमबर एक नमबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी ब उस्तमाल का ड्रग की खरीग फरोग का सेक्षन एंडी पीएस की अलग-अलग धाराय लगाई गई है तो दो अलग-अलग सेक्षन आई-पी-स के सेक्षन लगाएगे तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकती है अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत बहुत शुक्र पर मौजूद है एलविष आदोका एक सामान परिवार का वो लड़का है लेकिन आज हो सोचल मीढिए से प्रिसिद्धी पाकर करोणों रुपय की गाड़ियों और घर में रहता है वो सचल मीढिया की सरीए वो सेलिब्लीटी बन गया लेकिन एलविष का सोचल मीढिया पर पर लाखोर नौजवान सडक पर उतर जाते हैं बच्पन से जवानी की दहलीज पर पहुचे युवाओं का गुड बना कर एलविश यादो अपनी इमेज एक भाई के तौर पर समझता है लेकिन आज एलविश समझ गया होगा कि देश में कानून पुलिस प्रशासन से बड़ा कोई सिस्टम नहीं है कानून के दाइरे में रहकर ही लोग प्रियता पाई जाए तब ही फायदा है वरना अंजाम सामने है बस एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर N.D.P.S. Act की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस, O.T.T. विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एलविश यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एलविश यादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साम और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौइडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुठाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहट की गई आईए देखते हैं लविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नडी पियस के सेक्शन एट बाई ट्वेंटी के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गांजा या गांजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 नडी पियस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना नडी पियस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ति के जरिये नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सेक्शन 30 NDPS के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान बनाना पूछ ताच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पाच तक पहुँचने में खाम्याब है अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो जरा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने ही फैंस के बूते ये मनजिल हासिल की दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकपरियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल हैं जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोर 30 दाख से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोरों में है अर्विंद उस्था, नॉइडा आज सब्सक्राइबर नॉइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोग्त मामला है ये और उससे उन्हें अरिस्ट किया गया उससे आरोप भी कबूल कर लिए है और ये बताए कि पार्टि में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टि वे मिल चुका था उसपर आरोप था कि वो पार्टि वे में साप और सापो के जहर के सप्लाई करता था एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जह पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादो एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नौएडा पुलिस ने इसी एल्विश यादो के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नौएडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तभी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही थे गौतम बुद्धनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादो से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्जामों को एल्विश अभी तक जूटा और फरे बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था एल्विश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है एल्विश यादो को रविवार को नोड़ा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था व्योग पंजिकरित था पंजिकरित व्योग के करम में हमारे द्वारा 168 CRPC के नोटिस के अधर तो बुलाया गया था व्योग इचना के दवरान यह आरो प्रमारी पाये जाने पर हमारे द्वारा मानने ने लेक्समस ट्रस्त लिए जाए जाए 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोख से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस Act में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा, नोएडा आज तार अलविशादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया आरोपियों के साथ उनका संपर्ख था और उनसे जान पैचान भी थी नोएडा पुलिस ने एलविश को 17 मार्च की शाम को गरफतार किया कुछ माई ने पहले उसे एक रेव पार्टी में देखा गया था जहां वो अपने दोस्तों के साथ कथे तूप से दुड़लब सापो को गले में डाल कर डांस पार्टी कर रहा था आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश शैदव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोईडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह भही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई क्या यह कोई मोल सकता है क्या एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे यह मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अंसियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तज़करी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा ना इल्विश यादो की मुश्किले अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक इल्विश यादो ने पूच्टाच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एलविश यादव का खास आदमी बताया बलकि एलविश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तयार हो गया काम करते हैं तो हमारे घर में भी होगा, हमारी बस्ती में भी होगा एक बार आप तेकी था कितकोरो जैल चल के हमारे फ़साने के लिए चकर में कहानी में एक ट्विस्ट तब आया और यहीं से दिली एंसियार में सांपों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो घरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौइडा, आज दा अर्विंद ओजह, हमारे सयोगी उस वक्त जुड़ चुके हैं अर्विंद, यह अलविश यादो जो बुलंदियों के शिकर पर पहुच रहा था आखिरकर कौन-कौन से ऐसे सबूत हाथ लगें जिसके बाद इनकी मुसीबतें बढ़ी हैं, इनको गिरफतार किया गया है और आगे कितनी मुसीबतें और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगें पुलिस के जो पाँच लोग गिरफतार किये थे नॉवंबर में और उनके पास से 20 ml जो साब का जहर बरामद हुआ था और नौ प्रतिबंधित साब बरामद हुए थे उस मामले में फाई आर दज की गई थी फाई आर में अलविश का नाम था जो 20 ml जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुष्टी हुई कि जो अबरामद जहर था वो कोब्रा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका फाई यार में नाम था साथी साथ CDR डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरफतार हुए थे वो एलविश यादो के संपर्क में थे जिसके बाद एलविश यादो को नोटीस भेजा गया पूस्ताच के लिए बुलाए गया जिसमें उसने कु अलग NDPS की धाराये जोड़ी गई है जैसे 27A ये सबसे संगीन धाराये 27A का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रक्स की खरीद फरोक्त में शामिलों फिनांस करता हो और इसमें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लाबा 29 NDPS Act 27 NDPS Act ये तमाम अलग-अलग धाराये लिए जा गया है सूतर ये बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे पूछताच हो सकती है लेकिन आप जो पांच आरोपी गिरपतार हुए थे उनसे लवी शादो की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका ये स्टैबलिश्ट होना साइन्टिफिक तौर पर की वो एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था इसलिए इसमें एंडी पियस एक्ट जोड़ा गया तमाम एविडेंस कलेक्ट किये गया और तब एलविश यादों को गिरपतार किया गया तो यानि यह माना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एलविश ही थे या सिर्फ एलविश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिल्म का कौन कहा जा सकता है वो जड़ा बताईए और आगे आपके रहें जबानत मिलना मुश्किल है सजा कितनी है सकती है नहीं देखे मोहरा तो नहीं कहेंगे सूत्रधारी कहेंगे कम से कम जो धाराएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखे वाइल लाइफ एक का एक जारा तो लगी है क्योंकि बही प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताया है कि जो दिलिक के अलग-अलग फांवाउस में रेव पार्टी होती थी एलविश की उसमें बकायदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वो एलविश की पार्टी में साप और सापों का जहर लेकर जाते थे ऐलविश मंगवाता था इसलिए इसमें 27A एलविश यादो पर लगाए गया और 27A का मतलब ही होता है कि ड्रग की खरीद फरूक्त करना ड्रग की खरीद फरूक्त के लिए फिनेंस करना पैसे देना फैनेंस करना बकाईदा यह गंबीर स्रेणी में आता ह देखे ड्रग कंज्यूम करना वो एक अलग धारा होती है कि ड्रग का इस्तमाल करना लेकिन इसमें NDPS की कई धाराएं एक महीं कई धाराएं लगाई है 29 NDPS Act लगाया गया है यानि कॉंस्परेसी ड्रग के किसी मामले में साजिस करना तो 29 NDPS Act 27 NDPS Act 27 A NDPS Act तो इस तरह की कई धाराएं लगाई है जिससे ये कम सिकम नोड़ा पुलिस का धावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीद फरोद, फैनेंसिंग ये तमाम चीज़े तो मोरा बिल्कुल Elville Shadow को नहीं कहा जा सकता है सूत्रधार जरूर Elville Shadow को कहा जा सकता है और ये तमाम जो कड़ियां है जोड़ी नोड़ा पुलिस का कहना है कि और भी एविडेंस अभी इस मामले में कलेक्ट किये जा रहा है जब नोड़ा प्लिस ने एलवी श्यादो को कोट में पेश किया तो जज ने पूछा कि आपके पास किराग क्या ग्राउंड है कि आपने अंडी पीएस एक्ट लगा दिया एक सक्स पर तब नोडा पुलिस ने वो लैब की जो टेस्ट रिपोर्ट है वो भेजी और बताया कोट को कि जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी श्यादो की कनेक्टिविटी हमने स्टेबलिस्ट किये लगातार वो संपर्क में थे नंबर एक नंबर दो जो रिकवरी हुई थी 20 ml जो जहर की उसको हमने जैपूर के फॉरंसिक टेस्ट लेब में भेजा उसकी टेस्ट लेब रिपोर्ट आई है और उसमें यह स्टेबलिष्ट हो गया है कि जो हमने जहर रिकवर किया था वह वाकई में जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था तो इस आधार पर घिरफतारी हुई और यह सब कुछ सुनने के बाद फिर जज ने 14 दिन की नियाई खिरासत में एलविष को भेज दिया है अब 14 दिन तक जो नोड़ा पुलीस है उसके पास ग्राउंड है अगर कुछ और एविडेंस मिलते हैं जरूरी पड़ा एलविष यादो से पूश्टाच करने के लिए तो पूश्टाच करने के लिए कोट मूव कर सकती है और पुलिस कस्टडी ले सकती है वहीं एलविष यादो के लिए विकर अभी यह है कि वह जमानत की अरजी लगाए और बेल के लिए अप्लिकेशन मूव करें लेकिन फिलहाल एक बात तो यह जरूर कहीं जा सकती है कि बहुत आसानी से भी जमानत मिलने वाली नहीं है क्योंकि अलग अलग कई धा लगाई गई है उसके अलावा एंडी पीएस एक्ट भी लगाया गया है तो अलविष से भी बड़े नाम इस पूरे रैकित में सामने आ सकते हैं कुछ और बड़े नामों का खुलासा हो सकता है कुछ और बड़े गिरफतारियां हो सकती है ने बिलकुल आपका वाजीब सव एलविष के और एलविष ने भी कुछ नामों का खुलासा किया है उनसे आने वाले दिनों में पूश्ट आच हो सकती है बहुत मुम्किन है उन पर शिकंजा कसा जा सकता है अर्विष का कबूल नामा ओं किस तरह देखते हैं किसी आरोपी का मानिये जिस पर अगर अपने गुनाह को कबूल किया है तो कोर्ट में उसका केस इजी होता है तुफ होता है एलविष की आगए कि राह कितने म Georgia के लिए के लिए देखिए अभी तो आप जो पुलिस है वो सबसे पहले चाशिट करेगी पूरी इनिवेस्टिगेसन करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट करके चाशिट दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तै करेगी वो दोसी है या नहीं दोसी है नमबर एक नमबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी बहुत आसानी से जमानत मिलने वाली नहीं है कोट के चक्कर लगाने होंगे कि जैसा मैंने बताया कि IPC के सेक्षन है जिसमें 120B Wildlife Animal Act वो लगाये गया है दूसरी तरफ ड्रक के इस्तमाल का ड्रक की खरीग फरोग का सेक्ष की अलग-अलग धाराय लगाई गई है तो दो अलग-अलग सेक्षन IPC के सेक्षन लगाये गये तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकते अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अर्विन तमाम जानकारे के लिए तो यादो सोशल मीडिया पर काफी परिवार का लड़का है लेकिन आज हो सोशल मीडिया से प्रिसिद्धी पाकर करोड़ों रुपए की गाड़ियों और घर में रहता है। बच्पन से जवानी की दहलीज पर पहुचे युवाओं का गुड बनाकर एल्विश शादो अपनी इमेज एक भाई के तौर पर समझता है लेकिन आज एल्विश समझ गया होगा कि देश में कानून पुलिस प्रशासन से बड़ा कोई सिस्टम नहीं है कानून के दाइरे में रहकर ही लोग प्रियता पाई जाए तभी फायदा है वरना अन्जाम सामने है बस एल्विश शादो की और बढ़ी मुश्किले एल्विश पर अन्डीपियस एक्ट की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस ओटी टी विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एल्विश श्यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एल्विश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एल्विश शादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साम और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौइडा पुलिस ने एल्विश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुटाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहत की गई आये देखते हैं ल्विश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नडी पियस के सेक्शन 8 बाई 20 के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गांजा या गांजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 नडी पियस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना नडी पियस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ति के जरिये नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सेक्शन 30 NDPS के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान बनाना पूछ ताच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पाच तक पहुँचने में खाम्याब है अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चल्वा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने ही फैंस के बूते ये मन्जिल हासिल की दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन ब्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस दाख से ज़्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उसा नौइडा आज साथ नौइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोग्त मामला है ये और उससे उन्हें अरिस्ट किया गया पुष्टाच में उसने आरोप भी कबूल कर लिया है और ये बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टी में मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी में सापो के जहर के सप्लाई करता था एल्विश कुछ कहना था होगे एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम्रेफ पार्टी में मंगवाया कोब्रा जैर्ड पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला था एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नौएडा पुलिस ने इसी एल्विश यादव के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नौएडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए था तभी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुतनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादव से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूतरों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूतरों का यहां तक कहना है कि जिन इल्जामों को एल्विश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था एल्विश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है एल्विश यादो को रविवार को नोड़ा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था नोड़ा पुलिस ने अलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीत फरोग से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस Act में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहार, नोड़ा आज था अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया आरोपियों के साथ उनका संपर्क था और उनसे जान पैचान भी थी नोड़ा पुलिस ने अलविश को 17 मार्च की शाम को गिरफतार किया पुश माई ने पहले उसे एक रेव पार्टी में देखा गया था जहां वो अपने दोस्तों के साथ कतित रूप से दुरलब सापो को गले में डाल कर डांस पार्टी कर रहा था आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश शैदव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोईडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह भही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई क्या यह कोई मोल सकता है क्या एए एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे यह मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरिये शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अंसियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तज़करी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा ना इल्विश यादो की मुश्किले अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक इल्विश यादो ने पूच्टाच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एलविश यादव का खास आदमी बताया बलकि एलविश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तयार हो गया काम करते हैं तो हमारे घर में भी होगा, हमारी बस्ती में भी होगा एक बार आप तेकी था कितकोरो जैल चल के हमारे फ़साने के लिए चकर में कहानी में एक ट्विस्ट तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफए कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सापों को लेकर बलकि बीस एमेल स्नेक वेनम यानि सापों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिली एंसियार में सापों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो गरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौइडा, आज दा अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं और आगे कितनी मुसीबतें और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगे हैं पुलिस के जो पाँच लोग गिरफतार किये थे नौमबर में और उनके पास से 20 ml जो साप का जहर बरामद हुआ था और नौ प्रतिबंधित साप बरामद हुए थे उस मामले में फाई आर दज की गई थी फाई आर में अलविश का नाम था जो 20 ml जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुष्टी हुई कि जो बरामद जहर था वो कोबरा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका F.I.R. में नाम था जिसमें उसने कुछ बाते एक्सेप्ट की और उस ग्राउंड पर एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया इसमें जो बड़ी बात यह है अरकिता क्योंकि इसमें NDPS एक की धाराय भी एड की गई है और काफी संगीन अलग-अलग NDPS की धाराय जोड़ी गई है जैसे 27A य इसमें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लावा 29 NDPS एक्ट 27 NDPS एक्ट यह तमाम अलग-अलग धाराय लगाई गई है और उसे 14 दिन की नयाई खिरासत में भेजा गया है सूतर यह बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल इसी साथ जो बरामज जहर था उसका यह स्टैबलिश्ट होना साइन्टिफिक तोर पर की वह एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया रहा था इसलिए इसमें NDPS एक्ट जोड़ा गया तमाम एविडेंस कलेक्ट किये गया और तब एलविश यादों को गिरपतार किया गया तो यानि यह माना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एलविश ही थे या सिर्फ एलविश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिल्म का कौन कहा जा सकता है वो ज़रा बताईए और आगे आपके रहें जबानत मिलना मुश्किल है सजा कितनी है कि देखे मोहरा तो नहीं कहेंगे सूत्रधारी कहेंगे कम से कम जो धाराएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखे वाइल लाइफ एक का एक जारा तो लगी है क्योंकि प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताया है कि जो दिली के अलग-अलग फारमा उसमें रेव पार्टी होती थी एलविश की उसमें बकायदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वो एलविश की पार्टी में साप और सापों का जहर लेकर जाते थ इसलिए इसमें 27A एलविश यादो पर लगाए गया और 27A का मतलब ही होता है कि ड्रग की खरीद फरोक्त करना ड्रग की खरीद फरोक्त के लिए फिनेंस करना पैसे देना फैनेंस करना बकाइदा ये गंभीर स्रेणी में आता है देखें ड्रग कंज्यूम करना वो एक अलग अधारा होती है कि ड्रग का इस्तमाल करना लेकिन इसमें NDPS की कई धाराएं एक नहीं कई धाराएं लगाई है तो इस तरह की कई धाराएं लगाई है जिससे ये कम सिकम नोडा पुलिस का दावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीद फरोग फैनेंसिंग ये तमाम चीज़े तो मोरा बिल्कुल एलवी शैदो को नहीं कहा जा सकता है सूतरधार जरूर एलवी शैदो को कहा जा सकता है और ये तमाम जो कड़िया है वो नोडा पुलिस जोड़ क्या ग्राउंड है कि आपने NDPS Act लगा दिया एक सक्स पर तब नोड़ा पुलिस ने वो लैब की जो टेस्ट रिपोर्ट है वो भेजी और बताया कोट को कि जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी स्यादों की connectivity हमने स्टेबलिस्ट किये लगातार वो संपर्क में थे नंबर एक नंबर दो जो recovery हुई थी 20 ml जो जहर की उसको हमने जैपूर के फॉरंसिक टेस्ट लेब में भेजा उसकी टेस्ट लेब रिपोर्ट आई है और उसमें ये स्टेबलिस्ट हो गया है कि हमने जहर रिकवर किया था व अब 14 दिन तक जो नोड़ा पुलिस है उसके पास ग्राउंड है अगर कुछ और एविडेंस मिलते हैं जरूरी पड़ा यादो से पूश्टाज करने के लिए तो पूश्टाज करने के लिए कोट मूव कर सकती है और पुलिस कश्टडी ले सकती है वहीं यादो के लिए वि दिनने वाली नहीं है क्योंकि अलग अलग कई धाराय लगाई गई है आई पीची के धारा लगाई गई है उसके अलावा एंडी पीस एक्ट भी लगाया गया है तो विश के अलविश से भी बड़े नाम इस पूरे राकित में सामने आ सकते हैं कुछ और बड़े नामों का खुलासा हो सकता है कुछ और बड़ी गिरफ्तारियां हो सकती है ने बिल्कुल आपका वाजीब सवाल ना आपने सही कहा जो सूत रहो बताते हैं कि कुछ और यूट्यूबर वह रडार पर है एक पंजाबी सिंगर है वह रडार पर है उससे भी पूस्ताच हो सकती है जो जो अब जिस तरह से सबूत हाथ लगे हैं जिस अलविषक का अपक़ूल नामा भी सामने आ चुका है यह कभूना मा आप किस तरह देखते हैं किसी अपराधि क्या इक आरॉप की इस तरह की आरोप लगए उसने अगर अपने गुना को खबूल किया है तो कोर्ट में उसका केस इजी होता है टफ होता है एलविश की आगे की रहा कितने मुश्किल हो सकती सजा या जुर्माना क्या हो सकता आगे एलविश के लिए देखिए अभी तो आप जो पुलिस है वो सबसे पहले चाशिट करेगी पूरी इन्वेस्टिगेसन करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट कर के चाशिट दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तै करेगी वो दोसी है या नहीं दोसी है नमबर एक नमबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी बहुत आसानी से जमानत मिलने वाली नहीं है आप कोट के चक्कर लगाने होंगे कि जैसा मैंन ही गई है तो दो अलग अलग सेक्शन आई पीसी के सेक्शन लगाया गया तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकती है अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अर्विन तमाम जानकारे के लिए तो अलविश यादो सोशल मीडिया पर काफी फेमस शक्सित है और उनका अंदास एकदम रॉबदार है उनकी चाहने वाले उन्हें राव साहब कहते हैं फेमस हर्याडवी गीत राव साहब पर अलविश क सोशल मीडिया पर जो कॉंटेंट है उन नई पीडि को मारपीट दबंग गई के अलावा कुछ और नहीं सिखाता है अलविश यादो का एक फेमस डैलोग है जो युवाओं के बीच काफी लोग प्री है अलविश यादो अपनी अधिकान स्रील में कहता नजर आता है कि सिस लेकिन आज अलविश समझ गया होगा कि देश में कानून पुलिस प्रशासन से बड़ा कोई सिस्टम नहीं है कानून के दाइरे में रहकर ही लोग प्रियता पाई जाए तभी फायदा है वरना अंजाम सामने है बस अलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले अलविश पर अड़ी पियस एक्ट की गंभीर धराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर अलविश यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद अलविश का चेहरा लटक गया है बताये गया है कि अलविश यादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नॉइडा पुलिस ने अलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुठाएं तभी तो सारी कारवाई NDPS Act के तहट की गई आईए देखते हैं अलविश पर कौन कौन सी धराएं लगाई गई है और इन धराओं का मतलब क्या है NDPS के सेक्शन 8 by 20 के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गांजा या गांजे जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 NDPS Act के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना NDPS 27A के मताबिक किसी व्यक्ति के जरीए नार्कोटिक ड्रग खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सेक्शन 30 NDPS के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान बनाना नोडा पुलिस ने जैपूर के लैब में जो बरामत सांप का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा लैब की टेस्ट रिपोर्ट नोडा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पुष्टी हुई कि जो बरामत सांप का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नोड़ा पुलिस हरकत में आई एलविश यादो को एक बार फिर नोटिस भेज कर पूछ ताच के लिए बुलाए गया पूछताच में एल्विश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एल्विश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एल्विश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एल्विश यादो अन्तिम पार्च तक पहुँचने में खाम्याब है अगर आपके जहन में एल्विश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एल्विश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एल्विश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एल्विश ने अपने ही फैंस के बूते ये मन्जिल हासिल की दरसल एल्विश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकपरियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एल्विश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एल्विश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एल्विश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन ब्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एल्विश के एक करोड तीस दाख से ज्यादा फॉल्वर्स है एल्विश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट है वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उसा, नौइडा आज साथ नौइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोग्त मामला है ये और उससे उन्हें अरिस्ट किया गया पुछताच में उसने आरोप भी कबूल कर लिया और ये बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टी में मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी में सापो के जहर की सप्लाई करता था अपूरी कैने साथी का रिदी फलाए प्रियाना बने कदे रांगे जावताए अजी ने दिखे दे आपाम विसाड़ा वही कर्दार या परकी पार्टी में श्रीवाए आप अजी यादो का बड़ा कबूलना मत रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जैर्टी में पुलिस के सामने यूटीवर ने खबूला एलविश ने पुलिस के सामने खबूला सच बिग बॉस के घर से जीत की ट॔फी लेकर निकलने वाला यूटीवर एलविश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नोईडा पुलिस ने इसी अलविश यादो के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नोईडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तभी तो अलविश भी उनके शिकंजे से दूर ही थे गौतम बुधनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता इलविश यादो से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो इलविश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इलविश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में साम्प और साम्पों का जहर मंगवाता था अलविश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला अलविश अलविश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था अलविश बिग बॉस ओटी टी विनर एलविश श्यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एलविश श्यादो को 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है एलविश श्यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एलविश श्यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है अलविश श्यादो को रविवार को नौइडा पुलिस ने पूच साच के लिए बलाया था और पूच साच के दोरान जो कुछ अलविश ने खबूल किया उसके बाद ही पुलिस ने उस से गिरफतार कर कोट के सामने पेश कर दिया कूट ने बिना देरी किये एलविश को 14 दिनों की न्याईक हिरासत में भेज दिया नोईडा पुलिस ने एलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोक से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा, नोईडा आज तार अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया अरविश के साथ उनका संपर्ख था और उनसे जान पैचान भी थी आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नवेड़ा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह भही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई क्या ये कोई मोल सकता है क्या एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चहरे जब से ये मामला सामने आया है जब से सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे अलविश श्यादव का जिकर तब ही से संसनी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली एंसियार में कुछ ऐसी रेव पार्टीज भी होती है जहां अमीरजादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते है पी एफए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेव पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्वर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तर्सकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेव पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा ना इल्विश यादो की मुश्किले अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक एल्विश यादो ने पूश्ताच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहुत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एल्विश यादव के से जुड़ी बड़ी अपडेट की इसमें कई नाम सामने आ रहे हैं इसमें सिंगर फाजिल पुरिया का भी नाम आया है अभी एल्विश यादव से जुड़ी बड़ी ख़बर है एल्विश यादव चुकि गिरपतार किया गया है नॉइड़ा पोलिस ने एल्विश यादव को गिरपतार किया है कोर्ट में पेश किया गया 14 दिनों की नए खिरासत है और अब पूछता अच में सिंगर फाजिल पुरिया कभी इसमें जिक्र है जो कि प्रसिद सिंगर है और कई और भी नाम इसमें बता जा रहे कि सामने आ सकते हैं कई और नामों जिन जिन का नाम आ रहा है फिर उनसे भी पूछता मभव है रहो सेकतर उसमें बहुत सारे ऐसे भी नाम हो जो हाइप प्रोफाइल हो नौइडा पॉलिस इसके इंवेस्टिकेशन कर रहे है वा मशूर यूट्यूबर शुरबात से यह कह रहे थे कि वह इसमें इन्वाल्ब नहीं है उनका कोई लेना देना नहीं है लेकिन हाँ उन्होंने अपनी पार्टी के लिए सांपों का जहर सांप मंगवाए और अब अपने हुए अपने उपर लगे हुए आरोपों को खुबूल कर चुके हैं तो ऐसे में उनकी मुश्किले बढ़ सकते हैं अगर कूर्ट में अपना बयान बतलने ना तो अभी पुलिस इस और इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं इस मामले की अभी वो आरोपी है और अब उनको अपने आप पर लगे हुए आरोपों को अपने आपको जो है आरोप मुक्त बताना है उसके लिए इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं उनके वकील भी हैं अभी आपको यह बताते हैं कि इ बाज़ोध है हमारे सेहोगी चिरागोठी और चिरागे पास देखी समय हाथ में ओफ एक वह की आप साथ की थी और अपडीर देखे यह तो सब कोई पता है कि इस केस में हुआ है कि जील जाकिए और तमाम बातें NDPS के तमाम sections लग चुके हैं राजीव लेकिन मैं वो F.I.R पढ़ना चाहता हूँ ताकि लोगों को बिल्कुल सटीक जानकारी मिले जो रिटन में नॉड़ा पुलिस ने दर्ज किया है ये लिखती है F.I.R में जो इसमें complainant थे वो थे गौरव गुपता जो P.F.A. Organization के Animal Welfare Officer है ये लिखते हैं ये जो संस्थाती में का गांधी द्वारे संचाली थी इन्होंने जो लिखा है कि इनके पास ऐसी information थी कि Elvish आदव इंवॉल्विंस तमाम चीजों में इसमें मैं वरबटम पढ़ता हूँ कि इस सूचना पर हमारे एक मुखिबर खास ने इस पूरे मामले में Elvish से संपर्क किया ये जो बोल रहे हैं ये बोल रहे हैं कि इनका कोई मुखिबर था जिसने Elvish से संपर्क किया और Elvish फोन लाइन पर आ गया Elvish ने रहूल नाम के एक एजेंट का नाम बताया उसका मोबाइल नंबर दिया और कहा कि इस व्यक्ति से मेरा नाम लेकर बात कर लो ये बाते कहीं हैं FIR में अब सवाली उठता है कि इस सूचना पर हमारे एक मुखिबर खास ने इस पूरे मामल में Elvish से संपर्क किया ये कौन मुखिर खास था जिसने Elvish से संपर्क किया उसकी डिटेल सामने आनी चाहिए पहली बात दूसरी बात वो कहता है कि जो Elvish ने कहा कि भई आप राहूल नाम के एक एजेंट से बात कर लो राहूल का नंबर भी दे दिया और उसके बाद इस वक्ति से मेरा नाम लेकर बात कर लो ये बात बोली मुखिर खास ने हमें उस राहूल नाम के तथकर का उपरोग्वाइल नंबर दिया हमने राहूल नाम की वक्ति से Elvish का नाम लेकर बात की इसके बाद ये सारी बाद शुरूआ थे राहूल से उसमें पकड़ा गया यानि जो पांच आरोपी पकड़ा गया इसमें तो सवाल ही उठता है कि किसने किसे बात की राजीव ये तो पूरा क्लियर होना जी लेकिन कई वर साजिश मुखबिर इंपोर्टन नहीं होता है इंप मुखबिर खास ने फुलाने से बात की सवाल ये उठता है कि ये जब आपको प्रूव करेंगे आपकी ये एंडीपीस का केस है तो आपको एक एक शक्स से किसकी राजीव और चिराग की क्या बात हुए ये तो आप फोन डिटेल बताएंगे ना ताकि ये स्टेबलिश होके जिनमें बेल मिलना बहुत मुश्किल है इसका मतलब ये कि प्रोफेशनल तरीके से कोई आदमी रैकेट चला रहा है पुलिस का तो यह कहना है अब सवाल उठता है कि इस केस के अलावा ऐसा कौन सा उसका पास्ट मिले हैं कई सारे केसे मिलें जिसमें एविडेंस मिलें जो तरीकि आधार बना रही है पुलिस अचना जो करी ल। ध। लेकिन सवाली उठता है कि इतनी तमाम बाते जो ए mau और में लिखी थी जिसमें सारे करा मनने को इतियार नहीं के सुआ CD को मननोन ऑध मैं किर रहा है लेकिन अटलीस्ट आप जब यह मामला इतना हाइप है इतना जादा इसका है कि कोट को यह तमाम जानकर यह देनी पड़ेगा आपको बहुत लंबे समय से इसको कवर कर रहे हैं और इस तरह की बहुत सारी मतलब आपकी तो बीट किया है तो मुझे आप से जानना कि क्या सभी क किसिस में ऐसा होता है कि अगर जहां पर मुखबिर की इन्वाल्मेंट है तो पुलिस से जुड़ी वी इंफॉर्मिशन साजा कर दिया क्योंकि F.I.R. में क्या उस सारी डेटेल्स होती है या पर बाद में जाके कोट में चार्ज शीट के रूप में सारी चीज़ें के इस से संबंद है कोई जरूनिया पुलिस के अपनी कन्वीनेंस होती है जिसको जहां पुलिस को लगता है यह यह जानकारी देना अवश्यक है यह अवश्यक नहीं है वो अपने हिसाब से करती है लेकिन सवाल ही उठता है कि भई आपको कॉल डिटेल्स तो बताने पड़ करेंगे तो आप जा होगा में टीकानियों तो अपर रही इसके अवश्यक की इसके बाद था पाई जाल आप और इसको जाएक इस परशाब्याल में यह साय वीमें इसको पर जाले वाच आपकी बात दुरुस्त है लेकिन हम कई केसे जैसे भी देखते हैं राजीव पास्ट में की पुलिस कई बार गलत मुकद में दर्ज करती है गलत आरूपी को फसा देते हैं पुलिस में हर बड़ा हट नहीं देखी है जल्दबाजी नहीं देखी पुलिस ने बहुत आराम समय लिया बहुत समय के बाद जाकर गिरफतार हुए जब अपने आपको पाक साब उस सारी अपनी चीजें एक नॉर्मल लाइफ थी जो चल रही थी इस वीच में एक गिरफतार बिग बॉस जाना नहीं है आपका जो में सोर्स ओफ इंकम में वो हो गया ड्रग्स कि आप ड्रग्स में डील कर रहे हो जहां पार्टी होती है लग्स ही है ओके मैं आपको नंबर दूँगा आप उससे बात करोगे वो आपके लिए ड्रग्स ले आएगा और मेरा कट आजाएगा ये बताईए कि कितने ड्रग्स से उसकी कितनी कमाई हुए लविश आदव की उसका में सोर्स ओफ इंकम क्या है ये भी क्लियर हो ना अब ये इंपोर्टन इसे हैं उसकी खिलाफ 10 मुकद में हमें पता चले हैं 10 लोगों के बारे में पता चले है जो इस तरह की संखेद मिला है कि आने वाले मतब बहुत जल्दी हो सकता है कि उनके ठिकानों पर रेड भी हो देखे रेड तो अविसली होगी लेकिन सवाल ही उड़ता है ना कि जब अपने NDPS के ऐसे सेक्शन्स इन्वाल कर दी है तो इसका मतलब बहुत क्लियर कट है कि आपको पूरा स्टेबलिश करना पड़ेगा कि भी यह एक ड्रग का डीलर था इसका यूट्यूब से कमाई नहीं हो रही है उसकी कमाई Big Boss ने से वह जीता उससे नहीं हुई या वह इवेंट करते हैं उससे नहीं वह ड्रग माफिया है माफिया है उसका जो काम है वह सिर्फ एक काम है उसका कि जाकर जिसको भी ड्रग्स चाहिए मैं पहुआँगा मैं पहुआँगा मैं पहुआँगा मैं पहुआँगा लड़किया चाहिए मैं पहुआँगा तो यह मतलब अगर इस तरह के संगीन इल्जाम किसी पर लगा दे तो यह तो आपको प्रूव करना पड़ेगा भाई आप ऐसे एक F.I.R. में बहुत गंभी कितने पैसे आये हैं कब कर प्राज़ेशन होई इस तरह के कामों के लिए बहुत प्रूपर्टी परचेस की थी इस तरह की बाते सामने आ रहे थी खबर आई तो आप गुरूगराम में रहता है उसकी फैमिली तो आप क्लियर कट बता दीजे ना कि उसके परिवार में कितने अकाउंट हैं कितने अकाउंट होल्डर हैं कितना पैसा उसने कहां रूट किया है यह क्लियर कट बताना पड़ेगा नौइडा पॉलिस को तब ही जा अगर यह के स्टैबलिश होगा कि भाई यह ड्रग डीलर है आपने उसको इस इस के आधार पर उसको आपने ड्रग डीलर तो मेरा सिर्फ यह है कि अगर ड्रग डिलर बता है, तो यह नहीं कह सकता हूं है, यह नाम जरूर आए, तो शुरुवात से यह आ रहा है, क्योंकि दोनों ने एक साथ, जहां तक है, मुझे याद है कि शूट भी किया था, और दोनों सापों के साथ उनकी तस्वीरे भी आई तो शायद माइड भी उससे भी कुछ पुष्टाच करनी हो पुलिस ने, वो तो एक प्रॉसेस है, वो तो पुष्टाच होगी है, वो भी कैस दंदे में इन्वाल्व है, अब यह बताईए कि कोई ड्रग अगर आपको चाहिए, मैं बेसिक चीज जानना चाह रहा हूं, पुलिस वालों के सामने बात की, कि हम सुडेंट तक ड्रग इसली अवेलेबल है, अगर हम ही ड्रग चाहिए, तो हम बहुत इसली पुलिस थाने के चौप की, कि बिल्कुल नजदिक ड्रग मिल रहे होगी, जब हम तक वो ड्रग पहुंच रही है, तो पुलिस वाले क्यों अक्टिव है, तो अलविश यादव की ज़ुरत क्या है किसी को ड्रग लेने के लिए, अगर वो ऐसी को लेने के सकता है, उनके जरीय अवेलेबल है, चलिए, माल लीजिए, एक आउट कॉंटक्ट, दो कॉंटक्ट हो जाएं, लेकिन आपने जो सेक्शन इंपोस्त की है, उ जरीय इस अट्रग डिलर, और उसका सारा कमाई का जो जरिया है, वो जो सोर्स ओ इंकम है, वो यही है, कि वो और जाद मुशकर है, क्यूंकि आप वो नॉमल एक प्यादे निबल की, वो तो पूरा का पूरा गिरोह का सरगना, सरगना ही आपने बता दिया कि इतने सारे सेक् करनी पड़ेगी, बहुत क्लियर करेंगी, बहुत क्लियर करेंगी, अगर मैं शक भी करूँ, तो नॉइडा पूलिस को शक को दूर करना चाहिए, मुझा लगता है, खुलकर सामने आना चाहिए, कि ये कोट के एविडेंस है, अभी जो ऐलविश यादव के वकीले, वो क्या कह रहे है, वकीलों का देखिए, वो इतना सीरिसल लेते नहीं इस तरह की चीजों को, उनका कहने है कि हमारा जो भी मेन प्राइटी है, वो है बेल, हम मूव करेंगे, जिससे आगे कोशिश करेंगे, बेल इसमें केस में मिल जाए, और अब देखना है, कोट देती है, बेल न बनावड़ा, उसका समराज्य, कारोबारे, सारी चीज़ें बताइए ना फिर, जब आप इतने संगीन इल्जाम लगा रहे हैं तो, तो ये मुझे लगता है कि ये नॉड़ा पुलिस के लिए टेड़ी खीर होने वाली है, छिराग, तैंकी सो मच, आप जुड़े इस जानक के लिए, एल्विश पर एंड़ी पीएस एक्ट की गंभीर धाराएं, ड्रग के खरीद फरोग और फैनांस का आरो, बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एल्विश यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है, कि खुद एल्विश का चेहरा लटक गया है, बताये गया है कि एल्विश यादव ऐसी रेव पार्टीज के रैकेट से जुड़े हुए हैं, जिसमें स आईए देखते हैं, हल्विश पर कौन-कौन सी धाराएं लगाए गई हैं, और इन धाराओं का मतलब क्या है? NDPS के section 8 by 20 के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गाजा या गाजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है Section 27 NDPS Act के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना NDPS 27A के मताबिक किसी व्यक्ति के जरीए नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना Section 30 NDPS के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान बनाना नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लेब में जो बरामत सांप का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा लेब की टेस्ट रिपोर्ट नोड़ा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पुष्टी हुई कि जो बरामत सांप का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नोड़ा पुलिस हरकत में आई एलविश यादो को एक बार फिर नोटिस भेज कर पूच्टाच के लिए बुलाए गया पूच्टाच में एलविश यादो सही ओग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पांच तक पहुँचने में खाम्याब अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गोर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा बुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस टॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये चोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मनजिल हासिल की दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलेज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल है जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस दाख से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विन्द उसा, नॉइडा आज स्था एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर एंडीपीएस एक्ट की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फैनांस का आरो बिग बॉस, ओटीटी विनर और सोशल मीडिया इंफ्लेंसर एलविश यादव की अब मुश्किले इसकाई कदर बर चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताये गया है कि एलविश यादव ऐसी रेव पार्टीज की रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौइडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुठाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पीएस एक्ट के तहट की गई आईए देखते हैं एलविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नडी पीएस के सेक्शन 8 बाइ 20 के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गाजा या गाजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 नडी पीएस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना नडी पीएस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ति के जरीए नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सेक्शन 30 एंडी पियस के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान बनाना पूछताच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अन्तिम पांच तक पहुँचने में खाम्याब अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गोर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा बुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये चोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मनजिल हासिल की दरसल एलविश यादव फेमस यूट्यूबर है जो शौर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूगराम के वजीराबाद गाव के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल हैं जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोर 30 लाग से ज्यादा फॉलोवर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोरों में है अर्विंद उचा, नॉइडा आज स्था नॉइसकार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके में हुआर पितार है सोशल मीडिया पर मशूर यूट्यूबर एलविश शाद और नॉइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोग्त मामला है ये और उससे उन्हें अरेस्ट किया गया पुष्ताच में उसने आरोप भी कबूल कर लिया है और ये बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रेपार्टी वे मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी वे सापों के जहर के सप्लाई करता था एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जह पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नौएडा पुलिस ने इसी एल्विश यादव के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नौएडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तभी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही थे गौतम बुद्धनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादव से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्जामों को एल्विश अभी तक जूटा और फरे बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था एल्विश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस OTT विनर एल्विश श्यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश श्यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश श्यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौंबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके पांच लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और नौ प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश श्यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है अल्विश श्यादो को रविवार को नौएडा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था और पूछ साच के दौरान जो कुछ अल्विश ने खबूल किया उसके बाद ही पुलिस ने उसे गिरफतार कर कोट के सामने पेश कर दिया कूट ने बिना देरी किये एल्विश को 14 दिनों की न्याईक हिरासत में भेज दिया नोईडा पुलिस ने एल्विश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोक से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अर्विंद ओजहा, नोईडा आज तार अल्विश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया अर्वियों के साथ उनका संपर्ख था और उनसे जान पैचान भी थी आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एल्विश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोएड़ा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह वही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश बाइगे कोई मोल सकता है क्या ये एल्विश बाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे ये मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एल्विश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसनी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अन्सियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती है जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तज़करी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ाना इल्विश यादो की मुश्किले अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक इल्विश यादो ने पूच्टाच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एलविश यादव का खास आदमी बताया बलकि एलविश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तैयार हो गया कहानी में एक ट्विस्ट तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफ़े कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सांपों को लेकर बलकि 20 एमेल स्नेक वेनम यानि सांपों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिली एंसियार में सांपों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो घरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौइडा, आज दा अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी उस वक्त जुड़ चुके हैं अर्विंद, ये अल्विश यादो जो बुलंदियों के शिकर पर पहुच रहा था आखिरकर कौन-कौन से ऐसे सबूत हाथ लगें जिसके बाद इनकी मुसीबते बढ़ी हैं इसको गिरफ्तार किया गया है और आगे कितनी मुसीबते और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगे हैं पुलिस के जो पाँच लोग गिरफ्तार किये गए थे नौमबर में और उनके पास से 20 एमल जो साब का जहर बरामद हुआ था और 9 प्रतिबंदित साब बरामद हुए थे उस मामले में फाई आर दर्च की गई थी फाई आर में अलविश का नाम था जो 20 एमल जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुष्टी हुई कि जो बरामद जहर था वो कोबरा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका फाई यार में नाम था साथी साथ सीडियार डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो इसमें जो बड़ी बात यह है क्योंकि समें एंडीपियस एक की धाराय भी एड़ की गई है और काफी संगीन अलग अलग एंडीपियस की धाराय जोडी गई है जैस जैसे 27-1 मतलब होता है कि कोई सक्स की खरीद फरोक्त में शामिलो फिनांस करता हो और इसमें बहुत आसान से जमानत नहीं मिलती है उसके लावा 29 NDPS Act 27 NDPS Act ये तमाम अलग-अलग धाराएं लगाई गई है और उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में भेजा गया है सूतर ये बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे पूछ ताच हो सक करती है लेकिन आप जो पांच आरोपी गिरपतार हुए थे उनसे लवी श्यादों की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका ये स्टैबलिश्ट होना साइंटिफिक तोर पर की वो एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था इसलि अर्विन सूत्रधार इसमें एलविश ही थे या सिर्फ एलविश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिल्म का कौन कहा जा सकता है वो जरह बताईए और आगे आपके रहें जबानत मिलना मुश्किल है सजा कितनी हो सकती है नहीं देखें मोहरा तो नहीं कहेंगे सूत्रधारी कहेंगे कम से कम जो धाराएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखें वाइल लाइफ एक का एक जारा तो लगी है क्योंकि बही प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताय है कि जो दिली के अलग-अलग फारमा उसमें रेव पार्टी होती थी एल्विश की उसमें बकायदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वह एल्विश की पार्टी में साप और सापों का जहर ले फारोग्ज के लिए फिनेंस करना पैसे देना फैनेंस करना बकायदा ये गंभीर स्रेणी में आता है देखे ड्रग कंज्यूम करना वह एक अलग आधारा होती है कि ड्रग का इस्तमाल करना लेकिन इसमें एंडिपियस की कई धाराएं एक में कई धाराय लगाई हैं 29 एंड एक 27 एंडिपियस एक तो इस तरह की कई धाराएं लगाई हैं जिससे ये कम सिकम नोड़ा पुलिस का धावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीद फरोग फैनेंसिंग ये तमाम चीज़े तो मोरा बिलकुल एलवी शादो को नहीं कहा जा सकता है सूत्रधार जरूर एलवी शादो को कहा जा सकता है और ये तमाम जो कडिया है वो नोड़ा पुलिस जोड़ी है नोड़ा पुलिस का कहना है कि और भी एविडेंस अभी इस मामले में कलेक्ट किये जा रहा है जब नोड़ा पुलिस न कि जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी स्यादों की connectivity हमने established किये लगातार वो संपर्क में थे नमबर एक नमबर दो जो recovery हुई थी 20 ml जो जहर की उसको हमने जैपूर के forensic test lab में भेजा उसकी test lab report आई है और उसमें ये established हो गया है कि जो हमने जहर recover किया था वो वाकई में जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था तो इस आधार पर गिरफतारी हुए और ये सब कुछ सुनने के बाद फिर जज ने 14 दिन की नियाई खिरासत में Elvis को भेज दिया है अब 14 दिन तक जो नोडा पुलीस है उसके पास ग्राउंड है अगर कुछ और evidence मिलते हैं जरूरी पड़ा Elvis यादो से पूछ आज करने के लिए तो पूछ आज करने के लिए कोट मूव कर सकती है और पुलिस custody ले सकती है वहीं Elvis यादो के लिए विकर पभिये है कि वो जमानत की अरजी लगाए और बेल के लिए application मूव करे लेकिन फिलहाल एक बात तो अरपता है यह जरूर कहीं जा सकती है कि बहुत आसानी से भी जमानत मिलने वाली नहीं है क्योंकि अलग कई धाराएं लगाई गई है IPC की धारा लगाई गई है उसके अलावा NDPS Act भी लगाया गया है तो अलविश के अलविश से भी बड़े नाम इस पूरे रैकित में सामने आ सकते हैं कुछ और बड़े नामों का खुलासा हो सकता है कुछ और बड़े गिरफतारियां हो सकती है ने बिलकुल आपका वाजीब सवाल ना सही कहा जो सूत रहों बताते हैं कि कुछ और यूट्यूबर वो रड़ार पर है एक पंजाबी सिंगर है वो रड़ार पर है उससे भी पूस्ताच हो सकती है जो जो लोग रेव पार्टी में शामिल होते थे एल्विष के और एल्विष ने भी कुछ नामों का खुलासा किया है उनसे आने वाले जिनों में पूस्ताच हो सकती है बहुत मुम्किन है उन पर शिकंजा कसा जा सकता है अर्विंद जिस तरह से सबूत हाथ लगे है जिस अल्विष का कबूल नामा भी सामने आ चुका है यह कबूल नामा आप किस तरह देखते हैं किसी अपराधी या किसी आरोपी का मानिए जिस पर इस तरह क्या रोप लग रहे हैं उसने अगर अपने गुना को खबूल किया है तो कोर्ट में उसका केस इजी होता है टफ होता है अल्विष की आगे की रहा कितने मुश्किल हो सकती है सजा या जुर्माना क्या हो सकता आगे अल्विष के लिए नहीं देखिए अभी तो आप जो पुलिस है वो सबसे पहले चाशिट फाइल करेगी पूरी इनिवेस्टिगेशन करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट करके चाशिट दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तै करेगी वो दोसी है या नहीं दोसी है नमबर एक नमबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी बहुत आसानी से जमानत मिलने वाली नहीं है कोट के चक्कर लगाने होंगे कि जैसा मैंने बताया कि IPC के सेक्षन है जिसमें 120B Wild Life Animal Act वो लगाए गया है दूसरी तरफ ड्रक के इस्तमाल का ड्रक की खरीग फरोग्ष का सेक्षन NDPS की अलग-अलग धाराय लगाई गई है तो दो अलग-अलग सेक्षन IPC के सेक्षन लगाए गए NDPS के सेक्षन लगाए गए तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकती अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अर्विन तमाम जानकारे के लिए तो अलविश यादो सोशल मीडिया पर काफी फेमस शक्सित है और उनका अंदास एकदम रॉबदार है उनकी चाहने वाले उन्हें राव साहब कहते हैं फेमस हर्याडवी गीत राव साहब पर अलविश की लाखो रील सोशल मीडिया पर मौझूद है अलविश यादो का एक सामान परिवार का लड़का है लेकिन आज वो सोशल मीडिया से प्रिसद्धी पाकर करोणों रुपए की गाड़ियों और घर में रहता है सोशल मीडिया की सरिये वो सेलिब्रिटी बन गया लेकिन अलविश का सोशल मीडिया पर जो कॉंटेंट है उन नई पीडी को मारपीट दबंग गई के अलावा कुछ और नहीं सिखाता अलविश यादो का एक फेमस डेयलोग है जो युवाओं के बीच काफी लोग प्रिय है अलविश यादो अपनी अधिकान स्रील में कहता नजर आता है कि सिस्टम के नीचे ये सिस्टम इलविश का है अलविश दावा करता है कि उसकी ताकत युवा है और उसकी एक आवाज पर लाखोर नौजवान सड़क पर उतर जाते है बच्पन से जवानी की दहलीज पर पहुचे युवाओं का गुड बनाकर अलविश यादो अपनी इमिज एक भाई के तौर पर समझता है अलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले अलविश पर अड़ी पियस एक्ट की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर अलविश यादो की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद अलविश का चेहरा लटक गया है बताये गया है कि अलविश यादो ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नॉइडा पुलिस ने अलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुठाएं तभी तो सारी कारवाई NDPS Act के तहट की गई आये देखते हैं लविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है NDPS के सेक्षन 8 by 20 के मताबिक किसी व्यक्ती के पास से गांजा या गांजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्षन 27 NDPS Act के मताबिक किसी व्यक्ती का नार्कोटिक ड्रक्स का इस्तमाल करना NDPS 27A के मताबिक किसी व्यक्ती के जरिये नार्कोटिक ड्रक्स खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सेक्षन 30 NDPS के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लैन बनाना साब़ का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नोहड़ा पुलिस हरकत में आई अलविश यादो को एक बार फिर नोटिस भेज कर पूछ ताच के लिए बुलाए गया पूछ ताच में अलविश यादो सहीओग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलीस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पार्च तक पहुँचने में खाम्याब है अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो जरा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने ही फैंस के बूते ये मनजिल हासिल की दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाव के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल हैं जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन ब्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस दाख से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उसा नौइडा आज था नौइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोग्त मामला है ये और उससे उन्हें अरिस्ट किया गया पुष्टाच में उसने आरोप भी कबूल कर लिये हैं और ये बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टी वे मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी वे सापो के जहर के सप्लाई करता था अल्विश कुछ कहना था होगे अल्विश यादो का बड़ा खबूल नम्द्ध रेफ पार्टी में मंगवाया कोब्रा जैर्ड पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला अल्विश कुछ कहना था होगे हैं अल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर अल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नोईडा पुलिस ने इसी अल्विश यादव के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नोईडा पुलिस के लिए दूर की कौड़ी बने हुए था तभी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुतनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादव से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्जामों को एल्विश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में साम्प और साम्पों का जहर मंगवाता था एल्विश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला एल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है एल्विश यादो को रविवार को नोड़ा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था व्योग पंजिक्रित था पंजिक्रित व्योग के क्रम में हमारे द्वारा 160 CRPC के नोटिस के अधर को बुलाया गया था विशने के दवरान यह आरोग प्रमारी पाये जाने पर हमारे द्वारा मानने ने लेक्समस ट्रस्त लिए जाए नोईडा पुलिस ने अलविश यादो पर 29 NDPS अक्ट लगाया है 29 NDPS अक्ट तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोग से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा नोईडा आज ता अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफ्तार किये गया आरोपियों के साथ उनका संपर्क था और उनसे जान पैचान भी थी नोईडा पुलिस ने अलविश को 17 मार्च की शाम को गिरफ्तार किया कुछ माई ने पहले उसे एक रेव पार्टी में देखा गय आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोईडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह भही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई क्या यह कोई मोल सकता है क्या एए एए एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे यह मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरिये शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली अंसियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तथकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ाना इल्विश यादो की मुश्किल अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक इल्विश यादो ने पूच्टाच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोडा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एलविश यादव का खास आदमी बताया बलकि एलविश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तयार हो गया कहानी में एक ट्विस्ट तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफ़े कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सांपों को लेकर बलकि 20 एमेल स्नेक वेनम यानि सांपों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिली एंसियार में सांपों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो घरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौइडा, आज दा अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी उस वक्त जुड़ चुके हैं अर्विंद, ये अल्विश यादो जो बलंदियों के शिकर पर पहुच रहा था आखिरकर कौन-कौन से ऐसे सबूत हाथ लगें जिसके बाद इनकी मुसीबते बढ़ी हैं इसको गिरफ्तार किया गया है और आगे कितनी मुसीबते और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगें पुलिस के जो पांच लोग गिरफ्तार किये थे नौमबर में और उनके पास से 20 ml जो साब का जहर बरामद हुआ था और नौ प्रतिबंधित साब बरामद हुए थे उस मामले में फाई आर जच की गई थी फाई आर में अलविश का नाम था जो 20 ml जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने साथ सीडियार डिटेल खंगाली गई जिसमें यह कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरफ्तार हुए थे वह एलविश यादो के संपर्क में थे जिसके बाद एलविश यादो को नोटीस भेजा गया पूस्ताच के लिए बुलाए गया जिसमें उसमें कुछ बाते एकसेप्ट की और उस ग्राउंड पर एलविश यादो को गिरफ्तार कर लिया गया इसमें जो बड़ी बात यह है अरकिता क्योंकि इसमें एंडीपियस एक की धाराये भी एड की गई है और काफी संगीन अलग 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 एंडीपियस की धाराये जोडी गई ह जिसे 27A यह सबसे संगीन धाराये 27A का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रक्स की खरीद फरोक्त में शामिलों फिनांस करता हो और इसमें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लाबा 29 एंडीपियस एक्ट 27 एंडीपियस एक्ट यह तमाम अलग अलग धाराये लगाई ग है सूतर यह बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे पूछताच हो सकती है लेकिन आप जो पांच आरोपी गिरपतार हुए थे उनसे लवी शादो की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका यह स्ट प्यास एक्ट जोड़ा गया तमाम एविडेंस कलेक्ट किये गया और तब एलविश यादो को गिरपतार किया गया तो यानि यह माना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एलविश ही थे या सिर्फ एलविश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिल्म का कौ प्राएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखें वाइल लाइफ एक्ट का एक जहरा तो लगी है क्योंकि प्रतिबंदित साप परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताया है कि जो दिली के अलग-अलग फार्मा उसमें रेव पार्टी होती थी इसमें बकायदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वो इल्विष की पार्टी में साप और सापों का जहर लेकर जाते थे इल्विष मंगवाता था इसलिए इसमें 27A इल्विष यादो पर लग कायदा यह गंभीर श्रेणी में आता है देखें ड्रग कंजियूं करना वह एक अलग अधारा होती है कि ड्रग का इस्तमाल करना लेकिन इसमें एंड़ी पियस की कई धाराएं एक नहीं कई धाराय लगाई है 29 ंडी पियस एक्ट लगाया गया है यानि कॉंस्परेसी जिस से ये कम से कम नोडा पुलिस का दावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीद फरोग फैनेंसिंग ये तमाम चीजे तो मोरा आप बिल्कुल एलवी शादो को नहीं कहा जा सकता है सूत्रधार जरूर एलव शादो को कोट में पेश किया तो जज नहीं पूछा कि आपके पास किराग क्या ग्राउंड है कि आपने अंडीपियस एक्ट लगा दिया एक सक्स पर तब नोडा पुलिस ने वो लैब की जो टेस्ट रिपोर्ट है वो भेजी और बताया कोट को कि जो पांच आरोपी पुर्णिक टेस्ट लेब में भेजा उसकी टेस्ट लेब रिपॉर्ट आई है और उसमें ये स्टेब्लिष हो गया है कि हमने जहर किया था वह वाकई में जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए कि आ जा रहा था तो इस आधार पर गिरद्पतारी हो यह सब कुछ सुनन के लिए तो पूछ ताज करने के लिए कोट मूव कर सकती है और पुलिस कश्टडी ले सकती है वहीं यादो के लिए विकर अभी यह है कि वह जमानत की अर्जी लगाए और आप बेल के लिए अप्लिकेशन मूव करें लेकिन फिलहाल एक बात तो यह जरूर कही जा सकती है कि आसानी से भी जमानत मिलने वाली नहीं है क्योंकि अलग अलग कई धाराएं लगाई गई है आई पीसी की धारा लगाई गई है उसके अलावा एंडी पीएस एक्ट भी लगाया गया है तो अलविश के अलविश से भी बड़े नाम इस पूरे रैकित में सामने आ सकते हैं आपका वाजीब सवाल ना आपने सही कहा जो सूत रहों बताते हैं कि कुछ और यूट्यूबर वो रडार पर है एक पंजाबी सिंगर है वो रडार पर है उससे भी पूस्ताच हो सकती है जो जो लोग रेव पार्टी में शामिल होते थे एलविश के और एलविश ने भी आप कबूल नामा भी सामने आ चुका है यह तरह देखते हैं किसी आपराधी या किसी आरोपी का मानिए जिस पर इस तरह क्या रोप लग रहे हो उसने अगर अपने गुनां को खबूल किया है तो कोर्ट में उसका केस इजी होता है टुफ होता है एलविश की आगी की रहा क करके चाशिर दाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तै करेगी वह दोसी है या नहीं दोसी है नमबर एक नमबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी बहुत आसानी से जमानत मिलने वाली नहीं है आपकोट के चक्र लगाने होंगे कि जैसा मैंने है कि IPC के सेक्शन है जिसमें 120 B Wild Life Animal Act वो लगाया गया है दूसरी तरह द्रग के इस्तमाल का ड्रग की खरीक फरोक्त का सेक्शन NDPS की अलग-अलग धाराय लगाई गई है तो दो अलग-अलग सेक्शन IPC के सेक्शन लगाए गया तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकती है अभी इसको अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अर्विन तमाम जानकारे के लिए तो अलविश यादो सोचल मीडिया पर काफी फेमस शक्सित है और उनका अंदास एकदम रॉबदार है उनके चाहने वाले उन्हें राव साहब कहते हैं फेमस हर कॉंटेंट है उन नई पीड़ी को मारपीट दबंगई के अलावा कुछ और नहीं सिखाता है अलविश यादो का एक फेमस डैलोग है जो युवाओं के बीच काफी लोग प्री है अलविश यादो अपनी अधिकान स्रील में कहता नजर आता है कि सिस्टम के नीचे ये सिस लेकिन आज अलविश समझ गया होगा कि देश में कानून पुलिस प्रशासन से बड़ा कोई सिस्टम नहीं है कानून के दाइरे में रहकर ही लोग प्रियता पाई जाए तभी फायदा है वरना अंजाम सामने है बस एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर NDPS Act की गंभीर धराएं ड्रग के खरीद फरोग और Finance का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एलविश यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है के खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एलविश यादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नोईडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुटाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पीएस एक्ट के तहत की गई आईए देखते हैं लविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नडी पीएस के सेक्शन एट बाई ट्वेंटी के मताबिक किसी व्यक्ती के पास से गांजा या गांजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 नडी पीएस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ती का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना नडी पीएस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ती के जरिये नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सेक्शन 30 NDPS के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान बनाना पूछ ताच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पाच तक पहुँचने में खामयाब है अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो जरा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मन्जिल हासिल की दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकपरियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन ब्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोर 30 दाख से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोरों में है अर्विंद उस्था, नॉइडा आज था नॉसकार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मैं हूँ अर्पितार है सोशल मीडिया पर मशूर यूट्यूबर एल्विश शाद और नॉइडा पुलिस की गिरफ्त में है सापो के जहर की कथित खरीद फरोख्त मामला है ये और उससे उन्हें अर्ष्ट किया गया पुछताच में उसने आरोप भी कबूल कर ली है और ये बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टी में मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी में सापो के जहर के सप्लाई करता था एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जहर पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादव एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नौएडा पुलिस ने इसी एल्विश यादव के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नौएडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तबी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुतनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादव से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्विश अभी तक जूटा और फरेब बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था अल्विश यादव ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला अल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोर्ट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है एल्विश यादो को रविवार को नोड़ा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था पंजिकरत इभ्योग के क्रम में हमारे द्वारा 160 CRPC के नोटिस के अधर को बुलाया गया था विशने के दवरान यह आरो प्रमारी पाये जाने पर हमारे द्वारा मानने ने लेक्समस ट्रस्त लिए जाए नोड़ा पुलिस ने अलविश यादो पर 29 NDPS अक्ट लगाया है 29 NDPS अक्ट तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोग से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस एक्ट में आसानी से जमारत नहीं मिलती अरविंद ओजहा नोड़ा आज ता अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफ्तार किये गया आरोपियों के साथ उनका संपर्क था और उनसे जान पैचान भी थी नोड़ा पुलिस ने अलविश को 17 मार्च की शाम को गिरफ्तार किया कुछ माई ने पहले उसे एक रेव पार्टी में देखा गय अधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफेज जूते पहने यही एलविश यादव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोएड़ा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आंके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने एलविश श्यादव का हाथ थाम रखा है यह भही एलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई क्या यह कोई मोल सकता है क्या एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चेहरे जबसे यह मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे एलविश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पीपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को ख़बर मिली थी कि दिली एंसियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को ख़बर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तज़करी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ाना इल्विश यादो की मुश्किल अब लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक इल्विश यादो ने पूच्टाच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है आपको बता दे कि 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई डग से रिलेटेड केस में साजिस से जुड़ा हुआ हो मामला बहत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग ऑपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को ना सिर्फ मशूर यूट्यूवर एलविश यादव का खास आदमी बताया बलकि एलविश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तैयार हो गया काम करते हैं तो हमारे घर में भी होगा, हमारी बस्ती में भी होगा एक बार आप तेकी था कितकोरो जैल चल के हमारे फ़साने के लिए चकर में कहानी में एक ट्विस्ट तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे पी एफए कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सापों को लेकर बलकि बीस एमेल स्नेक वेनम यानि सापों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिली एंसियार में सापों के जहर से चलने वाली रेव पार्टीज के एक अजीबो घरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौइडा, आज दा अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी उस वक्त जुड़ चुके हैं और आगे कितनी मुसीबतें और बढ़ सकती हैं जिस तरह के आधार, जिस तरह के सबूत अभी हाथ लगे हैं पुलिस के जो पाँच लोग गिरफतार किये थे नौमबर में और उनके पास से 20 ml जो साप का जहर बरामद हुआ था और नौ प्रतिबंधित साप बरामद हुए थे उस मामले में फाई आर दज की गई थी फाई आर में अलविश का नाम था जो 20 ml जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुश्टी हुई कि जो बरामद जहर था वो कोबरा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसना सुरू हुआ क्योंकि उसका F.I.R. में नाम था साथी साथ C.D.R. डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविट इस्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरिफतार हुए थे वो एलविश यादो के संपर्क में थे जिसके बाद एलविश यादो को नोटीस भेजा गया पूस्ताच के लिए बुलाए गया जिसमें उसने कुछ बाते एकसेप्ट की और उस ग्राउंड पर एलविश याद एक का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रक्स की खरीद फरोप्त में शामिलों फिनांस करता हो और इसमें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लावा ट्वंटी नाइन डिपियास एक्ट ट्वंटी सेवन डिपियास एक्ट यह तमाम अलग-अलग धाराएं लगाई है सूतर यह बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे पूछताच हो सकती है लेकिन आप जो पांच आरोपी गिरपतार हुए थे उनसे लवी शादो की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका यह स्ट पीएस एक्ट जोड़ा गया तमाम एविडेंस कलेक्ट किये गया और तब एलविश यादो को गिरपतार किया गया तो यानि यह माना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एलविश ही थे या सिर्फ एलविश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिल्म का कौ प्राएं लगाई है नोड़ा पुलिस में देखें वाइल लाइफ एक्ट का एक जारा तो लगी है क्योंकि प्रतिबंदित साप परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताया है कि जो दिली के अलग-अलग फार्मा उसमें रेव पार्टी होती थी इसमें बकाईदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा पुलिस में गिरफतार किया था वो इल्विष की पार्टी में साप और सापों का जहर लेकर जाते थे इल्विष मंगवाता था इसलिए इसमें 27A इल्विष यादो पर भीर स्रेणी में आता है देखे ड्रग कंज्यूम करना वो एक अलग आधारा होती है कि ड्रग का इस्तमाल करना लेकिन इसमें NDPS की कई धाराएं एक महीं कई धाराएं लगाई है 29 NDPS Act लगाया गया है यानि कॉंस्प्रेसी ड्रग के किसी मामले में साजिस करना तो 29 NDPS Act 27 NDPS Act तो इस तरह की कई धाराएं लगाई है जिससे ये कम सिकम नोड़ा पुलिस का धावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उसके अलावा जो ड्रग का इस्तमाल करता था ड्रग की खरीद फरोग फैनेंसिंग ये तमाम चीज़े तो मोरा आप बिलकुल एलवी शादो को नहीं कहा जा सकता है सूत्रधार जरूर एलवी शादो को कहा जा सकता है और ये तमाम जो कडियां है वो नोड़ा पुलिस जोड़ी नोड़ा पुलिस का कहना है कि और भी एविडेंस अभी इस मामले में कलेक्ट किये जा रहा है जब नोड़ा पुलिस ने एलवी शादो को को भेजी और बताया कोट को कि जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवी स्यादों की कनेक्टिविटी हमने स्टेबलिस्ट किये लगातार वो संपर्क में थे नंबर एक नंबर दो जो रिकवरी हुई थी 20 ml जो जहर की उसको हमने जैपूर के टेस्ट लेप में भेजा उसकी टेस्ट लेप रिपोर्ट आई है और उसमें ये पुलिष्ट हो गया है कि जो हमने जहर रिकवर किया था वह वाकई में जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था तो इस आधार पर घिरपतारी हो और यह सब कुछ सुनने के बाद फिर जज ने चौदा दिन की नियाई खिरासत में एलविष्ट को भेज दिया है अब चौदा दिन तक जो नोड़ा पुलिस है उसके पास ग्राउंड है अगर कुछ और एविडेंस मिलते हैं जरूरी पड़ा एलविष्ट यादो से पूछ ताज करने के लिए तो पूछ ताज करने के लि बहुत आसानी से भी जमानत मिलने वाली नहीं है क्योंकि अलग अलग कई धाराएं लगाई गई है आई पीसी की धारा लगाई गई है उसके अलावा एंडी पीस एक्ट भी लगाया गया है तो अलविष्ट के अलविष्ट से भी बड़े नाम इस पूरे रैकित में सामने सकते हैं कुछ और बड़े नामों का खुलासा हो सकते हैं कुछ और बड़े गिरफ्तारियां हो सकती है ने बिल्कुल आपका वाजीब सवाल ना आपने सही कहा जो सूत रहों बताते हैं कि कुछ और यूट्यूबर वो रडार पर है एक पंजाबी सिंगर है वो रडार पर ह उसे भी पूश्टाच हो सकती है जो जो लोग रेव पार्टी में शामिल होते थे एलविश के और एलविश ने भी कुछ नामों का खुलासा किया है उनसे आने वाले जिनों में पूश्टाच हो सकती है बहुत मुंकिन है उन पर शिकंजा कसा जा सकता है अर्विश का पूल नामा भी सामने आ चुका है यह कबूल नामा आप किस तरह देखते हैं किसी अपराधी या किसी आरोपी का मानिये जिस पर इस तरह क्या रोप लग रहे हैं उसने अगर अपने गुनाह को खबूल किया है तो कोर्ट में उसका केस इजी होता है टफ होता है एल्विश की आगे की रहा कितने मुश्किल हो सकती सजा या जुर्माना क्या हो सकता आगे एल्विश के लिए देखिए अभी तो आप जो पुलिस है वो सबसे पहले चाशिट फाइल करेगी पूरी इनिवेस्टिगेसन करके प्रॉपर एविडेंस कलेक्ट करके चाशिट चाखिल करेगी ट्राइल चलेगा उसके बाद फिर आदालत तैय करेगी वो दोसी है या नहीं दोसी है नंबर एक नंबर दो जमानत की जो आपने बात पुछी अभी बहुत आसानी से जमानत मिलने वाली नहीं है आप कोट के चक्कर लगाने होंगे कि जैसा मैंने बताया कि आई पीजी के सेक्शन है जिसमें वन टून्टी वी वाइल ड्राइफ एनिमल अक्ट वह लगाये गया है दूसरी तरह प्रक के इस्तमाल का ड्रक की खरीक फरोग्ष्ट का सेक्शन औन डिपीएस की अलग-अलग धाराये लगाई गई है तो दो अलग-अलग सेक्शन आई के से लगायागे तो जमानत आसानी से नहीं मिल सकते एल्विश को अभी जेल में ही रहना पड़ेगा ठीक है बहुत बहुत शुक्रिया अर्विन तमाम जानकारे के लिए तो एल्विश यादो सोशल मीडिया पर काफी फेमस शक्सित है और उनका अंदास एकदम रॉबदार ह उनकी चाहने वाले उन्हें राव साहब कहते हैं फेमस हर्याडवी गीत राव साहब पर एल्विश की लाखो रील सोशल मीडिया पर मौझूद है एल्विश यादो का एक सामान परिवार का वो लड़का है लेकिन आज वो सोशल मीडिया से प्रिसद्धी पाकर करोणों हर में रहता है सोशल मीडिया की सरिये वो सेलिब्रिटी बन गया लेकिन एल्विश का सोशल मीडिया पर जो कॉंटेंट है उन नई पीडी को मारपीट दबंग गई के अलावा कुछ और नहीं सिखाता है एल्विश यादो का एक फेमस डैलोग है जो युवाओं के बीच का का गुड बना कर एल्विश यादो अपनी इमेज एक भाई के तौर पर समझता है लेकिन आज एल्विश समझ गया होगा कि देश में कानून पुलिस प्रशासन से बड़ा कोई सिस्टम नहीं है कानून के दारे में रहकर ही लोग प्रियता पाई जाए तभी फायदा है वर बढ़ी मुश्किले एल्विश पर एंडी पियस एक्ट की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्रेंसर एल्विश यादव की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एल्विश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एल्विश यादव ऐसी रेव पार्टी इसके रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौईडा पुलिस ने एल्विश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुटाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहट की गई आए देखते हैं एल्विश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नौईडा पुलिस ने जैपूर के लेब में जो बरामत साब का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा लैब की टेस्ट रिपोर्ट नौईडा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पूश्टी हुई कि जो बरामत साब का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नौईडा पुलिस हरकत में आई एलविश यादो को एक बार फिर नोटिस भेज कर पूश्टाच के लिए बुलाए गया पूश्टाच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नौईडा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया एलविश यादो अन्तिम पांच तक पहुँचने में खामयाब है अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गोर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा गुरुगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दिवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाना का ये छोरा पहली बार अपने प्रशंसकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मन्जिल हासिल की दरसल एलविश यादोव फेमस यूट्यूबर है जो शौर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर अलविश यादोव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया अलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती अलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.3 साथ बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी अलविश के एक करोर 30 लाग से ज्यादा फॉल्वर्स हैं अलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोरों में है अलविंद उठा, नॉइडा आज था बड़ी खबर आपको देदे हैं एल्विश यादव के से जुड़ी बड़ी अपडेट की इसमें कई नाम सामने आ रहे हैं सिंगर फाजिल पूरिया का भी नाम आया है अभी एल्विश यादव से जुड़ी बड़ी खबर है एल्विश यादव के सामने आ सकता हैं जिन-जिन का नाम आ रहे हैं फिर उनसे भी पूचता संभब है रहो सकते हैं उसमें बहुत सारे ऐसे भी नाम हो जो हाई प्रोफाइल हो नॉइडा पॉलिस इसके इंवेस्टिकेशन कर रहे है मशूर यूट्यूबर शुरबात से ये कह रहे थे कि वो इसमें इन्वाल्ब नहीं है उनका कोई लेना देना नहीं है लेकिन अब सूत्रों के मताबिक उन्होंने इस विकार किया पॉलिस के सामने कि हाँ उन्होंने अपनी पार्टी के लिए सापों का जहर साप मंगवाए और अब अपने हुए अपने उपर लगे हुए आरोपों को खुबल कर चुके हैं तो ऐसे में उनकी मुश्किले बढ़ सकते हैं अगर कोट में अपना बयान बतलने ना तो अभी पॉलिस इस मामले की इंवेस्टिगेशन कर रहे हैं पॉलिस कहरे कि उनके पास एविडिन्स है और अब अपनी हल में घलतियों की चलते सुर्कियों में थे और अब बहुत बड़ी बजा है जसको लेकर अब एलवी शिया दब सुर्कियों में है और अब तो जेल में जा चुके हैं और इंवेस्टिगेशन चल रहे है इस मामले की अभी वो आर्पी है और अब उनको अपने आप पर लगे हुए आरोपों को अबने आपको जो है आरोप मुक्त बताना है उसके लिए investigation चल रहे हैं, उनके वकील भी है, अब ही आपको ये बताते हैं कि इस मामले में क्या-क्या update है, जो investigation पुलिस की चल रहे हैं, उस investigation से क्या-क्या चीज़ें बाहर सामने आ रहे हैं और किस-किस व्यक्ति का नाम इसमें आ रहा है और इसे पर जाधा जानकारे के साथ हमारे साथ studio में मौझूद है, हमारे से होगी चिराग गोठी, और चिराग के पास से समय हाथ में वो F.I.R. की कॉपी भी है, जो Noida Police की थी, और क्या इस F.I.R. की कॉपी में है, अपडेट्स आप साथे देंगे क्या है, देखें, ये तो सब कोई पता है कि इस case में क्या हु कंप्लेनेंट थे, वो थे गौरव गुपता, जो P.F.A. और्गनाईजेशन के एनिमल वेलफेर ओफिसर हैं, ये लिखते हैं, ये जो संस्थाती में का गांधी द्वारे संचाली थी, इन्होंने जो लिखा है कि इनके पास ऐसी इंफर्मिशन थी कि Elvish आदव इंवाल्व पर आ गया, Elvish ने राहूल नाम के एक एजेंट का नाम बताया, उसका मोबाइल नंबर दिया और कहा कि इस वक्ति से मेरा नाम लेकर बात कर लो, ये बातें कहीं है F.I.R. में, अब सवाली उठता है कि इस सूचना पर हमारे एक मुख्विर खास ने इस पूरे मामल में Elvish से संपर्क किया, ये कौन मुख्विर खास था जिसने Elvish से संपर्क किया, उसकी डिटेल सामने आनी चाहिए, पहली बात, दूसरी बात, वो कहता है कि जो Elvish ने कहा कि भई, आप राहूल नाम के एक एजेंट से बात कर लो, राहूल का नंबर भी दे दिया और उसके बाद इस वक्ति से मेरा नाम लेकर बात कर लो, ये बात बोली, मुख्विर कास ने हमें उस राहूल नाम के तथकर का उपरोग मवाईल नंबर दिया, हमने राहूल नाम की वक्ति से Elvish का नाम लेकर बात की, इसके बाद ये सारी बाच शुरूआ थे राहूल से, उसमें पकड़ कि ये जो कंप्लेंट किये, गौरव गुपता ने की है, तो ये कहा है कि इन्होंने कि ऐसे-से कोई मुख्विर खास ने फुलाने से बात की, सवाल ये उठता है कि ये जब आपको प्रूव करेंगे आपकी ये NDPS का केस है, तो आपको एक एक शक्स से किसकी, राजीव और कि क्या बात हुए, तो आप फोन डिटेल बताएंगे ना, ताकि ये स्टेबलिश होके भी बात हो रही है, और फ्रीक्वेंट बात हो रही है, कई बार बात हो रही है, एक बार नहीं हो रही है, तो ये सच तो सामने आना चाहिए पहली बात, दूसरी बात, जो NDPS के तमाम स सेक्शन्स लगा दी गए हैं, वो सारे सेक्शन्स ऐसे हैं जिनमें बेल मिलना बहुत मुश्किल है, इसका मतलब ये है कि प्रोफेशनल तरीके से कोई आदमी रैकेट चला रहा है, पुलिस का तो यह कहना है, अब सवाल उठता है कि इस के अलावा ऐसा कौन सा उसका जो यह आधार बना रही है, पुलिस, दूसरी बात, जो बात कही जा रही है कि उसने कनफेस के, ठीक हो, कनफेशनल पर हम नहीं जा रहे हैं, लेकिन सवाल ही उठता है कि इतनी तमाम बातें जो F.I.R. में लिखी थी, जिसमें राहूल का जिक्र हुआ, राहूल से बात पुलिस की बात हुई या, गौर्व गुप्ता की बात हुई, यह सारी चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, जिससे कि यह पता लगे है, हाँ जी, यह साजिश है, क्योंकि कई सारे इनके फॉलोवर्स हैं, जो मानने को इतियार नहीं है कि ऐसा कुछ हुआ है और पुलिस का यह काम भी नहीं कि किसी को मनवाए है, मैं नहीं कह रहा कि पुलिस आकर मनवाएगी, हमें बताएगी, कोई ब्रीफ नहीं करेगी, लेकिन अप्लिस्ट अब जब यह मामला इतना हाइप है, इतना जादा इसका है, कि कोट को यह तमाम जानकर यह देनी पड़ जानकरी देना अवश्चक है, यह अवश्चक नहीं है, वो अपने हिसाब से करती है, लेकिन सवाल ही उठता है, कि भई, आपको कॉल डिटेल्स तो बताने पड़ेंगे, अगर आप कोट में जाएंगे, तो आपको यह इस्टेबलिश करना पड़ेगा, कि इन पांचों का लिंक इससे है, और यह पांचों का लिंक सिर्फ एक बार नहीं है, पास्ट में कई बा आपको यह इससे हैं राजीव, पास्ट में की पुलिस काई बार गलत मुकद में दरज करती है, गलत आरूपी को फसा देते हैं, पुलिस ने बहुत आराम समय लिया, बहुत समय के बाद जाकर गिरफतारी हुए, जब अपने आपको पाक साब, उससे तो यह प्रूव होता है, बहुत क्लियर कट, कि आपका काम यह ही है, आपका काम यूट्यूब पर वीडियो बनाना नहीं आपका काम बिग बॉस जाना नहीं है, आपका जो मेन सोर्स ओफ इंकम है, वो हो गया है, ड्रग्स, कि आप ड्रग्स में डील कर रहे हो, जहां पार्टी होती है, ड्रग्स ही है, ओके, कॉन्टैक्ट टूमी, मैं आपको नंबर दूँगा, आप उससे बात करोगे, वो आप बड़ा रैकेट है, तो ED की भी होगी, आप साफसी बात यह है कि आपने एक गिरो, एक केस पकड़ाया भी, अगर वो ऐसा धंदा कर रहा है, तो आप बता दीजे सारे कि 10 केस हैं उसकी खिलाफ, 10 मुकद में हमें पता चले है, 10 लोगों के बारे में पता चले है, जो इस तर पूरा स्टेबलिश करना पड़ेगा कि भी यह एक ड्रग का डीलर था, इसका यूट्यूब से कमाई नहीं हो रही है, उसकी कमाई बिग बॉस ने से वो जीता उससे नहीं हूई, या वो इवेंट करते हैं, उससे नहीं, वो ड्रग माफिया है, वो माफिया है, उसका जो का करना पड़ेगा भई, आप ऐसे एक FIR में, बहुत गंबीरा रोप है, वही मैं कह रहो न, तो मुझे सर्फ इस बात का यह है, मैं यह नहीं कह रहा कि हम इसको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर पुलिस ने हार्श च्रेक्शन लगा हैं, तो यह स्टेबलिश दफक्ट कि भईया, वह ऐसा था, सबसे बड़ी बात, उसके कितने अकाउंट है, अलवेश के, कितने अकाउंट में कितने पैसे आये हैं, कितने अकाउंट में, कई तो लोग कहेंगे इस तरह के कामों के लिए भईया, वह एकाउंट में थोड़ी लेंगा पैसे, एगरी, क्या कोई ऐस कि उसके परिवार में कितने लोग हैं, कितने अकाउंट हैं, कितने अकाउंट होल्डर हैं, कितना पैसा उसने कहां रूट किया है, यह clear cut बताना पड़ेगा नॉइडा पुलिस को, तब ही जागर यह case established होगा, कि भई यह drug dealer है, आपने उसको इस F.I.R. के आधार पर, इस case के और उसको आपने drug dealer बता दिया है, तो मेरा सिर्फ यह है कि अगर drug dealer बता है, तो मेरा सिर्फ पुरिया का नाम आए, तो क्या यह Elvish ने नाम लिया है, कैसे यह आए? अब यह नहीं कह सकता हमें, कुछ भी, यह नाम जरूर आए, तो शुरुवात से यह आ रहे है, क्योंकि द क्या drugs खरीदना इतना असान है, या इसको खरीद कर आगे sale purchase के business में चले जाना? बिल्कुल, तो जब drug mafia इतने अक्टिव है, तो Elvish ने नाम लेने के लिए, अगर वो ऐसी को खरीद है, उनके जरीए easily available है, चले, माल लीजिए, एक आउट contact, दो contact हो जाए, लेकिन आपने जो section imposed की है, उससे बहुत clear cut यह impression जा रहा है, कि he is a drug dealer, और उसका सारा कमाई का जरी section लगा दिये, कि वो possession उसके पास से मिलना, sale purchase में शामिल होना, consume करना, मतलब यह तो सारे section ही लगा दिये, कोई छोड़ा नी, मेरा सिर्फ यह है, कि अगर आपने इतने संगीन section लगाए है, तो Noida police को यह बात प्रूव करनी पड़ेगी, बहुत clear करेगी, बहुत clear करेगी, ब अगर मैं शक भी करूँ, तो Noida police को शक को दूर करना चाहिए, मुझा लगता है, खुल कर सामने आना चाहिए, कि यह court के evidences है, अभी अलविशाद अब के वकीले, वो क्या कह रहे है, जब अलविशाद अगर अब पुलिस सूत्र को कह रहे है, लेकिन वकील क्या कह रहे है, वकीलों का देखिए, वो इतना सीरिसल लेते नहीं इस तरह की चीज होगो, उनका कहना है कि हमारा जो भी मेन प्राइटी है, वो है, बेल हम मूव करेंगे, जिससे आगे कोशिश करेंगे, बेल इसमें केस में मिल जाए, और अब देखना है, कोट देती है, बेल नहीं देती क्योंकि ये सारे सवाल उनके वकील भी पूछने वाले है, ये सारे सवाल कि भई, अगर वो ड्रग डीलर है तो बताइए, कब से कर रहा है, किस से डीलिंग हो रही है, कौन उसके कांट में है, कौन से अकाउंट में पैसे आ रहे है, दो नंबर में कहां जा रहे हैं पैसे, क इतनी प्रॉपर्टियां उसने पर्चेस कर लिया, कितना बड़ा उसका समराज्य है, कारोबार है, सारी चीज़े बताइए ना फिर, जब आप इतने संगीन इल्जाम लगा रहे हैं तो, तो ये मुझे लगता है कि ये नॉटा पुलिस के लिए टेड़ी खीर होने वाली है। चिराग तैंकी सो मच आप जुड़े जानकारे के लिए और अब चलते चलते एक रिपोर्ट इस पूरे घटना करम पर आपके दिखाते हैं। एल्विश यादों की और बढ़ी मुश्किलें। ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो। बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्लेंसर एल्विश यादों की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी हैं कि खुद एल्विश का चेहरा लटक गया है। बताया गया है कि एल्विश यादों ऐसी रेव पार्टीज के रैकेट से जुड़े हुए हैं जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है। नौइडा पुलिस ने एल्विश के खिलाफ बीते पांच महीनों में सबूत भी जुटाएं। तभी तो सारी कारवाई एंडी पीएस एक्ट के तहट की गई। आईए देखते हैं एल्विश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई हैं और इन धाराओं का मतलब क्या है। एंडी पीएस के सेक्शन 8 बाई 20 के मताबिक किसी व्यक्ती के पास से गांजा या गांजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है। सेक्शन 27 एंडी पीएस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ती का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना। NDPS 27A के मताबिक किसी व्यक्ति के जरीए नार्कोटिक ड्रग खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सक्षिन 30 NDPS के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान भनाना नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लेब में जो बरामत साप का जहर था वो टेस्टिंग के लिए भेजा लेब की टेस्ट रिपोर्ट नोड़ा पुलिस के हाथ लगी जिसमें इस बात की पुष्टी हुई कि जो बरामत साप का जहर था वो दरसल कोबरा का जहर था जिसके बाद नोडा पुलिस हरकत में आई, एलविश यादो को एक बार फिर नोटिस भेज़ कर पूच्टाच के लिए बुलाए गया पूच्टाच में एलविश यादो सही ओग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी माली वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पांच तक पहुँचने में खाम्याब है अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चल्वा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस ट्रॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये चोरा पहली बार अपने प्रशन्सकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मनजिल हासिन के लिए दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाव के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.3 साथ बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस लाग से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उसा, नॉइडा आज स्था एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर NDPS Act की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फैनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्लेंसर एलविश यादव की अब मुश्किले इसकाएं कदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एलविश यादव ऐसी रेव पार्टीज की रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौईडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच बहीनों में सबूत भी जुटाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहट की गई आईए देखते हैं लविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नडी पियस के सेक्शन 8 बाइ 20 के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गाजा या गाजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 नडी पियस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना नडी पियस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ति के जरीए नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना Section 30 NDPS के मताबिक financing या consumption के लिए plan बनाना पूच्टाच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूवर एलविश यादो अंतिम पाच तक पहुँचने में खाम्याब अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गोर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस टॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये चोरा पहली बार अपने प्रशन्सकों के बीच था अलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मनजिल हासिल दरसल अलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर अलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाव के रहने वाले डिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया अलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मताविक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.3 साथ बिलियन व्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस लाग से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट है वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उसा नॉइडा आज साथ नॉसकार आज तक देख रहे हैं आप साथ आपके मैं हूँ अर्पितार है और यह बताए कि पार्टी में शामिल आरोपियों के साथ पहले भी रे पार्टी में मिल चुका था उस पर आरोप था कि वो पार्टी में साप और सापों के जहर के सप्लाई करता था एल्विश यादो का बड़ा खबूल नम रेफ पार्टी में मंगवाया कोबरा जहर पुलिस के सामने यूट्यूबर ने खबूला एल्विश ने पुलिस के सामने खबूला साच बिग बॉस के घर से जीत की टौफी लेकर निकलने वाला यूट्यूबर एल्विश यादो एक बार फिर बड़े घर यानी जेल चला गया है मगर जेल के इस दर्वाजे तक लाने से पहले नौएडा पुलिस ने इसी एल्विश यादो के सीने में छिपे उस राज को भी उगलबाया है जो अभी तक नौएडा पुलिस के लिए दूर की कोड़ी बने हुए थे तबी तो एल्विश भी उनके शिकंजे से दूर ही था गौतम बुतनगर की पुलिस ने बिग बॉस विजेता एल्विश यादो से NDPS मामले में पूछताज की और अगर सूत्रों पर यकीन किया जाए तो एल्विश ने खुद पर लगे आरोपों का पूरा सच पुलिस के सामने खोल कर रख दिया सूत्रों का यहां तक कहना है कि जिन इल्विश अभी तक जूटा और फरे बता रहा था अब उसने ये मान लिया है कि वो पार्टी में सांप और सांपों का जहर मंगवाता था अल्विश यादर ने पूछताच में कबूल लिया है कि सभी आरोपियों से अलग-अलग मिल चुका है सभी आरोपियों से रेव पार्टी में मिला अल्विश एल्विश की आरोपियों से जान पहचान भी थी आरोपियों के संपर्क में बना हुआ था एल्विश बिग बॉस ओटी टी विनर एल्विश यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे कोट में पेस किया गया जहां अदालत ने एल्विश यादो को 14 दिन की न्याई खिरासत में जेल भेज दिया है एल्विश यादो पर नोड़ा पुलिस ने NDPS Act भी लगाया है आपको बता दे कि नौबर 2023 में नोड़ा पुलिस ने छापे मारी करके 5 लोगों को गिरफतार किया था उनके पास से बड़ी मात्रा में सापो का जहर और 9 प्रतिबंदित साप बरामद हुए थे उस मामले में खुला सा हुआ था कि एल्विश यादो रेव पार्टियों में सापो के जहर की खरीत फरोग करता है एल्विश यादो को रविवार को नोड़ा पुलिस ने पूछ साच के लिए बलाया था पंजिकरत इभ्योग के क्रम में हमारे द्वारा 160 CRPC के नोटिस के अधर तो बुलाया गया था विशने के दवरान यह आरोग प्रमारी पाये जाने पर हमारे द्वारा मानने ने लेक्समस ट्रस्त लिए जाए नोड़ा पुलिस ने अलविश यादो पर 29 NDPS Act लगाया है 29 NDPS Act तब लगाया जाता है जब कोई ड्रग के खरीद फरोग से जुड़ी साजिश में शामिल हो इस Act में आसानी से जमारत नहीं मिलती अर्विंद ओजहा नोड़ा आज तक अलविश यादो ने कबूल किया कि नवेंबर में गिरफतार किये गया आरोपियों के साथ उनका संपर्क था और उनसे जान पैचान भी थी नोड़ा पुलिस ने एलविश को 17 मार्च की शाम को गरफतार किया कुछ माईने पहले उसे एक रेव पार्टी में देखा गया था जहां वो अपने दोस्तों के साथ कतित रूप से दुडलब सापो को गले में डाल कर डांस पार्टी कर रहा था आधी बंद जैकेट, काले रंग की कारगो, लाल सफे जूते पहने यही एलविश शैदव है जिसका हाथ एक पुलिस अफसर ने थाम रखा है नोएडा पुलिस के अफसरों के साथ शान से आगे बढ़ते दिख रहे इस मशूर यूट्यूबर के चेहरे का रंग उड़ा हुआ है आँके रो रही है, मगर इसने दिखावटी मुस्कराहट को ओड़ लिया है एक तरफ दो पुलिस वाले, दूसरी तरफ दो पुलिस वाले एक पुलिस अफसर ने अलविश यादव का हाथ थाम रखा है यह भही अलविश है जो सोशल मीडिया पर संसरी मचाय हुए अरे एलविश भाई के आगे कोई मोल सकता है क्या एए एए एलविश भाई देर रात की रेव पार्टी रेव पार्टी में सांपो का जहर जहर से मिलती नशे की किक और अंधेरे में छिपे चमकदार चहरे जबसे ये मामला सामने आया है जबसे सोशल मीडिया के जरीए शोहरत की बुलंदी पर पहुँचे अलविश श्यादव का जिकर सांपो के इस किस्से से जुड़ा तभी से संसरी मची हुई जानवरों की भलाई के लिए काम करने वाले एंजियो पेपल्स फॉर एनिमल की एक टीम काफी दिनों से इस फिराक में थी क्योंकि एंजियो को खबर मिली थी कि दिली अन्सियार में कुछ ऐसी रेफ पार्टीज भी होती हैं जहां अमीर जादे नशे के लिए सांपो के जहर का इस्तेमाल करते हैं पी एफ ए को खबर मिली थी कि सांपो वाली रेफ पार्टीज में सोशल मीडिया का मशूर चेहरा सोशल मीडिया के उस बड़े नाम के फॉल्लवर्स लाखों में उसका नाम जानवरों की तथकरी के एक रैकेट से जुड़ा जहर वाली रेफ पार्टीज के नेकसिस से भी जुड़ा नाम इल्विश यादो की मुस्किलिव लगातार बरतीच चली जा रही है सूतरों के मुताबिक इल्विश यादो ने पूछ ताच में कबूल किया है कि वो अपनी रेव पार्टीओं में साप का जहर और साप मंगवाता था इसके अलावा नोड़ा पुलिस ने उसके उपर 29 NDPS Act का केस भी दर्ज कर लिया है मामला बेहत संगीन था PFA ने इस मामले से जुड़े सबूत जुटाने शुरू किये और इसी कड़ी में प्लान किया गया एक स्टिंग उपरेशन जाल में फसे एजेंट ने ऐसे ऐसे खुलासे किये कि सुनकर PFA की टीम हैरानी में पड़ गई इस एजेंट ने खुद को न सिर्फ मशूर यूट्यूवर इल्विश यादव का खास आदमी बताया बलकि इल्विश का नाम लेने भर से ही वो किसी भी रेव पार्टी इसके लिए सांप और उसके जहर की खेप के साथ हाजिर होने को भी तैयार हो गया अपने पूरी फैमिली में ने सुना किसी का नाम ना राहूल के नाम से कौन है जो फसा रहा है अगर आप कह रहे हैं कि फसी की बहुत बड़ी साजी से जो अल्विश यादव को और हमारी फैमिली को गरीब आदमी हम सफेरा वजी से कहानी में एक ट्विस तब आया जब एजेंट को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे PFA कारिकरताओं के बुलावे पर वो एजेंट ना सिर्फ एक साथ अलग-अलग किस्म के नौ सापों को लेकर बलकि बीस एमेल स्नेक वेनम यानि सापों के जहर के साथ भी हाज़े हो गया और यहीं से दिल्ली NCR में सापों के जहर से चलने वाली रेव पाटीज के एक अजीबो गरीब खेल का खुलासा हुआ अर्विंद ओजह, नौइडा, आज दा अर्विंद ओजह, हमाई से थमाई सयोगी उस वक्त जुड़ चुके हैं अर्विंद, ये अलविश यादो जो बुलंदियों के शिकर पर पहुच रहा था आखरकर कौन-कौन से ऐसे सबूत हाथ लगें जिसके बाद हिनकी मुसीबतें बढ़ी हैं, इनको गिरफतार किया गया है और आगी कितनी मुसीबतें और बढ़ सकती हैं जस तरह के आधार, जस तरह के सबूत अभी हाथ लगे हैं पुलिस के जो पांच लोग गिरिफतार किये गए थे नॉम्बर में और उनके पास से 20 ML जो साब का जहर बरामद हुआ था और 9 प्रतिबंदित साब बरामद हुए थे उस मामले में FIR दज की गई थी FIR में अलविश का नाम था जो 20 ML जहर बरामद हुआ था उसको नोड़ा पुलिस ने जैपूर के लैब में बेजा उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई जिसमें ये पुष्टी हुई कि जो बरामद जहर था वो कोबरा का जहर था तो ऐसे में जो टेस्ट से जो लैब रिपोर्ट आई उससे कहीं न कहीं एलविश यादो पर शिकंजा कसिना सुरू हुआ क्योंकि उसका FIR में नाम था साथी साथ CDR डिटेल खंगाली गई जिसमें ये कनेक्टिविटी स्टेबलिस्ट हुई कि जो आरोपी गिरफतार इसमें जो बड़ी बात यह है क्योंकि इसमें NDPS Act की धाराये भी एड की गई है और काफी संगीन अलग अलग NDPS की धाराये जोड़ी गई है जैसे 27A ये सबसे संगीन धाराये 27A का मतलब होता है कि कोई सक्स ड्रक्स की खरीद फरोक्त में शामिलों फिनांस करता हो और इस असानी से जमानत नहीं मिलती है उसके लावा 29 NDPS Act 27 NDPS Act ये तमाम अलग अलग धाराये लगाई गई है और उसे 14 दिन की नयाई खिरासत में भेजा गया है सूतर ये बताते हैं किस मामले में कुछ और जो यूट्यूबर है वो रडार पर है और जल्द ही उनसे पूछताच हो सकती है लेकिन आप जो पांच आरोपी गिरफतार हुए थे उनसे लवीश यादो की कनेक्टिविटी और शाथी साथ जो बरामज जहर था उसका ये स्टैबलिश्ट होना साइंटिफिक तोर पर की वो एक जहर है और जहर का इस्तमाल नशे के लिए किया जा रहा था इसल जाना जाए अर्विन सूत्रधार इसमें एल्विश ही थे या सिर्फ एल्विश भी एक मोहरा थे इसकी सारी सूत्रधार इस पूरे फिर्म का कौन कहा जा सकता है वो जरा बताईए और आगे आपके रहें जमानत मिलना मुश्किल है सजा कितनी हो सकती है नहीं देखें मोहरा तो नहीं कहेंगे सूत्रधारी कहेंगे कम से कम जो धाराएं लगाई है नोड़ा पुलिस ने देखें वाइल लाइफ एक का एक जारा तो लगी है क्योंकि बही प्रतिबंदित साब परामद हुए थे जो आरोपी गिरफतार हुए उन्होंने ये बताय है कि जो दिलीक के अलग-अलग फारमा उसमें रेव पार्टी होती थी एलविश की उसमें बकायदा जो ये गिरफतार आरोपी थे जो नॉम्बर में गिरफतार हुए तो नूड़ा प्लिस में गिरफतार किया था वह एलविश की पार्टी में साप और सापों का जहर लेकर जाते थे एलविश मंगवाता था इसलिए इसमें 27A एलविश यादो पर लगाए गया और 27A का मतलब ही होता है कि ड्रग की खरीद फरोक्त के लिए फिनेंस करना पैसे देना फैनेंस करना वकायदा ये गंभीर स्रेणी में आता है देखे ड्रग कंज्यूम करना वो एक अल एक्ट लगाया गया है यानि कॉंस्प्रेसी ड्रग के किसी मामले में साजिस करना तो 29 एंडीपियस एक 27 एंडीपियस एक 27A एंडीपियस एक तो इस तरह की कई धाराएं लगाई है जिससे ये कम से कम नोड़ा पुलिस का दावा है कि वो पूरी साजिश में शामिल था उस ऐल विश जयदों को नहीं कहा जा सकता है सूत्र धार जरूर एल्वीश एदों को जा सकता है और यह तमाम जो कड़ियां भूला प्लीध में अर्विदेन्स है कि और भी एविडेंस अभी इस मामले में में आक कलक्ट कि शार रहे जब नोड़ा पुलिस ने एल्मीश आद आज तक एल्विस यादो को नहीं जानता सोसल मीडिया इंफ्लूएंसर फेमस यूट्यूबर जिसे नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सापो के जहर के इस्तमाल का अब नोड़ा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद एल्वि पुलिस ने गिरफतार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है ये तो बात हुई OTT बिग बॉस के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौझूद है एलविश यादो के पिता और माता जी नमश्कार सुसमा जी देखें आपने देखा होगा मेडिया में टीवी में तमाम जगह पर चल रहा है सापो क्या जहर सापो की पार्टी और तमाम चीज़े चल रही होंग देख भी रहोंगे पहले तो यह बताईए कि आपका बेटा जो एक फेमस है आप खुछ उनके साथ रहते हैं कि इतनी फैन फॉलोईंग है अब उसको एक विलेन के तौर पर पेस किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा है आपका क्या कहना है कि यही तो बात करने आया मेडिय कि मीडिया से यही बात करने आएं कि वह विलेन नहीं है और यह चीजे नेगरी टूटी फेलाना बंद करें रिक्वेस्ट है मीडिया वालों से कि बिना तत्थों पर आधारित बाते ना करें मैं कल से देख रहा हूं है दो दिन बिजी था परसों में साथ ही ले गया था उस हमसे तो कोर्ट का पदा उसका पुलिस वाले जाने की कौन से संबंद के तहत क्या होता है लेकिन उसमें यह लिखावात है कि इसमें आपका ब्यान अंकित किया जाना है जी एक सो साथ कर नोटिस था तो मगा बिटा चल जल्दी और हम फोनों करके आई उसे मिलने के सारे मतल कि अपने ओफिस में ले जाएंगे महीं से बात करेंगे सिंपल अब मैं ही रुक गया अकिल थे साथ एक उचले गए साथ तो उसके बाद हमें पता लगा कि वो तो भई हरासात हम भिंज दिया है 14 दिन की में जैसे सूच रहा है मतला है जो साथ थे कि ऐससे हो गया जी कल मैं क्योंकि मैं तो समली नहीं पाया इस चीज को लेकि कि आये कि इस काम के लिए थे और हमें अंदेशा होता वकील साभी यह कह रहे थे कि इसमें तो कोई गरिफतारी हो नहीं सकती अब वो तो खेर परसासन जाने जी वो तो उनका काम है उसे पता नहीं कि हमारा नहा कोई बैक मिले से पतार बंदख तो अधिकल करा यह भाइ और नहीं लेमसित तो समझे आप मिली एल्वज से तो तब मैंने कहा कि यह क्या चल रहा है इसलिए मैन आज रुक्या मेडिया का क्यों यह अपनी बात रखी जाए और आपको देने वाद है कि हम अपनी बात रखे हैं और हमें हाग भी है क्योंकि किसी का भी बेटा ऐसे जुरम में या इस तरह कि जूटे जुरम में कि अच्छे में तो वही एद पीड़ा यही है कि कुछ किया नहीं है क्या आप अजब अलविस से आप मिलने गए जेल में है किस हालत में है क्या बातचीत हुई वादचीत यह हुई है कि इसके फैंस भी जानना चाहते हैं जो इसके फैंस बिल्कुल ठीक है और उनके फैंसे मे अब भरोसा है उसके सरण में हैं और बस प्रे करें भगवान से कि उसको मार रहने की जितने दिनी भी उसका महाँ पे है जो भी मुझे नहीं पता इन चीजों के मैंने पहले का क्या कारवाई होती वकील कर लिया हमने सिंपल बस वो करता रहे जो भी और आज मैंने सोचा कि ये कहां है रेव पार्टी हुई होगी लाओ मेरे बैटी की टिकट कहां एंट्री की उसने किसको क्या किया लाओ ने कुछ सामने हम बेद पता लगे वो था ही नहीं बंबे में था उस दोरान वो यहां पर है नहीं ना कभी वो उसमें गया है मैं कह रहा हूं कि जितने भी दुन पीछे बैक में कौन काम कर रहा है। प्यप फेवारे हैं जो जिनकी लेडर वो है। उनके संट्रक्षन में चलता है। मैंने का गांदी जी बाई बड़े राज़ाब आदमी हमारी कहां टक कर रहा है। उन्होंने कर रहा है क्यों किया है। यह वीडियो उठा लाया आठ महीने पहले साल वर पुरानी। अगर वो इतना ही काम कर रहा था तो बिग बोस होने के बाद ही परसीद्य होने के बाद ही क्यों वीडियो की किलिप छाटी गई है। तभी कर देते है उसको तो। वो जुलाई 22 की वीडियो उठा के कहीं से दूसरे के गाने की किलिप काड लाया। और यह यह करके सब शड़ी अंतर के तहत किया गया। बाकि अब यह है कि.. सुस्मा जी जब पहला केस नोडा पुलिस ने दर्च किया था और फाइयार में अल्विस का नाम आया था तब आपकी अल्विस से कोई बात्चीत हुई थी कि बेटी क्या है क्या आरूप लग रहा है साब के जर्ट तब उस दौरान कभी कोई बात्चीत हुई थी का विविस थी इस मंसले पात्ट देखो जब यहीं चीजे होती है तो वैसे वहने विश्वास था पूरा कि वैसा कुछ नहीं है पर फिर बी आपसे आपसी बात्चीत हुए मैं बात्चीतत हुँत है जब यह पता है कि कि किसी भी तरी की कि कोई उस है नहीं उस रहा हुआ ह यहाई ने आया तो आरोप कैसा लगा हो गया जब आया ही नहीं आप आपको चीजे ग्राउंड पर भी लेवल पर सोच ना आप अपने आपको रखे सोच ना कि आपकी मोझू कुछ है नहीं तो यह चीजे बिना सरपेर की कैसे चल रही है वामें इनके पीछे कौन है हमें भी चाहिए जी अचेरा बाटा अज उन्होंने बिना बेकसूर के अंदर टाल रखा है अधिके आप हिम्मत रखी हिम्मत के आगी रखे जी इनन तो मेडिया वाला नुमारे के छोट रखा हमको हमारे गर में को याग लगा जाए इतना इतना प्रोपकेंट अपला दिया नहीं नहीं आप लूई है मन दखिया हूमत ऊटियल गए रहुंको नहीं ऐसे अभली की एफ़ाएर करवा दी इनरद ओ अगर दोस्ट ओ तद में बहुत कुछ कर देता हुआ है क्या में निया राहूम है उसके बाद में चीजे साइन करने पड़ रही है कुछ करके हो तो कैसे माल मैं आपको नहीं पता आपका पेटा क्या करता है या और किया करता है क्यों नहीं पता मुझे भलफल पता होता है उसका। मेरा फ्रेंड से बिल्गुल बैवार है मेरा आपने देखे उसकी वीडियो अगयरा कैसे अपने ममीके साथ हस्ता खेलता रहता है हो। वह स्ताखिलत प्रिवारी सहनी वास के पिछे उसके मैनुत ही तही देखी किया कितना संगर्श किया इसने लोगों ने वह देख लिया उसका भाई यह आज इसको पकड़ो इसको करो साड़े को खराब कर आगे जाके कहीं क्या पता कॉन-कॉन काम कर रहा है को इसके बैक में कि आप जब यह आता है तो आना भी चीए अमको उससे कुछ लोग उसके साथ जोड दिया तो बीजेपी का है मेरा तो बच्चा इनन डूगली बना दिया न जिससे आप से बात कर लिए आपका है मेरा है सबसे बात करने पड़ेगी वह उसको तो कोई समानित आपको समानित मैं मतलब क्या बात्चीत एक्जेट से तो अगर तक तो मैं साथ ही था सर क्या है है नहीं कुछ भी हमारे घर में बात नहीं होती थी हम मैंने यह कहा कि मैं उसको खुद लेकर गया हूं भी इंगे पिता बटब चलो जल्देश निमट के आते जो लिखना है लिख लेगे जी और की बात की एडिया में चल रहा है जी बहुत बुरा चल रहा है हमारे खिलाभ और एसा चल रहा है कि शाया हमारा पता नहीं है अब ही अदालत में केस जाएगा अभी और हम ये दर्सक्राइब को पता है क्या ही चीज आप लोटा दोगे हमारी देखिए बिल्कूल तीन देन खाना खाए हो ली हमने मेरी 90 एर्स की मदर भी खाना नहीं खा रही है मेरी लड़की विदेश रहती है उनके घर में चूला नही ऐन यह सारे वाब अधो निर्दोश हमें भी पता है कल को निर्दोशिध होगा यह भी हमें पता है तो यह नहीं बख्याए कि यह दिन वापस फुर्ट जो भार पिस हो जाएगा सब कूछ वह तो हो गा ही होगा डाय डालत से लेकिन यह चीज से कहाता यह इं इन्डिनों के वो इस चिल्सले में रहा कि हमें कुछ किया है नहीं दरने के आउशकता नहीं बापाजी भलानी यह चीज रेव पार्टी यह हमारे आपकी बाती तक तो बात ही हो रही थी भाही आपने बात करते हैं अब नॉमबर बीज बीज में आते रही नॉमबर में बार बुलाया था इनोंने आपने जो भी छोड़ दिया था दो गणटे बाद पूछ के जा ओगई सिंपल उसके बाद उसने बुलाया था आपके लास्ट वियान वहने अब तो वो जाने उन्हें क्या किया है अब तो पी एफ में खुस होगा बहुत है नहीं मेरा एक सवाल देखिए मैं बोलना हूं कि जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस गिरफतार हुए थे जिनके पास से नौ प्रतिबंदित सांप जो वाइल डाइफ एप में आता है वो रिकवर हुए थे 20 ml जो सांप का जहर है वो रिकवर हुए था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई और जो पांच आरोपी किरफतार थे उनसे एल्वीश की किनेक्टिविटी Cdr called details से वह connect हुई है और उन लोगों ने बताया कि एल्विश की कई पार्टी में अरुपार्टी में वह सांप का जहर और सांपलेकर गय थे तो यहे कनेक्टिविटी में जिसके बाद मैंने मैंनेनी किया likely प्रेस जारी एंडी पियस की मतलब जो ड्रग मुझे इस बारे में ग्यान नी है कि ऐसे कुछ हुआ है मुझे इतना पता कि मैं अपने बेटे को लेगा तर उने बिना पूछे गो मापे मतलब सीधा हो लेगे नहीं आच्छा चली है इसके मुझे एक बाब बता है चुकि नोडा पुलिस का यह दावा है एक वक्ति को उसको गिरफ्तार किया गया है अभी नियाई खिरासत में चाशीर दाखिलोगे चाशीर दाखिलोने के बाद ट्राइल चलेगा और उसके बाद फैसला होगा आप आहत है और यह हमारे दर्सकों को दिखा भी कि आप काफी ज्यादा दुखी है लेकिन फिर वही बात आएगी लोग पूछेंगे भी क्योंकि अभी बीते दिनों सोसल मीडिया पे आपको याद होगा उसका किसी से जगड़ा हुआ था गुरुग्राम सेक्टर तिरपन में एक से हुई या उसके बारे में जानकारी हुई या उसके बारे में जानकारी हुई हुई मेरे को क्यों नहीं हुई पूछा है उसको पूछा क्यों नहीं है पता मेरे को पता नहीं है पता है सब कुछ क्या है उनका कहने लगे पाप जह मित्र है मित्र थे मित्र था होगी कोई न जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या अलविस है चुकि आपकी वीडियोस हम लोगों ने काफी देखें आपसे काफी लगाओ है उसका कई वीडियोस है इन फैक्ट हम ने आपके देखें जो यह सब कुछ विवाद एल्विस के साथ जूड़ा खासतोर से टैंजब वीडियोस हो Quickly अपके चौन अब लिह जाने के यह सब कुछ विभाद पहूंdo क souvent कऌई बटाने की कई करें कोशिछ करी की कॉछिश करी है तो यह अपना यह जब इता हमारे तो अपने घर में computer करते हैं हर मुद्दे पर बात्चीत होती है दिस्कुशन होती है, मान लो कुछ बात होती है, समझाई भी जाती है, वो भी अपना मत रखता है, हम भी अपना मत रखते हैं, मुझा घरम सब बच्चे माबाप से बात करते हैं, माबाप में बच्चों से बात करते हैं पहले जब Elvis जो था छोटा वालग अब जब फेमास हुआ उसके बाद क्या परिवर्तन आया Elvis में कोई changes आपने देखे किसी तरह का इसरू में भी असमुक था भी भी असमुक है कोई चेंज नहीं वही आजे मजा करना वही चीज़ें वही आदते हैं आपने सोचा था कभी की इस तरह से होगा कि वह जेल जाएगा उसाम की ऊप्र है एकicion कुछ नहीं सीज़ेगा है ऐखार, शोच फिंदस । हमारा सामने जो पेओ्फ़में बाड़े हैं अपने बन्ते के बारे में की सब्सक्रादि करें कंखरी क्योंकि थो ही जो है ना है आप दिख्य बैट के सब कुछ कर रेसा । यह बिन्हीं नीपताथ किस ने किया है काम किसी ने नहीं और गुत akin कि अंधेरे में देते हैं, हम तो आपके सामने फिर भी रोशनी में बैठे हुए है, क्यों किया उन्होंने, बता तो उनको भी है, अब दिखिया, जो चुकि दर्सक है और बहुत चर्चा चल रही है, चुकि मैं आप बता हूँ कि हमारे घर में भी कुछ लोग है, जो एल्वि पर मुझे लोग पहचानते हैं, एक बहुत खुले से, चुकि आप भी माबाप है, मैं भी एक पिता हूँ, मेरा एक सवाल है, कि जो वीडियोज आते हैं, और आजकल चुकि यंग जेनरेशन है, लोग थोड़ा सा खुले विचार के हैं, तो जो वीडियोज आती हैं, जिसम कम देखता हूँ, आपने देखा से, मैं देख लेते हूँ, अगर कुछ गल्द लगते हैं, कोई शब्द, मैं उसको समझा देते हूँ, कि आपने कभी बातचीत की किस तरह के अप शब्द भासा, मालो जो मुझे अच्छा नहीं लगता है, एक दो शब्द, तो मैं उसको ब मुझे बाद हुआ था, ड्रग पर हम फिर आएंगे, एक मुनववर फारुकी के साथ फोटो, जो पिक्चर, जगडा आप लोको मालूम है कि ये, जो मुनववर फारुकी के साथ, जगडा है उसका, नहीं, फोटो जो वायरल हुआ था उसके बाद, आप बताओ, क्या है, न साथ कोई सोसल मीडिया में बहुत जादा नहीं जानता, सोसल मीडिया, मैंने सिर्टा जानता या जिता है, कौन सा बीग बोस जो अभी गया, अभी रेसेंट कब जो बीग बॉसे जगए थे, तो उसने इसको आउट कर दिया, पिछे से उगले, पिछे से हाठ डाल के बोरू ये ढम पितमीद है है कि इसको तया अशिन को उत्व अब घठी इसको नगा लिए इसको एसलोगा司 चिसको फिर मूनभार को इसको सबसात्क इसको मैं लगा लूँ आपको गले लाओ इसा कोई बिवाद है मैं समझा नहीं देखता ना ज्यादा मुझे नहीं हम लोग भी कम देखते हैं नहीं हमें कोई आपती नहीं इसको लेकर ही तो जगड़ा इस नहीं किसी को मुद्धे को लेकर अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन मुझे नहीं पता जिए नहीं पता जिए नहीं हमें आपको तो सोचल मीडिया पर ट्रेंड चला और उसको लेकर ऐसी नोबत आ गई कि चार पांट जोड़ दिया या गेम से जोड़ दिया या क्या जोड़ दिया मैं मतलब यह मताता हूँ एल्विस जो एक खास राइट वि कोई मुद्ध यह इन चीज होगा जी मैं तो बहुए टीचर हूँ अगर हम यह चेजर रखेंगे जाती दारम यह चीजर मैं तो कोछो दूर हूँ आप माने और ना माने आप मेरे जितने स्कूल अगर बच्चा है कि मेरे साथ चल को जाती बाद पहलता है माले कहता है मुझ मेरे साथ चल मेरे घर अगर मेरा घरवाले तरी जाती बता दे तो कहना कि तुई है हम इंसान है अगर बच्चे ने गड़े लगा लिया मेरेने तो मेरे तो बहुँ ठीक किया है ऐसे तो मैं ज्यादा नहीं बड़ी बात कहूंगा लेकिन हमारे बड़े-बड़े जो देश क सोचराने वाड़े उन्होंने भी कही ना कहीं जी जी एक अध्यापक है और एक अध्यापक है और बिल्कूल आपने बहुत अच्छी बात की और अप्रिशेट एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चीए अब इस चीज का बुरा भी मेर लेकि उसका पिता ऐसा कह रहा है नहीं नहीं रहे तो मैं तो अनेरा की तारीफ कर रहूं कि एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए ऐसे ही अध्यापक पूरे देश में आज की दौर में ऐसे ही टीचर की जड़ी लेकिन फिर अब वहीं पूछा जागा एक सवाल अगर आप अ जिम्यदारी निभा रहे हैं मैं पत्रकार हूं मैं पत्रकार के तोर पर जिम्यदारी निभाओंगा अगर एलविश पहले क्या था वो मतलब नहीं है लेकिन बिग बॉस जबसे वो जीता उसके हजारों की संख्या में चाहने वाले हजारों की लाखों की संख्या में ऐसे च सोसल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थोड़ा संयम रखा जाए चुकि एक अध्यापक है आपने कभी ये बात्चीत की जो विवाद और अभी विवाद हाल फिलाल में चलना थो आपके कान तक एक ख़बर आती होगी यही इल्लाई जगडे की या फिर कुछ अप कर दूँगा कर देता हूं मैं अगर गलत बात है तो चीक ऐसा नहीं है वो मेरा बेटा है उसका मेरा ही सबसे पहला मैं ही गुरू है उसका ममी पापा ही गुरू है कर गलत करेगा वो कहीं लगेगा हमें तो आपको लगता है कि मैं नहीं डाटता हूंगा मैं जैसा अपने ब बात करने आये हैं उसकी बात करें कि वो भी गलत है बिल्कुल सरासर हमारे बच्चे को अतम करने की कोशिस है उसमा जी जानती है आपका बेटा इतना बड़ा इंफ्लूएंसर है लेकिन आज की डेट में उस पर यह आरोप है कि वो सांप के जहर का इस्तमाल करता है वो मतलब आरोप यह बिल्कुल बे बुनियाद है और अब तो यह भी आरोप 27 ने सबसे संगीन धारा NDPS Act की लगा दी यह भी एक है कि उसके पास से कोई ड्रक रिकवर नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चलें कि यह सबसे पर आपको बताता हूं सबसे पर हम यह क्लियर कर दें कि द सेक्टर 49 पुलिस स्थाने में फाइयार दर्ज हुए थी और बहुत हरानी के बात है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने फाइयार दर्ज की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक्टर 20 में केस ट्रांसफर हुआ नवंबर में FIR दर्ज हुई और अब मार्च में यानि 4-5 मेने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है मार्च में एलवी स्यादों को अचानक जैसा पिता बता रहे हैं कि नोटिस आपको दिया और पूस्ताज के लिए बुलाया और उसके बाद अचानक गिरफ्तार कर लिया लेकिन अब उस पर आरोप यह है कि वो 27 ए जो NDPS Act है कि वो ड्रक्स के लिए करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इस्तवाल होता है वो ड्रक्स का सिवन भी करता है इस तरह के विया रूप लग रहे है इसे कोई कुछ भी लगा दे इंचे जोगा कोई तुक थोड़े ना है ठीक है पर हम तो एक ही चीज गहेंगे कि आ लाग बार पुछोगे हमारा लड़का बिल्कुल बेकसूर है बेकसूर है और बेकसूर है उसको फसाया गया है बिल्कुल जिसने फसाया जिन्नोंने उनसे भी पुछो कि ऐसी क्या रंजिश थी एक बच्चे से आरा बिल्कुल जिए ड़ा लगा दे कि कौऊभी बहार नहीं घाएगा वह बाहर तो एसा नहीं आधाल थे है क्योंकि हमार कानु को यह पता नहीं है नहीं लिए खाले क्या होती है लूटी सवन जो एधारा होती है नडीपीएस अपक्त की वो और मने चुकिए सुसांत के दोरान कवर किया था मुंबई में रहते हुए 27 ndps की जो एक धारा होती है 27 a ndps में होता है ड्रक्स की फैनेंसिंग करना खरीद फरोग्त करना फैनेंसिंग करना तो यह इसमें जो कानून के आपके कोफिया अगर यह हमें तो पता नहीं चीजोगा यह पाले का पूरा विश्वास है कि शयाद जल्दी हो जाए बाकि चलो हमें तो नहीं पते हैं चीजोगे परी बे बुनिया लगा के कितने दिन फुछ रह लेगा कोई यह बताव मुझे भूश नहीं रहे सके गवाद ऐसे किसी बच्चे को फसा कर गलत गलत क्या क्या मले ऐसी ऐसी नहीं नहीं चीजे हमने तो जिनेंगी में सूनी नहीं है हमें नहीं पता 24 गंडे बिच्चे हमारे पास रहता है कि हमारे बच्च तो जो लुक्न फ हमें लून करते हैं यह ऑंकर Insya कि बिग बने नहीं घले स domestic स winning नहीं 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 हो रहे हैं मたलब ऐसा इसमें क्या पिछे लग गए इसके? क्या देख लिया ऐसा? कोई कुछ भी लगाए मा की ऐसा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है हद गर्दी लगाने वाड़ोने भी बिलकुल है कुछ भी नहीं है कि हमें जीने का दिकार नहीं है या बती है यह पिछले चैनल पे भी क्या है कि मुझे हजार जनम मिले पिता बढ़ने के लिए तुम्हें ऐसा ही बेट चाहूं जैसे मेरा है क्योंकि मुझे फक्र महसूस कर आया है हमेशा उसने अमारा सिरुचा कर रहा है और इस चीज के करें कि उसकी यह चीजे न आप वो करें मत दिखाऊ अच्छा ही आप उसकी बुराई भी ना मतलब इस तरह कि अपने तरफ से बिना उस तरह कि चीजे ना करें आप से जो वाजीब सवाल है वो पूछा और देखिए ख़वर चल भी रही है यह बास तो सच्छाई है क्या आ हमारे गाओं में हर तीसरे घर में गड़ी है जी छोटो Changing डोप है चोटो आप इस न्हारे ह漫ारे अधरे होनी चाहिए बिल्कुल लगज़री गाड़ि बिक बॉस विनर है था पैसे कमा रहा है में आपको अनेर क्या रहा हूं किसी सक्स के पास गाड़ी हो ना पैसा होना अ कोई पैसे ने कोलबरेशन होता है उसके बदले में उसका भी पताना किस-किस लोग उने वीड़ डाला हुआ है कि इतने करोड का अरे भाई भाई मतलब जमीन के बदले में लिया वाँ पर कहा खरीद सकता है गुडगाम कोई प्लाटो ले गे उस टाम दिमाग लगा लिए पै वो एक अलग चीज है असलिस वो दस बाई-दस के कमरे में लेटता है वी भी आके हम खाट पे सोते हैं भाई ऐसा नहीं है हम ग्राउंड से जुड़े हो है तो इसमें बुराई भी क्या अगर एक बात बता रहा हूँ मैं तो इसको भी हाइप करके वह घर है वो है उसको पा आये लगाई है 29 ड्रक्स के लिए साजिस 27 ए ड्रक्स की फैनेंसिंग करना देखिए अज लगाई आज नहीं उसी एक्ट में ग्रिफ्तारी हुई है यही तो मैं आपको बता रहा हूँ जो यह खबर चल रही है कि जहर पार्टी यह पता नहीं आपको जानकारी तो हम आपको अवह ज आनकारी देदें कि उस पर जो यह साफ वाला जो होता प्रतिबंधिस सर्प उस पर वाईड लाइफ अनिमल अट लगता लेख वो 1967 की धरा होती है 100B ध्रक्स का कारोबार करते डुक्स का सिंडिकेट चलाते हैं डुक्स के लिए पैसा करते हैं उसमें टी पीएस एक्ट लगता है तो एंडी पीएस एक्ट भी लगा है इसमें गिरफ्तार हुआ तब ही जो आप देख रहे होंगे यह जहर-वहर की बात भीस वज़ेसे लगाने दो जिसको भी कि दोगा बेकसर तो है कि अश्चीद होगा आप हमें खुद बुला के फिर बिठाओगे ऐसे अब फिर आम आप से बिल्कुल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे मैं यह बोला हूँ जैसे आभी आपने उसकी बात की पर देकिए हर पिता चाहता है क जाएना लिखे हो तो पैसा कमाना किसी के पास गाड़ी होना अगर वो मांदारी से अपनी मेनस से कमा रहा तो यह कोई जुर्म नहीं है एल्विस के पास पचास गाड़ियां हो हमें कोई अतराज नहीं है तो हमने कभी ख़बर चलाई लेकिन हां यह भी एक कड़वी जैसे हमने आपसे पूछा हमने कभी हम आपसे कॉंटेक्ट नहीं करते कभी हम आपसे सवाल नहीं पूछते आज हम यह सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि हकी कि बिग बॉस ओटीटी का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भ लोगों तक पहुचे कि क्या यह जो ड्रक्स का रोप है कि वो ड्रक्स यूज करता है ड्रक्स के लिए फैनेंस करता है रेव पार्टी आंलग अलग होती है जिसमें कोई दूचार में आनुमान ना हूजी चाति भाड़ के दिखा दूंग है कुछ नहीं करता हो कुछ भी न निए तच में इसनी जो जो के सरवक्त कर देबर कर लाह बार कर ओ हजार वार कितनी वार कर ओ नहीं है इसरे जडिक्स कुछ भी इतना भी इतना भी कि उनको सदबुद्धिदे भगवान जिनों ने ऐसा चीज़े की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो पुलिस अगर कहना चाहें आप उनको अब तो उनका रोल ही खतम हो गया आपने बता दिया कि उनन तो कर दिया जो कर दिया नहीं अभी 14 दिन की नहा जाड़े हैं उनके ओपर ध्यान दोखी विए क्या कर रहे हैं किस बच्चे के उपर एलिविक्शन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मेवारी बनती है तो एक ऐसे माव वो सोचे कि आज उनके माव आप किस सीचुशन से उजर रहे है क्योंकि उनके लिए एक बेटा है अगर आप कहरें कि 14 दिन बाद दुबारा कुछ क्या बता रहे हैं अब अपील करेंगे हम इसको पुंड़ा बिरती हो अगर ऐसा हुआ है तो उनसे मिलने के उसे करेंगर मिल जाएंगे तो कि ऐसा मैंutral है ॅपने पता करूगा जाकर कि क्या हुआ है काहिए मुझे नहीं पता बिलकुल है क्यों कि हम इन चीज़ों मैं पड़ें नहीं कभी भी ओपा इननी चीज होगा कि हमारी तरफ सतय है एक नमबर धार है रहाशी आजार नमबर धार है मुझे तो पता ही नहीं किस चीज के तो कानून के जारकार ही बता सकते हैं सर पीएफए की जो आपने बात करी पीएफए का ये कहना है कि उनकी पास कावी एविडेंस है ओडियो है वीडियो है चलो ठीक है जी कहने दो इसके पहले क्या कभी जब जैसे नोड़ा पुलिस से सामना आमना हुआ पुलिस से क्या इसके पहले कभी एल्विस को लेकर किसी और पुलिस से कभी सामना हुआ नहीं कभी कोई कभी कोई नोड़ा पुलिस कर नमबर मौदा एक बर सामना तब बुलाय था इसको जब यह केस हुआ ह uwagę तो कुछ भी नहीं हैं। लेकिन चलो आप कहह दो मान रहे कि हमारी लड़कशे सोस्ता है आई जो चार महीं नहीं भी ते हैं। हुआत है अराम सपटन जिंद्गी वैदे네 मैं लगा रहेँ प्रुट ही हमें धित करें लगार लगा दे उन पनाराम से वेटे वे तपने गार में शांती की जिन्दिए भाई अमेर लड़का निर्दोस है तो पुछ भी नहीं है एक ही बात कहता हूँ तो बाबाज में कुछ किया यह नहीं है तो मैं क्यो डरने कि क्यों किसी के पास जाओं कि मेरा यह हॉए वो है अप मेरा उठ जाएगा पर बाक कि अगर हमें लड़के इनने कुछ गल्ती किया तो हमां हत्पाऊं नहीं मारती दर उदर तो आप इस चीज़ को अगर के लिए उसको बचाने के लिए कुछ करने के लिए यह दिन ना दे तो यह नहीं तो यह जब पड़ा था जब तीन राजों कि जो रूट रही है तो तो कि तब उन से फोन किया था को कि वह कोई वह नहीं से है दो इसको कुछ भी चला देथे। जब वह ऑड़ा था जब पुछ क्या हुआ था इननो थो मेडिया बॉर्ण तो तु तो पिर आपकी उसमक दोंट रही है तो पिर आपकी उस्मक ना इल्विस से बात चीज़ है तो वो आई रहा था मुनमे से मैं को यार क्यों कि उस दौरान था ही हो अब यह क्या दिया था जिए तो में रजा जा जा भाई घर फो राई रोड इस ली बुला था अबने कि रोड रातू पाई बहुत अब लग जाए उनको खबर आश चल रही थी तो तीन राजव के पुलिस डूंटे बता नितना सरभ क्या हो गया इसके मतलब क्या हो है तो यह चीज है अब देखे मैं आपको बताता हूं तो यह चीज मेडिया को बिसिकली क्या है यह पुलिस कहती है मैं पुलिस पे कुछ नहीं कहूँगा जी हमारे देश को चला रही है लेकि मैं कहने जब भी उस पुलिस वालों ने नौवडा पुलिस से कन्टक्ट किया था यह हमें जानगा रही है तो यह जाने था कि ऐसा कुछ भी अपीन अब ही नहीं है बिल्कुल अब देखे लेकिन वही बात हुई ना वही पुलीस जो बोली थी वॉंटेड नहीं है वही पुलीस नौबर के बाद गिरफ्तार के ले रही है और गिरफ्तार भी असा कले रही है पहले तो सामाने भाराय लगी थी अब तो एंडीपेस एक्ट लग गया वही पुलीस जो पुली थी वॉंटेड नहीं है आखिर वह नौबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च मार्च बात कैसे प्लट भी आप जो मीडिया को बने पता ही है प्लट गई यह वह पता करूँ नहीं करना आप दार लगे आपकी कैस मालनों कि वह वह है मुझे तो नहीं पता जिन दारा होगी हम पता करके फिर आएंगे आपके पास कि क्या दार लगाई है क्या वकील से प्चुआ है पहली जो प्रेस रिलीज आई है आज नहीं जिस दिन अरेस्टिन हुए उसमें उपर सेक्शन लगा हुआ है उसके बाद जो भी है ऐसा थोड़ीए लगवाया है वो तो आप सही किया लिए आए अट लगा फिर हमने इन डीपीएस एक्ट में जानने की हमारी कुश्च थी कि कोन कौन से अंडीपीएस में धाराय लगाई है तब वह अलग-अलग अन्डीपीएस की धाराय होती है जैसे आइपी सी जिसने केश किया है, करवाया है, तो अपनी तरफ से कसर थोड़ी छोटेगा, वो तो है, मेन बात तो ही है, कि कितना भी जोट गोल, कितना पावरफुल आदमी होगा, जो भी है, ऐसा थोड़ी है, वाइल लगवाया, उसके कोण जहर कहा बेच रहा है, कोण क्या कर रहा है, इ अब रिकोर्डिंग चल रही है, जैसे, जैसे हमने देखा, आपको पता भी होगा, आप से कोई पुछा, आप अलुषादो को जानते हो, तो आप क्या कोगे, हाँ जानता हूँ, यही तो कोगे न, आज नाम बना हुआ है, हर घर का बच्चा जानता है, उसकाम पले भी कड़ी जूड़ना रही है क्योंकि हमें चीजम पड़े नहीं कभी भी, पेटा यह कहते रहा है पापजी, मेरा को लेड़ा देना नहीं है, आप भी फिकर रही है, बस, कुछ नहीं है मेरा, अगवा कहीं क्रिशित बात करनी पड़े है, करें नूगल, कुछ नहीं है, जह ही इसको आपको तो जानकार है, यार दोस्तों, मैंसे मजाक वगएरा करता है, उसको उसको इलक्शन लटना है, नहीं ऐसा अगर उसका रुजान था या है, तो तो बात अलग है, वागे हम भी पॉलिटिक्शन उसको नहीं उता रहेंगे, क्योंकि वह स्याद इसी चीज़ का कि शिवा ऐसा लगा की वही क्योंकि इतना वो उसको प्यार मिल रहा देश में हो सकता किसे न सोचा हो गिया हमारा कम्पीटर आ गया अधा क्या पता भी एस वह प्लिटिक्स में इंट्रेस्ट है अधर लोगों को लगा हो इसको सम्मानित कर ने आय थे तो लोगों को लगा हो क कहीं कुछ इसको ना कुछ कर दे कि अधर सब्सक्राइब मुझे भी आसा काफिला चीए हसमुक तो है ही समिजाग करने वाड़ा कर दे इसको वही कि मुझे भी आसा काफिला चीए जैसे कि अधर साब के पिछे चला था तो लोगों सोच लिए शायद पॉलिटिक्स ना कि अधर सेकेंड डियर में श्याज शुरुआत हुई थी तो जैसे बे और बच्चों की देखता था यह वाइन वगेरा यह वाइन मतलब छोटी चोटी वीडियो बगारा तो इसको शोग था फोन जैसे आया मुझ से वीडियो बनवा लेता है यह तो हमें तो यही नही पता हुँ बस फिर अपने वीडियो बगरा बनाने लगाई फाइनल एर तकात देखें मैं एक चीज यह बोलूँगा देखें इस पर आरोप है और आरोप यह दावा नोड़ा पुलिस का है कि सांपू के जहर का मीडिया का दावा नहीं है इस वज़े से नोड़ा पुलिस ने ग कुछ आप लोगों को तो यह पता होगा मैं तो बहुत ज्यादा इसा किया सराजी से जो इसका एटिट्यूड जो हाव भाव है उसको लेकर क्योंकि एक चीज मुझसे लोगों ने पूछी जो बोला था कि जरूर पूछना कभी हो कि यह जैसे कोई भी सेलेब्रिटी जैसे बहुत फेमस हो गया पहले आपके लिए तो बेटा ही है घर में जाता होगा भले बहुत बास बिनर एक माबाप के लिए बेटा किता ही बड़ा हो जाए वो बेटा ही रहता है लेकिन क्या अब अगर चीजे हूँ अब मिली तो जो वीडियो में गाली गलोच अब शब्द भ मैं मिला हूँ यह तारीफ ही समझ लीजे कि 7th class के बच्चे, 8th class के बच्चे, 3rd class के बच्चे यह सब Elvis के फैन है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दे रहा हूँ मैंसे कई लोगों को जानता हूँ और मैंने बताया भी कि घर में भी हैं तो क्या आप उनको यह बता रहा हूँ बता रहा हूँ मैं आपको बता रहा हूँ तो क्या मिलें गे तो Elvis को बताएंगी कि बेटा अब तुम्हारी जम्यदारी तुम्स सलीबरीटी जो थोड़ा सा नए तरीके से चलना हो और आप यह बीग बच्यों की बात कर रहे हूँ अप यह जैसे माले जे व तो आपने बोला है जरूरूरूरू को बहुत अच्छी बात है और यह हर माबाप होते हैं कोई भी माबाप होते हैं वो यही बिल्कुल accept करते हैं कि अगर ऐसा कुछ है तो उसको भी बदलाओ करेंगे लेकिन सीधे सीधे यह आरोप लगाया पी फाई पर एल्विस की मान ने क की एक कॉंसप्रेसी के तहते हैं अल्विस यौदो को फसाया गया है पिता अध्यापा कहिना कि अपने बीटे को हमेसा सलाह दी है वो किसी तरह से किसी बी ड्रक्स में वाल नहीं है किसीद्रक्स के syndicate में involved नहीं है जेल जाकर उन्होंने मुलाकात की और यह माबाप का कहना है कि एल्वी स्यादों पर जो भी आरोप लगे है वो पूरी तरह से बेबुनियाद है और यह लड़ाई अदालत तक जारी रहेगी अब मेडिया से अपील है जी यह तो बताओ जी है प्लीज कि मेडिया वाले बाई चीज़े को रोके प्लीज इन चीज़े को नेगटिव टी फिलाने से अब मेडिया तो देखे जो पुलिस बता रही है जो तथ्यात्मक रिपोर्ट है वह हम आपको दिखा रहे है और इसी वज़े से तरह के टाइटल है यह चीजे थोड़ा सा ठीक है ठीक है विल्कुल आप देखते रही है आज तरह के बंद करें बड़ी खबर आपको देदें एल्विश यादब के से जुड़ी बड़ी अपडेट की इसमें कई नाम सामने आ रहे है इसमें सिंगर फाजिल पुरिया का भी नाम आया है अभी एलवी श्यादब से जुड़े भी बड़ी खबर है एलवी श्यादब चुकि गिरफतार किया गए नॉइडा पॉलिस ने एलवी श्यादब को गिरफतार किया है कोर्ट में भी पेश किया गया 14 दिनों की नाय खिरासत है और अब पूछता आच में सिंगर फाजिल पुरिया कभी इसमें जिक्र है जो कि प्रसिद सिंगर है और कई और भी नाम इसमें बता जा रहे कि सामने आ सकते है कई और नामों जिन जिन का नाम आ रहा है फिर उनसे भी पूछता संभव है रहो सकते हैं उसमें बहुत सारे ऐसे भी नाम हो जो हाई प्रोफाइल हो नॉइडा पॉलिस इसके इंवेस्टिकेशन कर रहे है मशूर यूट्यूबर शुरबात से ये कह रहे थे कि वो इसमें इंवाल्ब नहीं है उनका कोई लेना देना नहीं है लेकिन अब सूत्रों के मताबिक उन्होंने इस विकार किया पॉलिस के सामने कि हाँ उन्होंने अपनी पार्टी के लिए सापों का जहर साप मंगवाए और अब अपने हुए अपने उपर लगे हुए आरोपों को खुबल कर चुके हैं तो ऐसे में उनकी मुश्किले बढ़ सकते हैं अब अपने बैन बतलने ना तो अभी पुलिस इस मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं पुलिस करें कि उनके पास एविडिन्स है और अब अपनी हल में जो है घलतियों की चलते सुर्कियों में थे और अब बहुत बड़ी बजा है जसको लेकर अलवी शियाद अब सु अब ही आपको यह बताते हैं कि इस मामले में क्या-क्या अपडेट है जो इन्वेस्टिगेशन से क्या-क्या चीज़ें बाहर सामने आ रहे हैं और किस-किस व्यक्ति का नाम इसमें आ रहा है और इसे पर जाधा जानकारे के साथ हमारे साथ स्टूडियों में मौजूद है ह और चिरा के पास से समय हाथ में वो एफायर की कॉपी भी है जो नौईडा पुलिस की थी और क्या इस एफायर की कॉपी में है और अप्डेट सो आप साथ देंगे क्या देखिए यह तो सब को ही पता है कि इस केस में क्या हुआ है कि वो जेल जा चुका है और तमाम बातें दीपेस के तमाम सेक्शन्स लग चुके हैं राजीव लेकिन मैं वो एफायर पढ़ना चाहता हूं ताकि लोगों को बिल्कुल सटीक जानकारी मिले जो रिटन में नौईडा पुलिस ने दर्ज किया है यह लिखती है फायर में जो इसमें कंप्लेनेंट थे वो थे गौरव चीजों में इसमें मैं वरबेटम पढ़ता हूं कि इस सूचना पर हमारे एक मुखिबर खास ने इस पूरे मामले में एलविश से संपर्क किया यह जो बोल रहे हैं यह बोल रहे हैं कि इनका कोई मुखिबर था जिसने एलविश से संपर्किया और एलविश फोन लाइन पर ये कौन मुख्विर खास था जिसने एलविश से संपर्क किया उसकी डिटेल सामने आनी चाहिए पहली बात दूसरी बात वो कहता है कि जो एलविश ने कहा कि भई आप राहुल नाम के एक एजेंट से बात कर लो राहुल का नंबर भी दे दिया और उसके बाद इस वक्ति से म ने किस से बात की राजीव ये तो पूरा क्लियर होना जी लेकिन कई वर साजिश मुख्विर इंपॉर्टन नहीं होता है इंपॉर्टन यह होता कि क्या घटना करा मुख्विर के घटित हुआ वो कौन आरोपी है और उसने क्या-क्या प्रोवाइड करा वह ज्यादा शक्स से किस की राजीव और चिराग की क्या बात हुए ये तो आप फोन डिटेल बताएंगे ना ताकि ये स्टेबलिश होके भी बात हो रही है और फ्रीक्वेंट बात हो रही है कई बार बात हो रही है एक बार नहीं हो रही है तो ये सच तो सामने आना चाहिए पहली बात दूसरी बात जो NDPS के तमाम सेक्शन्स लगा दी गए हैं वो सारे सेक्शन्स ऐसे हैं जिनमें बेल मिलना बहुत मुश्किल है इसका मतलब यह कि प्रोफेशनल तरीके से कोई आदमी रैकेट चला रहा है पुलिस का तो यह कहना है अब सवाल उठता है कि इस केस के अलावा ऐ पुलिस की बात हुई या गौर्व गुप्ता की बात हुई इस सारी चीजें बिलकुल क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए जिससे कि यह पता लगे हाँ जी है क्योंकि कई सारे इनके फॉलोवर्स हैं जो मानने कुई त्यार निए कि ऐसा कुछ हुआ है और पुलिस का एकाम भी से इसको कवर कर रहे हैं और इस तरह की बहुत सारी बाप की तो बीट किया है तो मुझे आप से जान रा कि क्या सभी किसिस में ऐसा होता है कि अगर जहां पर मुख्बिर की इन्वाल्मेंट है तो पुलिस तो से जुड़ी इंफॉर्मिशन साजा कर दिया है क्योंकि F.I.R. मे पुलिस के अपनी कर देना अवश्यक नहीं है वह अपने हिसाब से करती है लेकिन सवाल ही उठता है कि आपको कॉल डिटेल्स तो बताने पड़ेंगे अगर आप कूर्ट में जाएंगे तो आपको इस्टैबलिश करना पड़ेगा कि इन पांचों का लिंक इस से है और यह कैस एक बाहनी है पास्ट में कई बार बात हुई है दस्यों बार इंकी बात हुआ अपष में उसके बाद ये देखें ये पाटी ओरने इसकी पिलिडीो समने ने हो ये देखिए सेल परचेश ने का helpãy कि आप उसके अकाउंट में आए, बात में आपकाउंगा रूप में रखा हूँगा, अजिसको बात में रखा जाएगा, और लौक से बात कर ने में आपकाउनीच भी happy กराइब के पाकूंगा, करती है गलत आरूपी आरूपी को फसा देते हैं जल्द बासे नहीं देखी पोलिस ने बहुत आराम समय लिया बहुत समय के बाद जाकर गिरफतार हुए जब अपने आपको पाक साब उस सारी अपनी चीजें एक नॉर्मल लाइफ थी जो चल रही थी इस वीच में एक गिरफ आरही हुगा यानि कि हड़ बढ़ाहट तो नहीं दिख रही है यह भी बहुत सही है आपके हड़ बढ़ाहट भी नहीं दिख रही है लेकिन सवाल ही उठता है कि NDPS की जब ऐसे सेक्शन्स लगा दिये जाए तो इससे तो यह प्रूव होता है बहुत क्लियर कट कि आपका का इस तरह से लगर बहुत बढ़ा रहकेट है तो ED की भी होगी भाईया, साफसी बात यह है कि आपने एक गिरो एक केस पकड़ाया भी, अगर वो ऐसा धंदा कर रहा है तो आप बता दीजे सारे कि 10 केस हैं उसकी खिलाफ, 10 मुकद में हमें पता चले हैं, 10 लोगों के बारे में पता चले हैं, जो इस तरह की गतिंगे होगी कि आने वाले मतलब बहुत जल्दी हो सकता है कि उनके ठिकानों पर रेड भी हो, देखे रेड तो अविसली होगी, लेकिन सवाल ही उठता है, कि जब आपने NDPS के ऐसे सेक्शन्स इन्वाल कर दी है, तो इसका मतलब बहुत क्लियर कट है, कि आपको पूरा स्टेबलिश करना पड़ेगा, यह एक ड्रग का डीलर था, उसका यूट्यूब से कमाई नहीं हो रही, उसकी कमाई बिग बॉस ने से वो जीता उससे नहीं हुई, या वो इवेंट करते हैं, उससे नहीं, वो ड्रग माफिया है, वो माफिया है, उसका जो काम है, वो सिर्फ एक काम है, उसका तो मुझे सरफ इस बात का यह है, मैं यह नहीं कह रहा कि हम इसको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर पुलिस नितने हार्श च्रेक्शन लगाए हैं, तो यह स्टेबलिश दफक्ट कि भाईया वह ऐसा था, सबसे बड़ी बात, उसके कितने अकाउंट है, कितने पैसे आये है कितने अकाउंट में, कई तो लोग कहेंगे इस तरह के कामों के लिए भाईया, वह एकाउंट में थोड़ी लेंगा पैसे, एगरी, क्या कोई ऐसे रिकवरी हुए काले धन की, आप बताईए कि उसकी जगा, दस जगा हमने रेड की, उसकी दस प्रॉपर्टी का पता चला, म जग इस तरह की बाते सामने आरे थी, लिचमे एक ख़बर आई थी, आप वो गुरुग्राम में रहते है उसकी फैमिली, तो आप क्लियर कट बता दीजें, कि उसके परिवार में कितने लोग हैं, कितने अकाउंट हैं, कितना पैसा उसने कहां रूट किया, ये क्लियर कट ब अब यह नहीं कह सकता में कुछ भी यह नाम जरूर आए तो शुरुवात से यह आ रहा है क्योंकि दोनों ने एक साथ जहां तक है मुझे याद है कि शूट भी किया था और दोनों सापों के साथ उनकी तस्वीरे भी आई थी तो शायद माइड भी उससे भी कुछ पुछ पु मुझे इंट्रेसिंग प्रसंग याद आ रहा भी हाल में वीडियो सोचल मीडिया पर बड़ा वायरल वा जहां पर पुलिस के अधिकारी थे और सामने कॉलेजिस के स्टूडेंट था अलगला कॉलेजिस के तो एक स्टूडेंट से खुलके पुलिस वालों के सामने बात की क हम सुडेंट तक ड्रग इजिली अवेलेबल हैं अगर हमें ड्रग चाहिए तो हम बहुत इजिली पुलिस स्थाने के चौप की कि बिल्कुल नस्दिक ड्रग मिल रही होगी जब हम तक वो ड्रग पहुंच रही है तो पुलिस वाले क्यों पकड़ पा रहे हैं मताब ड्रग माफिया तो एक्टिव है बिल्कुल तो जब ड्रग माफिया इतने एक्टिव है तो एल्विश यादव की जरूरत क्या है किसी को ड्रग लेने के लिए अगर वो ऐसी पर उनके जरीय एजिली अवेलेबल है चलिए माल लीजिए एक आट कॉंटक्ट दो कॉंटक्ट हो सरगना, सरगना ही आपने बता दिया कि इतने सारे सेक्षन लगा दिया कि वो पॉजेशन उसके पास से मिलना, सेल परचेज में चामिल होना, कंजियूम करना, मतलब यह तो सारे सेक्षन ही लगा दी को छोड़ा नी, मेरा सर्फ यह है कि अगर आपने इतने संगीन सेक्षन लगाएं तो नॉड़ा पुलिस को ये बात प्रूव करनी पड़ेगी बहुत क्लियर करें अगर मैं शक भी करूँ तो नॉड़ा पुलिस को शक को दूर करना चाहिए मुझे लगता है खुलकर सामने आना चाहिए कि ये कोट के एविडेंसे जे अभी चूप अब कि वकीले वो क्या करें जब अब पुलिस सूत में कि कबूल कर लिया है लेकिन वकील क्या कर रहा है वकीलों का देखिए ओविसली वो इतना सीरिसले लेते नहीं इस तरह की चीजों को उनका कहने है कि हमारा जो भी मेन प्रॉर्टी वो है बेल हम मूव करेंगे जिससे कौन से अकाउंट में पैसे आ रहे हैं दो नंबर में कहा जा रहे हैं पैसे कितनी प्रॉपर्टी उसने पर्चेस कर लिया कितना वड़ा उसका समराज्य कारोबार है सारी चीज़े बताए ना फिर जब आप इतने संगीन इलजाम लगा रहे हैं तो यह मुझे लगता है कि यह नौटा पुलिस के लिए टेड़ी कीर होने वाली है छे चिराग तैंकी सो मच आप जुड़े इस जानकारे के लिए और अब चलते-चलते एक रिपोर्ट इस पूरे घटना क्रम पर आपके दिखाते हैं एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर एंडीपीएस एक्ट की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फैनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्लेंसर एलविश यादो की अब मुश्किले इसकदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताये गया है कि एलविश यादो ऐसी रेव पार्टीज के रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौइडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच बहीनों में सबूत भी जुठाए है तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहट की गई आईए देखते हैं एलविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है एंडी पियस के सेक्शन 8 बाइ 20 के मताबिक किसी व्यक्ति के पास से गाजा या गाजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 एंडी पियस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ति का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना एंडी पियस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ति के जरिये नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना सेक्शन 30 एंडी पियस के मताबिक फिनांसिंग या कंजम्शन के लिए प्लान बनाना पूछताच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूबर एलविश यादो अंतिम पांच तक पहुँचने में खाम्याब अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चल्वा गुरूगराम के ताओ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस टॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये चोरा पहली बार अपने प्रशन्सकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मन्जिल हासिन की दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोक अप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाउं के रहने वाले दिली के हंसराज कॉलिज से बीकॉम किया एलविश एक फांडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.37 बिलियन भ्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस लाग से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट हैं वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विन्द उसा, नॉइडा आज स्था एलविश यादो की और बढ़ी मुश्किले एलविश पर NDPS Act की गंभीर धाराएं ड्रग के खरीद फरोग और फाइनांस का आरो बिग बॉस, OTT विनर और सोशल मीडिया इंफ्लेंसर एलविश यादव की अब मुश्किले इसकाएं कदर बढ़ चुकी है कि खुद एलविश का चेहरा लटक गया है बताया गया है कि एलविश यादव ऐसी रेव पार्टीज की रैकेट से जुड़े हुए है जिसमें साप और उसके जहर का इस्तेमाल होता है नौइडा पुलिस ने एलविश के खिलाफ बीते पांच बहीनों में सबूत भी जुटाएं तभी तो सारी कारवाई एंडी पियस एक्ट के तहट की गई आईए देखते हैं लविश पर कौन कौन सी धाराएं लगाए गई है और इन धाराओं का मतलब क्या है नडी पियस के सेक्शन 8 बाइ 20 के मताबिक किसी व्यक्ती के पास से गाजा या गाजी जैसा किसी ड्रक्स का मिलना पाया जाता है सेक्शन 27 नडी पियस एक्ट के मताबिक किसी व्यक्ती का नार्कोटिक ड्रक का इस्तमाल करना नडी पियस 27 एक के मताबिक किसी व्यक्ती के जरीए नार्कोटिक ड्रक खरीदने या उसके फिनांस में मदद करना Section 30 NDPS के मताबिक financing या consumption के लिए plan बनाना पूछताच में एलविश यादो सहीयोग नहीं कर रहा था और उसी दोरान नोड़ा पुलिस को कुछ और सबूत मिले जिसके बाद एलविश यादो को गिरफतार कर लिया गया पिछले साल 4 अगस्त 2023 को बिग बॉस OTT के दूसरे सीजन में एक नाम चमका नाम था एलविश यादो जिसने 14 अगस्त को बिग बॉस का खिताब जीत कर बाजी मारी वाइल कार्ड एंट्री लेकर बिग बॉस का हिस्सा बने फेमस यूट्यूवर एलविश यादो अंतिम पांच तक पहुँचने में खाम्याब अगर आपके जहन में एलविश को जानने और समझने के खाईश है तो ज़रा फैंस की इस भीड़ पर गौर फरमाई ये एलविश यादो का चलवा गुरूगराम के ताउ देविलाल स्टेडियम में ये दीवानगी एलविश यादो के लिए दिखी बिग बॉस टॉफी जीतने के बाद हरियाणा का ये चोरा पहली बार अपने प्रशन्सकों के बीच था एलविश ने अपने इनी फैंस के बूते ये मनजिल हासिल है दरसल एलविश यादो फेमस यूट्यूबर है जो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं यूट्यूब की बदलत उन्हें काफी लोकप्रियता मिली है 26 साल के यूट्यूबर एलविश यादव गुरूग्राम के वजीराबाद गाव के रहने वाले डिली के हंसराज कॉलेज से बीकॉम किया एलविश एक फाउंडेशन भी चलाते हैं इंस्टाग्राम प्रोफाइल के मुताबिक वो सिस्टम क्लोटिंग के संस्थापक है उनके यूट्यूब पर कुल तीन चैनल जिनमें हर महीने मोटी कमाई होती एलविश के यूट्यूब चैनल पर 14.9 मिलियन सब्सक्राइबर और 1.3 साथ बिलियन व्यूज हैं इंस्टाग्राम पर भी एलविश के एक करोड तीस लाग से ज्यादा फॉल्वर्स हैं एलविश को लगजरी कार के लिए भी जाना जाता है महंगी गारियों का बेहत शौक है गुरू ग्राम में उनके कई फ्लैट है वो नया घर बनवा रहे हैं जिसके कीमत करोडों में है अर्विंद उसा नॉइडा आज था जा रहे के सामने आ सकते हैं कई और नामों जिन जिन का नाम आ रहा है फिर उनसे भी पूछता संभव है रहो सकते हैं उसमें बहुत सारे ऐसे भी नाम हो जो हाई प्रोफाइल हो नॉइडा पॉलिस इसके इंवेस्टिकेशन कर रहे है मश्वूर यूट्यूबर शुरवात से यह कह रहाय थे कि वो इसमें इन्वॉल्ब नहीं है उनका कोई लेना देना नहीं है लेकिन अब सुत्रों के मताबिक उन्होंने इस विकार किया है पुलिस के सामने कि हाँ उन्होंने अपनी पार्टिस के लिए सापों का जहर साप मंगवाई और अब अपने हुए अपने उपर लगे हुए आरोपों को खुबूल कर चुके हैं तो ऐसे में उनकी मुश्किले बढ़ सकते हैं अगर कोर्ट में अपना बयान बतलने ना तो अभी पुलिस इस मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रहे है पुलिस कह रहे हैं कि उनके पास एविडिन्स है और अब अपनी हल में घलतियों की चलते सुर्कियों में थे और अब बहुत बड़ी बजा है जसको लेकर अलवी शियादव सुर्कियों में है अब तो जेल में जा चुके है और इन्वेस्टिगेशन चल रहे है इस मामले की अभी वो आरोपी है और अब उनको अपने आप पर लगे हुए आरोप मुक्त बताना है उसके लिए इन्वेस्टिगेशन चल रहे हैं उनके वकील भी है अब ही आपको यह बताते हैं की इस मामले में क्या क्या आपडेट है जो investigation police की चल रहे हैं उस investigation से क्या क्या चीज़ें बाहर सामने आ रहे हैं और किस-किस व्यक्ति का नाम इसमें आ रहा है और इसे पर ज़ाधा जानकरेक के साथ हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है हमारे से होगी चिराग गोठी और चिराग के पास से समय हाथ में वो F.I.R की कौपी भी है जो नॉइडा पुलिस की थी और क्या इस F.I.R की कौपी में है और अपडेट्स आप साथ देंगे क्या देखे ये तो सब कोई पता है कि इस केस में क्या हुआ है कि वो जेल जा चुका है और तमाम बातें N.D.P.S के तमाम सेक्शन्स लग चुके हैं राजीव लेकिन मैं वो F.I.R पढ़ना चाहता हूँ ताकि लोगों को बिल्कुल सटीक जानकारी मिले जो रिटन में नॉड़ा पुलिस ने दर्ज किया है ये लिखती है F.I.R में जो इसमें कंप्लेनेट थे वो थे गौरव गुपता जो P.F.A. और्गनाइजेशन के एनिमल वेलफेर ओफिसर है ये लिखते हैं ये जो संस्थाती में का गांधी द्वारे संचाली थी इन्होंने जो लिखा है कि इनके पास ऐसी इंफर्मिशन थी कि एलविश आदव इंवॉल्विंस तमाम चीजों में इसमें मैं वरबेटम पढ़ता हूँ कि इस सूचना पर हमारे एक मुखिबर खास ने इस पूरे मामले में एलविश से संपर्क किया ये जो बोल रहे हैं ये बोल रहे हैं कि इनका कोई मुखिबर था जिसने इलविश से संपर्किया और इलविश फोन लाइन पर आ गया इलविश ने राहूल नाम के एक एजेंट का नाम बताया उसका मोबाइल नंबर दिया और कहा कि इस व्यक्ति से मेरा नाम लेकर बात कर लो ये बाते कहीं हैं F.I.R. में अब सवाली उठता है कि इस सुचना पर हमारे एक मुखिर खास ने इस पूरे मामल में इलविश से संपर्किया ये कौन मुखिर खास था जिसने इलविश संपर्किया उसकी डिटेल्स सामने आनी चाहिए पहली बात दूसरी बात वो कहता है कि जो तो Elvish ने कहा कि भई आप राहुल नाम के एक एजेंट से बात कर लो, राहुल का नंबर भी दे दिया और उसके बाद इस वक्ति से मेरा नाम लेकर बात कर लो, यह बात बोली, मुख्बिर कास ने हमें उस राहुल नाम के तसकर का अपरोग्स मवाईल नंबर दिया, हमने रा क्या घटना करा मुख्बिर के जरे घटित हुआ, वो कौन रोपी है और उसने क्या-क्या प्रोवाइड करा, वो ज़्यादा इंपॉर्टन है, लेकिन सवाल ही उठता है कि यह जो कंप्लेंट किये गौरव गुपता ने की है, तो यह कहा है कि इन्होंने कि बही ऐसे-एसे क कोई मुख्बिर खास ने फिलाने से बात की, सवाल यह उठता है कि यह जब आपको प्रूव करेंगे आपकी यह NDPS का केस है, तो आपको एक-एक शक्स से किसकी, राजीव और चिराग की क्या बात हुई है, तो आप फोन डिटेल बताएंगे ना, ताकि यह स्टेबलिश हो रैकेट चला रहा है, पुलिस का तो यह कहना है, अब सवाल उठता है कि इस केस के लावा ऐसा कौन सा उसका पास्ट मिले हैं, कई सारे केसे मिलें जिसमें एविडिन्स मिलें, जो यह आधार बना रही है पुलिस, दूसरी बात, जो बात कही जा रही है कि उसने कंफेस के, कनफेशनल पर हम नहीं जा रहें लेकिन सवाल ही उठता है कि इतनी तमाम बातें जो F.I.R. में लिखी थी जिसमें राहूल का जिक्र हुआ राहूल से बात हुई पुलिस की बात हुई या गौर्व गुपता की बात हुई ये सारी चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होनी जिससे की पता लगे हाँ जी ये साजिश है क्योंकि कई सारे इनके फॉलोवर्स हैं जो मानने को इतियार नहीं है कि ऐसा कुछ हुआ है और पुलिस का एक काम भी नहीं कि किसी को मनवाए है मैं नहीं कहरा कि पुलिस आ कर मनवाएगी हमें वताएगी कोई प्रिफ नीं करेगी लेकिन अट लीस्ट आप जब यह मामला इतना हाई है इतना जादा इसका ही है कि कोट को यह तमाम जानकर यह देनी पड़ी है जानकर यह देना अवश्यक है यह अवश्यक नहीं है वो अपने हिसाब से करती है लेकिन सवाल ही उठता है कि भई आपको कॉल डिटेल्स तो बताने पड़ेंगे अगर आप कोट में जाएंगे तो आपको इस्टेबलिष करना पड़ेगा कि इन पांचों का लिंक इससे है और यह पांचों का लिंक सरफ एक बार नहीं है पास्ट में कई बार बात हुए दसیो बार इनकी बात हुए है उसके बाद ये देखे holding इन पार्ट ारफी है इसकी पिचर आ रही है इसकी बीडियो सामने रही है घेण गूजाज देखे ने सेल परचेस में आपको आप कीसे पुरूब करेंगे सेल परचेيف इतने बड़े आदमे को इतना आसान नहीं होगा कि इस पुलिस के लिए वे कि उसके गिरेबान तक पहुंच जाए उसको गिरफतार कर लिया जाए बिना एविडिन्स के आपकी बात दुरुस्त है लेकिन हम कई केसिस ऐसे भी देखते हैं राजीव पास्ट में की पुलिस कई बार गलत मुकद में दर्ज करती है गलत आरूपी को फसा देते हैं इसमें हर बड़ा हट नहीं देखी है जल्द बासे नहीं देखी पुलिस ने बहुत आराम समय लिया बहुत समय के बाद जाकर गिरफतार हुए जब अपने आपको पाक साब उस सारी अपनी चीज़ें एक नॉर्मल लाइफ थी जो चल रही थी इसमें एक आए गिरफतार यह भी बहुत सही है आपके हडवडाहत भी नहीं दिख रही है लेकिन सवाल यह उठता है कि NDPS के जब ऐसे सेक्शन लगा दिये जाए तो इससे तो यह प्रूव होता है बहुत क्लियर कट कि आपका काम यही है आपका काम YouTube पर वीडियो बनाना नहीं है आपका काम Big Boss जाना और मेरा कट आजाएगा यह बताईए कि कितने ड्रग से उसकी कितनी कमाय हुई एलविश आदव की उसका मेन सोर्स ओफ इंकम क्या है यह भी क्लियर हो ना अब इस तरह से अगर बहुत बड़ा रैकेट है तो इडिकी भी होगी भया आप साफसी वात यह है कि आपने एक गि एक गानों पर रेड भी हो देखे रेड तो ऑविसली होगी लेकिन सवाल ही उठता है ना कि जब आपने NDPS के ऐसे सेक्शन्स इन्वाल कर दी है तो इसका मतलब बहुत क्लियर कट है कि आपको पूरा स्टेबलिश करना पड़ेगा कि भीया यह एक ड्रग का डीलर था इसका सेवन नहीं करें तो इसका यूट्यूब से कमाई नहीं हो रहे है उसकी कमाई बिग बॉस ने से वह जीता उससे नहीं हुई तो यह मतलब अगर इस तरह कि संगीन इलजाम किसी पर लगा दें तो यह तो आपको प्रूव करना पड़ेगा भई आप ऐसे एक एक फिर में दिख भाई हम इसको सपोर्ट कर रहा है लेकिन अगर पुलिस नितने हार्ट स्क्शन लगाए है तो हैस्ट आइस टू इंदलिजड़ आपक्त कि भाई वो ऐसा था शबसे बड़ी बात उसके कितने कितने एकांट में कितने पैसे आये हैं कब करने एकांट में गौन नहीं जानता सोसल मीडिया इंफ्लूएंसर फेमस यूट्यूबर जिसे नोडा पुलिस ने गिरफतार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सापो के जहर के इस्तमाल का अब नोडा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद एलवी शादो को गिरफतार कर लिया है उस पर IPC के सेक्षन के अलावा NDPS की कई संगीन धाराएं लगाई है पूस्ताज के बाद एलवी शादो को नोडा पुलिस ने गिरफतार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है ये तो बात हुई OTT बिग बॉस के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है इलविश यादो के पिता और माता जी नमश्कार सुस्मा जी देखे आपने देखा होगा मीडिया में टीवी में तमाम जगा पर चल रहा है सापो क्या जहर सापो की पार्टी और तमाम चीजे चल रही होंगी देख भी रहोंगे पहले तु यह बताईए कि आपका बेटा जो एक फेमस है आप खुछ उनके साथ रहते हैं कि इतनी फैन फॉलोइंग है अब उसको एक विलें के तौर पर पेस किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा है आपका क्या कहना अब नोडा पुलिस ने गिरफ्तार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सापो के जहर के इस्तमाल का अब नोडा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद एलवी शादो को गिरफ्तार कर लिया है उस पर IPC के सक्षन के अलावा NDPS की कई संगीन धाराएं लगाई है पूस्ताच के बाद एलवी शादो को नोडा पुलिस ने गिरफ्तार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है ये तो बात हुई OTT बिग बॉस के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में ह होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है अलवी शादो के पिता और माता जी नमश्कार सुसमा जी आपने देखा होगा मेडिया में टीवी में तमाम जगह पर चल रहा है सापो क्या जहर सापो की होंगे पहले तो यह बताईए कि आपका बेटा जो एक फेमस है आप खुछ उनके साथ रहते हैं कि इतनी फैन फॉलोइंग है अब उसको एक विलेंग के तौर पर पेस किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा है आपका क्या कहना है जिए यही तो बात करने आया मेडिया की मे परसो में साथ ही ले गया था उसको हम तो एक उसका संबन आया था कि उसको ठाने में आके वह रिपोर्ट करना है अपने ब्यान लिखवाने है जिए सिंपल अगर हमें पहले ऐसा पता हूँ कि कुछ होने वाला है बहुत से तरीके होते हैं ना भी जाते है निया आपने का ब हम अगा चल जल्दी और हम फोन ओन करके आयो से मिलने के सारे माला उसके टच मे रहे और हमने लोकेशन बेजिए हम जाके क्योंकि वह साहब वाले बड़े लेट थोड़े से तोड़े से तो हम कई बैट के नोएड़ा में उनके फ्रेंड हैं जो भी रिष्दार हैं हमारे ज जो साथ थे कि ऐसा हो गया जी कल में गया हूँ फिर में से मिलने क्योंकि मैं तो समली नहीं पाया इस चीज को लेकि कि आये किस काम के लिए थे और अंदेशा हो ता वकील साब ही यह कह रहे थे कि इसमें तो कोई गरिफतारी हो यह नहीं सकती अब वो तो खेर परसासन जान तो मैंने पूछा भई कल नूजी सलतर पड़ी कि उसने कबूल कर लिया यह कर लिया अब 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 कर लिया मेरे को तो कई रोका ही नहीं और सीधा मेडिकल कराया और भई यह ले आए तो समा जी आप मिली यह से तो तब मैंने कहा कि यह क्या चल रहा है इसलिए मैं आज अब बेटा ऐसे जुरम में या इस तरह एक जूटे जुरम में सच्छे में तो वही है पीड़ा यह है कि कुछ किया नहीं है क्या आप जब अलविस से आप मिलने गए जेल में है किस हालत में है क्या बातचीत हुई बातचीत हुई है इसके फैंस भी जानना चाहते है जो इ सब्सक्राइब अब वे बातचीत है जो बातचीत है कि वही जेएड़ों से एक पर टो और क्यों कि प्रोष्य हों बहुत जो एक तो इस पर क्या है अब तो क्योंकि कानून के उसमें चले गए हैं यह पालिएकाप बरुस्य है उसके सरन में हैं और बस प्रे करें से उसको उ भाई ऐसा मत करो प्लीज आप भी हैं जिसमें मेडिया की बाते मेडिया से कहने आया हूं मैं हमारे फैमिली बैग्राउंड चेक करिया बिना तत्थो पे अधारित बात करिये कि अरे कहां है रे रेव पार्टी हुई होगी लाओ मेरे बेटी की टिकट कहां एंट्री कि उसने क इसको क्या किया लाओ उने कुछ सामने हम बेदर पता लगे उ था इनीं मौम्बे ना कभी वो उसमें गया है मैं कह रहा हूं कि जितने भी दुनिया में पूरा परसंट मैं ठोके कहता हूं ढ़आ करता हूं वह हमारी प्रवरेश है एसा काम में बिल्कुल सनलिप्त नहीं है वह बिलकुल भी, क्यों दालय लगाई, किसने लगवाई, सब को सब पता है, पीछे बैक में कौन काम कर रहा है, पीछे भाड़े हैं जो, जिसकी लेडर वो है, उनके संट्रक्षन में जलता है, महिना का गांदी जी, बड़े राजवादमी हमारी कहां टककर है उनसे, उन्हो वाई 22 की वीडियो उठा के कहीं से दूसरे के गाने की किलिप काड़ लाया और यह करके सब शड़ी अंतर के तहत किया गया बाकि अब यही है कि अच्छ जब पहला केस नोडा पुलिस ने दर्च किया था और F.I.R. में अल्विस का नाम आया था तब आपकी अल्विस से कोई बातचीत हुई थी कि बेटी क्या है क्या आरूप लग रहा था आपके जर्ट तक उस दौरान कभी कोई बातचीत हुई थी अल्विस से इस मसलेपक देगो जब यह चीजे होती है तो वैसे हमें विश्वास था पूरा कि वैसा कुछ नहीं है पर फिर भी आपसे आपसी बा कि आपकी मुझू कुछ ही नहीं तो यह चीजे सर पैर की बिना सर पैर की कैसे चल रहे हुआ हमें इनके पीछे कौन है हमें भी तो चाहिए जी अचेरा बाटा आज उन्होंने बिना बेकसूर के अंदर टाल रख़ा है कि दिखे आप हिम्मत रखिए हिम्मत क्या अगी रखेंजी है नहीं तो मेडिया वाला हमारे के छोट रख्था हमको हमारे गर में को याग लगा जाए इतना इतना प्रोफिकेंट आप भला दिया नहीं नहीं आप रूहिए माद दिखिए अधिए वाड़ों ने सर जी एसे इसे अपनी अमने की आफ एर कर वादी निर्ग अगर दो फीच रखेंट में बहुत कुछ कर देता हमारे आप कुछ करके हो तो कैसे मालूम है आपको नहीं पता आपका बेटा क्या करता है या अवाई क्यों नहीं पता मुझे जुड़ का पता उता हुट उसका मेरा फ्रें वोगों ने वह देख लिया उसका वाई यहाज इसको पकड़ो इसको करो सड़े को खराब कर आगे जाके कहीं क्या पता कॉंड कॉंड काम कर रहा है कोई उसके बैक में कि किसी को क्या है कि क्योंकि सीम साब भी आये थे कि समानित करने कुछ उसको कोई भी शियम आपको अगर आपका शियम तो वो भी यह उसने अच्छा काम किया था बच्चे ने आगया कुई और हो ता वो भी आता श्याद नहीं आता तो आना भी चीए शियम को उससे कुछ लोग उसके साथ जोड दिया तो बीजेपी का है मेरा अब मतbay नहीं कि ठाहते थैजिक शुदै मैंने यह कहा है कि मैं उसको खुद लेके गया हूं भी इंगे पिता बेटा चलो जल्देश निमत कि आते हैं जो लिखना है लिख़ा लेंगे जी और भी काम है हमारे जी और चलो पापाजी आज ही कर लेते है अगर हमें अन्देशा होगी यही पकड़ के बठाया जाएगा मत टुक कदगे आनल सब को मड़ीों जाकर सबको नमस्ते बोला уж मिटार को मतलब कर बynnाने टीके अपनी commodity की बात की आप मेट वचल रहा है जिबवत बुरा चल रहा मारे अकलब और यहसे चल रहा इंndय है कि लिए पहनी है उडल परिवार जडने काकन नहीं है नहीं नहीं आ मैं बता हूँ न कैसा क्यों है देखिए हिम्मत रखे देखिए अभी अदालत में केस जाएगा अभी और हम यह दर्सक्राइब को जाएगा क्या ही चीज आप लोटा दोगे हमारी देखिए बिल्कुल जा तीन देन खाना खाये हो ली हमने मेरी 90 एर्स की मदर भी खाना नहीं मेरी लड़की विदेश रहती है उनके गार में चूला नहीं जट रहा है हाँ भूक नहीं लग रही है मैं सरे बाव बताओ निर्दोशा हमें भी पता है कल को निर्दोशिध होगा यह भी हमें पता है यह बताए कि यह दिन वापसी लोटा देंगे कोई जो हमारे पर प्र यह दिन वापस हो जाएगा सब कुछ वो तो होगा ही होगा डाइफिनेट होगा दालत से लेकिन यह चीज यह तक आई क्यों कि इन दिनों की मरभाई कर देंगे कि अमने कुछ किया नहीं हमें डरने के आउशकता नहीं बापाजी पलानी यह चीज रेव पार्टी यह हमारे आपकी बाटी थूइक अभी जब सुरुआत में केस में अरे परसो तक तो बात ही हो रही थी भाई अपने हमें बात कर दो नहीं होते है जब नौंबर में बार बुलाय था इनोंने हमाई थे है क्या हुआ है हमने जो भी इनों पूछा जबी छोड़ दिया था दो गंटे ब बताओ मैं बोलना हूं कि जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस रेलीज जारी किया पूरी बात सुनिएगा अच्छा और नोडा पुलिस के डी सीपी से मैंने खुद इंपूव किया बताओ नोडा पुलिस का ये कहना है कि जो नवंबर मे पांच लोग गिरफतार हुए थे जिनके पास से नौ प्रतिबंदीत सांप जो वाइल डाइफ एप में आता है वो रिकवर हुए थे 20 ml जो सांप का जहर है वो रिकवर हुए था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई और जो पा रेव पार्टी में वो सांप का जहर और सांप लेकर गए थे तो यह कनेक्टिविटी हुए जिसके बाद मैंने नहीं देखा गी इंट्रों मैं नहीं देखा प्रेस जारी हुए है और उसमें ंडिपियस की मतलब जो ड्रग मुझे इस बारे में ग्यान नी है कि ऐसे कुछ ह हुआ है मुझे इतना पता कि मैं अपने बेटे को लेगा तरो बना पूछे वहाँ पर मादला शीदा मौलेगे नहीं आच्छा चली है इसके मुझे बाब तकी देखे एक केस है चुकि भाई नोडा पुलिस का यह दावा है एक व्रक्ति को उसको गिरफतार किया गया है कि अभी बीते दिनों सोचल मीडिया पर आपको याद होगा उसका किसी से जगडा हुआ था गुरुग्राम सक्टर तिरपन में एक फाई आर और दर्ज है किसी यूट्यूबर ने दर्ज कराई कि हमारे साथ मारपीट की हमारा स्पाइन तोड़ने की कोशिस की हाला कि यह भ पर नहीं को नहीं पता मेरे पता नहीं है अगर ऐसा गुछ जो ये सब कुछ चलता होगा सुस्माजी कभी घर में क्या लविस है क्या यह आपकी वीडियो अम लोगोंने काफी देखें आपसे काफी लगाओ है उसका कई वीडियो इन फैक्ट हमने आपके देखें जो यह एल्विस के साथ जुड़ा, खासतोर से जब बिग बॉस में जीता, यह जो सब कुछ विवाद, लाए, जगले, कई वार विवाद भी होता है, तो उस पर कभी आपकी कोई बात्चीत या आप कभी बताने की, कोई बात करने की आपने कोशिश करी है कभी, मतलब यह आपने हैं सब बच्चे माबाप से बात करते हैं, माबाप में बच्चों से बात करते हैं, पहले जब एल्विस जो था, छोटा वालक, अब जब फेमास हुआ, उसके बाद क्या परिवर्तन आया, एल्विस में कोई चेंजेज आपने देखे, किसी तरह का, इसरू में भी असमुक था, कोई चेंज नहीं, आजे मजा करना, वही चीज़ें हैं, वही आदते हैं, तो आपने सोचा था कभी कि इस तरह से होगा कि वह जेल जाएगा, उस पर साफ की, ऐसा कोई सोचता है, कोई नहीं सोचना चीज़े है, तो, ठीक है जी, अपने बच्चों के बारे हम कोई सोचेग कि हमारे सामने, जो पिए पेंगे में बाड़े हैं, वह पने बच्चे के बारे हमें, तो आप के सामने, फिर भी रोशनी में बैठे में, क्यों किया उन्हें पधिए अब दिछी दर्सक और बहुत चरचा चल रही है, चुकि मैं आप बता हूँ घर में कुछ लोग है, जो पसंद करते हैं, मैं असाब बता देना चाहता हूँ, तो ये चुकि मैं पत्रकार हो, तो मेरे जिमदारी हो जाती है, अगर सड़क पर मुझे लोग पहचानते हैं, एक बहुत खुले से, चुकि आप भी माबाप है, मैं भी एक पिता हूँ, मेरे एक सवाल है, कि जो वीडियो जाती है, जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है, और सिर्फ एल्विस की बात नहीं, कई यूट्यूबर्स है, तो कभी आप लोगों ने वो वीडियो देखे हैं, तो कई वीडियो देखे हैं उसके, जो मैं तो बहुत कम देखता हूँ, आपने देखा से कि आपने कभी बातचीत की कि इस तरह के अपशब्द भासा, जो मुझे अच्छा नहीं लगता है, एक-दो शब्द, तो मैं उसको बोल देखती हूँ, कैसे ठीक है ममी, हाल गया ऐसी को बहुत बड़ी बातते नहीं हुई, माले छोटी मोटी अपने बच्चों को सब समझा अभी जो रिसंड का जो विवाद हुआ था, ड्रग पर हम फिर आएंगे, एक मुनववर फारूकी के साथ फोटो जो पिक्चर, जगडा आप लोको मालू मैं कि ये जो मुनववर फारूकी के साथ जगडा है उसका, नहीं फोटो जो वायरल हुआ था उसके वान, आप बता मैं क्या बोल रहा हुँ, जो ये उसकी फैंस है, और जो अभी ट्रोलिंग पुरा ट्रेंड किया था, कोई मुनववर फारूकी है, उसके साथ कोई सोसल मीडिया में बहुत जादा नहीं जानता, सोसल मीडिया, मैंने से बिता जानता है, कौनसा बिग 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 ज know the budget, the capture. Elvisी नो उसको out किया था, मैंने सब्स للड होता है, ज मिलेख रक्रेंकिया, तो क्या हो गया हो गया तो क्या हो गया यह बिग बिग कि इफ गजगा लिय।альной रहा पिछे से इसको गड़े क्नलिया नहीं पर बिग है इसको धए की यह की मुनबर को तो मुनवर को दर ज़ाइब लगा लिया मत्ति हम लोग भी कम देखते हैं नहीं हमें को या पती नहीं इसको लेकर जगडा कि लड़ाई किसी की कुछ नहीं हुई किसी को मुद्दे को लेकर जनता अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला मुझे नहीं पता जिए जो एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता है अलविस और इस वजह से जो तुल अपनाओ यह बोलू आप बढ लूं हम बिल्कुल बारे में प्लीज आप मुझे नहीं पता कौन है कोई मुद्दा नहीं इन चीज होगा जी कि मैं तो बहुंग टीचर हूँ अगर हम यह चेज रखेंगे जाती दाराम यह चीज़ मैं तो को फुक्त दूर हैं। अप माने ना माने शुक्त 하면। ना जा。 मैं कि कहता हूं। Чुँझ और बच्शे म्याβु रहा है। कुछ जाती बाद क्वादता है। मुआ कहता है। कईकल ना साथु आधाना मेरे खरिण मेरे घर त्रहे हैं। तो कहना कि तुई है, हम इंसान हैं, अगर बच्चे ने गड़े लगा लिया मेरे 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 कोई फर्क ने पड़ता है, तो मेरे असाब से तो भूर ठीक किया है, ऐसे तो मैं ज्यादा तो नहीं बड़ी बात कहूंगा, लेकिन हमारे बड़े-बड़े जो देश को चराने वा हो चुकी है, आप टीचर है, अध्यापक है, और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की और एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए, समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चीए, अब इस सीज़ का कोई बुरा भी मेरा भी मान लेकि उसका पिता ऐसा कह रहा है, नहीं नहीं मैं तो ऑनेर आपकी तारीफ कर रहा हूँ कि एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए, ऐसे ही अध्यापक पूरे देश में आज की दौर में ऐसे ही टीचर की ज़र्वत है, लेकिन फिर अब वहीं पूछा जाएगा एक सवाल, अगर आप अध्यापक है तो, और जो आपने, फ पत्रकार हूँ, मैं पत्रकार के तोर पर जिम्यदारी निभाओंगा, अगर एल्विश पहले क्या था, वो मतलब नहीं है, लेकिन बिग बॉस जब से वो जीता, उसके हजारों की संख्या में चाहने वाले हैं, जिनको शायद आप नहीं भी जानते होंगे, हम लोग देखत पत्रकारी अब नहीं बढ़ जाती है, कि उसको अपने बोलने पर, जब खास तोर से, नहीं, जब वो वीडियो में आता है, सोसल मीडिया में आता है, तो बोलने पर, चालने पर थोड़ा संयम रखा जाए, चुकि यह अध्यापक है, आपने कभी यह बात्चीत की, जो में बोला है कि वह देखो, मैं तो बेंग टीचर बेलकुल कहूंगा, उसको सम्झाता भी रहता हूं, और सम्झाओगा भी आगे, और इसकी पिटाई भी कर दूँगा, कर देता हूं मैं, अगर गलत बात है तो, ठीक ऐसा नहीं, वो मेरा बेटा है, उसका मेरा ही सबसे पहल समझ के बच्चों को डाटता हूं है, कि चीजे गलत है, वो अपने लिए भी गलत है, औरों के लिए भी गलत है, अब सब्द है, या वो चीजे तो गलत ही रहेंगा, उसको आप ठहरा नहीं सकते, लिकिन हम इस मुद्धे पर बात करने आए हैं, उसकी बात करें कि वो भी ग बिल्कुल बेगुनियाद है, और अब तो ये भी आरोट 27A, सबसे संगीन धारा NDPS Act की लगा दी, ये भी एक है कि उसके पास कोई ड्रग रिकवर नहीं हुआ, ये भी हम आपको बताते चलें कि ये, सबसे पर आपको बताता हूं, सबसे पर हम ये क्लियर कर दें कि दरसल नोईडा पुलिस ने, पिएफे जैसा कि ये पिता रामोतार जी ये कह रहा है, पिएफे ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे, सेक्टर 49 पुलिस थाने में FIR दर्ग हुई थी और बहुत धरानीक बात है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने FIR दर्ग की उसी का तबाद हो गया था, उसके बाद सेक्टर 20 में केस ट्रांसफर हुआ, नवंबर में FIR दर्ग हुई और अब मार्च में, यानि चार पांच मेंने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, मार्च में एल्वी स्यादों को अचानक जैसा पिता बता रहे हैं कि लोटिस आपको दिया और करता है, साजिश में सामिल है, उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इस्तवाल होता है, वो ड्रक्स का सीवन भी करता है, इस तरह के भी आरूप लग लगा है, सर एक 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 बात गलात है, बिल्गुल, ऐसे कोई कुछ भी लगा दे, इन्चे जोगा कोई दुख थोड़ है, बिल्कुल, आज जिसने फसाया, जिन्होंने उनसे भी पुछो, कि ऐसी क्या रंजिश्ट थी, एक बच्चे से, आज आप यह क्या रहा हो, कि ऐसी धारा लगा दे कोई भी बाहर नहीं आएगा हूँ, ने, बाहर तो ऐसा नहीं हदालत है, यह क्योंकि हमारे को पता नही इह क्या है, प्यादो भुल्साुन ite c 27a अजिश्ट में फ्रीषग की अच्छा क्वन, खरीट फ्रोंद करना, फैनेंसिंग। दॉदिश्ट वहने नहीएं प्यांने बाहर विखट आयों कि भी और neutrक औरब ओर्सीध के लोगे, कॾुद कर मढले हो ब्स hawakरों श Cookieश्दश् कि अगे ज़िए बस पीलिए आपके कोफिए अगर यह तो पता नहीं चीज हो का जिए जाए पाले का पुरा विश्वास है कि शयद जलदी हो जाए बाकि चलो हमें दो नहीं पता है चीज हो के एल्गोली पिग्यान नहीं है थो और आवकील से बात की हमने पाने परीब उन्य जब आधिया लगा कितने दिन पुश रह लेगा कोई ये बताओ मुझे पुश नहीं रहे सके गवाद ऐसे किसी बच्चे को फुसाकर गलत गलत क्या क्या मैं ऐसे ऐसी नहीं नहीं चीजे हमने दो जिन्दीग में सूनी नहीं है चीजे हमें नीपता चोबिस गंटे बत्चा हमारे पास रहता गिंग हमारे बचच आधाht है क्या करता क्या करता है यह पड़ा कई छीज कि उठा इटा ologist कि कि मारे है कि वो एक गांगों से निकल कर कहां से कहां पहुच गया यही चीज हैं नहीं हो रही है मतलब बिग बोस पतल नहीं इतने बड़ वे यूट्यूबर बैठे हुए है क्या मेरा लड़का यूट्यूबर है ऐसा इसमें क्या पिछ्छे लग गए इसके क्या देख लिया ऐसा कोई कुछ भी लगाए मा की ऐसा कुछ भी नहीं है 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 हमें जीने का अधिकार नहीं है हमारे लड़के को जीने का अधिकार नहीं है यह बते हैं तो पिछले चनल पे भी कहा हूं कि मुझे हजार जनम मेले पिता बनने के लिए तो मैं ऐसा ही बेट चाहूं जैसा मेरा है इस चीज के लिए हम सिर्फ जुकाएंगे भी नी क्योंकि हमारा लड़का बेकसूर है कि नजरे आजी कुछ भी सिच्वेशन हैं हमारी नजर नहीं जुकिए हैं अगर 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 अजुकिए पालिक का हैं और यही अपील करने आया आप लोगों से बस इसी बारे में कि उसक ख़वर चल भी रही है यह बास तो सच्चाई है क्या आपके वाजिब सवाल के जबी हुए थे मैं बिल्कुल है ने प्लीज पूलिए कौन सा सवाल आपको चुभा बिल्कुल अब हो सबती है देखे निए वो चीज का जबाब दो ना कि लगजरी गाडिया है फोर्चिनर हमारे गाउं हर तीसरे घर में फ़ाड़ी है चोट हो खूए हाट्रों ८ह इसकि नगारे होना पैसा होना अगर अपनी हो मेंनत से कमा रहा है तो कोई जूर्म नहीं है आपको यहीं बता दे रहा हूँ कृड़ ए पैसे निकाते है वेडियों दिखान लें इसा करते होगा हूं हम सबस्पूरा ही वे corazón पीक्रण इसाफ में प्रश रहेगा लिखा अगर वह कोई दू मैं डी इसमें यह इनकफ बनाद ब़ुड है और वह रहा है वसकोї पाई में दूछski करते हैं लेकिन जो आपने बात बताई उससे थोड़ा सा मैं विच्रित हूँ कि मैं भी पता करूं कि उपकील से जाके मुझे नहीं पता था इन चीजों के बारे मुझे नहीं उसकी धराएं लगाई है 29 ड्रक्स के लिए साजिस 27A ड्रक्स की फैनेंसिंग करना देखिए अज लगाई यह पता नहीं आपको जानकारी तो हम आपको जानकारी दे दें कि उस पर जो यह साप वाला जो होता है प्रतिबंदी सर्प उस पर Wildlife Animal Act लगता है लेक वो IPC की धारा होती है NDPS की धारा जो ड्रक्स का कारोबार करते हैं ड्रक्स का इस्तमाल करते हैं ड्रक्स का सिंडिकेट च लगाने दो जिसको भी वक्ति स्वीज का भी जबाब देगा जब टाइम आएगा बेकसूर सीध होगा बेकसूर तो है आज सीध होगा आप हमें खुद बुला के फिर बिठाओगे ऐसे अब फिर हम आप से मैं बिलकुल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप पाएंगे मैं यह बोला हूँ जैसे आभी आपने उसकी बात की पर देके हर पिता चाहता है कि उसका बेटा उससे अधा कमाया और बिल्क बिग बॉस में जा रहा है इतना बड़ा सूस आजकल तो यूट्यूबर जितने वो भी पैसा कमा रहे हैं चाहे पड़े लिखे हो च सचाही है कि आज की डेट में एllowis कि लिव पिरफ्तार है उस-पर आरोप है नोधर पूलीस ने press release जारी किया है press release हमारे पास है और उस-पर आरोप इस वजह से मीडिया इस वजह से हमने आप से पूछ से हमने कभी हम आप से कॉंटेक्ट नहीं करते कभी हम आपसे सवाल नहीं पूछते आज हम यह सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि हकी कि बिग बॉस ओटीटी का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भी आपसे बात करना चाहते थे हम चाहते थे कि द्रक्स कारियों कि है कि वह डग्स यूज करता है ड्रक्स के लिए फैनेंस करता है रव पार्टी नलग अलोग होते हैं जिसमें कोई दूचार में आनुमान ना हूजी तो चाती भाड़ के दिखा दूँ मैं कुछ नहीं करता हूँ कुछ भी नहीं करता है ऐसा काम कुछ भी और इसी चीज गहामे अफसोश है कि कुछ किये बिना उसका नाम भी जोड़ दिया कुछ भी नहीं नहीं है इतना भी उनको सद बुद्धिद भगवान जिन्हों ने ऐसा चीज़े की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो फुलोबी है मुझे नहीं पतागी अगर कहना चाहें आप उनको अब तो उनका रॉल ही खतम हो गया आपने बता दिया कि उनने तो कर दिया जो नहीं अभी 14 दिन की नहां अब दिनका गांदी जी से बोलना चाहूंगी जिनके एंजियो के थ्रू ये चीज हुई है कि एजे मा सोच के देखो और जो उनके प्याफ़ वाड़े हैं उनके उपर ध्यान दो की विक्या कर रहे हैं किस बच्चे के उपर अलिविशन लगा रहे हैं गलत ये उनकी जिम्मे तो मैंनका गांदी जी तक पहुंच जाए ये चीज है नोड़ा पुलिस वाड़ा उसे क्या कहना जी है वे भी कही ना कई पिता भी है एक एक जगे और करेंगे बात अगर आप कहरें कि चोदा दिन बात दुबारा कुछ क्या बता रहे हो आप अबी तुसाइब करेंगे हम की वही इसको पुंड़ा बिरती हो अगर ऐसा हुआ है तो उनसे भी मिलें कि उसे करेंगर मिल जाएंगे तो कि ऐसा मैं कहरा अपने पता करूँँ आप मैं जाके कि क्या हुआ है कौणशी मुझे नहीं पता बिलकुल क्यों कि हम इन चीजों है पड़े नहीं कभी भी पता ह पहले कभी जैसे नोडा पुलिस से सामना आमना हुआ पुलिस से क्या इसके पहले कभी एल्विस को लेकर किसी और पुलिस से कभी सामना हुआ नहीं कभी कोई नोडा पुलिस कर नोड़ा पुलिस कर नौमबर मोधा कर इक बलाए था इसको जब यह केस वा था ओधा था तब दो गटे पूश्टास कर गहर बज़ जओ हुए उसके बाद बलाए था में जिलाश्ट भयाना कि अगित कर ने हम चले गए लेके मैं उसके आपने आप जिन्दगी वेतीत करने लग लग लेगे ते कुछ है नहीं हमें क्या पता था क्या है चल रहे हैं अपने आप अराम से बैठे वे ते अपने गर में श्रांतिकी जिन्दगी है अमयरा लड़का निर्दोस है तो कुछ भी नहीं है अएक एक इबात कहता हूं तो प एदा हो भॉपिस चीज़ को भी ज़े अपने ज़ầnे तो इसको बचाने एक व्यां यूट करने के लिए कि यूट खु इन्मा कुछ वो दूरी जोंटरियोन मेड़जानिकी चल पड़ा था कि अउन से फोन किया था कि मुन साूं नहीं करने बेसको एब तो पोलिस थे लिम तो फिर आपकी उसमत अलविस से बात चीछ होई तो अपने वो आई रहा था बोंबे से में आपको यार यार क्योंकि उस दोरान था ही वहीं पर जो यह क्या चल दिया जी तो अब आजा भाई घर तो वो राई रोड शली बुलाय था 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 रोड आतू रहा था था रहा था तो वही तीन राज्योग पुलिस डूंटे बता नितना सरग क्या हो गया इसके मतलब क्या हो है तो यह चीज है अब देगे मैं आपको बताता हूँ हर चीज मीडिया को बिसिकली क्या है यह पुलिस कहती है कोई आप मैं पुलिस पर कुछ नहीं कहूंगा जी मैं मैं पुलिस जो बोली थी वॉंटेड नहीं है वही पुलिस नोड़ा पुलिस नॉमबर के बाद आज गिरफ्तार के ले रही है और गिरफ्तार भी असा कर ले रही है पहले तो सामाने भाराय लगी थी वाइल लाइफ एनिमल एप अब तो एंडिप्यस एक्ट लग गया वही प हम पता करके फिर आएंगे आपके पास कि क्या धाराय लगाई है क्या वकील से पुछुआ है पहली जो प्रेस रिलीज आई है आज नहीं जिस दिन अरेस्टिं हुए उसमें ऊपर सेक्शन लगा हुआ है उसके बाद वो तो आप सही सही क्या रहा है एक्ट लगा है फिर हमन करवाया है तो अपने तरफ से कसर थोड़ी छोड़ेगा है वो तो है मेन बात तो यह नहीं कि कितना पावरफुल आदमी होगा वो जो भी है ऐसा थोड़ी है वाइल लगवाया उसके कौन जहर कहां बेच रहा है कौन क्या कर रहा है इसका नाम जोड़ना आपके लिए काम क अपने जहर आपको पता भी है तो आप क्या का होगे हाँ जानता हूँ यही तो कहोगे ना आज नाम बना हुआ हर घर का बच्चा जानता है तब की बाद में उन्हों यह भी काया कि वारा तो जो पेरे बगेर थे अमारा इस नाम से कोई लेना देना नहीं उनकी वीड़ी आ बेटा यह कहते है पापजी मेरे को लेना देना नहीं है अब बेफिकर रही बस कुछ नहीं है मेरा अगवा कहीं कुछ बात करनी पड़े यह करें नूगल कुछ नहीं जहीं नहीं इसके क्या आपको लगता है कि जो पॉलिटिकली भी उसको चाहिया अपने खट्ड शाब का नाम लिया क्या पॉलिटिकल एंगल तो नहीं है या या यह यह भी एक अगर उसका रुजान था या है तो तो देखो बात अलग है वागी हमा भी पॉलिटिक्शन उसको नहीं उतारेंगे क्योंकि वह स्याद इसी चीज का भी हो गया हो कि शिवा ऐसा लगा हो कि वही क्योंकि इतना वह उसको प्यार मिल रहा सा देश में हो सकता किसें सोचाओ कि य क्या पाता भी है क्या वो प्लिटिक्स में इंट्रेस्ट है यस एद खटर शाब उससे लोगों को लगाओ इसको सम्वानित करने आये थे तो लोगों को लगाओ कहीं कुछ इसको ना कुछ कर दे कि अधर सभाय ते क्यारे मुझे भी आसा काफिला चीए हसमुक तो है ही इसम मैं यह जाना चाहता हूँ दो मेरे सवाल हैं बलकि यह एल्विस की यह शुरुवात कैसे हुई यूटूब से होगा आप कुछ को यह बताईगी वाई यह कॉलिज के सेकंड एर में श्याज शुरुवात हुई थी तो जैसे में और बच्चों की देखता था यह वाइन वग यह बता चल गया वह फिर अपने वीडियो बनाने लगाई फाइनल एर तकात देखें मैं एक चीज यह बोलूंगा देखें इस पर आरोप है और आरोप यह दावा नोड़ा पुलिस का है कि सापू के जहर का मीडिया का दावा नहीं है इस वज़े से नोड़ा पुलिस ने ग्रफतार किया है सल्मान खान की एक बात को लेते हुए मैं एक सवाल पूछूँगा कि सल्मान खान ने बिग बॉस का जब खतम हुआ था तो एल्विस को सला दी थी कुछ आप लोग कुछ तो यह पता होगा मैं तो बहुत ज्यादा इसा जो उसको लेकर क्योंकि एक चीज लोगों ने पूछी जो बोला था कि जरूर पूछना कभी हो कि यह जैसे कोई भी सेलेब्रिटी जैसे बहुत फेमस हो गया पहले आपके लिए तो बेटा ही है घर में जाता होगा भले बिग बॉस बिनर है एक माबाप के लिए बेटा किता ही बड़ा हो जाए और बेटा ही öllrist के वह जितन जागार निए कि फेम हैं के छूटे चूटे बच्चे करें हैं 7th Class क कि अ मैं आपको नहीं वालू है कि मैं अबको बता देता हूं कि मैं मिला मैं मिला हूं यह तारीफ ही समझ गये कि 7th Class के बच्चे एट्टD class के बच्चे फर्द क्रफ क benefit यह सब एल्विस के फैन अगर आपको नहीं पता है 또 मैं आपको बता दे रहा हूं aise कई लोगों को जानता हूं मैंने बताया भी कि घर में भी है तो क्या अब उनको यह बतायाँ मैं आपको बता रहा हूं, being a generation, चुकि मेरा feed ground पे रहता हूं, तो क्या मिलेंगे तो Elvis को बताएंगे कि बेटा, अब तुम्हारी जम्मधारी तुम थोड़ा सा नए तरीके से चलना होगा, ये बिग बोस के बाद की वीडियो की बात कर रहे हो आप, जैसे माले जे वीडियो वगरा बना दूस में कहा रहे हैं, जैसे छोटे बच्चे भी देखते हैं, उसने कुछ पिछे बिग बोस से पहले एक आद जगे किया है, वीडियो म ठीक है, वो ठीक है, उसको उस बात को मान नेंगे हम, देखें ये बहुत अच्छी बात है, और यही हर माबाप होते हैं, कोई भी माबाप हो, सेलिवरिटीज कोई भी हो, लेकिन ये जो माबाप होते हैं, वो यही बिल्कुल एकसेप्ट करते हैं, कि अगर ऐसा कुछ है तो किसी ड्रक्स के सिंडिकेट में इंवाल्व नहीं है, जेल जाकर उन्होंने मुलाकात की, और यह माबाप का कहना है, कि अलवी स्यादो पर जो भी आरोप लगे हैं, वो पूरी तरह से बेबुनियाद हैं, और यह लडाई अदालत तक जारी रहेगी। और आईपीसी के सेक्सन के अलावा एंडीपीस की कई संगीन धाराएं लगाई हैं, पूस्ता आज के बाद एलवी शादो को नोडा पुलिस ने ग्रफतार किया, उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है, यह तो बात हुई OTT बिग बॉस के विनर की, जिसकी क हमारे साथ मौझूद है अलवी शादो के पिता और माता जी नमश्कार, सुस्मा जी, आपने देखा होगा मीडिया में, टीवी में, तमाम जगा पर चल रहा है, सांपो क्या जहर, सांपो की पार्टी और तमाम चीजे चल रही होंगी, देख भी रहोंगे, पहले तो यह बत जिखो जी यही तो बात करने आया है, मीडिया की मीडिया से यही बात करने आया है, जी वो विलिन नहीं है, और यह चीजे नेगर्टिवी पहलना बंद करें, रिक्वेस्टे मीडिया वालों से कि बिना तथ्थो पर आधारी तो बाते ना करें, मैं कल से देख रहा हूँ कुछ होने वाला है, बहुत से तरीके होते हैं, ना भी जाते हैं, ने ने आपने का, कैसे यह हमसे तो कोट का, उसका पुलिस वाले जाने की कौन से संबंद के तहत क्या होता है, लेकिन उसमें यह लिखा हूँ है कि इसमें आपका व्यान अंकित किया जाना है, जी, 160 कर जाओ भी दूर के, और वहाँ पे लोकेस ने भेज़ दिया हमने, वहाँ पने ओफिस में ले जाएंगे, वहीं से बात करेंगे, मैं रुक गया, वकील थे साथ एक उचले गए साथ, उसके बाद हमें पता लगया कि वह तो भई हरासात हम भेज दिया है, 14 दिन की में, जैसे तो खेर परसासन जाने जी वह तो उनका काम है, मुझे तो पता नहीं है किसी जगा क्योंकि हमारा ना कोई बैकरांड ऐसा फैमिली, और ना हमी चीज़ों से कभी गुजरे हैं, और श्याद कोई भी नहीं गुजरना चाहेगा, तो उसके बाद हमें कल बेटे से मिलने गया ह तो हमने पूछा भई कल नूजी सलतर पड़ी की उसने कभूल कर लिया, यह कर लिया, और अब पाजी मेरे को तो कई रोका ही नहीं है, और सीधा मेडिकल कराया और भई, यह ले आए, तो सुष्मा जी आप मिली ऐली से, तो तब मैंने कहा कि यह क्या चल रहा है, इसलिए मै आज रुक्या मेडिया का क्यों इपनी बात रखी जाए, और आपको मिली दिन्यवाद है, कि हम अपनी बात रखे है, और हमें हाक भी है, क्योंकि किसी का भी बेटा ऐसे जुरम में या इस तरह कि जूटे जुरम में, सच्छे में, तो वही है पीड़ा यह है कि कुछ किया है जिए आप फ्म मिलने गए, जेल मैं है, किस हालत में है, क्या बात रखी दूइए, यह भी जानना चाहते है यह पालीका भरोस है, उसकी शरण में हैं, और बस प्रे करें बखवान से कि इसको महार रहने कि जितने दिन भी उसका महापे है, जो भी मुझे नहीं पता इन चीजों के उसका मैंने पहले कि मुझे नहीं पता इन चीजें कि या कारवाय होती है, वकील कर लिए, अमने सिंपल करें कि अरे कहां है रेव पार्टी, हुई होगी, लाओ मेरे बेटी की टिकट, कहां एंट्री कि उसने, किसको क्या किया, लाओ उने कुछ सामने, हम बेदा पता लगे, वो था ही नहीं बंबे में था उस दोरान वो, यहां पे ही नहीं वो, ना कभी वो उसमें गया है, मैं क कि अरे लगाई, किसने लगवाई, सब को सब पता है, पीछे बेक में कौन काम कर रहा है, कौन काम कर रहा है, यह फेवारे हैं जो, जिनकी लेडर वो है, उनके संडक्षन में जलता है, मैं दो का गांदी जी बाई, बड़े राजवादमी हमारी कहां टक कर रहे हुएं से, उन्होंने करा है क्यों किया है यह वीडियो उठा ले आठ महीने पहले साल वर पुरानी अगर वो इतना ही काम कर रहा था तो बिग बोस होने के बाद ये परशीद ये चाटी गई है तब ही कर देते है उसको तो वह जुलाई 22 की वीडियो उठा के कहीं से दूसरे की गाने की क इसका नाम आया था, तब आपकी Elvis से कोई बातचीत हुई थी कि बेटी क्या है, क्या आरूप लग रहा है था आपके जर्ट तब उस दौरान कभी कोई बातचीत हुई थी आपकी मोजू कुछ ही नहीं तो यह चीजे सरपेर की कैसे चल रहे हुआ हमें इनके पीछे कौन है हमें भी तो चाहिए जी अचेरा बाटा आज उन्होंने बेना बेकसूर के अंदर टाल रखा है आज देखे आप हिम्मत रखिए हिम्मत क्या अगी रखे जी नहीं तो मेडिया वाला हमारे के छोट रख्या हमको हमारे गर में कोई आग लगा जाए इतना इतना प्रोवगेंट है भला दिया नहीं नहीं आप रोई है मत दिखिए अधे वाड़ों ने आप नहीं नहीं से दखिए वाड़ों दनी पेजा साम्रे नहीं आप रही है कुछ करके हो तो कैसे मालूम मैं आपको नहीं पता अपका बटदा क्रता है या उख कपाही क्या करता है क्यों नहीं पता मुझे अधी पलफल का पता हुत तो उसका मेरा फ्रेंड ली प्रेंड स कि आपकरोषारे को खराब कर दाय के तू किया पूड़ कर रहा कि इसके बैक में कि किसी को क्या है कि क्योंकि सिय्म साफ वह भी आये थे, भी आपको अगर आपका शियम तो वह आए उसने अच्छा काम किया था बच्चे ने आगया, कोई और हो तो वह आता शयद नहीं आता तो आपना चीए शियम को, उससे कुछ लोग उसके साथ जोड दिया था बीजेपी का है, मेरा तो बच्चा इनन डूगली करूँगा, परतिवाण बच्चों को कर रहे हैं, नहीं करोगे क्या, या मना कर दोगे आवा की मता हो, आप जब एल्विस के पास जेल में गए तो आपने पुछा कि बेटा ये क्या है, या मतलब क्या बातचीत एग्जेट एग्जेट तक तो मैं साथ ही था, सर, क्या है, ह अगर अमें अन्देशा होगी यही पकड़के बठाया जाएगा, मतलब मैं ही अपने बेटे को ले जा कि देदू उसको, और मैं बोल रही है, जा कि सबको नमस्ते बोलना है, अपने मीडिया की बात की, अपने मीडिया में चल रहा है जी बहुत बुरा चल रहा है, अमारे अपने मारे परिवार को जिरने काख नहीं है, नहीं ऐसी बाती है, मैं बता हूँ न क्यों है, देखिए हिम्मत रखे देखिए, अभी अदालत में केस जाएगा, अभी और हम यह दर्सकों को बता है, क्या ही चीज आप लोटा दोगे हमारी, देखिए बिल्कुल, देखिए अभी हमने मेरी 90-year-s की मदर भी खाना नहीं खारी है, मेरी लड़की विदेश रहती है, उनके घर में चूला नहीं अचवट रहा है, अभूग नहीं लग रही हमें, पर हमें, सर एगभा बताओ, निर्दोशय हमें भी पता है, कल को निर्दोश्य होगा, यह भी हमें पता भूर नियुकोटों पर्सों तक तो बात ही ताथ बात थी नहीं अपने होने बात करते हैं पम बजब बीच बीचे में आप बुलाया था इनुनोंबर में वार भूलाय था हम थे फिर जो भी चोड़ दिया था दो गंटे बज पूचके जा हुँ गऑं सिंपल उसके बाद उसने बुलाया था आपके लास्ट व्यान होने अब वह तो वह जाने उन्हें क्या किया है अब तो प्याइफ में खुश होगा गोत ने मेरा एक सवाल देखिए मैं बताओ में बोलना हूँ जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रतिबंदीत सांप वह रिकवर हुए थे 20 ml जो सांप का जहर है वह रिकवर हुए था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई और जो पांच आरोपी गिरफ्तार थे उनसे एल्विस की कनेक्टिविटी सीडियार कॉल डिटेल से वह कनेक्ट हुई है और उन लोगों ने बताया कि एल्विस की कई पार्टी में रहोपार्टी में वह सांप का जहर और सांप लेकर गए थे तो यह कनेक्टिविटी जिसके बाद प्रेस रिवीज जारी हुए है और उसमें इन्डीपीस की मतलब जो अश्युरा लिए मृसर इतना पता कि मैं आपने बेटे को लेगा तरो बिना पूछे को मुझे एक केस है चुकि नोडा पुलिस का यह दावा है एक वक्ति को उसको गिरफतार किया गया है अभी नियाई खिरासत में चाशीर दाखिलोंगे चाशीर दाखिलोंने के बाद ट्रायल चलेगा और उसके ब अभी बीते दिनों सोचल मीडिया पे आपको याद होगा उसका किसी से जगडा हुआ था गुरुग्राम सक्टर तिरपन में एक फाई आर और दर्ज है किसी यूट्यूबर ने दर्ज कराई कि हमारे साथ मारपीट की हमारा स्पाइन तोड़ने की कोशिस की हाला कि यह भी उस जगडे के बारे में आपकी बातचीत कोई कभी ऑल्विस से हुई या उसके भारे में जयनकारी गारी मेरे को ने पूछा इसको पूछा है था कि बूर्ह को नेगया मich crs भूआ तोब्ला मेरे दोस्ता पहले भी दोस्ता हम साथ काम करते और पहिर करते जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या एलविस है चुकि आपकी वीडियोस हम लोगों ने काफी देखें आपसे काफी लगाओ है उसका कई वीडियोस है इनफेक्ट हम ने आपके देखें जो यह सब कुछ विवाद एलविस के साथ जुड़ा खासतोर से जब बिग भॉस में जीता यह iजजो सब कुछ विवाद राहे ज्ञड़े कई वार विवाद ही होता है तो उस पर कभी आपके कोई बात्चीत या आपका बटाने की कोई बात करने के आपने कोशिश करी है कभी, मतलब यह आप देहां? जब बेटा हमार है तो अबने घर में सब बातचीत करते हैं, हर मुद्धे पर बातचीत होती है, मान लो कुछ बाद होते है समझारी भी जाती है अपना वभी अपना मत रखता है में अपना मत रखते हैं वेड़ा है मैन घर मुझे मावड़े में बच्छों से बात करते हैं पहले जब Elvis जो था छोटा वालक अब जब फेमास हुआ उसके बाद क्या परिवर्तन आया Elvis में कोई changes आपने देखे किसी तरह का इस रूमें भी असमुक था भी भी असमुक है कोई चेंज नहीं आजे मजा करना वोई चीजें वोई आदते हैं आपने सोचा था कभी कि इस तरह से होगा कि वो जेल जाएगा उस पर साफ की ऐसा कोई सोच नहीं सोचना चीजिए तो कि अधने पर से घाक हलएं कोई सोचते का के वाय हमारी सामने जो पक्राइप में बाले हैं वह सूच रहे हैं पना बड़ राएं भी देते हैं तो आपके सामने फिर भी रोशनी में बैठे हुए है क्यों किया उन्होंने पता उनको भी है अब दिखिए अब जो चुकि दर्सक है और बहुत चर्चा चल रही है चुकि मैं आप बताऊं कि हमारे घर में भी कुछ लोग है जो एल्विस को पसंद करते हैं पत्रकार हो तो मेरे जिम्हादारी हो जाती है अगर मुझे लोग पहचानते है एक बहुत खुले से चुकि आप भी माबाप है में भी एक पिता हूँ मेरे सवाल है कि जो वीडियो आते हैं और आजकल चुकि यंग जेनरेशन है लोग थोड़ा सा खुले विचारके हैं तो ज वीडियो जाती है जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है और सिर्फ एल्विस की बात नहीं कई वीट्यूबर्स हैं तो कभी आप लोगों ने वह वीडियो देखें हैं तो कई वीडियो देखें उसके मैं तो बहुत कम देखता हूँ आपने अंड देखा कि आपने कभी बातचीत की कि इस तरह के अपशब्द भासा मालो जो मुझे अच्छा नहीं लगता एक दो शब्द तो मैं उसको बहुत बड़ी बाते नहीं हुई माले छोटी मोटी आपने बच्चों को सब समझाते हैं वो भी अपना मत रखता हैं भी अपने बात रखते ह अभी जो रिसंड का जो विवाद हुआ था ड्रग पर हम फिर आएंगे एक मुनवर फारूकी के साथ फोटो जो पिक्चर जगड़ा आप लोको मालू मैं कि ये जो मुनवर फारूकी के साथ जगड़ा उसका नहीं फोटो जो वायरल हुआ था उसके वाद आप बताओ क्या है नहीं हम तो आप से पुछने घर में चल्चा हो जब आप इसने मुनवर का जिकर कर दे तो बताओ सही है मैं क्या बोल रहा हूं जो ये उसकी फैंस है और जो अभी ट्रोलिंग पुरा ट्रेंड किया था एल्वेस कोई मुनवर फारूकी है उसके साथ कोई कोई सोसल मीडि नहीं हो थे तो उसने उसको आउट कर दिया पिछे से उसने गड़े पिछे से हाथ डाल के बोगा तो क्या हो गया था तो क्या हो गया बबाद क्यों लगा लिए इसको किसको एल्वेस ने इसको गड़े क्यों लगा लिए लगा लिए किसको मुनवर को मुनवर को एड़ाई विए किसकी उसे नहीं कुछी भी नाइं जड़ाए एनाथा एक दर्ट चली है किसी को मुद्दे को लेकर जनता अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला मुझे नहीं पता जिए जिनार्ट समय नार्ट पर ट्रेंड चला और उसको लेकर ऐसी नोबत आ गई मैं बताता हूँ एल्विस जो एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता है और इस वज़ा से जो तुड़ा से मैं बोलूँ हाँ बिल्कुल बारे में मुझे नहीं पता आप कौन है कोई मुद्द नहीं इन चीज होगा जी मैं तो बहींगे टीचर हूँ अगर हम यह मैं तो कोसो दूर हूँ आप माने और नहीं आवाने आप मेरे जतनी स्कूलों में जाये पता करे कि मैं तो यह क्यातना हम बच्चों से कोई अगर से मेरे साथ चल को जाती बाद के लट अे माले रॉत कहता है मुप पहुट हम मेरे साथ चल मेरे घर मेरे घरW barley तरी जाती बत कहूँ लेकिन हमारे बड़े बड़े जो देश को चलाने माड़े हैं उनों भी कही ना कहीं जो डिके अधियापक और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की और प्रिसी एक अधियापक को ऐसे होना चाहिए समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चीए अभी बुरा भी मेर लेकि उसका पिता ऐसा कह रहा है नहीं नहीं तो मैं आप यह तो ओनेर आपक को ऐसा ही होना चीए ऐसा ही अध्यापक पूरे देश में आज की दौर में ऐसे ही टीचर की जर्वाद के लेकिन फिर अब वहीं पूछा जाएगा एक सवाल अगर आप अध्यापक है तो आप और पिर बार बार और चुकि देखिए मैं यह सवाल पुछाओ प्लीज इसको नराज में तुक्त को कि इसको लेकर वी चर्चा है हाल फिलहाल में मैं फिर बुला कि अगर मैं आप एक अध्यापक है आपकी जिम्हदारी है आपने जिम्हदारी निभा रहे हैं मैं पत्रकार हू हम लोग देखते हैं ऐसे कई ऐसे फैंसे क्या उसकी जिम्हदारी अब नहीं बढ़ जाती है कि उसको अपने बोलने पर जब खास तोर से नहीं जब वो वीडियो में आता है सोसल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थोड़ा संयम रखा जाए चुकि यह में आप शब तो कभी हाँ जी वही उसी पर वही मैं पूछ नहीं उनकी ममी ने बोला है कि वही हो देखो मैं तो बेंग टीचर बेलकुल कहूंगा और उसको समझाता भी रहता हूं और समझाओंगा भी आगे और इसकी पिटाई भी कर दूँगा कर देता हूं मैं अगर गल अपने बेटे के समान समझगे बच्चों को डाटता हूं है कि चीजे गलत है तो गलत है वो अपने लिए भी गलत है औरों के भी गलत है अब सब्द है या वो चीजे तो गलत तो गलत ही रहेंगा उसको आप ठहरा नहीं सकते हैं सर प्लिकिन हम इस मुद्दे पर बात करने हैं उसकी बात करें कि वो भी गलत है बिल्कुल सरासर हमारे बच्चे को अतम करने की कोशिश को सुस्मा जी जानती है आपका बेटा इतना बड़ा इंफ्लूएंसर है लकिन आज की डेट में उस पर या आरोप है कि वो सांप की जहर का इस्तमाल करता है वो सांप की जहर का पर नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चलें कि यह सबसे पर लाप को बताता हूं सबसे पर यह क्लियर कर दें कि दरसल नॉंबर में यह केस दर्ज किया था नोईडा पुलिस ने पीएफे जैसा कि एल्पिस के पिता राम उतार जी यह कह रहा है पीएफे ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे सेक्टर नुचास पुलिस थाने में एफाई यार दर्ज हुई थी और बहुत हरानी के बात है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने एफाई यार दर्ज की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक्टर 20 में केस ट्रांसफर हुआ नवंबर में ए चाना गिरफ्तार कर लिया लेकिन अब उस पर रोप यह है कि वो 27 ए जो एंडी प्या सेक्ट है कि वो ड्रक्स के लिए फैनेंसिंग करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इस्तवाल होता है वो ड्रक्स का सीवन भी करता है इस तरह के भी इन चीजा पूछा कोई तुक थोड़ी ना थिखे है पर हम तह एक ही चीज गहेंगे कि आप एक बार पुछोगे यह लाग बार पुछोगे हमारे लड़का बेकसूर है बेकसूर है और बेकसूर है है शियुक्ष्चा उन्होंने उन जो एक धारा होती है कि वो मैंने चुकि सुसान्त के दौरान कवर किया था मुंबई में रहते हुए अब जो करनूम के सलाकार उसमें ये बांते हैं कि बहुत आसानी से जमानत प्लीज आपी लीजे बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है है जलोजी बस पीलिया आपके कोफी अगर ये रह में तो पता नहीं के जिए जोगा बित्रिय पालेकर पूरा विस्वास है कि शायद जललोजी बाकि चलो नमें नहीं बता इंचीज जोगे इल कोली भी क्यान ने इंचीजगगे अगर न में अक्रत की लिग काल परी बेब बुनिया लगा कितने जिन पुछ रहलेगा कोई ये बताओ मुझे है उसे नहीं रहे एसके गवाद ऐसे किसी बच्छे को फुसा कर गलत गलत क्या क्या मिले ऐसी ऐसी नहीं नहीं चीजे हमने दो जिनिकी में सूनी नहीं है चीजे है हमें नहीं पता 24 गंटे बच् एक गाउं से निकल कर कहां से कहां पहुच गया यहीं चीज हैंनी हो रही है मतलब बिग बोश प्तल यह इतने बड़ वे यूट्यूबर बैठे हुए है क्या मेरा लड़का यह यूट्यूबर है ऐसा इसमें क्या पिछ्छे लग जए इसके क्या देख लिया ऐसा कोई कुछ भी लगाए मा की ऐसा कुछ भी नहीं है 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 कि हमें जीने का दिकार नहीं है हमारे लड़के को जीने का दिकार नहीं है यह बते है नहीं तो पिछले चैनल पे यह क्या क्या कि मुझे हजार जनम मेले पिता बनने के लिए तो मैं ऐसा ही बेटा चाहूं जैसे मेरा है तो फक्र महिशूस कराया है हमेशा उसने हमारा सिर्फ चाह राया और इस चीज के लिए हम सिर्फ जुकाएंगे भी नी क्योंकि हमारा लडगा बेकसूर है कि नजरे आजी कुछ भी स मतलब इस तरह कि अपने तरफ से बिना उस देखे हम देखे हमने चीजे ना करें आप से जो वाजीब सवाल है वो पूछा और देखे एक ख़वर चल भी रही है यह बास तो सच्चाई है क्या आपके वाजीब सवाल के जबी हुए थे मैं पूछ आप ने बिल्कुल है प्ल मैं आपको आनियर के लाऊश के पास गाडी होना पैसा होना अगर अपनी एंग मह्नत से कमा रहा है तो कोई जूर्म नहीं है को आपको यही बता दे रहा हूं आपके साल बना रहा हूं पलोट है मेरा जमीन के बदले में उन्सेटे में अमने जमीन दीती कोई पैसाने ऐभी उसके बदले में उसका भी बताना किस-किस लोग उने डाला हुआ है कि इतने करोड का अरे भायों मतलब जमीन के बदले में लिया हुआ पलोट है वहाँ पर कहा खरीद सकता है गुडगाम को प्लाटो लेगे उस टाम दिमाग लगा लिए पैसे ना चीप लोट दे देना चार में लेटता भी भी आके हम खाट पे सोते हैं भाई ऐसा नहीं है हम ग्राउंड से जुड़ने हो है तो इसमें बुराई भी क्या अगर एल्विस बता रहो मैं तो इसको भी हाइप करके भाई वह है उसको पाजी है तो आपके बेटे का आपके पैसा कमा है आपकर तो है लिए साजिस 27A ड्रक्स की फैनेंसिंग करना देखेए अज नहीं उसी एक्ट में ग्रफ्तारी हुई है यही तो मैं आपको बता रहा हूं जो यह खबर चल रही है कि जहरी या जहर पार्टी यह पता नहीं आपको जानकारी तो हम आपको जानकारी दे दें कि उस पर जो यह सांप वाला जो होता है प्रतिबंदी सर्प उस पर वाइलीफ एनिमाल अंगता है हॉच्ट की दहरा होती है से ंडिपयस की दहरा जो ड्रक्स का कारोबार करते हैं ड्रक्स की लिए स्थे ल 215 रगता है तो एंडिप्यस एक्ट भी लगा है रू उसमें गिरफ़तार हुए तब ही जो आप देख रहे होंगे यह जहर वहर की बात इस वज़े से लगाने दो जिसको भी वक्तिस चीज का भी जबाब देगा जब टाइम आएगा बेकसूर सीध होगा बेकसूर तो है असीध होगा आप हमें खुद बुलागे फिर बिठाओगे ऐसे अब फिर हम आप से बिल्कूल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे मैं यह बोल रहा हूँ जैसे आभी आपने उसकी बात की पर देखे हर पीता चाहता है कि उसका बेटा उससे अधा कमाया और बिल्क बिग बॉस में जा रहा है इतना वड़ा सूस आज कल तो यूट्यूबर जितने हैं वो भी पैसा कमा रहे हैं चाहे वो पढ़े लिखे हो चाहे ना लिखे हो तो पैसा कमाना किसी के पास गाड़ी उस पर आरोप है नोडा प्लिस ने प्रेस रिलीज जारी किया है प्रेस रिलीज हमारे पास है और उस पर यह आरोप है इस वज़े से मीडिया इस वज़े से हमने आपसे पूछे हमने कभी हम आपसे कॉंटेक्ट नहीं करते कभी हम आपसे सवाल नहीं पूछते आज हम यह सव करना चाहते थे हम चाहते थे कि आपकी बात लोगों तक पहुंचे कि क्या यह जो ड्रक्स कारोप है कि वो ड्रक्स यूज करता है ड्रक्स के लिए फैनेंस करता है रेव पार्टियां अलग अलग होती हैं जिसमें कोई दूचार में अनुमान ना हुजी जो चाहती वाड़ के कारत वहां कि राखन Gir t darkest अ है कुछ नहीं करता है काम कुछ भी नहीं करता है आछिसा काम कॉछ बी और इसी चीज गाह में है अप अप्सोच है कि कुछ बंod कि बीना उसका नाम जोड़ द्या उखके है क 90 कि अट वश के पतिस पहिंए नहींयों कुछ बहें है नहीं वहीं है कि नहीं है इस एजरेशन कुछ भी इतना भी नहीं है इतना भी उनको सदबुद्धिदे भगवान जिनों ने ऐसा चीज़े की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो पुलिस अगर कहना चाहें आप उनको अब तो उनका रोल ही खतम हो गया आपने बता द एजे मा सोच के देखो और जो उनके प्याफए वाड़े हैं उनके ओपर ध्यान दो कि विए क्या कर रहे हैं किस बच्चे के उपर एलिविशन लगा रहे हैं गलत ये उनकी जिम्मेवारी बनती है तो एक एजे मा वो सोचे कि आज उनके मावाब किस सिचूशन दूजर रह हैं एक जगे और करेंगे बात अगर आप कहरें कि चोदा दिन बात दुबारा कुछ क्या बता रहे हो आप अपील करेंगे हम कोई इसको पुन्रा बिरती हो अगर ऐसा हुआ है तो उनसे मिलने कि उससे करेंगर मिल जाएंगे तो कि ऐसा मैं कह रहा है अपने पता करूँए म प्ली को बता सकते हैं है मैं PFA कि जो आपने बात करी PFA का ये कहना है कि उनके पास का इविडेंस हैreading है और यू है वीदियू है जारो ठीक है जी कहने दो इसके पहले क्या कभी जब जैसे प्लीत रिव्स से सामना आमिन हुआ क्या इसके पहले कभी एल्विस को लेकर किसी औ और पुलिस से कभी सामना होगा? नहीं. कभी कोज़ाए? कभी नहीं. नुटा पुलिस के नुवंबर मोहदा इग वर सामना तब बुलाए था इसको. जब ये केस वा था तब बस दो गंटे फूस्तास कर गयर बज़ा होई. उसके बाद बुलाएद हमें की विलाष्ट ब्यान अंगित करने हम चले गए लेके मैं. उसके बाद पता नहीं अब आप बता रहे हुए जानकारी हैं कि ऐसा ऐसा हुआ है. हुआ तो कुछ भी नहीं है लेकिन चलो. आजاش है मैं अगर्व झाणि जो महां कि नहीं कुछ किया थे कि लृगा सौस्ता मैं ने कुछ कियाए जो छिया मैंने कुछ किया है, अगर हमें लगता कि लड़के इनने कुछ गलती किया है तो हमाहा हत्पाउं नी मारती इदर उदर में इननने के साध्या का चल पड़ाता है तो प्लीस ने रोका था तुक स्मक्या हुआ था मेरे वारन तब ही चला दिया था, गाया था, गाया रोडरी तो अधनी राजिविक पुलिस दोंड रहा उसको तो फिर आपकी उसमत अलविस से बात चीत होई था तो हम अपने खुछें पाप यार कोंकि उस मेरे था ही वहीं पर को भॉलये क्या चल दिया जी इनों वोडर पर रोक का यह जोना होगा थे तो बिदे मैं आपको बताता हूं पर आपको बताता हूं थे कि अवी जा रहा है तो अपको बताता हूं हर चीज मीडिया को बिसिकली क्या है यह पुलिस कहती है कोई अब देखे लेकिन वही बात हुई ना वही पुलिस जो बोली थी वॉंटेड नहीं है वही पुलिस नौबर के बाद आज गिरफ्तार के ले रही है और गिरफ्तार भी असा कर ले रही है पहले तो सामान भार आए लगी थी 120 वी वाइल लाइफ एनिमल एप अब तो एंडिपेस एक्ट लग गया वही पुलिस जो बुली थी वॉंटेड नहीं है आखिर वो नौंबर डिसंबर जनवरी फरवरी मार्च मार्च बात कैसे प्लट भी आप जो मीडिया को बने पता ही प में उपर सेक्षन लगा हुआ है उसके बाद तो आप सही सही कह रहे है एंडिपीस एक्ट लगा है फिर हमने एंडिपीस एक्ट में जानने की हमारी कुशिश थी कि कौन-कौन सी अंडिपीस में धाराय लगाई है तब वो अलग-अलग एंडिपीस की धाराय होती है जैसे जिसने केश किया है करवाया है तो अपने तरफ से कसर थोड़ी छोड़ेगा है वो तो है में बात यह है कि कितना पावरफुल आदमी होगा वो जो भी है ऐसा थोड़ी है वाइल लगवाया उसके यह कोन जहर कहां बेच रहा है कोन क्या कर रहा है किसका नाम जोड़ना आप कर दो कि अपके लिए काम करना हूँ है जोजा जी कि लहाँ जाजे बहु अज़ जाज़ भॉल आपके लिवस के लिए अचे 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 बनादिया मेरा लड़के का अबरा किया अबरा कि और रिपोडिंग शल रिये जैसे जुसमें धे देख आपको पता बहुगा अश को पॉलिटिकल भी उसको चाहिए अपने खत्र साब का नाम लिया क्या पॉलिटिकल एंगल तो नहीं है या आपको क्या यह भी एक है अगर आप इसको आपको हैसा कुछ पॉलिटिकल कनेक्शन आपको हैसा जानकारी नहीं है अगर उसका रुजान था या है तो देखो बात अलग है वागि हम भी पॉलिटिक्स नहीं उता रहेंगे क्योंकि वह स्याद इसी चीज का भी हो गया हो कि कि शिवा ऐसा लगा हो कि वह इतना वह उसको प्यार मिल रहा सा देश में हो सकता किसें सोच जाओ कि यार हमारा कम्पीटर आ गया मैं क्या पता भी यह क्या वो प्लिटिक्स में इंट्रेस्ट है यस एद खटर शाब उससे लोगों को लगाओ उसको सम्वानित करने आय थे तो लोगों को लगाओ कहीं कुछ इसको ना कुछ कर दे कि अधर सभाय ते कर लें कभी ऐसा हो सकता है अच्छ देखिए मैं यह जाना चाहता हूँ दो मेरे सवाल है बल्कि यह एल्विस की यह शुरुवात कैसे हूई यूटूब से आप कुछ वो यह बताईगी वाई यह कॉलिज के सेकंड एर में शाय शुरुवात हुई थी तो जैसे वे और बच देखिए डावान पुलिस का है कि सापू के जहर का मीडिया का दावा नहीं है इस वज़े से नोडा पुलिस इसने ग्रफ्तार किया है सल्मान खान की एक बात को लेते वे मैं एक सवाल पूछूँगा कि सल्मान खान ने बिग बॉस का जब खतम हुआ था तो एल्विस को सला दी थी कुछ आप लोग कुछ तो यह पता होगा मैं तो बहुत ज्यादा इसा जो इसको लेकर क्योंकि एक ची हो गया पहले आपके लिए तो बेटा ही है घर में जाता होगा भले एक बिग बॉस इनर एक माबाप के लिए बेटा किता ही बड़ा हो जाए वो बेटा ही रहता है लेकिन क्या अब अगर चीजें हुई अब मिली तो जो वीडियो में गाली गलोच अब शब्द भासा का इस यह तारीफ ही समझ लीजे कि 7th class के बच्चे, 8th class के बच्चे, 3rd class के बच्चे यह सब Elvis के फैन है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको यह बता दे रहा हूं मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूं और मैंने बताया भी कि घर में भी हैं तो क्या आप उनको यह बता रहा अब तुम्हारी जम्यदारी अब तुम्हारी थोड़ा सा नए तरीके से चलना होगा तो यह बिग बोस के बाद की वीडियो की बात कर रहे हो आप जैसे मालेजे वीडियो वगरा बना तो उसमें कह रहे है कि जैसे चोटे बच्चे भी देखते हैं उसने कुछ पिछे अब मैं देखना सरू कर दूंगा जो बात ठीक है वो ठीक है उसको उस बात कुमानेंगे हम देखें यह बहुत अच्छी बात है और यही हर माबाप होते हैं कोई भी माबाप हो सेलिवरिटीज कोई भी हो लेकिन यह जो माबाप होते हैं वो यही बिल्कुल accept करते हैं कि इतने बेटे को हमेसा सलाह दी है वो किसी तरह से किसी भी ड्रक्स में वालव नहीं है किसी ड्रक्स के सिंडिकेट में वाल्व नहीं है जेल जाकर उन्होंने मुलाकात की और यह आरोप लगे हैं वो पूरी तरह से बेवुनियाद है और यह वी बिल्स You और पselु मेडिया अब नोडा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद एलवी शादो को गिरफतार कर लिया है उस पर IPC के सेक्षन के अलावा NDPS की कई संगीन धाराएं लगाई हैं पूस्ताज के बाद एलवी शादो को नोडा पुलिस ने गिरफतार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत मे जेल भेज दिया है ये तो बात हुई OTT बिग बॉस के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है अलविश यादो के पिता और माता जी नमस्कार सुस्मा जी आपने देखा होगा मीडिया में टीवी में तमाम जगा पर चल रहा है सापो क्या जहर सापो की पार्टी और तमाम चीजे चल रही होंगी देख भी रहोंगे पहले तो ये बताईए कि आपका बेटा जो एक फेम जी यही तो बात करने आया, मीडिया की मीडिया से यही बात करने आया है कि वह विल्लेन नहीं है और यह चीजे नेगर्टी टी पहलना बंद कर रहें, रिक्वेस्ट है मीडिया वालों से कि बिना तत्थों पर आधारी तो बाते ना करें, मैं कल से देख रहा हूँ हूँ परसो में साथ ही ले गया था उसको, हम तो एक उसका संबन आया था कि उसको ठाने में आके रिपोर्ट करना है, अपने ब्यान लिखवाने है, सिंपल, अगर हमें पहले ऐसा पता हूँ कि कुछ होने वाला है, बहुत से तरीके होते हैं, ना भी जाते हैं, ने आपने का, बलत चल जल्दी और हम फोन ओन करके आयो से मिलने के सारे उसके टच मे रहे और हमने लोकेशन भेजिए हम जाके क्योंकि वह साभ वाले बड़े लेट थे थोड़े से, तो हम कही बैठ के नोएड़ा में उनके फ्रेंड्स हैं, जो भी रिष्दार हैं हमारे जो भी दूर के, और कल में गया हूँ फिर में, से मिलने क्योंकि मैं तो समली नहीं पाया इस चीज को लेकि कि आये किस काम के लिए थे और अंदेशा होता हूँ यह कह रहे थे कि इसमें तो कोई गरिफतारी हो यह नहीं सकती अब वो तो खेर परसासन जाने जी वो तो उनका काम है, बुझे पत कर लिया, यह कर लिया, बुझे मेरे को तो कई रोका ही नहीं है, और सीधा मेडिकल कराया और वह यह ले आये, तो समा जी आप मिली अल्मी से, तो तब मैंने कहा कि यह क्या चल रहा है, इसलिए मैं आज रुकिया मेडिया का क्यों यह अपनी बात रखी जाए और आपको किसी का भी बेटा ऐसे जुरम में या इस तरह कि जूटे जुरम में, सच्छे में तो वही है पीड़ा यह है कि कुछ किया नहीं है, जब अल्विस से आप मिलने गए, जेल में है, किस हालत में है, क्या बात चीत हुई, बात चीत हुई है, कि इसके फैंस भी जानना चाते है जो बेलकुल ठीक है हो, और उनके फैंसे मेरी यह ही कहना है कि भई भगवान उसको प्रे करें कि उसको यह चीजे सहन करने के सकती दे कि जितने दिन भी जो भी अब कानून से उपर तो क्या है, अब तो क्योंकि कानून के उसमें चले गए हम, याई पाले का भी भरोस्य है, कि प्रे करें भगवान से कि उसको महान रहने कि जितने बीए उसका महा पे है, जो भी मुझे नहीं पता है, जो इन चीजों कि मैंने पहले daytime है, क क्या कारवाय होक्त है, क्या कारवाई होती हम उन्य systems, वहें वो करते रहेग है रेव पार्टी हुई होगी लाओ मेरे बेटी की टिकट कहा एंट्री कि उसने किसको क्या किया लाओ ने कुछ सामने हम बेद पता लगे वो था यह नहीं बॉंबे में था उस दोरान वो यहां पर है यह नहीं वो ना कभी वो उसमें गया है मैं कह रहा हूं कि जितने भी अधरे लुड़ा परशंट है मैं ठोक कहता हूं कि दावा करता हूं वो हमारी परविरिश है ऐसा काम में बिल्कुल सनलिपत नहीं है बिल्कुल भी क्यो अधरा लगाई वो किसने लगवाई सब को सब पता है पीछे बैक में कौन काम कर रहा है कून काम कर रहा है प्ये कर रहा था तो बिग बोस होने के बाद ही परसीद्य होने के बाद ही क्यों वीडियो के किलिप चाटी गई है तभी कर देते है उसको तो वह जुलाई 22 की वीडियो उठा के कहीं से दूसरे के गाने की किलिप काड लाया और यह करके सब शड़ी अंतर के तहत किया गया जी बाक लग रहा था आपके जर्ट तब उस दौरान कभी कोई बात्चीत हुई थी अलविश से इस मसलिप देखो जब यह चीजे होती है तो वैसे हमें विश्वास था पूरा कि वैसा कुछ नहीं है पर फिर भी आपसे आपसी बात्चीत होती हो जह हमें यह पता है कि कि किसी भी कि बिना सरपयर की कैसे चल रहे हो हमें इनके पीछे कौन है हमें भी तो चाहिए जी अच्छा बात्चा अज उन्होंने बिना बेकसूर के अंदर टाल रख्खा है कि दिखें आप हिम्मत रखिए हिम्मत क्या अगी रखेंजी है इन्हां तो मेडिया वाला हमारे के छोट रख्खा हमको हमारे गर में को याग लगा जाए इतना इतना प्रोफिकेंट आप बला दिया नहीं नहीं आप रूह को नहीं है एसे अप्लिए मिलकी एफायर करवा अगर दो सियोता अगर बहुत कुछ कर देता किया में नहीं नहीं पता मुझे पलफलगा पता उसका मेरा फ्रेंड से बिल्कुल बैवार है मेरा अपने देखेंगे उसकी वीडियो बगयर कैसे मुझे में में के साथ हसता खेलता है हो अब हसता खेलता प्रवारी से अगर पाफले कि कि यह कितना संगर्श किया इसने लोगों ने वो देख लिया उसका वाई यह आज इसको पकड़ो इसको करो साड़े को खराब कर आगे जा के कहीं क्या पता कौन-कौन काम कर रहा है को इसके बैक में कि किसी को क्या है कि क्यों क्योंकि सेम साब भी आये थे समानित करने कहाँ जी अगना चीए ता उसको कोई भी सियम को आपको अगर आपका शेम तो वो भी आए उसने अच्छा काम किया था बच्चे ने आ गया को यह और उता श्याद नहीं आता तो आना चीए शीम को उससे कुछ लोग उसके साथ जो परतीवाण बच्चों को कर रहे हैं नहीं करोगे क्या या मना कर दो गया हूँ कि मता हो आप जब एल्विस के पास जेल में गये तो आपने पुछा कि बेटा यह क्या है यह क्या बातचीत एग्जिक्स अब तक तो मैं साथ ही था सर क्या है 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 नहीं कुछ भी हमारे घर मे जाया जाएगा मतलब मैं यह अपने बेटे को ले जा देदु उसको अर मैं जा कर दीख कर शारा जा कि सबको नमस्ते बोला है अमाल हो गया मतलब जैसे जए घर जैसे आपने मेडिया की बात की अधिक्टे में चल रहा है जि बहुत बुरा चल रहा है अमारे खिलाप और ऐ केस जाएगा अभी और हम यह दर्सक्राइब को जाएगा क्या ही चीज आप लोटा दोगे हमारी देखिये बिल्कुल या मदा तीन देन खाना खाये हो ली हमने मेरी नाइंटी एर्स की मदर भी खाना नहीं खा रही है मेरी लड़की विदेश रहती है उनके घर में तूला नि कि यह दिन वापिस हो जाएगा सब कुछ वो तो होगा ही होगा डाइफिनेट होगा दालत से लेकिन यह चीज यहां तक आई क्यों कि इन दिनों के परभाई करते हैं कि अमने कुछ किया नहीं हमें डरने के आऊशकता नहीं बापाजी अलानी यह चीज रेव पार्टी यह ह कि यह चीज बाइफिने पूछा जबी चोड़ दिया था दो गंटे बज पूछ के जा होगा है सिंपल उसके बाद उसने बुलाया था आपके लास्ट व्यान में होने अब वह तो वह जाने उन्हें क्या किया है अब तो पीएफे में खुस होगा गोत है ने मेरा एक सवाल जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस रिलीज जारी किया पुरी बात सुनिएगा अच्छा और नोडा पुलिस के डी सीपी से मैंने खुद इंप्रूव किया नोडा पुलिस का यह कहना है कि जो नवंबर में पांच लोग गिरफतार जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई और जो पांच अरोपी गिरफतार थे उनसे एल्विस की कनेक्टिविटी सीडियार कॉल डिटेल से वो कनेक्ट हुई है और उन लोगों ने बताया कि एल्विस की कई पार्टी में रेव पा उसमें एंडीपियस की मतलब जो ड्रग मुझे इस बारे में ग्यान नी है कि आशे कुछ हुआ है मुझे इतना पता कि मैं अपने बेटे को लेगा तरो बिना पूछे को मुझे एक केस है चुकि बही नोडा पुलिस का यह दावा है एक व्रक्ति को उसको गिरफतार किया ग और उसके बाद फैसला होगा आप आहत है और यह हमारे दसकों को दिखा भी कि आप काफी ज्यादा दुखी है लेकिन फिर वही बात आएगी लोग पूछेंगे भी क्योंकि अभी बीते दिनों सोसल मीडिया पर आपको याद होगा उसका किसी से जगड़ा होगा तो अब पूछा है उसको पूछा कि अगर दोस्ता पहले भी दोस्ता हम साथ काम करते तो प्रकते जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या लविस है चुकि आपकी वीडियोस हम लोगोंने काफी देखें आप से काफी लगाओ है उसका कई वीडियोस है इनफेक्ट हम ने आपके देखें जो यह सब कुछ विवाद एल्विस के साथ जुड़ा खासतोर से जब बिग बहुस में जीता यह जो सब कुछ विवाद जगले कई वार विवाद भी होता है तो उस पर कभी आपकी कोई ब को दुड़ा कई in a Μावाप सो भड़ करते हैं इसलों बँठियु से सब करते हैं अब पहले जब अलविस जो था छोटा आप जब फेमश वा हूं उसके बाढ़ क्य परिवर्तन है आई एल्विस में कुई चेंजस आपने देखे किसी तरह का कि आसरूमें भी असमुक था भी भी असमुक कोई चेज नी वही आजे मजा करना वही चीज़ें हैं वही आद्ते हैं आप ने सोचा था कभी की इस तरह से होगा कि वह जेल जाएगा उस पर साप इसा कोई सोच तहा है कोई नहीं सोचना चीह ऐगा तो ठीचे जी ऑनो बत्व कोई सोचेगा कि हमारे सामने बाड़े हैं वह हैविश कोछी कि और अहरे सामनेई हैं वैसे होंगा क्या किया उन्होंने अब देखिए अब जो चुकि दर्सक है और बहुत चर्चा चल रही है चुकि मैं आप बताऊं कि हमारे घर में वीडियोज आते हैं और आजकल चुकि यंग जेनरेशन हैं लोग थोड़ा सा खुले विचार के हैं तो जो वीडियोज आती हैं जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है और सिर्फ एल्विस की बात नहीं कई यूट्यूबर से तो कभी आप लोगों ने वह वीडियोज देखें हैं तो कई वीडियोज देखें उसके कि मैं तो बहुत कम देखता हूं आपने देखा से में देख लेते हैं अगर कुछ लगते हैं कोई शब्द मैं उसको समझा देते हूं कि आपने कभी बातचीत की कि इस तरह के अपशब्द भासा है मालो जो मुझे अच्छा नहीं लगता एक दो शब्द तो मैं उसको बोल कि बाते नहीं हुए माले छोटी मोटी अपने बच्चों को सब समझाते हैं वो भी अपना मत रखता हैं भी अपने बात रखते हैं ते समझे लता हूँ अभी जो रिसंड का जो विबाद हुआ था ड्रग प्रम फिर आएंगे एक मुनवर फारूकी के साथ फोटो जो पिक् अब बताओ तो यहां क्या बोल रहा हूँ जो यह उसकी फैंस हैं और जो अभी ट्रोलिंग पुरा ट्रेंड किया था अफ एल्वेस कोई मुनवर फारूकी है उसके साथ को कोई सोसल मीडिया में बहुत जादा नहीं जानता सोसल मीडिया मैंने सिर्टा जानता है अभी कि यह जो यह नहीं है ते तू सना क्या यूट किया दी तो पिछे से चैघर अव्यच के बिआ जैसे सारी कर्केट्र अबू इव काम किया था तो क्या हो गया दिईगू किसको अल्वीच में प्रिचिए क्यो लगा लिगावात लिजसको किसको नर्मखर कोई अब कुछी भी नहीं कोई भी नहीं हम लोग भी कम देखते हैं नहीं हमें को या पती नहीं इसको लेकर इतो जगडा तुछ नहीं किसी को मुद्धे को लेकर अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला मुझे नहीं पता जी नहीं को लेकर अइसी नोबत आ गई कि चार पार जोड़ दिया या गें से जोड़ दिया या जोड़ दिया मैं मैं बताता हूं एल्विस जो एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता एल्विस और इस वज़ा से आख ओष्ञा जोड़ लुड़ प्लिस अधर मुझे नहीं पता आप कोन है कोई नहीं चीज होगा जी मैं तो बहींगे टीचर हूं अगर हम यह चेजर रखेगे जाती दाराम यह चीजर मैं तो को दूर हूं आप माने और झालने अप मेरे इनने में इने प्री इनने प्रम कि मेरे साथ चल कुछ जाती बाद पहलता है माले कहता है मुछ जाती काम मेरे साथ चल मेरे घर अगर मेरा घर वाले तिरी जाती बता दे तो कहना कि तुई है हम इनसान हैं अगर बच्चे ने गड़े लगा लिया मेरे ने मेरे कोई फर्क ने फटता है चेजिए तो मेरे लाम जी ने भी हमारे देश करने तर्फ की और प्रिसेट एक अध्यापक को ऐसा ही होना चीए समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चीए अब इस चीज़ कोई बुरा भी मेरा भी मान लेकि उसका पिता ऐसा कह रहा है अध्यापक को ऐसा ही होना चीए ऐसा ही अध्यापक पूरे देश में आज की दौर में ऐसे ही टीचर की जरुए लेकिन फिर अब वहीं पूछा जाएगा एक सवाल अगर आप अध्यापक है तो और जो आपने फिर बार बार और चुकिए देखिए मैं यह सवाल पुछ आपने जिम्यादारी निभा रहे हैं मैं यह पत्रकार हूं मैं पत्रकार के तौर पर जिम्यादारी निभाओंगा अगर यंविश पहले क्या था वह मतलब नहीं है लेकिन बिग बॉस जब से वह जीता उसके सजारों की संख्या में चाहने वाले हैं जिनको शायद आप नह से फैंसे क्या उसकी जिम्यदारी अब नहीं बढ़ जाती है कि उसको अपने बोलने पर जब खास तोर से नहीं जब वो वीडियो में आता है सोसल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थोड़ा संयम रखा जाए चुकि यह अध्यापक है आपने कभी यह बात्चीत की जो विवाद और अभी विवाद हाल फिलाल में चलना तो आपके कान तक एक ख़बर आती होगी यहीं लाई जगले की या फिर कुछ और भी गुरूँ भी इसन उ है वहरी प्तायावी गर लगे तो अब रड़ गा कर देता हूं झा ऑगत तो तो अधना जाए टैथा जैसे में तुम्हें टो मैं तुम्हाब इतता हूं अपने इत्व मैं डाटता हूं अपने बेट् ।ो अपने चालन समान समझने की बअगत करें कि वो भी गलत है बिल्कुल सरासर हमारे बच्चे को अतम करने की कोशिश इसमा जैंती है आपका बेटा इतना बड़ा इंफुलेंसर है लेकिन आज की डेट में इस पर यह आरोप है कि वो साथ की जहर का इस्तमाल करता है वो मतलब आरोप यह बिल्कुल बे गुनिया दे और अब तो यह भी आरोप 27 ने सबसे संगीन धारा NDPS Act की लगा दी यह भी एक है कि उसके पास कोई ड्रग रिकवर नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चलें कि यह आप सबसे पहले हम यह क्लियर कर दें कि दरसल नौंबर में यह केस दर्च किया था नोईडा पुलिस ने पीएफे जैसा कि एलविस के पिता रामोतार जी यह कह रहे हैं पीएफे ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे सेक्टर नौंचास पुलिस थाने में एफाई यार दर्च हुई थी और बहुत धरानी के बात है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने एफाई यार दर्च की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक्टर 20 में केस ट्रांसफर हुआ नवंबर में एफाई यार दर्च होई और अब मार्च में यानि चार पांच मेंने से ज्यादा का वक्त हो चुका है मार्च में एलविस स्यादों को अचानक जैसा पिता बता रहे हैं कि नोटिस के लिए फैनेंसिंग करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इस्तवाल होता है वो ड्रक्स का सीवन भी करता है इस तरह के भी आरूप लग लग लगा एक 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 बात गलात है विल्कुल कि एसे कोई कुछ भी लगा दे इन्चे जोंक को तुक थोड़ी ना है ठीक है पर हम तर एक ही चीज गहेंगे कि आप एक बार पुछोगे या लाग बार पुछोगे हमारे लटका बिल्कुल बे कसूर है बे कसूर है और बे कसूर है इसको फसाया गया है बिल्कुल अज इसने फसाया जिन्होंने उनसे भी पुछो कि ऐसी क्या रंजिश्ट थी एक बच्चे से कि बाहर तो एसा जो कि अधारा होती है ड़ारा क्या होती है वह मैंने चुकिं सुसांत के दोरान कवर किया था मंबई हो बहुते हुए खरीद-फरोग्त करना फइनेंसिंग करना तो है इसमें जो कानून के सव्लागार उसमें यह बानते हैं कि बहुत आसानी से जमानत प्लीज आपी लिजें बहुत आसानी से जमानत नहीं मिलती है जो जी बस पीलिए आपके कोफिया अगर ये भामे तो पता नी इन चीज होगा ये जद जाय बाकी चलो आमे तो नहीं पता नी इन चीजँ होगे इलकुल भी गान नी इन चीज ओगा न वखील से बात की हमने पारिबे बुनिया लगा कितने जिन पूश रहलेगा कोई ये बत कि हम एपने पता चोबीस गंदे उट्चा हमारे पास रहता है कि हमारा बच्चा कैसा है वह इस एक यह ऑछाँ पऊचगा दो वह यह इसुन हो रही है कि अ कि मेरा लड़का युटीवर है हुआ है, ऐसा इसमें, क्या पिछ्छे लग गह इसके? क्या देख लिया ऐसा? तक जी कोई कुछ भी लगाए माँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है wedding लगाने वी पिलकली है भी नहीं है जो मैंहार लड़को जीने गाधी आधी कार नहीं है सिभल आप्टी ए दो पिचले चैनल पिहा कर ओए मुझे हजार जनने मिले पित्षाइब निये तो मैं आप से यही था हों जैसी मिरा है क्योंकि आधी कि अपरमियों खुत कर रहा है हमीश्य इस्थ लिए इस चीज के लिए हम सिर्फ जुकाएंगे भी नहीं क्योंकि अमारे लड़का बेक असूर है कि नजरी आजी कुछ भी सिच्वेशन है हमारी ने जुकिये हैं अगर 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 अजुकिए गुए पालिक का हैं और यही अपील करने आया आप लोगों से बस इसी कि उसकी यह चीजे ना वो करें देखिए मत दिखाओ अच्छा ही आप उसकी बुराई भी ना मतलब इस तरह कि अपने तरफ से बिना उस तरह नहीं देखिए हम देखिए हम ने चीजे ना करें आप से जो वाजीब सवाल है वो पूछा और देखिए एक ख़वर चल भी रह चाहिए जी चोड़ो आप इस इंची जोगमत करो आप छोड़ो में चुकि भाई रहे हमारे ऐसे लाइन उसके पास गाड़ी होना पैसा होना अगर अपनी हो मेंनत से कमा रहा है तो कोई जूर्म नहीं है आपको आपको यहीं बता दे रहा हूं प्लोट है मेरा जमीन के प्लोट है कहां खरीद सकता है उसके बदले में उसका भी बताना किस-किस लोग उने बीड़ो डाला हुआ है कि वही इतने करोड़ का अरे भाई हो मतलब जमीन के बदले मिलिया वहां पर कहां खरीद सकता है गुड़गा में को लेगे उस टाम दिमाग लगा लिए पैसे न है दस के कमरे में लेटता वी भी आके हम खाट पे सोते हैं भाई ऐसा नहीं है घ्राउंड से जुड़ने हो है तो इसमें बुरा ही भी क्या अगर एल्विस बात बता रहो है तो आपके बेटे का आपके पर रहेगा लेकिन जो आपने बात बताई है उससे थोड़ा सा मैं व ग्रतरी करना थे यही तो मैं आपको बता घृए जहरी यह पार्टी अपको जानकारी जो उस पर जहां वाला जो हता है, प्रतिबंदिस सर्फ, उस पर Wildlife Animal Act लगता है, लेकर वो IPC की धारा होती है, NDPS की धारा जो ड्रग्स का कारूबार करते हैं, ड्रग्स का इस्तवाल करते हैं, ड्रग्स का सिंडिकेट चलाते हैं, ड्रक्स के लिए पैसा करते हैं, उसमें NDPS Act लगत देगा जब टाइम आएगा बेकसूर सीध होगा बेकसूर तो है अचीध होगा आप हमें खुद बुला के फिर बिठाओंगे ऐसे अब फिर हम आप से बिल्कूल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे फिर मैं यह बोला हूँ जैसे आभी आपने उसक पैसा कमाना किसी के पास गाड़ी होना अगर वो मांदारी से अपनी महनस से कमा रहा तो यह कोई जुर्म नहीं है यह पास 50 गाड़ियां हो हमें कोई अतराज नहीं है दो हमने कभी खबर चलाई लेकिन हाँ यह बी एक कड़ी सच्चाई है कि आज की डेट में एल्विस किर हमने आपसे पूछे हमने कभी हम आपसे कॉंटेक्ट नहीं करते कभी हम आपसे सवाल नहीं पूछते आज हम यह सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि हकी कि बिग बॉस ओटीटी का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भी आपसे बात करना चाहते थे हम चाहते थे कि आपकी बात लोगों तक पहुँचे कि क्या यह जो ड्रक्स का रोप है कि वो ड्रक्स यूज़ करता है ड्रक्स के लिए फैनेंस करत पार्टियां अलग अलोग होती हैं जिसमें कोई दूचार में आनुमान ना हूजी चुछ आती वाड़ के दिखा दूमें कुछ नहीं करता हो कुछ भी नहीं करता है से काम कुछ भी है और शीचीज शीच गामे हम सासे कि कुछ किये बिना उसका नाम भी जोड़ दिया वह जो कहीं कुछ नहीं भी नहीं कुछ भी नहीं है इतना भी उनको अधबदीदे भगवान जिनोंने ऐसा चीज़े की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो पुलिस जो भी है मुझे नहीं पता जी अगर कहना चाहें आप उनको अब तो उनका रोल ही खतम हो गया आपने बता दिया कि उनन तो कर दिया जो नहीं अभी 14 दिन की नहां कर देंगा गांदी जी से बोलना चाहूंगी जिनके एंज्यू के थ्रू एचीज हुई है कि एजे मा सोच के देखो और जो उनके प्याफए वाड़े हैं उनके उपर ध्यांदों की विक्या कर रहे हैं किस बच्चे के उपर एलिविशन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मे करेंगे तो मेरिका गांदी जी तक पहुंच जाए यह चीज है नवड़ा पुलिस वाड़ा उसे क्या कहना जी है वे भी कहीना कई पिता भी है एक एक जगे और करेंगे बात अगर आप कह रहे हैं कि चोदा दिन बात दुबारा कुछ क्या बता रहे हो आप अपील करेंगे हम कोई इसको पुन्रा बिटी हो अगर ऐसा हुआ है तो इन से मिलें को शिषकरेंगर रहे हो तो कि आसा मैं दो कि पता करूँ हाम जा कि क्या हुआ है कौछ मुझे नहीं पता बिल्कुल हूँ कि हम इन चीजों है पड़े नहीं कभीभी बता है इन चीज हो गा कि हमारी जाए कि जी खेने दो इसके पहले क्या कभी जब जैसे नोड़ा पुलिस से सामना आमना हुआ पुलिस से क्या इसके पहले कभी अल्विस को लेकर किसी और पुलिस से कभी सामना हुआ? नहीं कभी पूलाए था इसको जब ये केस वा था तब दो गंटे फूस्तास कर गहर बज्जा होई उसके बाद बुलाए था हमें कि विलाश्ट भ्यान अंगित करने हम चले गई लेके मैं उसके बाद बता नहीं आप बता रहे हुए जानकारी है कि ऐसा ऐसा हुआ है वा तो क भूशिओं के नहीं लेकिन आप कहा दूमंान रहेै कि हैसा है अग्रा आप फॉष्टे कि हमारे लड़के ने कुछ किया है यह ने कुछ किया है जो चार महींने बीत्ते हैं अर आमसे अपने जिन्दिगी वादीत कर ने लग ए तब खिश है तो मैं क्यों डरने क्यों किसी से के पास जाओं कि मेरा यह हुआ यह वो है तो अबना आप मेरा वो हट जाएगा पर बाकी है अगर हमें लगता कि लड़के इनने कुछ गल्टी किया तो हमा हत्पाउं नी मारती दर उदर आवर यह दो आप इस चीज कन equiv दो करने के लिए कुछ करने के लिए यह उद्र कंशी दिन ना देकता यदो यह एवी हाँ चल पडsवाड़ा था इन राजीव के प्लीस डॉंट रिया उसको तो फिर आपकी उसमत अलविस से बात चीत हुई थी नहीं वह तो हमने वो आई रहा था था वहीं पर उन यह क्या चल दिया जी हम वहाई जा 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 भई घर तो वह राई रोड इसली बुलाय था था रोड आतू प्रताय भ जा रहा है तो खबर आश चल रही थी तो वही तीन राजीव के प्लीस डूंटे बता नितना सब्सक्राइब क्या हो गया तो यह चीजे अब दिए मैं आपको बताता हूं तो हर चीज मेडिया को ब्यसिकली क्या है यह पुलिस कहती है कोई आप मैं पुलिस पे कुछ नहीं क जो बोली थी वॉंटेड नहीं है वही पुलिस नोड़ा पुलिस नॉम्बर के बाद आज गिरफ्तार के ले रही है और गिरफ्तार भी असा कर ले रही है पहले तो सामाने भार आए लगी थी वाइल लाइफ एनिमल एप अब तो एंडिपेस एक्ट लग गया वही पुलिस लगाई है किया वकील से पुछुआ है पहली जो प्रेस रिलीज आई है आज नहीं जिस दिन अरेस्टिंग हुए उसमें उपर सेक्षन लगा हुआ है उसके बाद तो आप सही सही क्या रहा है एंडिपीस एक्ट लगा है फिर हमने एंडिपीस एक्ट में जानने की हमारी कि कौन कौन सी अंडिपीस में धाराय लगाई है तब वो अलग अलग अंडिपीस की धाराय होती है जैसे आईपीस की धाराय होती है वैसी वैसी धाराय होती है जिसने केश किया है करवाया है तो अपने तरफ से कसर थोड़ी छोटेगा वह तो है मेन बात तो यह है कि कितना कितना पावरफुल आदमी हो गो जोगी हैं ऐसा थोड़ी है मेरा लठाट लगवाया उसकर कौन जयहर कहा बेच रहा है कों क्या कर रहा हिसका शोड़ना आपके लिए काम कर आ हुशे घ्राड़ कर आज़ा जी वैं कि अब कॉल झायाना है।ी, आज नाम बना हुआ रहलकु हार गार का बच्चा जानता है। उनगे मेर को लिए कि नीताया था, का अफ़े ट्यार में याधके लेचाशए है। हमारे क्या लेना देना ठीके जी लेकिन शीज इस संपड़नी रहे न हमारे तो कड़ी जूद आ रहे क्योंकि आमी चीजम पड़ नहीं काभी भी पेटा यह कहते रहा है पापँजी मेरे को लेना देना नहीं है आप बेभी कर रही बस कुछ निहीं है मेरा अगल बात बात करनी पड़े करे नूग के फ़ूटीकल अगल करना झो खाफित का सोटमा था वो टिक्ट का दाववदार भी माना जा रहा था, पैक्षन का दाववदार एक इलक्षन लट सकता है, तो क्या बता उसको हटाने के लिए रास्ते से ये चीजे उसको ऐसा कर देखा आपको हैसा कुछ पॉलिकल कनेक्शन है? अगर उसका रुजान था या है तो देखो बात अलग है, वागि हम भी पॉलिक्टिक्स नहीं उसको नहीं उतारेंगे, क्योंकि वो श्याद इसी चीज का भी हो गया हो, कि कि शिवा इसा लगा हो कि वो इतना वो उसको प्यार मिल रहा सा देश में, हो सकता किसें सोचा हो कि हम हमारा कम्पीटर आ गया मैं क्या पता भी एए एक क्या वो प्रटिक्स में इंट्रेस्ट है यस एद खटर शाब उससे लोगों को लगाओ, उसको सम्वानित करने आये थे लोगों को लगाओ कहीं कुछ इसको ना कुछ कर दे कि अधर सभाय ते कहारे मुझे भी आसा काफिल इस ना जोएन कर लेए कभी ऐसा हो सकता है अच्छे मैं यह जाना चाहता हूँ दो मेरे सवाल है बल्कि यह एल्विस की यह शुरुवात कैसे हुई यूटूब से आप कुछ वह यह बताईगी वाई यह कॉलिज के सेकेंड एर में शाय शुरुवात हुई थी तो जैसे वे और बच्चों की देखता था यह वाईन वगेरा यह वाईन मतलब छोड़ी चोड़ी वीडियो वगेरा तो इसको शोग था फोन जैसे आया मुझसे वीडियो बनवा लेता है यह तो हमें तो यही नहीं पता था भाई साब उस टाइम की यूटूब होता क्या है वीडियो मै तो देरे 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 फिर हमें भी बता चल गया हूं बस फिर अपने वीडियो बगरा बनाने लगाई है फाइनल एर तकात देखें मैं एक चीज यह बोलूँगा देखें उस पर आरोप है और आरोप यह दावा नोडा पुलिस का है कि सांपू के जहर का मीडिया का दावा नहीं है इस वज़े से नोडा पुलिस ने ग्रफतार किया है सल्मान खान की एक बात को लेते विए मैं एक सवाल पूछूँगा कि सल्मान खान ने बिग बॉस का जब खतम हुआ था तो एल्विस को सला दी थी कुछ आप लोग को तो यह पता होगा मैं तो बहुत ज्यादा जो इसको लेकर क्योंकि एक चीज मुझसे लोगों ने पूछी जो बोला था कि जरूर पूछना कभी हो कि यह जैसे कोई भी सेलेब्रिटी जैसे बहुत फेमस हो गया पहले आपके लिए तो बेटा ही है घर में जाता होगा भले बिग बॉस बिनर एक माबाप के लिए गाली गलोज अब शब्द भासा का इस्तमाल क्योंकि आप यकिन जानी कि बहुत छोटे छोटे बच्चे भी एल्विस के फैन है इसेवंध क्लास के मैं आपको नहीं वालू कि मैं आपको बता देता हूं क्योंकि मैं मिला हूं यह तारीफ ही समझ लीजे कि सेवंध क्लास के वां ख्यंक्रिश गॉम्ष्ट बिज ही समस्तिर इल्विस के फैन है अगर आपको नहीं पता है ऐसी लोगों को जानता हूं मैं बताया भी कि घर में यह तो क्या बूझ prompt की बता रह रहा हूं चुकि में सब ग्राउन पर रहता हूं तो क्या मिलेंके तो अईल्विस को बता जैसे मालेजे वीडियो वगरा बना दूसमें कहा रहे हैं कि जैसे छोटे बच्चे वी देखते हैं उसने कुछ पिछे बिग वो से पहले एक आत जागे किया एक वीडियो में बाद में भी कर रहा है अरे यार दोस्तों के साथ जैसे मजाग यार दोस्तों में वो बंद करवा लेकिन यह जो माबाप होते हैं वो यही बिल्कुल accept करते हैं कि अगर ऐसा कुछ है तो उसको भी बदलाओ करेंगे लेकिन सीधे सीधे यह आरोप लगाया है PFI पर Elvis की मान ने कि एक conspiracy के तहट Elvis यादो को फसाया गया है पिता अध्यापक है इनका कहना है कि अपने बेटे को ह अलाहदी है वो किसी तरह से किसी भी ड्रक्स में इंवाल्व नहीं है किसी ड्रक्स के सिंडिकेट में इंवाल्व नहीं है जेल जाकर उन्होंने मुलाकात की और यह माबाप का कहना है कि Elvis यादो पर जो भी आरोप लगे है वो पूरी तरह से बेबुनियाद है और यह पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद Elvis यादो को गिरफतार कर लिया है उस पर IPC के सेक्षन के अलावा NDPS की कई संगीन धाराएं लगाई हैं पूस्ताच के बाद Elvis यादो को नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया ह ये तो बात हुई OTT Big Boss के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है Elvis यादो के पिता और माता जी नमस्कार सुस्मा जी आपने देखा होगा मेडिया में टीवी में तमाम जगह पर चल रहा है सापो क्या जहर सापो की पार्टी और तमाम चीजें चल रही होंगी देख भी रहोंगे पहले तो यह बताईए कि आपका बेटा जो एक फेमस है आप खुद चुन के साथ रहते ह अब उसको एक विलं के तोर पर पेश किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा आपका क्या कहना हुआ ख़ुत चुन देख जेख रहा हूं जब चुन मेडिया की मेडिया से ये बात करने आए कि वो विलंड नहीं है और यह चीजे पहलना बंद करहें रिक्वेश्टे मीडिया वालों से कि बिना तथ्थो पर अधारित बाते ना करें। मैं कल से देख रहा हूँ है, दो दिन विजी था। परसो में साथ ही ले गया था। हम तो एक उसका संबन आया था कि उसको ठाने में आके रिपोर्ट करना है, अपने लिखवाने हैं। सिंपल, अगर हमें पहले ऐसा पता हूँ कि कुछ होने वाला है, तो बहुत से तरीके होते हैं। ना भी जाते हैं। ने ने आपने काई। हमसे तो पुलिस वाले जाने कि कौन से संबन के तहत क्या होता है। लेकिन उसमें यह लिखावात है कि इसमें आपका व्यान अंकित किया जाना है। जी, 160 कर नोटिस्ट है। तो मगा बिटा चल जल्दी है। और हम फोनों करके आयो से मिलने के सारे उसके तच मे रहे और हमने लोकेशन बेजिए हम जाके क्योंकि वह साहब बड़े लेट थे थोड़े से तो हम कई बैठे के नोटा में उनके फ्रेंड्स हैं जो भी रिषदार हैं हमारे जो भी दूर के वहाँ पे लोकेशन बेज़ दिया हमने वहाँ पने ओफिस में ले जाएंगे वहीं से बात करेंगे। सिंपल हम भी रुक गया। वकील थे साथ एक उच रहे गए साथ तो उसके बाद हमें पता लगए कि वह तो भई हरासात हम भी बेज़ दिया है चोड़ा दिन की में जैसे सूच रहा है तो साथ थे कि ऐसा हो गया जी कल में गया हूं फिर में से मिलने क्योंकि मैं तो समली नहीं पाया इस चीज को लेकि कि आये किस काम के लिए थे और अंदेशा होता है वकील साभी यह कह रहे थे कि इसमें तो कोई गरिफतारी हो यह नहीं सकती अब वो तो खेर परसासन जाने जी वो तो उनका काम है उज़ कर लिया है मैं परसाई मेरे को सहाते मेडिकल करा है और या लेया तो उसमा जी आप मिली जी तो त barrier क्या चल रहा है इसलिए मैं रुखilla media कर क्योंगी अपनी बात रिखे जया है वह हम हाक बी ए क्योंकि कि कि अब इटराए से जुटे जुरम में सच्छे में तो वही है पीड़ा यही है कि कुछ किया नहीं है क्या आप जब अल्विस से आप मिलने गए जेल में है किस हालत में है क्या बातचीत हुई बातचीत यह हुई है कि इसके फैंस भी जानना चाहते हैं जो इसके फैंस भी जानना चाहते हैं उसके शरण में हैं और भस प्रे करें बख्यून से कि उसको वहार रहने कि जितने दिनी भी उसका है जो भी मुझे नहीं पता इन चीज़ों कि मैंने पहले रहा कि मुझे नहीं बता हैं चीज़ों किया कारवाई होती हुरी वकील कर लिए हमने सिंपल बस व कर था रही हमारे बैग्राउंड चेक करिया, बिना तथ्यों पे अधारीद बात करिएगी, अरे कहां है रेव पार्टी, हुई होगी, लाओ मेरे बेटी की टिकट, कहां एंट्री कि उसने, किसको क्या किया, लाओ उने कुछ सामने, हम बेदा पता लगे, वो था ही नहीं, बॉम्बे में था उ बिल्कुल भी, क्यो दाले लगाई, किसने लगवाई, सब को सब पता है, पीछे बैक में कौन काम कर रहा है, प्यप फेवारे हैं जो, जिनकी लेडर वो है, उनके संट्रक्शन में जोलता है, मैंने का गांदी जी, बड़े राजवादमी हमारी कहां टक कर रहा है उनसे, उ जुलाई 22 की वीडियो उठा के कहीं से दूसरे के गाने की किलिप काड लाया, और ये ये करके सब सदे अंतर के तहत किया गया, बाकि अब यह है कि, अच्छ, सुस्मा जी, जब पहला केस, नोडा पुलिस ने धर्च किया था, और F.I.R. में अलविस का नाम आया था, तब आपकी अलविस से कोई बातचीत हुई थी, कि बेटी, क्या है, क्या आरूप लग रहा था, तब उस दौरान कभी कोई बातचीत हुई थी, अलविस से, इस मसलेपा, जब ये चीजे होती है, तो वैसे हमें विश्वास था पूरा, कि वैसा कुछ नहीं है, पर फिर भी आप सोचो ना, आप खुद अपने आपको रख के सोचो ना, कि आपकी मोजू कुछ ही नहीं, तो ये चीजे सरपेर की, बिना सरपेर की कैशे चल रहे हुआ हूँ, इनके पीछे कौन है, हमें भी तो चाहिए, जी, मेरा बाता आज उन्होंने बिना बेकसूर के अंदर टाल रख अपने सर जो ये ऐसे एफायर करवा दी, अगर दो स्योंतर मैं बहुत कुछ कर देता, क्या हमें नहीं नहीं पता हम आपको चाहे हूँ, आपको नहीं पता मुझे अपलपलगा पता हुता हुँ, ऐस प्रेंड से बिल्गुल वैवार है मेरा, आपने नहीं देकि उसकी लोगों ने वह देख लिया उसका वाइज इसको पगड़ो इसको करो सड़े को खराब कर आगे जा कहीं क्या पता कौन कौन काम कर रहा है कोई उसके बैक में कि किसी को क्या है कि क्योंकि सीम साब भी आये थे कि समानित करने कि अगर अगर चीए ता उसको कोई भी शियम आपको अगर आपका शियम तो वो भी आ उसने अच्छा काम किया था बच्चे ने आगया को यह तो नहीं आता तो आप चीए शियम को उससे कुछ लोग उसके साथ जोड़ दिया तो बीजेपी का है मेरा तो कर रहे हैं नहीं करोगे क्या या मना कर दो गया वागी मता हो आप जब अलविस के पास जेल में गए तो आपने पूछा कि बेटा यह क्या है या मतलब क्या बातचीत एक जिए पर सो तक तो मैं साथ ही था सर क्या है है यही नहीं कुछ भी हमारे घर में बात नहीं होती थी मैंने यह का है कि मैं उसको खुद लेके गया हूं भी इंगे पिता बेटा चलो जल्देश निमत कि आते जो लिखना है लिखवा लेंगे जी और भी काम है हमारे जी और चलो पापाजी आज ही कर लेते है अगर आमे अन्देशा होगी यही पकड़के बठाय जाए जाएगा मतलब मैं अपने बीट्रा को ले जा कर दे दून उसको और मैं जा कि बोल रही गया मतलब जा कि सब कर नमस्ते बोलना तो हूं पिर हम ओंत क्यों क्यों है अपर बडर जोड़ पर जोड़ से बात कि soothing हैं इसा हिूंत गआई ब्लार वाज़ दो जाएगा और वहाज़ दो जाएगा क्या इचीज आप लोटा दोगे हमारी देखिये बिल्कुल दर तीन देन खाना खाये हो ली हमने मेरी 90 जी मदर भी खाना नहीं खा रही है मेरी लड़की विदैस रहती है उनके गर में चूला निचवट रहा है हम भूग नही कि यह दिन वापसी लोटा देंगे कोई कि यह दिन वापिस हो जाएगा सब कुछ वो तो होगा ही होगा डाया दालत से लेकिन यह चीजे यहां तक आई क्यों कि इन दिनों के मरभाई कर देश्रब वो इस सिल्सले में रहा कि हमने कुछ किया नहीं हमें डरने के आउशकता अधिन यह पापजी पहलानी यह चीज रेव पार्टी यह आप सब्सक्राइब अधिन नॉंबर में फुलाय था जब चोड़ दिया था दो गणते पूछ के जा हूवई सिंपल उसके बाद उसने बढ़ाया था जिए आपके लास्ट व्यान होने अब वो जाने उन्हें क्या किया है मेरा एक सवाल देखिए मैं बताओ मैं बोलना हूँ जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस रेलीज जारी किया पूरी बास सुनिएगा अच्छा और नोडा पुलिस के डी सीपी से मैंने खुद इंप्रूव किया बताओ नोडा पुलिस का य आता है वह रिकवर हुए थे 20 ml जो साप का जहर है वह रिकवर हुआ था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई और जो पांच आरोपी गिरफतार थे उनसे एल्विस की कनेक्टिविटी सीडियार कॉल डिटेल से वह कनेक्ट है और उन लोगों ने बताया कि एल्विस की कई पार्टी में रेव पार्टी में वह साप का जहर और साप लेकर गए थे तो यह कनेक्टिविटी हुए जिसके बाद मैंने नहीं देखा यह इंट्रों मैं नहीं देखा प्रेस जारी हुई है और उसमें एंडी पीस की मतलब मुझे इस बारे में ग्यान नी है कि ऐसे कुछ हुआ है मुझे इतना पता कि मैं अपने बेटे को लेगा तरो बिना पूछे को महाँ पे मदला शीदा मोलेगे नहीं आच्छा चली है इसको मुझे बाब बताई देखे एक केस है चुकि भाई नोडा पुलिस का यह दावा ह एक वक्ति को उसको गिरफ्तार किया गया है अभी नयाई खिरासत में चाशीर दाखी लोगे चाशीर दाखी लोने के बाद ट्राइल चलेगा और उसके बाद फैसला होगा आप आहात है और यह हमारे दसकों को दिखा भी कि आप काफी ज्यादा दुखी है लेकिन फिर वही कि वालग चलिवास के हमारा स्थाव स्पाइन तोडने की कोशिस की हाला कि यह भी देखा गया कि समझा षोता हो गया उस धगड़े के बारे में आपकी बात्स्चीत कोई कभी इल 믿 से हुई या उसके ने मे जनकारी हूई यह मेरे को तो पूछ को नहीं यह पूचा है उसको तो मेरे दोस्ता पहले भी दोस्ता हम साथ काम कर देते हैं फिर करते हैं जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या एलविस है चुकि आपकी वीडियोस हम लोगों ने काफी देखें आपसे काफी लगाओ है उसका कई वीडियोस है इनफेक्ट हम ने आपके द हैं मậंसाना इस कांहां कोई बात करने के आपने कोशिश करी है को एक यह कलुए आप देहरे मतर है हैं गणवे होड़ कोष्चिष करते हैं लुव्मिड रता हुच्च्श बात लुथ होती है मान लोग कुछ बात होती है समझाई भी बी जाती है ौपना मतरता है ईपना म अभी भी असमुक है, कोई चेज नहीं, आजए मजा करना, वही चीज़े हैं, वही आदते हैं तो आपने सोचा था कभी कि इस तरह से होगा कि वह जेल जाएगा, उस पर साफ की कोई सोचा है, कोई नहीं सोचना चीज़े है, ठीक है जी, आपने बच्चों के बारे हम कोई सोचे का कि हमारे सामने है, जो पी एफे में बाड़े हैं, वही सोच रहे हैं, पने बच्चे के बारे हैं, कि ऐसा ही होगा, एकिन होगा उनके साथ कुछ ना कुछ, क्योंकि हमारी उन्हें प्रदे के सब कुछ खरे रहे हैं उन्हें और फोट भी अंधियरे में यह गिला बहुत फिर उन्हें पर पेसे बाइब का बोदी के मुझा है और बहुत चर्चा चल रही है चुकि आम पुताओ कि हमारे घर में कुछ लोग जो ईलिविस को पसंद करते हैं अब यह चाहता हूं तो यह चुकि वह बादारी हो जाती है अगर मुझे लोग पहचानते हैं एक खुले से चुकि आप भी माबाप है मैं भी एक पिता हूं मेरा एक सवाल है कि जो वीडियो आते हैं और आज कल चुकि यंग जेनरेशन लोग थोड़ा सा खुले विचार के त तो जो वीडियो जाती है जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है और सरफ एल्विस की बात नहीं कई यूट्यूबर्स हैं तो कभी आप लोगों ने वो वीडियो देखें हैं तो कई वीडियो देखें उसके देखो जो मैं तो बहुत कम देखता हूं आप अब हाल की आप बड़ी बाते नहीं हुए माले छोटी मोटी आपने बच्चों को सब समझाते हैं वह भी अपना मत रखता हैं अब अपने बात रखते हैं ते समझे लता हूँ अभी जो रिसेंड का जो विबाद हुआ था ड्रग परम फिर आएंगे एक मुनुवर फारूक के साथ जगड़ा है उसका नहीं फोटो जो वारेल हुआ था अब बताओ क्या है नहीं हम तो आप से पुछने घर में चल्चा हुए आप जब आप इतने मुनुवर का जिकर फर दे तो बताओ सही आप मैं क्या बोल रहा हूँ जो यह उसकी फैंस है और जो अभी टोलिंग इस कुराव किया था अरुण कोई मुनवर फारुकी है उसके साथ कोई कोई शोशल मीडिया मैं बहुत जादा नहीं जानता ता सूसल मीडिया मैं तुक्रता जान च्टायता है कॉन सर ăn यूस जो अभी अभी इसान उसमे जो एल आगर नहीं थे तो उसने उसको आउट क आउट कर दिया तो खूशी मनाती हैं, डैसे सारे किर केर्केटर tonand who participated. तो क्या हो गया विबाद क्या हो रिइक हो बएद बचा है? कि गडी कॉर लगा लिय इसको रिइक प्यस्तों गडी कॉर लगा लिया। किस को मुणावर को? रडायो रिये उसके? नहीं कुछी भी नहीं तो गले मैं मैं लगा लूँ आपको गले लाओं इसमा कोई ब्याद है नहीं समझा नहीं देखता ना जादा मुझे आपको यह देखिए सुसना जी जादा अगर अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला मुझे नहीं पता जिनाठी समय में आपको तो सोसल मीडिया पर ट्रेंड चला और उसको लेकर ऐसी नोबत आ गई मैं बताता हूँ, Elvis जो एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता है Elvis और इस वज़ा से जोड़ा से सौल हो चुकी है जी आप अपड़ा से मैं बोलूँ हाँ, बिल्कुल बोले में मतलब मुझे नहीं पता आप कौन है कोई मुद्धा नहीं इन चीज होगा जी मैं तो मरे टो कउसो दूरू, आप माने जThey को मेश में जाया हूँ मेरे साथ चाल मेरे घरे मारका घरे मेरे घर्लाती नहीं कहते है कि मैं घर ग debBO PAL तो कहना की तूह हा Μैुद्धा मेरे साथ चल मेरे घर्वाले तेरी जाती बताते तो कैना की तूह है हम इनसान हैं, अगर बच्चे को चलाने वाड़े उन्होंने भी कही ना कहीं जिक एक एक अध्यापक और अध्यापक और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की और प्रिशिये एक अध्यापक को ऐसे ही समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चाहिए अब इसका कोई बुरा भी मेरा भी मान लेकि उसका पिता ऐसा कह रहा है नहीं नहीं तो मैं आप अध्यापक को ऐसे ही होना चीए ऐसे अध्यापक पूरे देश इस तरह की सोच भी अगर है इसे अबीवी पूरे देश में हाल में मैं फिर भी बुला कि अगर मैं आप एक अध्यापक हैं आपकी जिम्यदारी है आपने जिम्यदारी निभा रहे हैं मैं पत्रकार हूं मैं पत्रकार के तौर पर जिम्यदारी निभाओंगा अगर एल्विश पहले क्या था वो मतलब नहीं है लेकिन बिग बॉस जब अब नहीं बढ़ जाती है कि उसको अपने बोलने पर जब खास तोर से नहीं जब वो वीडियो में आता है सोसल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थोड़ा सैयम रखा जाए चुकि यह अध्यापक है आपने कभी यह बातचीत की जो विवाद और अभी विवाद हाल फिलाल में चलना तो आपके कान तक एक ख़बर आती होगी यहीं लाई जगले की या फिर कुछ अपशब चीपटाय भी कर दूँ गा कर देता हूं अगर गलत बात है तो तूक ऐसा नहीं है वो मेरा बेटा घृट इसका मेरा ही सब Seep पहला मैही गुरू उसका मामी पापा भी गुरू है कर गलत करेगा वो कहीं लगे गाहमें तो आपको लगता है कि मैं जैसा अपने बेटे मैं त की बात करें कि वो भी गलत है बिल्कुल सरासर हमारे बच्चे को अतम करने की कोशिस है अपका बेटा इतना बड़ा इंफ्लूएंसर है लेकिन आज की डेट में इस पर यह आरोप है कि वो साप की जहर का इस्तमाल करता है वो मतलब आरोप यह बिल्कुल बेगुनियाद है और कि यह सबसे परले हम यह क्लियर कर दें कि दरसल नॉवंबर में यह केस दर्ज किया था नोईडा पुलिस ने पीफे जैसा कि एलकिस के पिता राम उतार जी यह कह रहा है पीफे ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे सेक्टर उन्चास पुलिस थाने में फाई आर द दर्ज की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक्टर 20 में केस ट्रांसफर हुआ नवंबर में फाई यार दर्ज होई और अब मार्च में यानि चार पांच मेंने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है मार्च में एल्वी स्यादों को अचानक जैसा पिता बता रहे हैं क की नोटिस आपको दिया और पूस्ताज के लिए बुलाया और उसके बाद अचानक गिरफतार कर लिया लेकिन अब उस पर यह है कि वह 27 ए जो एंडी प्या सेक्ट है कि वह ड्रक्स के लिए फैनेंसिंग करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इस्तवाल होता है वो ड्रक्स का सीवन भी करता है इस तरह के भी आरूप लगला है सार एक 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 बात गला थे विल्कुल है ऐसे कोई कुछ भी लगा दे इंचे जो कोई तुक थोड़ी ना है ठीक है पर हम दर एक ही चीज गहेंगे कि आप एक बार पुछोगे या लाग हमारा लड़का बिल्कुल बेकसूर है बेकसूर है और बेकसूर है उसको फसाया गया है बिल्कुल अज जिसने फसाया जिन्होंने उनसे भी पूछो कि ऐसी क्या रंजिश्ट थी एक बच्चे से अगया आप एक ऐसी द्धारा लगा दे की कोई भी बाहर नहीं आए गाओ ने बाहर तो एसा नहीं हदालत है यह कानू नहीं नहीं थारा क्या होटी है नियू थारा होती है न्डी पीए सेक्ट की वह वह मैंने चुकि शुषान के दौरान कवर किया था मुंबई में रहते ह खरीद़ फ्रोक्त करना खरीद़ करना क्या जो झाल्व के शलवा कार उसमें के बहुत आसानी से जमानत प्लीज आपी लिजिए बहुत आसनी से जमानत नहीं मिलती है क्यार javast Cliff 2019 लिख खिमिने से बात की हमने परी बनिया लगाए कर यह कित्ञे यह बताओ मुझे, उसे नहीं रहा है, ऐसे किसी बच्चे को फसा कर गलत गलत, क्या क्या मैं ऐसी ऐसी नहीं नहीं चीज़ है, हमने तो जिन्नेगी में सूनी नहीं यह चीज़ है, हमें नहीं पता चोबिस गंटे बच्चे हमारे पास रहता है, क्या करता है, क्या करता है, क्य पाफा उठाके कि मुला किसी से सैंनी नहीं हो रहा है कि वह एक गां से निकल कर कहां से कहां पहुच गया यहीशं नहीं हो रही है, Mतलाब बिग बॉज प्लत यह इतने बड़ हूई यूटुबर बैठे हुए है, क्या मेरा लड़का ही यूटुबर है? इसे है , इसके निद्यू है ? क्या पिछे लगए , गया प्या है , क्या देख लियए ? रभास कोई कुछ भी लगाए ? मा कि आस भी यहीं नई है , कुछ भी नई है , कुछ भी यहीं है , बढ़ पिछ हमें हुण है jak जीने , नई हमें जीने कर दिकार है ? यह बते हैं तो पिछले चनल पे भी कहा है कि मुझे हजार जनम मिले पिता बनने के लिए तो मैं ऐसा ही बेट चाहूं जैसे मेरा है इस चीज के लिए हम सिर्फ जुकाएंगे भी नी क्योंकि हमारा लड़का बेकसूर है कि नजरे आजी कुछ भी सिच्वेशन हैं हमारी नजर नहीं जुकिए हैं अगर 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 अजुकिए पालिक का है और यही अपील करने आया आप लोगों से बस इसी बारे में कि उसकी यह चीजे न आप वो करें देखिए मत दिखाओ अच्छा ही आप इसकी बुराई भी ना मतलब इस तरह कि अपने तरफ से बिना उस देखिए हम देखिए हम देखिए आप से जो वाजीब सवाल है वो पूछा और देखिए ख़वर चल भी रही है यह बास तो सच्चाई है क्या आपके वाजीब सवाल थे जो भी हुए थे ने बिल्कुल है ने प्लीज पूलिए कौन सा सवाल आपको चुभा बिल्कुल हो सबती है देखिए ने वो चीज़ का जबाब दो ना कि लगजरी गाडिया है फोर्चिनर गाड़ी हमारे गाव में हर तीसरे गर में गड़ किसी सक्स के पास गाड़ी होना पैसा होना अगर अपनी हो मैनत से कमा रहा है तो कोई जूर्म नहीं मैं आपको आपको यही बता दे रहूं आपके साब्यानी मेरा जमीन के बदले में 1909 में मैं अमने जमीन दी थी कोई पैसा रा यह बीरो डला हुआ है कि वही इतने करोड क जमीन के बदले में लियाओ प्लोट है वहाँ पर कहां खरीद सकता है गुडगाम को प्लोट लेगे उस टाम दिमाग लगा लिए पैसे ना चीप लोट दे देना चारो भायों नहीं ले लिया था अपना जितनी जमीन ती उसके बदले में उस पर गर बना रहे है तीन साल होग वह दस बाई दस के कमरे में लेटता है वी भी आके हम खाट पे सोते हैं भाई ऐसा नहीं है हम ग्राउंड से जुड़े है अगर एक बात बता रहा हूं मैं तो आपके बेटे का आपके फकर रहेगा लेकिन जो आपने बात बताई है उससे थोड़ा सा मैं विच्रित हूँ क कि मैं भी पता करूं कि जाके मुझे नहीं पता था इन चीजों के बारे मुझे द्हराएं लगाई है 29 ड्रक्स के लिए साजिस 27 ए ड्रक्स की फैनेंसिंग करना देखिए अज लगाई आज नहीं उसी एक्ट में ग्रफतारी हुई है यही तो मैं आपको बता रहा हूं जो तो ही जहरी जहर पार्टी यह पता नहीं आपको जानकारी तो हम आपको जानकारी दे दें कि उस पर जो यह साप वाला जो होता है प्रतिबंदित सर्प उस पर वाइंड लाइफ एनिमल एक्ट लगता लेक वो I.P.C. की धारा होती है N.D.P.S. की धारा जो ड्रक्स का का कार और उसमें गिरफ्तार हुआ है तभी जो आप देख रहे होंगे यह जहर वहर की बात इस वज़े से लगाने दो जिसको भी वक्तिस चीज का भी जबाब देगा जब टाइम आएगा बेकसूर सीध होगा बेकसूर तो है अशीध होगा आप हमें खुद बुलागे फिर बिठाओगे ऐसे अब फिर हम आप से बिल्कूल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे फिर मैं यह बोल रहा हूँ जैसे आभी आपने उसकी ब पड़े लिखे हो चाहे ना लिखे हो तो पैसा कमाना किसी के पास गाड़ी होना अगर वो मांदारी से अपनी मेहनस से कमा रहा तो यह कोई जुर्म नहीं है एल्विस के पास 50 गाड़ियां हो हमें कोई अतराज नहीं है नहीं हमने कभी ख़बर चलाई लेकिन हाँ यह यह यह कड़ी सचाई है कि आज की डेट में एल्विस किरफतार है उस पर आरोप है नोड़ा प्लिस ने प्रेस रिलीज जारी किया है प्रेस रिलीज हमारे पास है और उस पर यह आरोप है इस वजह से मीडिया इस वजह से हमने आपसे पूछे हमने कभी हम आपसे कॉंटक्ट नहीं करते कभी हम आपसे सवाल नहीं पूछते आज हम यह सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि हकी कि बिग बॉस ओटीटी का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भी आपसे बात करना चाहते थे हम चाहते थे कि आपकी बात आपसे हैं जिसमें इक दूचार मैं आनुमान ना हूजी अचातीवार के दिखा दूने कुछ नहीं करता हो कुछ भी नहीं करता है सकाम कुछ भी और इसी चीज़ गाम्य अफसोफ है कि कुछ किये बिना उसका नाम भी जोड़ दिया वो जब मोगे पुछ कहीं कुछ भी है पर भी नहीं है इस इसे जए लेक्षन कुछ भी इतना भी नहीं है इतना भी उनको सदबुद्दीदे भगवान जिनों ने ऐसा चीजे की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी अब तो उनका रोल ही खतम हो गया सदा आपने बता दिया जो कर दिया नहीं अभी 14 दिन की नहां चाहूंगे जिनके एंज्यू के थ्रू यह चीज हुई है कि एजे मा सोच के देखो और जो उनके प्याफए वाड़े हैं उनके ओपर ध्यांदों की विए क्या कर रहे हैं किस बच्चे के ऊपर एलिविशन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मेवारी बनती है तो एक एजे मावा सोचे कि आज उनके मावाप किस सीचुशन से जोजर रहे हैं क्योंकि उनके लिए एक बेटा है बस मेरी बात पहुंचे तो मेनका अगांदी जी तक पहुंच जाए यह चीज़ अगर आप कहरें कि चोदा दिन बात दूबारा कुछ क्या बता रहे हो से मिलने के उसीच करेंगर मिल जाएंगे तो कि ऐसा मैं कह रहा है अपने पता करूँगा मैं जाके कि क्या हुआ है कौन शी मुझे नहीं पता बिल्कुल है क्योंकि हम इन चीज़ों है पड़े नहीं कभी भी पता ही नहीं जिन चीज होगा कि हमारी तरफ से ऐसी एक नंबर दारा राशी आजार नंबर दारा मुझे तो पता ही नहीं किस चीज़ के तो कानुन के जारकार ही बता सकते हैं सर पीएफए की जो आपने बात करी पीएफए का ये कहना है कि उनकी पास का विडेंस है आडियो है वीडियो है जालो ठीक है जी कहने दो इसके पहले क्या कभी जब जैसे नोड़ा पुलिस से सामना आमना हुआ पुलिस से क्या इसके पहले कभी एल्विस को लेकर किसी और पुलिस से कभी सामना हुआ नहीं कभी कुछ नोड़ा पुलिस कर नोवंबर मौदा एक वर सामना तब बुलाए था इसको जब यह केस हुआ था तब दो गंटे फ वहा तो क्छोछ भी नहीं है लेकिन चलो आप कहा रहा है तो मान रहे हैं क्या ऐसा अगर हमने और होच्छ एक या दूर नेकुछ किया है इसा अगर हम आर आराम से शिल्ड़ के माने लगार तो चार जो गूष तो चे पीड़ते हैं ये जिन्दीगर निया। आप अगर अगर तो डरने कियो किशी से के पास जाओंगी वाई मेरा यह हॉए यह वह है तो अबना आप मेरा वो अट जाएगा पर बाकी है अगर हमें लगता कि लड़के इनने कुछ गल्टी किया तो हमा हत्पाउं नी मारती इदर उदर कि अबना इसको बचाने के लिए कुछ करने के लिए मालकी यह दिन ना दे तो यह भी क्या दिया था जब तीन राजयों को जो राजिस्तान वोटरफिश आया था तब उनसे फोन किया था कि वह कोई वो नहीं यह वांटे नहीं जाने तो इसको कुछ बचला देते जब वो पुलिस ने रोका था था ने कुछ आगए तब क्या हुआ था इनों तो तब चला दिया था इनों तो फरा रहे हो तीन राजयों को पुलिस डोंड रही है उसको तो फिर आपकी उसमत अलविस से बात चीथ होई था निए वो तो हमने आई रहा पुलिस को चला रही है तो मैं आपको बताता हूं हर चीज मीडिया को बिसिकली क्या है यह पुलिस कहती है क्यों देखर मैं पुलिस पर कुछ नहीं कहूंगा जी मैं हमारे देश को चला रही है मैं कहूंगा वे कि हम जब भी उस पुलिस वालों ने नौवड़ा पुलिस से कंट्रक्ट किया था यह जाने कहा था कि ऐसा कुछ भी नहीं है बिल्पूल अब देखें लेकिन वही बात हुई न वही पुलिस जो बोली थी वॉंटेड नहीं है वही पुलिस नोड़ा पुलिस नॉम्बर के बाद आज गिरफ्तार के ले रही है और गिरफ्तार भी असा के ले रही है पहले तो सामाने भाराय लगी थी अब तो एंडीपेस एक्ट लग गया वही पुलिस जो बुली थी वॉंटेड नहीं है आखिर वह नॉम्बर डिसंबर जनवरी फरवरी मार्च मार्च बात कैसे प्लट भी आप जो मीडिया को बने पता ही प्लट गई नहीं पता करूं नहीं आप दार लगी आप कैसे मालनों क मुझे नहीं पता दिन दारा होगी हम पता करके फिर आएंगे आपके पास कि क्या दार लगाई है क्या वकील से पुछुआ में पहली जो प्रेस रिलीज आई है आज नहीं जिस दिन अरेस्टिं हुए उसमें ऊपर सेक्शन लगा हुआ है उसके बाद वो तो आप सही साही क जिसने केश किया है करवाया है तो अपने तरफ से कसर थोड़ी छोड़ेगा है वो तो है मेन बात तो यह नहीं कि कितना विजोट गोल इतना पावरफुल आदमी होगा वो जो भी है ऐसा थोड़ी है वाइल लगवाया उसके कौन जहर कहां बेच रहा है कौन क्या कर रहा है उसका नाम जोड़ना आपके लिए काम करना हूँ है जोजा जी आज आज जह इख आज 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 जो बना दिया मेरा लड़के का ह। अरह रखराइगर ज़ल रही है जैसे तो यह हमने देख आ पको पता भी फिचे आप से कोई पुछा आप क्या कोगे? हम जानता हो यही नि ना आज आज नाम बना हुआ हर घर का बच्चा जानता है दशार भाद में उन्हों यह भी काया कि भई अमारा तर यह जो बगार तर जो सपेर वागेर थे उस नाम से कॉ लेना देना नहीं है उनकी वीडियो जी आई थी इस नाम के लड़के को में नहीं जानते हैं, हमारा क्या लेना देना, ठीक है जी लेकिन अब चीजे संब्ड़ नहीं रहे नहीं, मतलब हमारे तो कड़ी जूड़ना रहे क्योंकि हमें चीजम पड़े नहीं कभी भी, पेटा ये कहते रहा है पापऑजी, मेरा को लेना देना अब भेफिकर रही है बस कुछ नहीं है मेरा अगवा कहीं किसेद बात करनी पड़े या करें नूगल कुछ नहीं है अच्छा ही नहीं है अचहा क्या आपको लगता है कि जूग शाह आप पॉलिटिकर भी जया उसको छहाइब है खट्रसापका नाम लिए क्या पॉलिटिकल एंगल तो नहीं है या आपको यह भी एक है अगर आप ini? अगर उसका रुजान था या है तो तो देखो वात अलग है वागि हमाभी पॉलिटिक्स नहीं उतारेंगे, क्योंकि वह स्याद इसी चीज का भी हो गया हो, कि कि शिवा ऐसा लगा हो कि वही, क्योंकि इतना वह उसको प्यार मिल रहा देश में, हो सकता किसें सोच जाओ कि यार, हमारा कम्पीटर आ गया है, मैं क्या पाता भी यह, क्या मुझे भी ऐसा काफिला चीज यह, हसमुक तो ही, मिसमेजा करने वाड़ा, कर देश को भई, कि मुझे भी ऐसा काफिला चीजिए, जैसे कि टर साब के पिछे चला था, तो लोगों ने सोच लिया, शाइद पॉलिटिक्स नह जोएन कर लेए, कभी, ऐसा हो सकता है, अच्छ अच्छों की देखता था यह, वाइन वाइन मतलब छोड़ी चोड़ी वीडियो वगारा, तो इसको शोग था, फोन जैसे आया मुझे से वीडियो बनवा लेता है, तो हमें तो यही नहीं पता था भाई साब उस टाइम की यूट्यूब होता क्या है, मैं तो बलकि उसमें क इस पर आरोप है, और आरोप यह दावा नोड़ा पुलिस का है, कि सांपू के जहर का, मीडिया का दावा नहीं है, इस वज़े से नोड़ा पुलिस ने ग्रफतार किया है, सल्मान खान की एक बात को लेते विए मैं एक सवाल पूछूँगा, कि सल्मान खान ने बिग बॉस का जब खतम गा था, तो एल्विस को सला दी थी, कुछ, आप लोग को तो यह पता होगा, मैं तो बहुत ज्यादा इसा तो, जो इसको लेकर, क्योंकि एक चीज लोगों ने पूछी, जो बोला था कि जरूर पूछना कभी हो, कि यह जैसे कोई भी सेलेब्रिटी जैसे बहु लेकिन क्या, अब अगर चीजें हुई, अब मिली, तो जो वीडियो में गाली गलोच, अब शब्द भासा का इस्तमाल, क्योंकि आप यकिन जानी कि बहुत छोटे-छोटे बच्चे भी ऐल्विस के फैन है, सेवंध क्लास के, मैं आपको नहीं मालू, मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि मैं मिला हूँ, यह तारीफ ही समझ लीजे, कि सेवंध क्लास के बच्चे, एट क्लास के बच्चे, थर्ड क्लास के बच्चे, यह सब एल्विस के फैन है, अगर आपको नहीं पता है, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, मैं आपको जानता हूँ, मैंने बता जिले के से चलना होगा? ये बिग बोस के बाद की वीडियो की बात कर रहे ओप जैसे वा हमाले जे वीडियो बना दोसमे कहरा है जैसे छोटे बच्चे भी देखते हैं उसने कुछ पिछे बिग बोस से पहले वी एक अध्यग किया है ज़ा बाद में भी कर रहा है अब देखना सरू कर दूं मैं वीडियो जो बात ठीक है उसको उस बात कुमानेंगे आप देखे यह बहुत अच्छी बात हो और यह हर मावाप होते हैं कोई भी मावाप हो सेलिवरिटीज कोई भी हो लेकिन यह जो मावाप होते हैं वो यही बिल्कुल एकसेप्ट करते हैं कि अगर ऐसा कुछ है तो उसको भी बदलाओ करेंगे लेकिन सीधे सीधे यह आरोप लगाया है पिएफाई पर एल्विस की मान ने कि एक कॉंस्परेसी के तहट एल्विस यादो को फसाया गया है पिता अध्यापक है इनका कहना है कि अपने बेटे को हमेसा सलाह दी है वो किस प्रसे बेबुनियाद है और यह लडाई अदालत तक जारी रहेगी अल्विस यादो कौन नहीं जानता सोसल मीडिया इंफ्लूएंसर फेमस यूट्यूबर जिसे नोड़ा पुलिस ने गिरफतार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सांपो के जहर के इस्तमाल का अ उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है ये तो बात हुई OTT बिग बॉस के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है औ हमारे साथ मौझूद है एलविश यादो के पिता और माता जी नमश्कार सुस्मा जी आपने देखा होगा मीडिया में टीवी में तमाम जगह पर चल रहा है सांपो क्या जहर सांपो की पार्टी और तमाम चीजे चल रही होंगी देख भी रहोंगे पहले तो यह बताईए क की आपका बेटा जो एक फेमस है आप खुठ चुनके साथ रहते हैं की इतनी फैनंस फालोइंग है अब उसको एक विलम के तॉर पर पेस किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा रहा आपका क्या कहना है मेडिया के मेडिया बात करने आए कि वो विलिन नहीं है और ये चीजे नेगरिटिविटी फिलाना बंद करें रिक्वेस्ट है मीडिया वालों से कि बिना तत्थों पर आधारित बाते ना करें मैं कल से देख रहा हूँ है दो दिन बिजी था परसो में साथ ही ले गया था उसको हम तो एक उसका संबन आयत है कि उसको ठाने में आके वो रिपोर्ट करना है अपने बियान लिखवाने है सिंपल अगर हमें पहले ऐसा पता हूँ कि कुछ होने वाला है बहुत से तरीके होते हैं ना भी जाते हैं नहीं आपने कहा है कैसे यह हमसे तो पुलिस वाले जाने की कौन से संबन के तहत क्या होता है लेकिन उसमें यह लिखा हूँ है कि इसमें आपका आपका ब्यान अंकित किया जाना है जी एक सो साथ कर नूटिस था तो मगा बिटा चल जल्दी है और हम फोन ओन करके आई उसे मिलने के सारे मतलब उसके टच मे रहे और हमने लोकेशन बेजी हम जाके क्योंकि वह साहब वाले बड़े लेट थे थोड़े से तो हम कही बैट के नोटा में उनके फ्रेंड्स हैं जो भी है रिष्दार है हमारे जो भी दूर के और हम आपे लोकेशन बेज़ दी हमने वो केहला कि जिए अपने ओफिस में ले जाएंगे वहीं से बात करेंगे इसे बात करेंगे सिंपल हम रहु गया ऑकील थे साथ एक उचल गया साथ उसके बाद हमें पता लगया कि वह त परसासन जाने जी वह तो उनका काम है मुझे पता नहीं किसे जगा क्योंकि हमारे ना कोई बैकरांड आउंड आसा फैमिली और ना में चीज़ों से कभी गुजरने हैं और श्याद कोई भी नहीं गुजरना चाहेगा तो उसके बाद हमें कल बेटे से मिलने गया हूं तो हम मैंने कहा कि यह क्या चल रहा है इसलिए मैंना वाज रुक्या मीडिया का क्यों ही अपनी बात रखी जाए और आपको अपनी बात रखे और हमें आख भी है क्योंकि किसी का भी बेटा ऐसे जुर्म में या इस तरह कि जूटे जुर्म में सच्छे में तो वही है पीड़ा य जो भी अब कानून से उपर तो क्या है अब तो क्योंकि कानून के उसमें चले गए हम याई-पालिकार भरोस्य है उसकी सरण में हैं और बस प्रे करें बगवान से कि उसको महार रहने की जितने दिन भी उसका महापे है जो भी मुझे नहीं पता इन चीजों के उत्में ने पह आज मैंने सोचा कि यह ने अगरी टूटी जो मेडिया में फैल रही है भाई ऐसा मत करो प्लीज आप भी हैं जिसमें मेडिया की बाते मेडिया से कहने आया हूं मैं हमारे फैमिली बैग्राउंड चेक करिया बिना तथ्यों पे अधारीद बात करिए कि अरे कहां है रे रे कि हुई होगी लाओ मेरे बेटी की टिकट कहां एंट्री कि उसने किसको क्या कि लाओ उने कुछ सामने हम बेदर पता लगे वो था यह नहीं बंबे में था उस दोरान वो यहां पर है नहीं नहीं ना कभी वो उसमें गया है मैं कह रहा हूं कि जितने भी दुनिया में पूर काम कर रहा है कौन काम कर रहा है यह फेवारे हैं जो जिनकी लेडर वो है उनके संट्रक्षन में जलता है में लिए गांदी जी बाई बड़े राजव आदमी हमारी कहां टक कर रहा है उन्होंने करा है क्यों किया है यह वीडियो उठा लया आठ महीने पहले साल वर पुरान वाकि अब यह है कि अच्छी जब जब पहला केस नोडा पुलिस ने धर्च किया था और फाई यार में अल्विस का नाम आया था तब आपकी अल्विस से कोई बातचीत हुई थी कि बेटे क्या है क्या आरूप लग रहा है साब के जर्ट तब उस दौरान का भी कोई बातच कि कोई उस है निए उसरा मेरे घरी नहीं गये मैं है नहीं आया तो आरूप कैसे लगा हो गया जब आया है यहां पर आप कुछ चीजे ग्राउंड पे भी लेवल पर सोच ना खुद अपने आपको रख के सोच ना कि आपकी मोजू कुछ है नहीं तो यह चीजे सरपैर की ब मेरा बाटा आज उन्होंने बिना बेकसूर के अंदर टाल रखा है ने दिखे आप हिम्मत रखिए हिम्मत क्या रखे जी इनन तो मेडिया वाला नमारे के छोट रखा हमको हमारे गर में को याग लगा जाए इतना इतना प्रोबगेंटा भला दिया नहीं ने आप रोई है म मैं बहुत कुछ कर देता किया में नहीं नहीं पता है मुझे फलफलगा पता होता हुटा उसका मेरा फ्रेंड से बिल्कुल अबयवार है मेरा आप नहीं देखे उसकी वीडियो बगयरा कैसे बने में में के साथ हस्ता खेलता रहता है हूँ इसके पीछे इन दिखे लिए इसने लोगों वो देख लिए उसका यहाज इसको पकड़ो इसको करो साओड़े को खराबकर आगे जा के कहीं क्या बता कौन-कौन काम कर रहा है कोई उसके बैक में कि किसी को क्या है कि क्ल को क्योंकि सी-एम-साफ भी आ थे तह अवाना हुट कोई भी किया तो नहीं आदो दूदी तो अगर शाय को दाटा शया थे लिगा तो आपको कानी तो अग्यां दूग भुज तो अगर शोड़ दो पर चाहिए दो बना दिया जिससे आपसे बात कर लिए अपका है मेरा से कर लिमेरा है सब से बात करनी पड़ेगी वही उसको तो कोई समानित करूगगा तो आप मैं कैसे मना कर दूगा कि आपको समानित करूगा परतीवाद बांद बच्चों को कर रहे हैं नहीं करोगे क्या मनाकर दोग गया हवा हैं कि मता हो आप जब एल्विस के पास जेल में गए तो आपने कि बेटा ये क्या है या मतलब क्या बात्चीत एक्जिप्स तक मैं साथ ही था सर क्या है है यह नहीं कुछ भी हमारे घर में बात नहीं होती थी मैंने यह का कि मैं उसको खुद लेके गया हूँ भी इंगे पिता बेटा चलो जल्देश निमत कि आते जो लिखनाय लिख़ा ले अठीके अपने मीडिया की बात की है के बीडिया में चल रहा है जिए बहुत बुरा चल रहा है मारे खलाप और ऐसा चल रहा है कि सब्सक्राइब कर दो कि अभी अदालत में केस जाएगा अभी और हम यह दर्सक्राइब कर दो जाएगा क्या आप लोटा दोगे हमारी देखिए बिल्कूल तीन देन खाना खाये हो ली हमने मेरी 90-year's की मदर भी खाना नहीं खा रही है मेरी लड़की विदेश रहती है उनके गहर में चुला निच वट रहा है हाँ भूक नहीं लग रही है मैं सर अबाग बताओ निर्दोश अमें भी पता है कल को निर्दोशिद होगा यह भी हमें पता है यह बता है कि यह दिन वाप वह रहा है कि अमने कुछ किया नहीं दरने का आव शकता नहीं बापाजी पलानी ये चीज रेव पार्टी ये अमारे आपकी पार्टी थीए अब हमारे आपकी तख जब सुरुवात में केसले अब लुग तक तो बात ही हो ती भाई मेरा एक सवाल देखें बताओ मैं बोलना हूँ जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस रेलीज जारी किया पुरी बास सुनिएगा अच्छा और नोडा पुलिस के डी सीपी से मैंने खुद इंप्रूव किया बताओ नोडा पुलिस का ये कहन है कि जो नवंबर में पांच लोग गिरफतार हुए थे जिनके पास से नौ प्रतिबंदीत सांप जो वाइल डाइफ एप में आता है वो रिकवर हुए थे 20 ml जो सांप का जहर है वो रिकवर हुए था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिप पता है कि एल्विस की कई पार्टी में रेव पार्टी में वो सांप का जहर और सांप लेकर गए थे तो यह कनेक्टिविटी हुए जिसके बाद मैंने नहीं देखा जिए इंटू नहीं देखा प्रेस रिडीज जारी हुई है और उसमें अंडीपियस की मतलब जो ड्रग ब चुकि नोडा पुलिस का यह दावा है एक वक्ति को उसको गिरफ्तार किया गया है अभी नयाई खिरासत में चाशीर दाखी लोगे चाशीर दाखी लोने के बाद ट्राइल चलेगा और उसके बाद फैसला होगा आप आहत है और यह हमारे दसकों को दिखा भी कि आप काफी ज्यादा दुखी है लेकिन फिर वही बात आएगी लोग पूछेंगे भी क्योंकि अभी बीते दिनों सोशल मीडिया पर आपको याद होगा उसका किसी से जगड़ा हुआ था गुरुग्राम सेक्टर तिरपन में एक फाई आर और दर्ज है किसी यूट्यूबर ने दर्ज कि हमारा साथ मारपीट की हमारा श्ञाम तोडने की कौशिस की हाला कि यह देखा गया कि संज उता होगया उस ध्हगड़े के बारे में आपकी बादचीत को ही कभी अल्विसस से हुई या उसके बारे में जानकारी हुई हुई मेरे कुनिए वी पुछा है उसको मैरेek को कु है तो बोला मेरे दोस्ता पहले भी दोस्ता हम साथ काम कर देते हैं फिर करते हैं जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या एल्विस है चुकि आपकी वीडियोस हम लोगों ने काफी देखें आपसे काफी लगाओ है उसका कई वीडियोस है इंफेक्ट हम ने कोई बात करने के अपने कोशिश करी है कभी मतलब यह आप देहां जब बेटा हमार तो अपने घर में सब बातचीत करते हैं हर मुद्धे बातचीत होती है दिसक्शन होती है मान लो कुछ बात होती है समझाई भी जाती है अपना वो भी अपना मत रखता है अम भी अपना मत इसरूमें भी असमुक था, भी भी असमुक है, कोई चेज नहीं, आजे मजा करना, वोई चीजे हैं, वोई आदे हैं तो आपने सोचा था कभी कि इस तरह से होगा कि वो जेल जाएगा, उस पर साफ की ऐसा कोई सोचता है, कोई नहीं सोचना चीज़ था तो ठीक है जी होट के अपने बत्चो के बारे होट की सोच्छे, वेदेंसां की बारे है, क्या परकी से संय नहीं, गोई धこれで सोच्छे में की यह शे मोई तुक्षिए वे, वह भी समय क्युक्त हैma थों चोशा सब NICK बहुत चर्चा चल रही है चुकि मैं आप बताओं कि हमारे घर में भी कुछ लोग है जो एलविस को पसंद करते हैं मैं साब बता देना चाहता हूं तो यह चुकि मैं बहुत खुले से चुकि आप भी माबाप है मैं भी एक पिता हूं मेरा एक सवाल है कि जो वीडियो आते है हैं और आजकल चुकि यंग जेनरेशन हैं लोग थोड़ा सा खुले विचार के हैं तो जो वीडियो जाती है जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है और सिर्फ एल्विस की बात नहीं कई यूट्यूबर्स हैं तो कभी आप लोगों ने वह वीडियो देखें उसके मैं तो बहुत कम देखता हूँ आपने दिखासे में देख लेते हैं अगर कुछ लगते हैं कोई शब्द में उसको समझा देते हूँ कि आपने कभी बातचीत की कि इस तरह के अपशब्द भासा मालो जो मुझे अच्छा नहीं लगता एक दो शब्द तो मैं उसको बहुत बहुत बड़ी बाते नहीं हुए माले छोटी मोटी आपने बच्चों को सब समझाते हैं वह भी अपना मत रखता हैं अपने बात रखते हैं तो समझे लता हूँ अभी जो रिसंड का जो विवाद हुआ था ड्रग परमफिर एंगे एक मुनुवर फारूकी के साथ फोटो जो पिक्चर जगडा आप लोको मालूम है कि यह जो मुनुवर फारूकी के साथ जगडा है उसका नहीं फोटो जो वारेल हुआ था आप बताओ क्या है नहीं हम तो आप से पूछने घर में चल्चा हुए आप जब आप इसने मुनुवर का जिकर कर दे तो बता साथ अधि कियो लगा लिया है स०ाउन झोटो पिछ इलफ ने उसको लाइल वस्तर अगयरे वाग पाला जो तो जो बताओ किया तो पिछे से सारी कर्केटर और टूकां किया था तो क्या हो भगा क्या है गड़े कि लगा를 लगा लिया इसको कि इलफ श किसको गड़े क्यों लगा लिया किसको मुनवर को मुनवर को लड़ाय हो रही है इसको लेकर जगडा बच्चा है किसका लड़ाय होगी लड़ाय किसी की कुछ नी विए किसी को मुद्दे को लेकर जनता अगर ऐसी बाते सोचती है खूब दिन भर ट्रेंड चला मुझे नहीं पता जिए जो एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता यह और इस वजह से जोड़ाय हो चुकी है जी आप अपड़ा समय बोलू हाँ बिकूल अब अब मुझे नहीं पता आप कोई है जी मैं तो बहीं गए टीच्चर हूं अगर हम यह चेज रखेंगे जाती दाराव में यह चीजह मैं तो को सो दूर हूं आप माने औना माने आप मेरे इतने स्कूलों चाहे पता करें कि मैं तो यह कहता हूं बच्चों से कोई अगर बाडर शेरा है कि मेरे साथ चल चुछ जाती बादता है, मोड़ीय कहता है, तो मेरे साथ चल मेरा घरा गर। तरी जाती बता दे, तो कहना कि तु हुए है, हम इनसान थे. अगर बच्चे ने गड़र लगा लिया है, मेरे ने, तो मेरे हैसाब से तो भूर ठीक किया है ऐसे तो मैं ज्यादा तो नहीं बड़ी बात कहूंगा लेकिन हमारे बड़े-बड़े जो देश को चराने वाड़े उन्होंने भी कही ना कही है जिके एक अध्यापक है और एक अध्यापक जी ने गलत कह रहा हूं है अब प्लीज पर मैच के दो रहाना आपस मैंसे कर लिए हुवे चीज़े शोट हो चुकी है यह दिखिए आप टीचर है अध्यापक के और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की और प्रिशेट एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चीए अब इ आज की दौर में ऐसे ही टीचर की जड़वत लेकिन फिर अब वहीं पूछा जाएगा एक सवाल अगर आप अध्यापक है तो प्लीज इसको नराज में तुकि इसको लेकर वी चर्चा है हाल फिलहाल में मैं फिर बोला कि अगर मैं आप एक अध्यापक है आपकी जिम्यदा हमें चाहने वाले हाजारों की संख्या में ऐसे चाहने वाले वी हैं जिनको शायद आप नहीं भी जानते होंगे हम लोग देखते हैं ऐसे कई ऐसे फैंस है क्या उसकी जिम्यदारी अब नहीं बढ़ जाती है कि उसको अपने बोलने पर जब खास तोर से नहीं जब वो आपके कान तक एक ख़वर आती होगी यही इल्लाई जगले की या फिर कुछ अप्षब्द क्योंकि देखे कई ऐसे वीडियो में अप्षब्द कर देता हूं मैं अगर गलत बात है तो ठीक ऐसा नहीं है वो मेरा बेटा है उसका मेरा ही सबसे पहला मैं ही गुरू है उसका म तो आपको लगता है कि मैं नहीं डाटता हूंगा मैं जैसा अपने बेटे मैं तो क्लास में यही कहता हूं कि जैसा मैं तुम्हें डाटता हूं अपने बेटे के समान समझगे बच्चों को डाटता हूं मैं कि चीजे गलत है वो अपने लिए भी गलत है औरों के लिए गलत ह या वो चीज है तो गलत तो गलत ही रहेंगे उसको आप ठहरा नहीं सकते हैं लेकिन हम इस मुद्धे पर बात करने आए हैं उसकी बात करें कि वो भी गलत है बिल्कुल सरासर हमारे बच्छे को अतम करने की कोशिस है तुसमा जी जानती है आपका बेटा इतना बड़ा इंफ् की लगा दी यह भी एक है कि उसके पास से कोई ड्रग रिकावर नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चलें कि यह सबसे पर आपको बताता हूं सबसे पर हम यह क्लियर कर दें कि दरसल नौंबर में यह केस दर्च किया था नोईडा पुलिस ने पीएफे जैसा कि यह पिता र अब यह दर्च की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक्टर 20 में केस ट्रांसफर हुआ नवंबर में यह दर्च होई और अब मार्च में यानि चार पांच मेंने से ज्यादा का वक्त हो चुका है मार्च में एल्वी स्यादों को अचानक जैसा पिता बता रहे हैं कि नोटिस आपको दिया और पूस्ताज के लिए बुलाया और उसके बाद अचानक गिरफतार कर लिया लेकिन अब उस पर यह है कि वह 27 ए जो एंडी प्या सेक्ट है कि वह ड्रक्स के लिए फैनेंसिंग करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इ होए जो खोड़ए भी तो खेलह ए लागो आओ परतें परन से अपना है और वकरप लिए दिखल में है। तो उसको वी पहता है विल्कुल अज हुआ जिसने तो वृसुह में ने उनसे भी पुछ उ की ऐसी क्या अस्पह दोफिरी ईक बत्चे से आप एक क्या रहा हो कि ऐसी धारा लगा दे कि को भी बाहर नहीं आएगा हूँ ने बाहर तो ऐसा नहीं अदालत है क्योंकि हमारे तो पता नहीं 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 थारा क्या होती है जो एधारा होती है नदीपीएक्ट की वो मैंने चुकिं सुसानत के दौरान कवर किया था मंबई में रहते हुए टॉन्टी सेवन एट्रग्स की फैनिंसिंग करना खरीद फरोगत करना फैनिंसिंग करना तो यह इसमें जो कानून के सलाकार उसमें यह बाहते हैं कि बहुत आ स्क स्क और जम्हानत नहीं मिलती है दो जी बस पीलिया आपके कॉफी अगर यह वह में तो पता नीं चीज होगा यह पाले कई पूरा विस्वास है कि स्याद्टी हो जाए बाकि छालो हमें दो नहीं पता इंचीज को के बलकुल भीयान निया चीजग के लिग्सेवात की हमन सबता है कान वे चाहिजीस राय मिना क्रोंटारी कार गई उठा या कैसे इसके करत काता है या अभा रड़ा कि वे ओड़ा तार्व फिरू ऌई आ रहा है कि वह है कर आफ जिताइए इतने बढ़ का यूक्टूबर हैं किया मेरा लटका ही यूटुबर है ऐसा इसमें क्या पिछ्छे लगए इसके क्या देख लिया ऐसा देखो जी कोई कुछ भी लगाए मा की ऐसा कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है हद गर्दी लगाने बाड़ोने भी बिलकुल है कुछ भी नहीं है प्रिष्ट जीने का अधिकार नहीं है? यह बती है मैं तो पिछले चनल पे भी कहा हूँ कि मुझे हजार जनम मिले पिता बनने के लिए तो मैं आजा ही बेट चाहँ जैसे मेरा है क्योंकि मुझे पता है फकर महिशुस कर रहा है हमेशा उसने और इस चीज के लिए हम से जुकाएंगे भी नहीं क्योंकि हमारा लड़का बेक असूर है कि नजरे आजी कुछ भी सिच्वेशन है हमारी नजर नहीं जुकिए हैं अगर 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 अजुकिए पालिक का हैं और यही अपील करने आया आप लोगों से बस इसी ब तो सच्चाई है क्या आपके वाजिव सवाल के जबी हुए थे मैं बिल्कुल है प्लीज पूलिए कौन सा सवाल आपको चुभा बिल्कुल हो सकती है देखे नहीं वो चीज का जबाब दो ना कि लगजरी गाडिया है फोर्चिनर गाड़ी हमारे गाव में हर तीसरे गर में के पास गाड़ी होना अगर अपनी वो मैंनत से कमा रहा है तो कोई जुर्म नहीं अधिसा है बना रहा हूं प्लोट है मेरा जमीन के बदले में 19sn6 में में हमने जमीन दी थी कोई पैसा ने बरेसों होता है उसके बदले में उसका लोगने बीड़ो डाला हुआ है कि इतने करोड का अरे भाई हो फिर मलब जमीन के बदले में लिया हुआ पर लोटे हुआ पर कहा खरीद सकता है गुडगाम को प्लाटो ले गे उस टाम दिमाग लगा लिए पैसे ना चीप लोट दे देना चारो भाई हो नमने ले लिया था है जितनी जमीन थी उसके बदले में उस पे घर बना रहे है तीन साल होगे दीरे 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 पैसे जो तन खा रहा रहा हुआ वह भी ए लोन का भी है कुछ वह भी कर रहा है अपना ने तो फिर वीडियो में तो थोड़ा उसा लोगों को दिखाने की लिए करता हो गयो यह ह अब चीज है अश्रीज अश्रीज है वो दस बाई दस के कमरे में लेटता वी भी आके हम खाट पे सोते हैं भाई ऐसा नहीं है हम ग्राउंड से जुड़े हो एक बात बता रहा हूं मैं तो इसको भी हाइप करके भाई वह है वह है उसको पाजी है फक्र नहीं होगा आपके ब द्रक्स के लिए साजिस 27 ए ड्रक्स की फैनेंसिंग करना देखिए अज लगाई आज नहीं उसी एक्ट में ग्रिफतारी हुई है यही तो मैं आपको बता रहा हूं जो इक खबर चल रही है कि जहरी या जहर पार्टी यह पता नहीं आपको जानकारी तो हम आपको जानकारी दे दें कि उस पर जो होता है प्रतिबंदी सर्प उस पर रवाइललाइफ एलीमल एक्ट लगता है लेक वो wrestle की दधिस धरा trust का कारूबार करते हैं ड्रग्स का इस्तमाल करते हैं, ड्रग्स का सिंडिकेट चलाते हैं, ड्रग्स के लिए पैसा करते हैं, उसमें अंडीपीयस एक्ट भी लगाए इसमें और उसमें गिरफतार हुआ है, तभी जो आप देख रहे हूँगे, यह जहर वहर की बास और इस वज़े से. लगाने दो जिसको भी वक्ति स्वीज का भी जबाब देगा जब टाइम आएगा बेकसूर सीध होगा बेकसूर तो वह है अचीध होगा आप हमें खुद बुलागे फिर बिठाओगे ऐसे अब फिर हम आप से बिलकूल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आ किसी के पास गाड़ी होना अगर वो मांदारी से अपनी महनत से कमा रहा तो यह कोई जुर्म नहीं है एल्विस के पास पचास गाड़ियां हो हमें कोई अतराज नहीं है दो हमने कभी खबर चलाई लेकिन हाँ यह बी एक कड़ी सचाई है कि आज की डेट में एल्विस सफ्तार है उस पर आरोप है नोड़ा प्लिस ने प्रेस रिलीज जारी किया है प्रेस रिलीज हमारे पास है और उस पर यह आरोप है इस वजह से मीडिया इस वजह से हमने आपसे पूछे हमने कभी हम आपसे कॉंटेक्ट नहीं करते कभी हम आपसे सवाल नहीं पूछते कि बिग बॉस OTT का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भी आपसे बात करना चाहते थे हम चाहते थे कि आपकी बात लोगों तक पहुचे कि क्या यह जो ड्रक्स कारोप है कि वो ड्रक्स यूज करता है ड्रक्स के लिए फै कर दिखा दूमें कुछ नहीं करता हूँ कुछ भी नहीं करता है ऐसा काम कुछ भी और इसी चीज़ कहा में अफसोस है कि कुछ किये बिना उसका नाम भी जोड़ दिया वो जब मोके कुछ कहीं कुछ भी है नहीं तच में इसनी जो के सरवक्त के इंदिजार एक बार कवाओ हजार बार कितनी बार कवाओ नहीं है इस इसे जर्लेशन कुछ भी इतना भी नहीं है इतना भी उनको सदबुद्धिदे भगवान जिन्होंने ऐसा चीज़े की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो पुलिस जो भी है मुझे नहीं पतागी अब उनको अब तो उनका रोल ही खतम हो गया आपने बता दिया कि उनन तो कर दिया जो कर दिया नहीं अभी चोदे दिन की नहां चाहूंगे जिनके एंजियों के थ्रू यह चीज हुई है कि एजे मा सोच के देखो और जो उनके प्याफवाड़े हैं उनके ओपर ध्यान दो कि विक्या कर रहे हैं किस बच्चे के उपर एलिविशन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मेवारी बनती है तो एक एजे माव सोचे कि आज उनके मावब किस सिचूशन दो जर रहे हैं कि उनके लिए एक बेटा है बस मेरी बात पहुंचे तो मेरी बात पहुंचे तो मेनका अगानी जी तक पहुंच जाए यह जीज़गा पुलिस वाला उसे क्या कहना जी नवे भी कहीना कई क्या उनके पैसा हुआ है तो उनसे मिलने के उसिच करेंगर मिल जाएंगे तो कि ऐसा मैं यह जह पनेए पता करूंगा पेफा का यह कहना है कि उनकी पास अजो कोईधकि, आड़ीयो है, वेडियो है? जालौ, ठीक है, कहने दो, इसके पहले क्भी जैसे नोग्डा पुलिस से, सामना आपना हुआ है क्या इसके पहले कभी, ऐलawning को लोकिसी और पुलिस से सामना हुआ है नहीं, कभी कोज़ भी है नुड़ा पुलिश कर नोमबर मौदाए एक बुलाए था इसको जब ये केस वा था, तब दो गन्टे फूस्ता सकारे कर गेरवजा हो गी उसके बुलाए था हमें कि लश्ट व्यान अंगित कर ने हम चले गई लेके मैं उसके बाद बता नहीं अब आप बता रहे हुए जानकारी हैं कि ऐसा ऐसा हुआ है हुआ तो कुछ भी नहीं है लेकिन चलो आप कहरा तो मान रहे हैं कि ऐसा अगर हमें सोचते कि हमारे लड़के ने कुछ किया है लड़का सोचता में ने कुछ किया है जो चार महीने बित्ते हैं, आराम से अपने इस जिन्दगी वैतीत करने लग रहे थे, कुछ है नहीं हमें क्या पता था क्या चल रहे हैं, अपने आराम से बैठे वे थे अपने गर में, शांते की जिन्दगी हैं, हमारा लड़का निर्दोस है तो कुछ भी नहीं है आराम से पता हैं, अधने बादी किया यह से चाहिए नहीं है, तो मैं क्यों डर्ने कियों किसी से के पास जाओं की, मैरा यह हुआ यह उप अप मेरा वह उठ जाएगा भर बाकी है अगर हमें लगता कि लड़के इनने कुछ गल्टी किया तो हमां हत्पाउं नी मारती दर उदर के लिए कुछ करने के लिए तक भी च्रहता पड़ा था तीन राज्यों जो राजिस्तान वाटर पिशा से तब उन से फ़ोन किया था कि वह कोई औनी यह नहीं जाने तो इसको हाँ हम पुछ भुछ पुलिस ने रोका था न्मुछ पुछ दब्रगोडे तो के सिए उनूर्ण मेडिया बादम तब चला दिया था कि फरार है वो तीन राजीव के पुलिस डॉन रही है उसको तो फिर आपकी उसमत अलविस से बात चीथ होई ती नियुक्त है वहाँ पापा जार चूब कि वॉस दोरान था ही वहीं पर बोले यह क्या चल दिया जी हूँ मेडिया में क्या चलना कि आजा घार ता वह रॉड यह बॉड रोड़् पर शिर न तो जा रहा है तो को निए इसको जाने तो जहाने जे जा रहा है हूं को ख़ए तीन राजीव के पुलिस डूंटे था नितना मतलब क्या हो तो निए चीज यह मैं आपको बताता हूं तो हर किया है कहां से लगते हैं यह पुलिस कहती है कोई अब देखे लेकिन वही बात हुई न वही पुलीस जो बोली थी वांटेड नहीं है वही पुलीस नोवंबर के बाद आज गिरफतार के ले रही है और गिरफतार भी असा के लिए पहले तो सामाने भाराय लगी थी अब तो एंडीपेस एक्ट लग गया वही पुलीस जो बुली थी वांटेड नहीं है आखिर वो नॉंबर डिसंबर जनवरी फरवरी मार्च मार्च बात कैसे प्लट भी आप जो मीडिया को बने पता ही प्लट गई अब पता करूं नहीं आप दार लगे आपकी बैए कैसे माल हुआ हुआ है उसके बाद अप सही थी का्या है एंडीपी अथेक्क लगा फिर हम ने एंडीपी अक्ट में जाननी की हमारी कुछ थी की कोन कॉनसी इंडीपीănस में धराय लगाई है तब वो अलग-जडी गारें वेजैसे आई पी जंदो फिशे किया है ऐएव सिधार सधि जो भी है, ऐसा थोड़ी है, वाइल लाइफ लगवाया, उसके कोण जहर कहां बेच रहा है, कोण क्या कर रहा है, इसका नाम जोड़ना, आपके लिए काम कर रहा हूँ है, ओजा जी, आजी, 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 आ आज नाम बना हुआ हर गर का बच्च जानता है तब कि बाद में उनों यह भी काया कि वारा तो यह जो पेर पड़ाना था लिए नहीं हमारा इस नाम के लड़कें को लिए नहीं जानते हमारा क्या लिए देना थी के लेकिन अप चीजे संबढ नहीं रही है मतलब हमार तो कि आपको लगता है कि जो पॉलिटिकल भी उसको चाहिए आपने खट्र साब का नाम लिया क्या पॉलिटिकल एंगल तो नहीं एए या आपको यह भी एक है अगर आप को पॉलिटिकल एंगल जैसे आप बता रहे थे आप इछले बाले बतार दे कि वह उसको वो टिकट का लट सकता है तो क्या पता उसको हटाने के लिए रास्ते से ये चीजे उसको ऐसा कर दिया है अगर उसका रुजान था या है तो तो देखो बात अलग है वागि हम भी पॉलिटिक्शन उसको नहीं उतारेंगे क्योंकि वह स्याद इसी चीज का भी हो गया हो कि शिवा ऐसा लग लगा हो कि वही क्योंकि इतना वह उसको प्यार मिल रहा देश में हो सकता किसें सोचा हो कि यार हमारा कम्पीटर आ गया मैं क्या पाता भी यह क्या वो प्लिटिक्स में इंट्रेस्ट है यस खटर शाब उससे ओ लोगों को लगाओ उसको सम्वानित करने आय थे तो लोगों लगाओ कहीं कुछ इसको ना कुछ कर दे कि जटर साब आय तो लोगों ने सुचलिया शाद पॉलिटिक्स जोएं कर ले कभी ऐसा हो सकता है अच्छ देखे मैं यह जाना चाहता हूं दो मेरे सवाल है बल्कि यह यह अल्विस की यह शुरुआत कैसे हुई यूटूब से वा कुछ को यह बताएगी वाई यह कॉलिज के सेकंड एर में श्याज शुरुआत हुई थी तो जैसे वे और बच्चों की देखता था यह वाइन वगेरा यह वाइन मतलब छोटी-चोटी वीडियो वगेरा तो इसको शोग था फोन जैसे आया मुझ से वीडियो बनवा लेता हुए को कॉद्ञ था वाइचा तो हमत相त इसटेम की यूुटीव होतता हिए तो वीडियो पर आने लिए पस्यास के दो घर पलिघियर नवहीं पनाने लिग पतारा ऊया के चीजि asking क λέळू गोई देखे उस पर आरोप है और आरोप ये दावा नोड़ा पुलिस का है कि सांपू के जहर का मीडिया का दावा नहीं है इस वज़े से नोड़ा पुलिस ने ग्रफतार किया है सल्मान खान की एक बात को लेते हुए मैं एक सवाल पूछूँगा कि सल्मान खान ने बिग बॉस का जब खतम हुआ था तो एल्विस को सला दी थी कुछ आप लोगों कुछ तो यह पता होगा मैं तो बहुत ज्यादा इस सब्सक्राइब जो इसको लेकर क्योंकि एक चीज मुझसे लोगों ने पूछी जो बोला था कि जरूर पूछना कभी हो कि यह जैसे कोई भी सेलेब्रिटी जैसे बहुत फेमस हो गया पहले आपके ल अगर चीजें हुई अब मिली तो जो वीडियोज में गाली गलोच अब शब्द भासा का इस्तमाल क्योंकि आप यकिन जानी कि बहुत छोटे छोटे बच्चे भी ऐल्विस के फैन हैं सेवंध क्लास के मैं आपको नहीं मालूँ मैं आपको बता देता हूं क्योंकि मैं मैं म अब तुम्हारी जिम्मेदारी तुम्स थोड़ा सा नए तरीके से चलना होगा बीग बोस के बाद की वीडियो की बात कर रहे हो अप यह जैसे महले जे वीडियो बगरा बना दो उसमे चोटे बच्चे भी देखते हैं उसने कुछ पिछे बिग बीगोस से पहले एक अधिया किया एक वीडियो में जा बाद में भी कर रहा है अट यार दोस्तों विसाद यार दोस्तों में वो बंद करवाद में रहा है तो आपने वोला है जरूरू अब मैं देखना सरू कर दूंगा जो बात ठीक है वो ठीक है उसको उस बात कुमानेंगे हम देखे यह बहुत अच्छी बात है और यही हर माबाप होते हैं कोई भी माबाप हो सेलिवरिटीज को एलविश यादो को फसाया गया है पिता अध्यापक है इनका कहना है कि अपने बेटे को हमेशा सलाह दी है वो किसी तरह से किसी भी ड्रक्स में इंवाल्व नहीं है किसी ड्रक्स के सिंडिकेट में इंवाल्व नहीं है जेल जाकर उन्होंने मुलाकात की और यह माबाप का क गिरफ्तार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सापों के जहर के इस्तमाल का अब नोडा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद एलवी शादों को गिरफ्तार कर लिया है उस पर आईपीसी के सेक्षन के अलावा एंडीपीस की कई संगीन धाराएं लगाई है प काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है यह भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है एलविश यादों के पिता और माता जी नमश्कार सुस्मा जी आपने देखा होगा मेडिया में टीवी में तमाम जगह पर चल रहा है सांपो क्या जहर सांपो की पार्टी और तमाम चीजे चल रही होंगी देख भी रहोंगे पहले तो यह बताईए कि आपका बेटा जो एक फेमस है आप खुद चुन के साथ रहते हैं कि इतनी फैन नहीं है और यह चीजे नेगर्टी पहलाना बंद करें रिक्वेस्टे मीडिया वालों से कि बिना तत्थो पर अधारित बाते ना करें मैं कल से देख रहा हूं है दो दिन बिजी था परसो में साथ ही ले गया था उसको हम तो एक उसका संबन आया था कि उसको ठाने में आके आपके वह रिपोर्ट करना है अपने ब्यान लिखवाने है जी सिंपल अगर हमें पहले ऐसा पता हूँ कि कुछ होने वाला है बहुत से तरीके होते हैं ना भी जाते हैं ने आपने का बलत कैसे हैं हमसे तो वह तो कोट का पदा उसका फूलिस वाले जाने की कौन से कित किया जाना है जी एक सो साथ कर नूटिस था तो मगा बिटा चल जल्दी और हम फोन वन करके आई उसे मिलने के सारे मतलब उसके टच में रहे और हमने लोकेशन बेजी हम जाके क्योंकि वह साब वाले बड़े लेट थे थोड़े से तो हम कही बैट के नोएडा में उनके क्योंकि आएगि अटर हमें फ्रेंड जो भी एडिश्दार है वहारे दूर के वहा पर लोकेसे बेज दिया हमने वहां पर लोकेस में ले जाएंगे वहीं से बात करेंगे रूप गया अब कि रूख गया उसके बाद हमें पता लगा कि वह तो भई हरासात हम भेज दिया तो परसासन जाने जी वो तो उनका काम है, मुझे तो पता नहीं है किसे जगा क्योंकि हमारा ना कोई बैकराउंड ऐसा फैमिली और ना हमें चीज़ों से कभी गुजरने हैं और श्याद कोई भी नहीं गुजरना चाहेगा तो उसके बाद हमें कल बेटे से मिलने गया हूँ तो हमने पूछा भई कल नूजी सलतल पड़ी की उसने कभूल कर लिया यह कर लिया और परपाजी मेरे को तो कई रोका ही नहीं है और सीधा मेडिकल कराया और भई यह ले आए तो सुष्मा जी आप मिली अलीज से तो तब मै अगरे बेटा ऐसे जुरम में या इस तरह कि जूटे जुरम में सच्छे में तो वही है पीड़ा यह है कि कुछ किया नहीं है क्या आप जब अलविस से आप मिलने गए जेल में है किस हालत में है क्या बातचीत हुई बातचीत हुई है किसके फैंस भी जानना चाहते है जो बेलकुल ठीक है हो और उनके फैंसे मेरी यह कहना है कि भई भगवान उसको उसको प्रे करें कि यह चीजे सहन करने के सकती दे कि जितने दिन भी जो भी अब कानून से उपर तो क्या है अब तो क्योंकि कानून के उसमें चले गए हम यह पाले का फे बरोस्य है उसकी सरण मे प्रे करें बगवान से कि इसको महार रहने की जितने दिन भी इसका महा पर है जो भी मुझे नहीं पता इन चीजों कि मुझे नहीं पता है उनके यह वाकील कर लिया हमने शिंपल बस व करता रहे का जो भी और आज मैंने सोचाई कि यह ए यह जिए ने अगरिट जो मेडिया प्रवाइब बात करिए कि अरे कहा है रेव पार्टी हुई होगी लाओ मेरे बैटी की टिकट कहा है एंट्री कि उसने किसको क्या किया लाओ उने कुछ सामने हम बेद पता लगे वो था यह नहीं बॉंबे में था उस दोरान वो यहां पर है यह नहीं वो ना कभी वो उसमें मैं कह रहा हूं कि जितने भी दुनिया में पूरा परसेंट मै ठोक के ताओं मैं थाओं करता हूं वो हमारी परवरेश है ऐसा काम में बिल्कुल सनलबत नहीं है बिल्कुल भी क्यो अधाया लगाई वो किसने लगवाई सब को सब पता है पीछे बैक में कौन काम कर रह रहा अगर वो इतना ही काम कर रहा था तो बिग बोस होने के बाद ही परसीद्य होने के बाद ही क्लिप चाटी गई है तभी कर देते हैं उसको तो वो जुलाई 22 की वीडियो उठा के कहीं से दूसरे के गाने की किलिप काड लाया और यह करके सब शड़ेंतर के तहत किया गया गया है वाकि अब यह है कि अच्छी जब जब पहला केस नोड़ा पुलिस ने दर्च किया था और फाई यार में अल्विस का नाम आया था तब आपकी अल्विस से कोई बात चीथ हुई थी कि बेटे क्या है क्या आरूप लग रहा है सा आपके ज़र तब उस दौरान का भी कोई बातचीत हुई थी अल्विस से इस मसले पाफ देगो जब यह चीजे होती है तो वैसे हमें विश्वास था पूरा कि वैसा कुछ नहीं है पर फिर भी आपसे आपसी बातचीत होती है जह हमें यह पता है कि कि किसी भी तरीकी की कोई उस है निए उसरा अप मेरे घरी नहीं आप अपको अपने आपको रख के सोच ना कि मुझू कुछ है नहीं तो यह चीजे सरपेर की कैसे चल रहे हो आमें इनके पीछे कौन है हमें भी तो चाहिए जी अचेरा बाता आज उन्होंने बिना बेकसूर के अंदर टाल रखा है कि देखे आप हिम्मत रखिए हिम्मत के आगे रखेंजी है नहीं तो मेडिया वाला हमारे के छोट रख्था हमको हमारे गर में कोई आग लगा जाए इतना इतना प्रोफिकेंट अपहला दिया नहीं नहीं आप रूहिए मां दिखिए अधिए वाड़ों ने सर्जी एसे र ने दो अगर दो अगर दोस्य होता तक मैं बहुत कुछ कर देता किया में नहीं नहीं पता मुझे पलफलका पता उसका मेरा फ्रेंट से बिल्कुल बैवार है मेरा आप ने देखिए उसकी वीडियो बगारा कैसे अबने में के साथ हसता कहलता है हूँ कि किया कितना संगर्श किया इसने लोगों ने वो देख लिया उसका वाई यहाज इसको पकड़ो इसको करो साड़े को खराब कर आगे जाके कहीं क्या पता कौन कौन काम कर रहा है कोई उसके बैक में कि किसी को क्या है कि क्ल को क्योंकि सीम साफ भी आये थे कुछ लोग उसके साथ जोड दिया है तो बीजेपी का है मेरा तो बच्चा इनन डूगली बना दिया ना जिससे आप से बात कर लिए अपका है मेरा से कर लिए मेरा है सबसे बात करने पड़ेगी उसको तो कोई समानित आपको समानित करूगा तो आप अगर मैं कैसे मना कर दूगा कि मैं आपको समानित करूगा पर्तिवाण बच्चों को कर रहे हैं नहीं करोगे क्या या मना कर दो गया आवा कि मता हो आप जब एल्विस के पास जेल में गए त चलो जल्देश निमट के आते हैं जो लिखना है लिख़ा लेंगे जी और भी काम है हमारे जी और चलो पापजी आज ही कर लेते हैं अगर हमें अन्देशा होगी यही पकड़के बठाया जाएगा मतलब मैं ही अपने बेटे को ले जा कि दे दू उसको और मैं जा के मैं बोल ईकर जा कि सब्कोनमस्ते बोला है जैसे गया में इंडे आपने मीडिया की बाद की अवही बुरा चल रहा हमारे खिलख और ऐसा चल रहा है कि हम्हें पतानी चैदे हमारे परिवार के जिटड़ने का कर नहीं है नहीं जिए इसा है कि मैं बता हूँ न कैसा प्यो है हिम्मत अभी अदालत में केस जाएगा अभी और हम यह दर्सक्राइब को बताएगा क्या ही चीज आप लोटा दोगे हमारी देखिये बिल्कुल याम अदा तीन देन खाना खाये हो ली हमने मेरी नाइंटी एर्स की मदर भी खाना नहीं खा रही है मेरी लड़की विदेश रहती है उ यह दिन वापसी लोटा देंगे कोई जो हमने कुछ किया नहीं डरने के आउशकता नहीं बापाजी पलाणी यह चीज रेव पार्टी यह हमारे अपकी तूरुए तक तो बात ही हो रही थी भाई अपने बात करते हैं अपने बात करते हैं जब नोंबर वीज बीज नोंबर नोंबर में बार बलाया था इनोंने खाय थे शहयों किया अब तो पीएफे में खुश होगा गोत ने मेरा एक सवाल देखिए मैं बहुत आप जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस रिलीज जारी किया पुरी बात सुनियेगा अच्या और नोडा पुलिस के डी सीपी से मैंने खुद इंट्रूव किया नोडा पुलिस का ये कहना है कि जो नवंबर में पांच लोग गिरफतार हुए थे जिनके पास से नौ प्रतिबंदित सांप जो वाइल डाइफ एप में आता है वो रिकवर हुए थे 20 ml जो सांप का जहर है वो रिकवर हुआ था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई और जो पांच अरोपी गिरफतार थे उनसे एल्विस की कनेक्टिविटी सीडियार कॉल डिटेल से वो कनेक्ट हुई है और उन लोगों ने बताया कि एल्विस की कई पार पार्टी में वो साप का जहर और साप लेकर गए थे तो यह कनेक्टिविटी हुए जिसके बाद मैंने नहीं देखा यह इंटू नहीं देखा प्रेस रिलीज जारी हुई है और उसमें एंडी पीएस की मतलब जो ड्रग बारे में ग्यान नी है कि ऐसे कुछ हुआ है मुझे इतना पता कि मैं अपने बेटे को लेगा तरो बिना पूछे को मुझे मुझे एक केस है चुकि भाई नोडा पुलिस का यह दावा है एक व्रक्ति को उसको गिरफतार किया गया है अभी नियाई खिरासत में चार्षीड दाखिलोंगे चार्षीड दाखिलोंने के बाद ट् जर्षकों को दिखा भी कि आप काफी ज्यादा दुखी है लेकिन फिर वही बात आएगी लोग पूछेंगे भी क्योंकि अभी बीते दिनों सोसल मीडिया पर आपको याद होगा उसका किसी से जगड़ा हुआ था गुरुग्राम सक्टर तिरपन में एक फाई आर और करी गिक्षर्णर अच्छिए को से करें कर vot fire एकुल जू प्रवाद करते हैं जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या एलविस है चुकि आपकी वीडियोस हम लोगों काफी देखें आपसे काफी लगाओ है उसका कई वीडियोस है इनफेक्ट हमने आपके देखें जो यह सब कुछ विवाद एलविस के साथ सब्सक्राइब करते हैं पहले जब एलविस जो था चोटा वालग अब जब फेमास हुआ उसके बाद क्या परिवर्तन आया या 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 एलविस में कुई चेंजेज आपने देखें किसी तरह का मिल्किंज पस्ब्सक्राइब करते हैं इसरू में भी असमुक था भी भी असमुक है कोई चय नहीं आजए मजा करना वोई चीजे हैं वोई आद्धे हैं तो आपने सोचा था कभी कि इस तरह से होगा कि वो जेल जाएगा उस-पर साफ की शोचता है कोई इसकोई सोचना ची एक निदे के बाड़ किसने कीया है यह काम किसी ने इंटर्वूए देते हैं वे थी तभी अंध्यर में देते हैं हम ताप के सामने फिर भी रोशनी में बैठी हूं यह किया उन्होंने पता तो उनको भी है अब दिखिए अब जो चुकी दर्सक है और बहुत चर्चा चल रही है चुकी मैं आप बताऊं कि हमारे घर में भी कुछ लोग है जो एलविस को पसंद करते हैं मैं साब बता देना चाहता हूं तो यह चुकी मैं अब यह क्यों कर रहे हैं अगर ऐसा है लेकिन फिर वहीं चल्चा यह चलती है जेखिए जो सेलिब्रिटीज हो जाता है चुकी मैं पत्रकार हूं तो मेरे जिमदारी हो जाती है अगर स्रणक पर मुझे लोग पहचानते एक खुले से चुकी आप भी माबाप है मैं भी एक किता हूं मेरे एक सवाल है कि जो वीडियोज आते हैं और आजकल चुकी यंग जेनरेशन है लोग थोड़ा सा खुले विचार के हैं तो जो वीडियोज आती है जिसमें कई अप्शब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है और स सिद्व Supers आप से तो कभी आप लोगों ने वह रिज़ते हैं तो कई वीडियो देखें उसके द्यवसा की अफ ने देख लेत भी बहाट कैसे संब जे लेते हैं कि आपने कभी बातचीत की कि तरह के अप याप्शब भासा है इसमालो जो मुझे अछा नहीं लगता है एक द अभी जो रिसंड का जो विबाद हुआ था ड्रग परम फिर आएंगे एक मुनववर फारूकी के साथ फोटो जो पिक्चर जगडा आप लोको मालूम है कि ये जो मुनववर फारूकी के साथ जगडा है उसका नहीं फोटो जो वायरल हुआ था अप बताओ क्या है नहीं हम त फोटो पुरा ट्रेंड किया था अप मुनववर फारूकी है उसके साथ कोई कोई सोसल मीडिया में बहुत जादा नहीं जानता सूसल मीडिया मैंने सिर्दा जगता जिता है कौन से बिग बिग ऑस जो अभी गया है अभी रिसेंट कप जो बिग बशसें युए उसमें उसम रड़ दिया, में रड़े में बरे पीच्छे से उसने गडत डाल ज़से हाथ बुट किया सचिने आर अपसे दिल लुट किया था आढ né अच्छा मय गया था सबास्वा किया तो क्या हो गया वेद्द किया हो गाला कि गले क्यों लगा लिया पकु फिसको मुण ड़ा इसको लगा लिया इसको等पत्खाने wynच मो थेनुच को लिए लगा लिया आत्या हम लोह भी कम देखते वी कृफिक उतिका पदीनी किस और लगा यूभी किसी का बद और वगी लडई किसी को मुद्दे को लेकर जनता अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला मुझे नहीं पता जिनाट्र समय ना से नोबत आ गई जोड़ दिया या गें से जोड़ दिया या क्या जोड़ दिया मैं मैं बताता हूं एल्विस जो एक खास राइट विंग या हि अगल दूड़ दूड़ की बात करता है लिष और इस वजह से जो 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 स्वाज़ ये चीजे रखेंगे जाती दाराम ये चीजे मैं तो को सो दूर हूं आप माने ना माने आप मेरे इतने स्कूलों में जाए पता करें कि मैं तो यह कहता हूं बच्चों से कोई अगर बच अगर मेरा घरवाले तेरी जाती बता दे तो कहना कि तुई है हम इनसान हैं अगर बच्चे ने गड़े लगा लिया मेरे में तो मेरे इसाफ से तो भूठ ठीक किया है ऐसे तो मैं ज्यादा तो नहीं बड़ी बात कहूंगा लेकिन हमारे बड़े-बड़े जो देश को चलाने आपस मैं ऐसे कर लिया हुए चीज़े शोट हो चुकी है यह देखिए आप टीचर है अध्यापक के और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की और अप्रिसियेट एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चीए अब इस सीज़ कोई पूछा जाएगा एक सवाल अगर आप अध्यापक है तो फिर बार बार और चुकी देखिए मैं यह सवाल पुछाओ प्लीज इसको नराज में तुकी इसको लेकर वी चर्चा है हाल फिलहाल में मैं फिर बुला कि अगर मैं आप एक अध्यापक हैं आपकी जिम्यदारी है अगर अल्विष पहले क्या था वो मतलब नहीं है लेकिन बिग बॉस जबसे वो जीता उसके हजारों की संख्या में चाहने वाले हैं जिनको शायद आप नहीं भी जानते होंगे हम लोग देखते हैं ऐसे कई ऐसे फैंस है क्या उसकी जिम्यदारी अब नहीं बढ़ जाती ह है कि उसको अपने बोलने पर जब खास जो वी वेदियो में आता है सोसल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थुढ़ा संहयम रक्खा जाए अपने कभी इस बात चीत की जो विवाद है और अभी विवाद मैं तो बेंग टीचर बिल्कुल कहूंगा और उसको सम्झागता भी रहता हूं और सम्झाओगा भी आगे और इसकी पिटाई भी कर दूँगा, कर देता हूं मैं अगर गलत बात है तो आगी, कर दूख जागी, बिल्कुल सरब मेरे बच्चे को टीकिस सम्झे जागते हूं Brussels और शेल भी गलत है और उखहुर है सब्ते आप तो यह वह तहरा नहीं सकते हूद्गी। लेकिन हम जिस मुद्धे पर बात करने आए हैं उसकी बात करें कि वो भी गलत है बिल्कुल सरासर हमारे बच्चे को खतम करने की कोशिश है लेकिन आज की डेट में इस पर यह आरोप है कि वो सांप के जहर का इस्तमाल करता है वो वह अरोप यह बिल्कुल बेगुनिया और अब तो यह भी आरोप टूंटी सेवने सबसे संगीन धारा एंडी पीएस एक्ट की लगा दी यह भी एक है कि उसके पास से कोई ड्रक रिकव नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चलें कि यह सबसे पहले हम यह क्लियर कर दें कि दरसल नौंबर में यह केस दर्च किया था नोईडा पुलिस ने पीएफए जैसा कि यह पिता रामतार जी यह कह रहा है पीएफए ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे सेक्टर 407 में अउन्चास फुलिस िछाने में अफाई यार दर्च हुई थी और बहुत हरानी की बत है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने फाई यार दर्च की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक्टर 20 में केस ट्रांसफर हुआis प्रफ़ दर्ज होई और अब मार्च में यानि चार पांच में ने उससे ज्यादा का वक्त हो चुका मार्च में एलवी स्यादों को अचानक जैसा पिता बता रहे हैं कि लोटी साब को दिया और पूस्टाज के लिए बुलाया और उसके बाद अचानक गिरफ्तार कर लिया लेकिन अब उस पर अरोप यह है कि वह टूंटी सेवन एजो ड्रक्स के लिए फाइननसिंग करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इस्तमाल होता है वह ड्रक्स का सिवन भी करता है इस तरह के भी आ एसे कोई कुछ भी लगा दें इंचेजों कोई तुक थड़िए ना है ठीक है पर हम दो एक ही चीज कहें कि आप एक बार पूचे होगे न लाग पूच्छे ने करन बेकसूर है बेकसूर है और बेकसूर है उसको फसाया गया है बिल्कुल जिसने फसाया जिन्होंने उनसे भी पुछो कि ऐसी क्या रंजिश्ट थी एक बच्चे से अलगा पी क्या रहो कि ऐसी दारा लगा दे कि को भी बाहर नहीं आएगा हूँ ने बाहर तो ऐसा नहीं हदालत है यह अपिसेवन जो एधारा होती है नडी पीएस एक की वह वह मैंने चुकिन सुसांत के दौरान कवर किया था नंबई में रहते हुए उन्टी सेवन एघक्राई उनीअं टीप्य पीएस की जो एक धारा होती है लोस यह होता है अब किस टैसे दौरान को मैं यह गरेंण चलनाइव सव तो नहीं मिलती गिन नीहीं चैता… कि आपके अर्ण पार्ण पर निजसे बात की हमने वाइन कुछ रह लेगा कोई यह बताओ मुझे कुछ नहीं रच के गवाख इसे किसी बच्छे को फसाकर गलत गलत क्या क्या मैं एसी आसी नहीं नहीं चीजे हमने दो जिन्दिक में सूनी नहीं है चीजे हमें नहीं पता कि उठाओधा उठागे उठाओधा के कि मैं लगा किसी से सहीन नहीं हो रहा है कि वो एक गाउं से निकल कर कहां से कहां पहुंच गया ये चीज़ जैननी हो रही है मतलब बिग बोश पर ले यूटुबर बैट्थे हुए हैं क्या मेरा लड़काई यूटुबर है जो जोुकर अलाद का माँ इसा कै इस में क्या पिछे लग गई इस के डुकर ले ऐसा आभकिशी कोई कुछ भी लगा मा की ऊब discret कर ने कि मुझे हजार जनम मिले पिता बंढ़ने के लिए तो में ऐसा ही बेट आचा हूं जैसे मेरा है यहां फक्र महसूस कराया है हमेशा उसने हमारे इस चीज के लिए हम से जुखाएंगे भी नी क्योंकि हमारे लडगा बे कसूरे कि नजरे हम जाएं पालिक का है और यहीं एपील करने आए आप लोगों से बस इसी बारे में उसकी चीज ना वो करें डिके बदिक वाजीब सवाल है वो पूछा और देखिए ख़वर चल भी रही है यह बास तो सच्चाई है क्या आपके वाजीब सवाल थे जो भी हुए थे मैं बिल्कुल है प्लीज पूलिए कौन सा सवाल आपको चुभा बिल्कुल हो सकती है देखे निए वो चीज का जबाब दो ना कि लगजरी गाडिया है फोर्टुनर गाडिया हमारे जाओं हर किंटी है घर कोड़ी हमके जिए हमसे पास यह घ़िया कमा रहा है और छोटार में आ विसी सक्स के पास गाड़ी होना पैसा होना अगर अपनी व मैं मकांट बना रहा हूँ, प्लोट है मेरा, जमीन के बदले में 1906 में में हमने जमीन देती, कोई पैसे नहीं कोलबरेशन होता है, उसके बदले में उसका भी पता ना किस-किस लोग उन वीडियो डाला हुआ है कि इतने करोड का अरे भाई, मतलब जमीन के बदले में लिया व थोड़ा सा लोगों को दिखाने की लिए करता होगा यह है वह चीज है, वह एक अलब चीज है, असलिज वह दस बाई-दस के कमरे में लेटता भी आके हम खाट पे सोते हैं भाई, हैसा नहीं है, तो इसमें बुराई भी क्या, अगर ऐल्विस बात बता रहा हूँ मैं तो, आपको फक्र नहीं होगा आपके बेटे का आपके लिए फक्र रहेगा, लेकिन जो आपने बात बताईए, उससे थोड़ा सा मैं विच्रित हूँ कि मैं भी पता घर हूँ, वकील से जाके, मुझे नहीं पता था इन चीजों के बारे में जा दहरा बारे में उसकी धराएं ल को बता रहा हूँ, जो ये खबर चल रही है, कि जहरी या जहर पार्टी, ये पता नहीं आपको जानकारी, तो हम आपको जानकारी दे दें, कि उस पर जो ये साप वाला जो होता है, प्रतिबंदी सर्प, उस पर वाइल लाइफ एनिमल एक्ट लगता है, वो आईपीसी की ध जहरा जो ड्रक्स का कारोबार करते हैं, ड्रक्स का इस्तमाल करते हैं, ड्रक्स का सिंडिकेट चलाते हैं, ड्रक्स के लिए पैसा करते हैं, उसमें अंडीपीस एक्ट लगता है, तो अंडीपीस एक्ट भी लगा है इसमें और उसमें गिरफतार हुआ है, तब ही जो आप द आप हमें खुद बूला के फिर बिठाओंगे ऐसे अफिर हम आप समय बिल्कुल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे मैं यह बोला हूँ जैसे आभी आपने उसकी बात की परदे कि हर पिता चाहता है कि उसका बेटा उससे ज़्यादा कमाएं और बि इसके पास पचास गाड़ियां हूँ हमें कोई अतराज नहीं है दो हमने कभी खबर जलाई लेकिन हाँ यह बी एक कड़ी सचाई है कि आज की डेट में एल्विस किरफतार है उस पर आरोप है नोडा प्लिस ने प्रेस रिलीज जारी किया है प्रेस रिलीज हमारे पास है औ एक बॉस ओटीटी का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भी आप से बात करना चाहते थे हम चाहते थे कि आपकी बात लोगों तक पहुंचे कि क्या यह जो ड्रक्स कारोप है कि वो ड्रक्स यूज करता है ड्रक्स के लि कुछ नहीं करता हो कुछ भी नहीं करता है ऐसे काम कुछ भी और इसी चीज़ गामे अफसोच है कि कुछ किये बिना उसका नाम भी जोड़ दिया वो जब मोके कुछ कहीं कुछ भी है नहीं तच में इस जो के सरवक्त के इंजार एक बार कवाओ लाख बार कवाओ हजार बा लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो पुलिस अगर कहना चाहें आप उनको अब तो उनका रोली खतम हो गया अपने बता दिया कि उनने तो कर दिया जो नहीं अभी 14 दिन की नहां अचो दिनका गंदी जी से बोलना चाहूंगी जिनके एंजियो के थ्रू एचीज हुई है कि एजे मा सोच के देखो और जो उनके पीफए वाड़े हैं उनके उपर ध्यान दो की विक्या कर रहे हैं किस बच्चे के उपर एलिविशन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मेवा अचे तुमेर का गंदी जी तक पॉंच जाए जीज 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 अवे भी कही ना कई पिता भी है एक जगे और करेंगे बात अगर आप कहरें कि चोदा दिन बाद दुबारा कुछ क्या बता रहे हैं अब यह तु साइब करेंगे हम कि इसको पुन्रा बिटती हो कर अगर ऐ कि कि इसले हैं क्या भी पास कवड़कर आपिस और पुलिस से कभी सामना हुआ पिलिस से अज इसके पहले कभी आलविस को लेकर किसी और पुलिस और है कभी सामना हुआ नहीं कभी कुछा है कि नोड़ा पुलिस कर नुवंबर मौधर साल नहीं तब बुलाए था इसको जब ये केस हुआ था तब बस दो गंटे पूस्तास कर गहर बज़ा हुई उसके बाद बुलाए था हमें की विलाश्ट बियान अंगित करने हम चले गए लेके मैं उसके बाद अराम से बाद करने लगा लेए थे कुछ है नहीं हमें क्या पता था क्या चल रहा है आप अराम से बैख एक और लड़का निर्दोसा तो कुछ लिए नहीं है तो मैं क्यो डरने कि क्यों किशी के पास जाओंगी वाए यह यह वहाए भू है अपना अप मेरा वह उट लो विर सो भी समय भी तर को शोंचे भी यह तो एक उसको इसको इंचया आप अधिन निए पाद कर दो हो इसको बचाने के लिए कुछ करने के लिए दिन अदी तो यह पी स्लिब मुझ अधिन जा दें गाँ जब लूंक रहें था त्य ड़ा रहे हैं टिंड़र ब शेख इननों का कि कोई वह नहीं ए वांटेट है जाने तो इसको कुछ भी चला देते ते मिडिया वार्ण तो पुलिस ने रोका था था तब क्या हुआ था इननों तो मीडिया वार्ण तो तब ही चला दिया था था वह तो फिर आपकी उसमत अलवेस से बात चीत होई था वह तो हमने वह आई रहा था भूमबे से वह पापा ज्यार क्योंकि उस दौरान था ही वहीं पर ओले यह क्या चल दिया जी मेर्टाम क्या चलना में आजा भई गहर तो तो वह राई रोड़ इसली बुलाय था हमने कि रोड़ आतू पताय भी लग जाया इनको उनको उन्ह उन को यह चीजें अब देखें मैं आपको बताता हूं हर चीज मेडिया को बिसिकली क्या है कहां से लागते हैं यह पुलिस कहती है कोई अब देखें लेकिन वही बात हुई ना वही पुलिस जो बोली थी वांटेड नहीं है वही पुलिस नोवर के बाद आज गिरफ़तार के कर ले रही है और गिरफ़तार भी असा कर ले रही है पहले तो सामान भाराय लगी थी वन पुन टीबी वाइल लाइफ एनिमल एक अब तो एंडी पीस एक्ट लग गया वही पुलिस जो बोली थी वांटेड नहीं है आखिर वो नॉंबर डिसंबर जनवरी फरवरी मार्च म आप जो मीडिया को ने पता ही है प्लेट गई नहीं आप पता करूँ नहीं करना आप दार लगे आप कैसे मालनों की वह है मुझे तो नहीं पता जिन धारा होगी हम पता करके फिर आएंगे आपके पास कि क्या दाराय लगाई है क्या वकील से पोच्छोंगा में पहली जो अब कंसी अनडीपेस में ध अराय लगाई है तब वह अलग अलग अमदीपेस की धाराय होती है जैसे aikट्य की धारा होती है वैसे घडे आज होती है इसने केस किया है उप का एपर तोड़ी छोटेगा, वो तो है, मेन बात तो ही है, कितना पावरफुल आदमी होगा, वो, जो भी है, ऐसा थोड़ी है, वाइल लाइफ लगवाया, उसके कोण जहर कहां बेच रहा है, कोण क्या कर रहा है, इसका नाम जोड़ना, आपके लिए काम कर रहा हूं, मैं होजा जी क को जानते हो, तो आप क्या कोगे, हाँ जानते हो, यही तो कहोगे ना, आज नाम बना हूआ है, हर घर का बच्चा जानता है, तब की बाद में उन्हों यह भी काया कि हमारा तो जो सब पेरे बगेर थे हमारा इस नाम से कोई लेना देना नहीं, उनकी वीड़ी भी आई थी, कि इस नाम के लड़के को आपनी जानते है, हमारा क्या लेणा देना, ठीक है जी लेकिन, अब चीजे शंबड़ नहीं रहे हैं, मतलब हमारे तो कड़ी जूढ ना रही है क्यों कि हम पड़े नहीं कभी भी, बेटा यह कहते है पापजी, मेरा को लेणा देना नहीं है, आप निक खट्र साब का नाम लिया, क्या पॉलिटिकल एंगल तो नहीं है या आपको यह भी एक है, अगर आप ही कहा है, पॉलिटिकल एंगल जैसे आप बता रहे थे या पिछले बाले बता रहे दे कि वह उसको वो टिकट का दाविदार भी माना जा रहा था, इलक्षन का इसका रुजान था या है तो तो देखो बात अलग है, वागि हमा भी पॉलिटिक्स न उसको नहीं उतारेंगे क्योंकि वो स्याद इसी चीज का भी हो गया हो, कि कि शिवा ऐसा लगा हो कि वही क्योंकि इतना वो उसको प्यार मिल रहा था देश में, हो सकता किसं सोचा हो कि हमारा कम्पीटर आ गया, मतले क्या आपकता भी है, क्या वो प्रलिटिक्स में इंट्रेस्ट है इसको लोगों को लगाओ, इसको सम्मानित करने आये थे, तो लोगों को लगाओ कहीं, कहीं कुछ, इसको ना कुछ कर दे, कि ज़ए भी जए भी ऐसा काफिला चीए, हसमुक त अच्छ, मैं यह जाना चाहता हूँ, दो मेरे सवाल हैं, बल्कि यह एल्विस की यह शुरुवात कैसे हुई यूट्यूब से, कुछ बह यह बताएगी वाई, यह कॉलिज के सेकंड एर में शुरुवात हुई थी, तो जैसे अब और बच्चों की देखता था यह वाइन व प्रवाइन वह बता चल गया, बस फिर अपने वीडियो से बनाने लगाई, फाइनल एर तका सर्थ देखें, मैं एक चीज बोलूंगा, देखें उस पर आरोप है, और आरोप यह दावा नोड़ा पुलिस का है, कि सापू के जहर का, मीडिया का दावा नहीं है, इस वज़े से नोड़ा पुलिस ने ग्रफतार किया है सलमान खान की एक बात को लेते हुए मैं एक सवाल पूछूँगा कि सलमान खान ने बिग बॉस के जब खतम हुआ था तो एल्विस को सला दी थी कुछ आप लोगों को तो यह पता होगा मैं तो बहुत ज्यादा इस सब्सक्राइब क्योंकि एक चीज मुष्चे लोगों ने पूछी जो बोला था कि जरूर पूछना तो फेमस हो गया पहले आपके लिए तो बेटा ही है घर में जाता होगा भले बिग बॉस बिनर है एक माबाप के लिए बेटा किता ही बड़ा हो जाए ओ बेटा ही रहता है लेकिन क्या सेवंध क्लास के मैं आपको नहीं मालूं मैं आपको बता देता हूं क्योंकि मैंने मिला हूं यह तारीफ ही समझ लीजे कि सेवंध क्लास के बच्चे एट क्लास के बच्चे थर्ड क्लास के बच्चे यह सब एल्विस के फैन है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बत अब तोड़ा सा नए तरीके से चलना होगा यह बिग बोस के बाद की वीडियो की बात कर रहे हो आप जैसे माले जे वीडियो वगर बना तो उसमें कहा रहे है कि जैसे छोटे बच्चे भी देखते हैं वीडियो में या बाद में भी कर रहा है और यार दोस्तों किसाद जैसे मजाग यार दोस्तों में वो बंद कर वाद में रहा है तो आपने वोला है जरूर बिल्कुल करते हैं कि अगर ऐसा कुछ है तो उसको भी बदलाओ करेंगे लेकिन सीधे सीधे यह आरोप लगा कौन नहीं जानता है इंफ्लुएंसर फेमस यूट्यूबर जिसे नोडा पुलिस ने गिरफतार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सापो के जहर के इस्तमाल का अब नोडा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद एलवी शादो को गिरफतार कर लिया है उस पर आई पीसी के सक्षन क के अलावा एंडी पीस की कई संगीन धाराएं लगाई हैं पूस्ता आज के बाद एलवी शादो को नोडा पुलिस ने गिरफतार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है ये तो बात हुई ओटी टी बिग बॉस के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है एलवी शादो के पिता और माता जी नमश्कार सुसमा जी देखिए आपने देखा होगा मीडि जो एक फेमस है आप खुछ उनके साथ रहते हैं कि इतनी फैन फॉलोईंग है अब उसको एक विलन के तौर पर पेस किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा आपका क्या कहना है जिए यही तो बात करने आया मीडिया की मेडिया से यही बात करने आएं कि हो विलन नहीं है और ये चीजे नेगरिटी पहलाना बंद करें, रिक्वेस्टे मीडिया वालों से कि बिना तथ्थो पे अधारित बाते ना करें। मैं कल से देख रहा हूँ है, दो दिन बिजी था, परसो में साथ ही ले गया था उसको, हम तो एक उसका संबन आया था कि उसको ठाने में आकर रिपोर्ट करना है, अपने बियान लिखवाने हैं, सिंपल, अगर हमें पहले ऐसा पता हूँ कि कुछ होने वाला है, बहुत से तरी अंकित किया जाना है, जी, एक सो साथ कर नूटिस था है, तो मगा बिटा चल जल्दी और हम फोन ओन करके आई उसे मिलने के सारे मतलब उसके टच में रहे और हमने लोकेशन बेजी हम जाके, क्योंकि वह साहब उपर बड़े लेट थे थे थोड़े से, तो हम कही बैट के न कुछ रहा है, मतलब साथ थे, कि ऐसे हो गया जी, कल में गया हूँ फिर में, से मिलने, क्योंकि मैं तो समली नहीं पाया इस चीज को लेकि कि आये किस काम के लिए थे, और अमें अंदेशा हो ता वकील साब ही यह कह रहे थे कि इसमें तो कोई गरिफतारी हो यह नहीं सकती, परसासन जाने जी वो तो उनका काम है, मुझे तो पता नहीं है किस चीजगा क्योंकि हमारा नहा कोई बैकराउंड ऐसा फैमिली और नहामें चीज़ों से कभी गुजरें हैं और श्याद कोई भी नहीं गुजरना चाहेगा, तो उसके बाद हमें कल बेटे से मिलने गया हू तो हमने पूछा भई कल नूजी सलतर पड़ी की भई उसने कभूल कर लिया, यह कर लिया, बढ़ाजी मेरे को तो कई रोका ही नहीं है, और सीधा मेडिकल कराया और भई, यह ले आए, तो सुष्मा जी आप मिली अलीज़े, तो तब मैंने कहा कि यह क्या चल रहा है, इसलि उटे जुरम में, सचे में तो वही है, पीड़ा यह ही कि कुछ किया नहीं है, जो बश्मा जेब मिलने गए, जेल में है, किस हालत में है, क्या बातचीत हुई, कि इसके फैंस भी जानना चाहते हैं, जो इसके फैंस, बदकुल ठीक है हो, और उनके फैंसे मेरे यह ज्याना ह यायय पालिका बरोस्य है उसकी वहां याय लारिया bacon बहर एक उसको महार रहने की जितने इन की उसका, जो भी मुझे नहीं पता है शीज़ों के उत्म पहले गा गया कि मुझे क 대해 सिम्पल अर भी और क्या कारवाय हुति Крас wrench कमेगा, यमने स्पारागों Kapi हमारे फैमिली बैग्राउंड चेक करिया बिना तत्थो पे अधारीद बात करिये की अरे कहां है रे रेव पार्टी हुई होगी लाओ मेरे बेटी की टिकट कहां एंट्री कि उसने किसको क्या किया लाओ उने कुछ सामने हम बेद पता लगे वो था यह नहीं बॉंबे में था हमारी परवरिश है ऐसा काम में बिल्कुल सनलिपत नहीं है बिल्कुल भी क्यो दालया लगाई वो किसने लगवाई सब को सब पता है पीछे बैक में कौन काम कर रहा है प्यपे वारे हैं जो जिनकी लेडर वो है उनके संट्रक्षन में जलता है में रगा गांदी जी भाई अभी कर देते हैं उसको तो वो जुलाई 22 की वीडियो उठा के कहीं से दूसरे के गाने की किलिप काड लाया और यह करके सब शड़ी अंतर के तहत किया गया जी बाकि अब यह है कि अच्छा मजी जब जब पहला केस नोड़ा पुलिस ने दर्च किया था और F.I.R. में अल कि वैसा कुछ नहीं है पर फिर भी आप से आपसी बातशित्त होते हैं जहा हमें यह पता है कि वैज किसी भी तरीकी की कोई उस है नहीं उसरा अप मेरे घरी नहीं गये मैं है नहीं आया तो आरोप कैसे लगा हो गया जब आया ही नहीं आप इस आप इस चीजे ग्राउंड अपने आपको रखके सोचो ना कि आपकी मुझू कुछ है नहीं तो यह चीजे सरपेर की बिना सरपेर की कैसे चल रहे हूं में इनके पीछे कौन है हमें भी तो चाहिए जी मेरा बाटा आज उन्होंने बिना बेक असूर के अंदर टाल रख़ा है कि दिखिए आप हिम्मत रखिए हिसमत के आगे रखेंजी है नहीं तो मेडिया वाला हमारे के छोट रख्था हमको हमारे गर में कोई आग लगा जाए इतना इतना प्रोवगेंट आप भला दिया नहीं नहीं आप रूई है मत दिखिए अधिए वाड़ों ने सर जी एसे र आपको नहीं पता मुझे पलप्लका पता हुता हुथ मेरा फ्रेंडली परहन से बिल्गुल अभार है मेरा आपने देखिए उसकी वीडियो बगएर है कैसे बड़े में के साथ हस्ता खेलता रहता है हूँ कि अपने लोगों ने वो देख लिया उसका भाई यहाज इसको पगड़ो इसको करो साड़े को खराब कहीं आगे जाके कहीं क्या पता कॉन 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 काम कर रहा है को उसके बैक में कि किसी को क्या है कि क्योंकि सीम साब भी आये थे कि समानित करने का जी आगना चीए ता उसको कोई भी शियम आपको अगर आपका शियम तो वो भी आई उसने अच्छा काम किया था बच्चे ने आगया कोई और हो तो भी आता श्याद नहीं आता तो आना भी चीए शियम को उससे कुछ लोग उसके साथ जोड़ दिया तो ब अधिवांट बच्चो को कर रहे हैं नहीं करोगे क्या या मना कर दो गया हूँ कि मता हो आप जब एल्विस के पास जेल में गए तो आपने पुछा कि बेटा ये क्या है या मतलब क्या बात्चीत एग्जेट्स तक तो मैं साथ ही था सर क्या है है ही नहीं कुछ भी हमारे घ आपने मीडिया की बात की बहुत बुरा चल रहा है हमारे खिलाप और ऐसे चल रहा है कि शैद हम पता नहीं है हमारे परिवार के जिरने काक नहीं है अब ही अदालत में केस जाएगा अब ही और हम यह दर्सक्राइब हो जाएगा क्या ही चीज आप लोटा दोगे हमारी नहीं देखिए बिल्कुल तीन देन खाना खाये हो ली हमने मेरी 90 अर्श की मदर भी खाना नहीं खा रही है मेरी लड़की विदेश रहती है उनके घर मे हमें तो भूग नहीं लेग रह यह में शर्य बढ़ो निर्दों में भी पता है करको निर्दों अरत भी दोगा यह मैं सओं आधा यह लात बलवक्त पेटने कोई जो में वहां में नहीं तो चैशिजीए इस घ्लाने माने ॉसक्तर नहीं है पाजी ज rice रिख के ओडिए और हम विचीजी रेरी पार्टी एक हमारे आपकी पारी थी जब भरेंच कर वी और एक सवर्ण दाओ के ऑफ में एक बात कर दबादे से अब अब वह चाहिए जब नॉमबर में बुचो नॉमबर इनुम नोमबर बुलाया था हमाई थे साहिए तो जो भी इन जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोड़ा पुलिस ने एक प्रेस रेलीज जारी किया पुरी बात सुनिएगा और नोड़ा पुलिस के DCP से मैंने खुद इंटू किया नोड़ा पुलिस का ये कहना है कि जो नवंबर में पांच लोग गिरफतार हुए थे जिनके पास से पानो प्रतिबंदित सांप जो वाइल डाइफ एप में आता है वह रिकवर हुए थे 20 ml जो सांप का जहर है वह रिकवर हुए था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई और जो पांच आरोपी गिरफतार थे उनसे एल्विस की कनेक्टिविटी सीडियार कॉल डीटेल से वह कनेक्ट हुई है और उन लोगों ने बताया कि एल्विस की कई पार्टी में रेव पार्टी में वह सांप का जहर और सांप लेकर गए थे तो यह कनेक्टिविटी विए जिसके बाद मैंने नहीं देखा इंटों मैं नहीं सब्सक्राइब करें लिए सब्सक्राइब करें लोग पूछेंगे अभी बीते दिनों सोसल मीडिया पे आपको याद होगा उसका गुरुग्राम सेक्टर तिरपन में एक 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 और दर्ज है किसी यूट्यूबर ने दर्ज कराई कि हमारे साथ मारपीट की हमारा स्पाइन तोड़ने की कोशिस की हाला कि यह भी देखा गया कि समझा होता हो गया उस जगडे के बारे में आपकी बातचीत कोई कभी करने दोस्ता पहले भी दोस्ता हम साथ काम करते तो प्रक्रते जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या अल्विस है चुकि आपकी वीडियो सम लोगोंने काफी देखें आपसे काफी लगाओ है उसका कई वीडियो इनफेक्ट हमने आपके देखें जो यह सब कुछ विवाद अल्विस के साथ जूड़ा खासतोर से जब बिग बहुस में जीता यह जो सब कुछ विवाद लाए जगले कई वार विवाद भी होता है तो उस पर कभी आपकी कोई बात्चीत या आप कभी बताने की कोई बात करने के अपने कोशिश करी है कभी मतलब सब याथ करते है हर मुद्ध बात्चीत होती है अपना व याफ कchlossen होती है मान लो कुछ बाती है समझाई भी जाती आई अपना वो होग्या हम्हार Mत रखता है में अपना मत रखते ह। सर बत्चे माबाप से बात करते माः-बँछों से बात करते है अपने पर विश में बदी शमुक था बीवी शमुक है, कोह जो चिज नहीं, कोह जाग करना ऐँ चीजे हैं, फोदी आदते हैं तो आपने सोचा था कभी कि इस तरह से होगा कि फोली जयाएगा उस पर लिए यही शोचे नहीं कोहीं है तो फिर वहाए भ़ी आसा तो है कि ए तो खीक जी अभरे में कोई सोचेगा कि वह हमारे सामने जो पीफ अपने बाड़े हैं वह वे सोच ले एपने बच्चे के बारे में कि यसा होगा यहां होका उनके साथ कुछ नहीं कुछ लाटे के पिछ बैँखे के सब कुछ कर रहे हैं में यह नहीं पता किसे नहीं किया है काम किसे नहीं इंट्रुवी देते हैं वह भी तब दीर में देते हम अधरे में आपके सामने फिर बी आरोशनी में बैठे में यह किया उन्होंने पता तो उनको भी है अब दिखिए अब जो चुकी दर्सक है और बहुत चर्चा चल रही है चुकी मैं आप बताऊं कि हमारे घर में भी कुछ लोग है जो एल्विस को पसंद करते हैं यह साब बता देना चाहता हूं तो यह चुकी मैं अब यह कर रहे हैं अगर ऐसा है तो लेकिन फिर वही चल्चा यह चलती है जेखिए जो सेलिब्रेटीज हो जाता है चुकी मैं पत्रकार हूं तो मेरे जिमदारी हो जाती है अगर स्टवक पर मुझे लोग पहचानते हैं एक वीडियो जाती है जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है और सिर्फ एल्विस की बात नहीं कई यूट्यूबर्स हैं तो कभी आप लोगों ने वह वीडियो देखें हैं तो कई वीडियो देखें उसके मैं तो बहुत कम देखता हूं आपने अंड देखा कोई शब्द में उसको समझा देते हूं कि आपने कभी बातचीत की कि इस तरह के अपशब्द भासा है मालो जो मुझे अच्छा नहीं लगता एक दो शब्द तो मैं उसको बोल देती हूं कि ठीक है ममी हाल कि आसी को बहुत बड़ी बाते नहीं हुई माले छोटी मोटी अब ही जो रिसंड का जो विवाद हुआ था ड्रग परम फिर आएंगे एक मुनवर फारूकी के साथ फोटो जो पिक्चर जगडा आप लोको मालू मैं कि ये जो मुनवर फारूकी के साथ जगडा है उसका नहीं फोटो जो वायरल हुआ था उसके वाद आप बताओ क्या है नहीं हम तो आप से पुछने घर में चल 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 जो आप जब आप इसने मुनवर का जिकर कर दे तो बताओ सही है मैं क्या बोल रहा हूँ जो ये उसकी फैंस है और जो अभी ट्रोलिंग पुरा ट्रेंड किया था एल्वेस कोई मुनवर फारूकी है उसके साथ कोई कोई सोस पड़ कर दाया इसको बिस दूद युग है अधर की उल्वेस मुचे कोई से आथ डाले जेसे ने ऑगा है चुछे आप किया तो बेखा लोल यह वी निए तो पिछी मनाते शसे सारे करिकेटर वगेर बैस वो काम किया था तो क्या हो गया श्टार में युगा लगा लगा ल किसी को मुद्धे को लेकर अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला उसको लेकर ऐसी नोबत आ गई मैं बताता हूँ एल्विस जो एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता है और इस वज़ा से जोड़ा से सौल हो चुकी है जी आप अपना थोड़ा से मैं बोलू हाँ बिल्कुल बारे में मुझे नहीं पता आप कौन है कोई मुद्धा नहीं इन चीज होगा जी मैं मैं तो बहींगे टीचर हूँ अगर हम यह चेजर रखेंगे जाती धाराम यह चीज़ा फी viola हम देहिए मैं जाखलो चाहत है कोई जाती लOचा पांगा से साथ काहँड मैं तो कहना कि मेरे साह चाल मेरे साथब म मेरे घर मेरे घर घर वाले तरिiko नहीम होगा भया लेकिन हमारे बड़े बड़े जो देश को चलाने वाड़े हैं उन्होंने भी कही ना कहीं जिके एक अध्यापक है और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की और एक अध्यापक को ऐसा ही होना चाहिए समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चाहिए अभी बुरा भी मेरा अध्यापक को ऐसा ही होना चाहिए इस तरह की सोच भी अगर है इसको लेकर वी चर्चा है हाल फिलहाल में मैं फिर बुला कि अगर मैं आप एक अध्यापक है आपकी जिम्यदारी है आपने जिम्यदारी निभा रहे हैं मैं पत्रकार हूँ मैं पत्रकार के तौर पर जिम्यदारी निभाऊंगा अगर एलविश पहले क्या था वो मतलब नहीं है लेकिन बिग बॉस जबसे वो जीता उसके हजारों की संख्या में चाहने वाले हजारों सोचल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थोड़ा संयम रखा जाए चुकि यह अध्यापक है आपने कभी यह बातचीत की जो विवाद और अभी विवाद हाल फिलाल में चलना तो आपके कान तक एक ख़बर आती होगी यही लाई जगले की या फिर कुछ अपशब क्योंकि देखे कई ऐसे वीडियो में अपशब तो कभी हाँ जी वही उसी पर वही मैं पूछ नहीं उनकी ममी ने बोला है कि वह देखो मैं तो बिंग टीचर बिल्कुल कहूंगा और उसको समझाता भी रहतता हूं और समझाऊंगा भी आगे और उसकी पिटाई भी कर दू कि अपने बेटे के समान समझगे बच्चों को डाटता हूं मैं कि चीजे गलत है तो गलत है वो अपने लिए भी गलत है औरों के लिए गलत है अब सब्द है या वो चीजे तो गलत ही रहेंग उसको आप ठहरा ने सकते तर्प लिकिन हम इस मुद्दे पर बात करने आए हैं कि वो साप के जहर का इस्तमाल करता है वो मतलब कि आप बिल्कुल बेगुनियाद है और अब तो यह भी आरो 27 ने सबसे संगीन धारा NDPS Act की लगा दी यह भी एक है कि उसके पास से कोई ड्रग रिकवर नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चले कि यह आप सबसे परला हम यह पिता रामतार जी यह कह रहे हैं पिएफए ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे सेक्टर उन्चास पुलिस थाने में एफाई यार दरज हुई थी और बहुत धरानी के बात है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने एफाई यार दरज की उसी का तबादला हो गया था उस भी साब को दिया और पूस्ताज के लिए बुलाया और उसके बाद अचाना गिरफ्तार कर लिया लेकिन अब उस पर यह है कि वह तुन्टी सेवन ए जो एंडी प्या सेक्ट है कि वह ड्रक्स के लिए फैनेंसिंग करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब आपके जहर का इस्तमाल होता है वो ड्रक्स का सीवन भी करता है इस तरह के भी आरूप लगला एक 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 बात गलात है विल्कुल उड़ और यह से कोई कुछ भी लगा दें इन चीजों कोई तुक थोड़ी ना इं ठीक है पर हम तक एक ही चीज गैंगे कि आप एक बार पुछोगे यह लाग बार पुछोगे हमारा लटका बिल्कुल बे कसूरे बेकसूर है और बेकसूर इसको फसाया गया है बिल्कुल जिसने फसाया जिन्होंने उनसे भी पुछो कि ऐसी क्या रंजिश्ट थी एक बच्चे से अधिया आप एक दारा लगा दे को भी बाहर नहीं आएगा वह बाहर तो ऐसा दालत है यह जो एदारा होती है नदी पीए सेक्ट की वह मैंने चुकिं सुसांत के दौरान कवर किया था मुंबई में रहते हुए 27 एंडी पीएस की जो एक धारा होती है 27 एंडी पीएस में वह था ड्रक्स की एंडी करना करें करीथ फरोग्त करना फैनेंसिंग करना तो यह जो जो कानून के तो आहिस के अहगा हम अदो बहुत में मिलते है Divine साफकीए 20 morning परी बे बनिया लगा कितने दिन फुश रह लेगा कोई यह बताओ मुझे हैं कि उच नहीं रहे सके गवा ऐसे किसी बच्चे को फसा कर गलत-गलत क्या क्या हम ले ऐसी ऐसी नहीं नहीं चीज हैं होई हमे नहीं पता 24 गंडे बच्चिनाधा हमारे पास रहता है कि यहां से रहता है हमारा बच्चा कैसा है कैसा नहीं कया करता एक वह law एтов। कि ओ जधी हुआ हैं तो ऊगे हैं कि मेरा लड़का है यहूट्यूबर है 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 ऐसा इसमें क्या पिछे लग वे इसके किए देख लिया इस में है थेखिक लिए तो अधिकार नहीं है। यह बते है। मैं तो पिछले चैनल पे भी कहा हुआ है। मुझे हजार जनम मिले पिता बंढने के लिए तो मैं आज़ा ही बेटना चाहूं। जैसे मेरा है। क्योंकि मुझे पते है। यह पते है। इसके शुचा रहा है। और इस चीज के लिए हम से जुकाएंगे भी नहीं क्योंकि हमारा लड़का बही कसूर है। कि नजरे आजी कुछ भी सिच्वेशन है। हमारी नजर नहीं जुकी है। अग्वान है। अगर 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 अज़ना जुकी है। और यहीं अपील करने आया आप लोगों से बस इसी बारे में कि उसकी यह चीजे ना करें। अप दिखाओ अच्छा ही आप उसकी बुराई भी ना मतलब इस तरह की अपने तरफ से बिना। आप से जो वाजीब सवाल है वो पूछा और देखे एक ख़वर चल भी रही है। यह बास तो सच्चाई है। क्या आपके वाजीब सवाल थे जब हुए थे। ने बिलकुल है। प्लीज भूले कौन सा सवाल आपको चुभा बिलकुल हो सकती है। देखे। ने वो चीज का जवाब दो ना कि लगजरी गाड़िया है। फोर्चिनर गाड़िया हमारे गाव में हर तीसरे गर में ख़ड़ी है। जी छोड़ो आप इसे जोगमत करो आप छोड़ो। क्या हमारे पास यह होनी चाहिए। आपको यही बता दे रहा हूँ। अपके साभब दे लिए प्लोट है मेरा। जमीन के बदले में 1906नमे में हमने जमीन दी ती कोई पैसने ले कोलबरेसन होता है। उसके बदले में उसका भी बताना किस-किस लोग उने वीड़ डाला हुआ है कि इतने करोड का अरे भायों मतलब जमीन के बदले में लियावा प्लाउट है वहां पर कहा खरीद सकता है गुडगाम को प्लाटो लेगे उस टाम दिमाग लगा लिए पैसे ना चीप लोट दे द आके हम खाट पे सोते हैं भाई ऐसा नहीं है हम ग्राउंड से जुड़ने होगा लेकिन जो आपने बात बताई उससे थोड़ा सा मैं विच्रित हूँ कि मैं भी पता करूं कि मुझे नहीं पता था इन चीजों के बारे मुझे दहराएं लगाई है 29 ड्रक्स के लिए साजिस ट्वंटी सेवन ए ड्रक्स की फैनेंसिंग करना देखें लगाई आज नहीं नहीं उसी एक्ट में ग्रिफ्तारी हुई है यही तो मैं आपको बता रहा हूं जो यह खबर चल रही है कि जहरी या जहर पार्टी यह पता नहीं आपको जानकारी तो हम आपको जानकारी दे दे कि उस पर जो यह सांप वाला जो होता है प्रतिबंदी सर्प उस पर वाइल लाइफ एनिमल एक्ट लगता है लेक वो आईपीसी की धारा होती है एंडीपियस की धारा जो ड्रक्स का कारोबार करते हैं ड्रक्स का इस्तमाल करते हैं ड्रक्स का सिंडिकेट चलाते हैं ड्रक् सब्सक्राइब देगा जब टाइम आएगा बेकसूर सीध होगा बेकसूर तो वह है अजिध होगा आप हमें खुद बुला के फिर बिठाओगे ऐसे अब फिर हम आप से बिल्कूल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे मैं यह बोला हूँ जैसे आप भी आपने उसकी बात की हर पिता चाहता है कि उसका बेटा उससे अधा कमा और बिल्क बिग बॉस में जा रहा है इतना वड़ा सुस आजकल तो यूट्यूबर जितने वो भी पैसा कमा रहे हैं चाहे पड़े लिखे हो चाहे ना लिखे हो तो पैसा कमाना किसी के पास गाड ही में ElВils किरफतार है उस पर अरोप है नोड़ा प्लिस में प्रेस् रीलीज ज traveling किया है प्रेस री इस हमारे पास है और उस पर आरोप इस वजह से मेडिया इस मजे से हम ने आपसे पूछे हमने कभी हम आपसे कॉंटेक्ट नहीं करते कभी आपसे सवाल नहीं पूछते आज हम यह सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि हकी कि बिग बॉस ओटीटी का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भी आपसे बा के लिए फैनेंस करता है रेव पार्टियां अलग अलग होती है जिसमें कोई दूचार में आनुमान ना हूजी तो चाती वाड़ के दिखा दूमें कुछ नहीं करता हो कुछ भी नहीं करता है ऐसा काम कुछ भी और इसी चीज़ का में अफसोश है कि कुछ किये बिना उसका नाम पे जोड़ दिया वोजब मोके कुछ कहीं कुछ भी है नहीं तच में सिर्वक्त के अक लाग बार कवाओ हजार बार कितनी वार कवाओ क्था नहीं है इससे कुछ वी इतना भी नहीं है इतना भी कि उनको सदबुद्धिद भगवान जिनों ने ऐसा चीज़े की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो फुलिए मुझे नहीं पता जिस अगर कहना चाहें हैं अब तो उनका रोल ही खतम हो गया अपने बता दिया कि उनन तो कर दिया जो कर दिया जो कर दि उनके उपर ध्यान दों की विए क्या कर रहे हैं किस बच्चे के उपर एलिविशन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मेवारी बनती है तो एक ऐसे माव और सोचे कि आज उनके मावाप किस सीचुशन से जोजर रहे हैं क्योंकि उनके लिए एक बेटा है बस मेरी बात पुलिस वाला उसे क्या कहना जी वे भी कही ना कई पिता भी है एक एक जगे और करेंगे बात अगर आप कह रहे हैं कि चोदा दिन बात दुबारा कुछ क्या बता रहे हो आप अभी तुसाइब करेंगे हम कोई इसको पुन्रा बिरती हो अगर ऐसा हुआ है तो उनसे मिलने प्रश्चाइब करेंगे हैं कि अधिक नंबर दारा मुझे तो पता ही नियुकिस चीज़ के तो कानून के जारकार भी बता सकते हैं सर। पीएफए की जो आपने बात करी पीएफए का ये कहना है कि उनके पास कावी एविडेंस है आडियो है वीडियो है जालो ठीक है जी कहने दो इसके पहले क्या कभी जब जैसे नोडा पुलिस से सामना आमना हुआ पुलिस से क्या इसके पहले कभी एल्विस को लेकर किसी और प तब बस दो गंटे फूच्टा सकर गहर बज़ा हो गी उसके बाद मुलाएद हमें कि विलाष्ट भ्यान अंगित करने हम चले गई लेके मैं उसके बाद बता नहीं अब आप बता रहे हुए जानकारी है कि ऐसा ऐसा हुआ है अब तो कुछ भी नहीं है लेकिन चलो आप कह रहा हुआ दो मान रहे है ऐसा अगर अभर हमें सोचते कि हमारे लड़के ने कुछ किया है लड़का सोचता में ने कुछ किया है जो चार महीने बिते हैं अराम से अपने इस जिंद़ी वैतीत करने लग लगए थै एकुछ है नह तो में पता था क्या चल रहा है अपने आराम देखे वे ते अपने गर में शांते ही जिन्दिगे वह अमेरा लड़का निर्दोस है तो कुछ भी नहीं है पर फर पर इस नहीं है तो मैं क्यों डरने की किशीज़ के पास जाओं कि मेरा यह वह यह अपना आप मेरा वो ओठ जाएगा पर बाकी है अगर हमें लगता की लड़के ने कुछ गल्थी किया तो हमा आप भाउन ही मारती इदर उदर कि एप सोच तो आप इस चीज को जाने के लिए कुछ करने के लिए मिलखी यह दिन ना दे तो यह भी कहा दिया था जब तीन राजयों को पर इस जो रहे है तो तब उन से फोन किया था कि वह कोई वह नहीं यह वांटेट है जाने तो इसको हां तो जब वह पुलिस ने रोका तो फिर आपकी उसमत अलबिस से बात चीज होई तो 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 आपकी उसमत अलबिस से बात चीज होई बोला बाइ लविस जा रहा है पता हूं इनको रोकना है बनो नहीं हमें कोई वांटेट थोड़ी इसको जाने जहां भी जा रहा है तो खबर आश चल रही थी किया तो वह तीन राज्यों के पुलिस डून्टे बता नितना असरग क्या हो गया इसके मतलब क्या हो है तो यह चीजें अब दिखे मैं आपको बताता हूं दिखे हर चीज मीडिया को बिसिकली क्या है अजला ये पुलिस कहती है वही पुलिस इसको चला रही है वही पुलिस जो बोली थी वांटेड नहीं हाँ वही पुलीस नोवर के बाद आज गिरफतार की रही है और गिरफतार भी असा के ले रही है पहले तो सामान भाराए लगी थी 120B, wildlife animal act, अब तो NDPS act लग गया वही पुलिस जो बोली थी वांटेड नहीं है आखिर वो नॉंबर, डिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च बात कैसे प्लट गी? आप जो मीडिया को बने पता ही है प्लट गी को आप पता करूँ नहीं आप दारा लगे आप कैसे मालनों की वह है मुझे तो नहीं पता कि सत्का इन डी पी एक्ट मे Freeman के कौन कौन सी इंडी पियस में धाराये लगा है तब वह अलग अलग अंडी इपेअस की धाराये होती है जैसे आई-पीसी की भार होती है बैसी जो बीया है जिसने केस किया है करवाया है तो अपने तरफ से कसर थोडी शोटेगा है है मैं किसका शूख था लिए काम करना हूं है ओजा जी कि भूला है अच्छा बड़ा दिया मेरा लड़के का अच्छा बना दिया मेरा लड़के का अच्छा अब रिपोडिंग चल रही है जैसे जिसमें हमने देखा तरवात आपको पता भी है तो आप क्या को गओगे हाँ जानतो हूँ इतो कहोगे ना आज नाम बना हुआ हर गहर का बच्चा जानता है तब कि अपकी बाद में यह भी काया कि वार अमारा तर जो सपेर अगेर थे हमारा इस नाम से को लेना देना नहीं वहुं की वीड मेरे को लेड़ा देने नहीं है आप भेफिकर रही है बस कुछ नहीं है मेरा अगवा कहीं कीशिद बात करनी पड़े या करें नूगल कुछ नहीं है अच्छा ही नहीं लड़ सकता है तो क्या बता उसको हटाने के लिए रास्ते से यह चीजे उसको ऐसा कर दिया है अगर उसका रुजान था या है तो तो देखो बात अलग है वागि हम भी पोलिटिक्शन उसको नहीं उतारेंगे क्योंकि वह स्याद इसी चीज का भी हो गया हो कि कि शिवा ऐसा क्योंकि इतना वह उसको प्यार मिल रहा देश में हो सकता किसें सोचा हो कि यह हमारा कंपीटर आ गया मैं यह पता भी है यह क्या वो प्लिटिक्स में इंट्रेस्ट है यह यह श्याद खटरशाब उससे लोगों को लगाओ उसको सम्मानित करने आय थे तो लोगों को यह जाना चाहता हूँ दो मेरे सवाल है बल्की यह अल्विस की यह शुरुवात कैसे हूई यूटूब से अब कुछ बताईगी यह कोलिज के सेकंड एर में शुरुवात हुई थी तो जैसे वे और बच्चों की देखता था यह वाइन मतलब छोटी-छोटी वीडियो वग है जैसे ऑगों शिरा मुझसे वीडियो बन लेता है यो यह हुग हमें तो यह यह पता था भॉई सूप एफ पिर अगरा बनाने लगाई के दिखें मैं एक चीज यह बहुंगा यह कि इस पर आरोप है और आरोप यह कि दावा नोड़ा पूलिस का है कि सापो के जहर का मीडिया का दावा नहीं है इस वज़े से नोड़ा पुलिस ने ग्रफतार किया है सलमान खान की एक बात को लेते विए मैं एक सवाल पूछूँगा कि सलमान खान ने बिग बॉस का जब खतम हुआ था तो एल्विस को सला दी थी कुछ आप लोगों कुछ तो यह पता होगा मैं तो बहुत ज्यादा इस सब्सक्राइश जो इसको लेकर क्योंकि एक चीज बुछ से लोगों ने पूछी जो बोला था कि जरूर पूछना कभी हो कि यह जैसे कोई भी सेलेब्रिटी जैसे बहुत फेमस हो गया पहले आपके लिए तो बेटा ही है घर में जाता होगा भले एक बिग बॉस बिनर एक माबाप के लिए बेटा किता ही बड़ा हो जाए वो बेटा ही रहता है लेकिन क्या अब अगर चीजें हुई अब मिली तो जो वीडियो में गाली गलोच अब शब्द भासा का इस्तमाल क्योंकि आप यकिन जानी कि बहुत छोटे-छोटे बच्चे भी ऐल्विस के फैन है सेवंध क्लास के मैं आपको नहीं मालूँ मैं आपको बता देता हूं क्योंकि मैं मिला हूं यह तारीफ ही समझ लीजे कि सेवंध क्लास के बच्चे एट क्लास के बच्चे थर्ड क्लास के बच्चे यह सब एल्विस के फैन है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता कि बेटा अब तुम्हारी जमेदारी तुम सलिबरिटी जो थोड़ा सा नए तरीके से चलना होगा अब बीग भॉस के बाद की बाद की बाद कर रहे वाप जैसे माले जो वीडियो बणा तुमे कारा है कि जैसे चुटे बच्चे भी देखते हैं उसने कुछ फिछ बीग बोस से पहले एक अट जगे किया का, वीडियो में या बाद में भी गर रहे हैं यार दोस्तों किसाथ जैसे मजाग यार दोस्तों में वो बंद करवाद नहीं है तो आपने वोला है ज़रूर उसके लाल में जो बात ठीक है वो ठीक है उसको उस बात कुमानेंगे हम देखे यह बहुत अच्छी बात हो और यही हर मावाप होते हैं कोई भी मावाप हो सेलिव फाई पर ऐल्विस की मानने कि एक ऐक कॉंस्प्रेशी के तहत ऐल्विस यादो को फसाया गया है पिता अध्यापग नीए का बेटे को हमेसा सलाह दी है वह किसी तरह से किसी भी ड्रक्स में वाट्स नहीं है किसी ड्रक्स के सिंडिकेट में इन्वाल्व नहीं है जेल जाकर उन्होंने मुलाकात की और ये माबाप का कहना है कि एलवी स्यादो पर जो भी आरोप लगे है वो पूरी तरह से बेबुनियाद है और ये लडाई अदालत तक जारी रहेगी एलवी स्यादो कौन नहीं जानता सोसल मीडिया इंफ्लूएंसर फेमस यूट्यूबर जिसे नोडा पुलिस ने गिरफतार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सापो के जहर के इस्तमाल का अब नोडा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद एलवी स्यादो को गिरफतार कर लिया है उस पर IPC के सक्षन के अलावा NDPS की कई संगीन धाराएं लगाई है पूस्ताच के बाद एलवी स्यादो को नोडा पुलिस ने गिरफतार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है ये तो बात हुई OTT बिग बॉस के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है अलविश यादो के पिता और माता जी नमश्कार सुस्मा जी देखिए आपने देखा होगा मीडिया में टीवी में तमाम जगा पर चल रहा है सापो क्या जहर, सापो की पार्टी और तमाम चीजे चल रही होंगी देख भी रहोंगे पहले तो यह बताईए कि आपका बेटा जो एक फेमस है आप खुछ उनके साथ रहते हैं उनकी इतनी फैन फॉलोईंग है अब उसको एक विलियन के तौर पर पेस किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा है आपका क्या कहना जिखो जी यही तो बात करने आया मेडिया की मेडिया से यही बात करने आए जी वो विलियन नहीं है और यह चीजे नेगिटिव टी फैलाना बंद करें रिक्वेस्ट है मेडिया वालों से कि बिना तथ्थो पर आधारी तो बाते ना करें मैं कल से देख रहा हूँ है दो दिन बिजी था परसो में साथ ही ले गया था उसको हम तो एक उसका संबन आया था कि उसको ठाने में आके वो रिपोर्ट करना है अपने बियान लिखवाने है कि सिम्पल अगर हमें पहले हैसा पता हूए कि कुछ होने वाला है बहुत से तरीक के होते हैं ना भी जाते हैं ने मिं अपने का मि uska क्यों पूलिसा पार आद आपका विम्हान की तेस की या होत ता है लेकिन उसमें लिखा हुआ था Current Driving जी एक सो साथ कर नूटिस्ट है तो मगा बिटा चल जल्दी और हम फोन ओन करके आई उसे मिल दिने के सारे मनलब उसके टच में रहे और हमने लोकेशन बेजिए हम जाके क्योंकि वह साब बड़े लेट थे थोड़े से तो हम कही बैट के नोएडा में उनके फ्रेंड्स हैं है जड़िए हमने झाल को डीशिख दाए है खर फारषे साथ हम हारे तो हम और हमकेशन भी बेज़ दे हम लिए सब्सक्तिया को फिए हम लेजल ले लिफ ले जाएंगा में आं से बात करेंगे घल एक साथ ह Master मखें एक कि उसके बाद हमें पताल नगा कि वह साथ के लिए मैं तो साथ थे, कि ऐसा हो गया जी, कल में गया हूँ फिर में, से मिलने, क्योंकि मैं तो समली नहीं पाया इस चीज को लेकि कि आये किस काम के लिए थे, और अंदेशा होता हुता है कि इसमें तो कोई गिर्फतारी हो यह नहीं सकती, अब वो तो खेर परसासन जाने जी वो तो उ यूजी सलतर पड़ी कि भई उसने कबूल कर लिया, यह कर लिया, अब पापजी मेरे को तो कई रोका ही नहीं है, और सीधा मेडिकल कराया और भई, यह ले आए, तो समा जी आप मिली अलिए से, तो तब मैंने कहा कि यह क्या चल रहा है, इसलिए मैं आज रुकिया मेडिया क्योंकि अपनी बात रखी जाए, और आपक हमेडिया कि हम अपनी बात रख कर देनेवद है, क्योंकि किसी का भी बेटा ऐसे जुरम में यह जूटे जूरम में, सच्छे में, तो यह पिडा यह है कि कुछ किया नहीं है, व्यालकि कि अड़िया से आप मिले गए, मैं जेल में है , किस अलत हुई है , क्या बात्चीत हुई बात्चीत हुई ए कि इसके फैंस भी जनना चाते हैं , बेलगुल ठीक है वह और उनके फैंस से Minor कहना है, बहगवान उसको प्रेकरे कि उसको जिक्षए करने के सकति innovations कि जितने दिन भी जो भी अब कानून से उपर तो क्या है, अब तो क्यों कि कानून के उसमें चले गए हम, याई पाले का भे भरोस्य है, उसकी सरण में हैं, और बस प्रे करें बखवान से कि उसको महार रहने कि जितने दिन भी उसका महापे है, जो भी मुझे नहीं पता इन मैंने पहले कि मुझे नहीं बता इन चीजे को क्या कारवाई होती है, वकील कर ली अमने सिंपल बस, वकरत रहेगा जो भी और आज मैंने सोचा कि ये ने अग्रिटूटी जो मेडियाम फहल रही है, भाई ऐसा मत करो प्लीज, आप भी हैं जिसमें मेडिया की बाते मेडिया अब भी हैं वो था ही नहीं नहीं ना कभी वो उसमें गया है, मैं कह रहा हूँ कि जितने भी दुनिया में पूरा परसंट है, मैं ठोक कहता हूं, दावा करता हूं, वो हमारी परवरेश है, ऐसा काम में बिलकुल सनलिप्त नहीं है, बिलकुल भी, क्यो दाले लगाई, किस इनने लगवाई, सब को सब पता है, पीछे बैक में कोन काम कर रहा है, प्यप फेवारे हैं जो, जिनकी लेडर वो है, उनके संट्रक्शन में जलता है, मैं लगा गांधी जी बड़े राजवादमी हमारी कहां तक कर रहा है, उन्हों कर रहा है, क्यों किया है, यह वीड़ जब पहला केस नोड़ा पुलिस ने दर्च किया था और F.I.R. में Elvis का नाम आया था तब आपकी Elvis से कोई बात्चीत हुई थी कि बेटी क्या है क्या आरूप लग रहा है साब के जर्ट तब उस दौरान का भी कोई बात्चीत हुई थी Elvis से इस मसलेपन देखो जब यह चीजे ह होती है तो वैसे हमें विश्वास था पूरा कि वैसा पुछ नहीं है पर फिर यह पिर आपसे आप सी बात्चीत हो ते हुए जह हमें यह पता है कि कि सी भी तरीक की कोई उस है और शुर मेरे घरी नहीं गए मैंनी आया तो आरूप कैसे लागा हो गया जब आया ही नहीं अधिना बेकसुर के अंदर टाल रखा है अधिए अधिके आप हिम्मत रखिये इसमत के आगी रखे जी इना तो मेडिया वाला नमारे के छोट रख्था हमको हमारे गर में को याग लगा जाए इतना इतना प्रोबिकेंट ने इसे रहूं को निए ऐसे अपलिकी एफाईर देता किया मेर अकुत कर रही है कूछ करके हो तो कैसे मालू मैं अपको नहीं पता है जाए या उन्हीं पता है और मुझे दफलफलगा पता उसका मेरा फ्रेंड़ी प्रेंड से बिल्गुल अबयवार और आपने देखिए उसके वीडियो बगएरा कैसे बड़े में के साथ हस्ता खेलता रहता हूँ अवे उसके पेखिए कि किया अज़ इस पगड़ो इसको करो सड़े को खराब कर आगे जाके कहीं क्या पता कौन कौन काम कर रहे कुई इसके बैक में की किसी को क्या है कि क्योंकि सीम साथ भी आए थे कर दो अगर चाहिए उसको कोई भी शियम आपको अगर आपका शियम तो वो भी आ उसने अच्छा काम किया था बच्चे ने आगया को यह अगया को यह अगर भी आता श्याद नहीं आता तो आप चीए शियम को उससे कुछ लोग उसके साथ जोड़ दिया है तो बीज एपी का हमारे घर में पटने नहीं कि अंजा आपसे आप करना कि दो जाहunci को अपको इसको आपको आप कर दूगारों मैं कैसे मान खर दूगा कि मैं आपको आपको आपcken पोловा पर्षवाण बच्चोग क्या है, है नहीं कुछ भी, हमारे घर में बात नहीं होती थी, मैंने यह कहा है कि मैं उसको खुद लेके गया हूँ भी इंगे पिता बेटा चलो जल्देश निमट के आते जो लिखनाय लिखवा लेंगे जी और भी काम है हमारे जी और चलो पापाजी आज ही कर लेते हैं अग कर खालम मेरे मेरी लड़की विधारी से रहती हैं उनके घर में चूला नेजय बहुकर निलग वग रही हमें उलकी सर्य कि बताओ निर्दोस्य हमें भी पता है छोट, यो bilateral को मैंमें आदालत यहां जोटा यह दिन वापसी कोई यह दिन वापिस हो जाएगा सब कुछ वो तो होगा ही होगा डाइफिनेट होगा आदालत से लेकिन यह चीजे यहां तक आई क्यों कि इन दिनों के परभाई करते हैं कि हमने कुछ किया नहीं हमें डरने के आउशकता नहीं पापाजी पलानी यह चीज रेव पार्टी है हमार यह तो तक तक तो बात ही हो अरे बात क्रहए थी बहुत है कर दो दो दूटे जा तो फोल यह जा निए और उनने क्या की आए मेरा एक सवाल देखिए मैं यह बोलना हूं कि जैसे आपने मीडिया के बात की तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस रेलीज जारी किया पुरी बास सुनिएगा अच्छा और नोडा पुलिस के DCP से मैंने खुद इंप्रूव किया बताओ नोडा पुलिस का यह कहना है कि ज जो नवंबर में पांच लोग गिरफतार हुए थे जिनके पास से नो प्रतिबंदीत सांप जो वाइल डाइफ एप में आता है वो रिकवर हुए थे 20 ml जो सांप का जहर है वो रिकवर हुए था जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया उसकी टेस्ट रिपोर्ट ज़ाई और जो पांच आरोपी गिरफतार थे उनसे ऐल्वीस की कनेक्टिविटी सीडियार कोड़ डिटेल से वह कनेक्ट हुए है और उन लोगों ने बताया कि ऐल्वीस की कई Parties में रेव पार्टी में वो सांप का जहर और सांप लेकर गय थे तो यह कनेक्टिविटी वि प्रेस जारी हुई है और उसमें NDPS की मतलब जो बारे में ग्यान नहीं है कि ऐसे कुछ हुआ है मुझे इतना पता कि मैं अपने बेटे को लेगा तरो बिना पूचे को मुझे एक केस है चुकि नोडा पुलिस का यह दावा है एक वक्ति को उसको गिरफतार किया गया है अभी नियाई खिरासत में चाशीर दाखी लोगे चाशीर दाखी लोने के बाद ट्राइल चलेगा और उसके बाद फैसला होगा आप आहत है और यह हमारे दसकों को दिखा भी कि आप काफी ज्यादा दुखी है लेकिन फिर वहीं बात आएगी लोग पूछेंगे भी क्योंकि हमारा स्पाइन तोड़ने की कोशिस की हाला कि यह भी देखा गया कि समझा होता हो गया उस धगड़े के बारे में आपकी बातचीत कोई कभी अलविस से हुई या उसके बारे में जानकारी हुई हुई मेरे को नहीं पूछा है उसको पूछा क्यों नहीं है उसके बारे मेरे साथ काम करते ते प्धेर करते हैं जो यह सब कुछ चलता होगा सुस्मा जी कभी घर में क्या एल्विस है चुकि आपकी वीडियो संब लोगों काफी देखें आप से काफी लगाओ है उसका कई वीडियो इनफैक्ट हमने आपके देखें जो यह सब कुछ विवाद ल्विस के है कभी मतलब या अपने अपना मत रखते हैं अपना मत करते हैं मापड़ में बच्छों से बात करते हैं पहले जब ऐल्विश जो था छोटा वालग अब जब फेमास वह उसके बाद क्या परिवर्टन आया या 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 यल्विश में कोई में भी असमुक था, भी भी असमुक है, कोई चेज नहीं, कोई आजे मजाग करना, वोई चीजे हैं, वोई आदे हैं, तो आपने सोचा था कभी कि इस तरह से होगा, कि वो जेल जाएगा, उस पर साफ की, ऐसा कोई सोचता है, कोई नहीं सोचना चाहिए, तो, ठीक है जी, क्योंकि हमारी जो है, परते के पिछे बैठ के सब कुछ कर रहे हैं, हम यह नहीं पता किसी ने किया है, यह काम किसी ने नहीं, इंट्रूवी देते हैं, वे तब अंधेर मी देते हैं, हम तापके सामने, फिर भी रोशनी में बैठे हुए, यह हो किया उन्होंने, पता तो उ चर्चा चलती है जेखिए जो सेलिबरिटीज हो जाता है चुकि मैं पत्रकार हूं तो मेरे जिमदारी हो जाती है अगर स्रणक पर मुझे लोग पहचानते हैं एक बहुत खुले से चुकि आप भी माबाप है मैं भी एक किता हूं मेरा एक सवाल है कि जो वीडियोज आते हैं और आजकल चुकि यंग जेनरेशन है लोग थोड़ा सा खुले विचार के हैं तो जो वीडियोज आती हैं जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तमाल किया जाता है और सरफ एल्विस की बात नहीं कई वी यूट्यूबर्स हैं तो कभी आप लोगों ने वो वीडियोज दे करता है एक दो शब्द तो मैं उसको बहुत बड़ी बाते नहीं हुए माले छोटी मोटी आपने बच्चों को सब समझाते हैं वो भी अपना मत रखता हैं भी अपने बात रखते हैं समझे लिता हूँ अभी जो रिसंड का जो विवाद हुआ था ड्रग प्रमफिर आएंग एक मुनववर फारुकी के साथ फोटो जो पिक्चर जगडा आप लोको मालू मैं कि यह जो मुनववर फारुकी के साथ जगडा है उसका नहीं फोटो जो वायरेल हुआ था अप बताओ क्या है नहीं हम तो आप से पूछने घर में चल्चा हो जब आप इसने मुनवर का जि आप सिर्फ जाते इसने जानता सुसल मीडिया मैं अधर जिनता जैता है भी विग जिता था अभी जिता ओड़ी कोर स अब गयाए अभी डिसेंट कप जो बीग बॉस निए थी नहीं तो उसने उसको आउट कर दिया पिछे से उसने गड़े पिछा सार का चेंट को हाँछा ह इन्लीना, ऐल्वीजी ने उसको आउट किया था किया हो गया कि गड़े कुख लगा लिया इसको किसको नसको निख लगा लिया इसको टरका लिया एडाय longailable मैं मैं लगा लुक लगा लाओ किसा कुई बयाद नियु तक कट्हिंभाब नियु डे। किसी को मुद्धे को लेकर अगर ऐसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला उसको लेकर ऐसी नोबत आ गई मैं बताता हूँ एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता है और इस वज़ा से जो चुकी है जी आप अपड़ा से मैं बोलूँ हाँ बिल्कुल बरे में मुझे नहीं पता आप कौन है कोई मुद्धा नहीं इन चीज होगा जी मैं तो बहींगे टीचर हूँ अगर हम मैं ये चीजे रखेंगे जाती दारम ये चीजे मैं तो कोसो दूर हूँ आप माने ना माने आप मेरे जितने स्कूलों में जाए पता करे कि मैं मैं तो ये कहता हूँ बच्चों से कोई अगर बच्चा है कि मेरे साथ चल को जाती वाद अप खिलाता है माले कहता है मुछ जा जो देश को चलाने वाड़े हैं उन्होंने भी कहीना कहीं जो एक अध्यापक है और एक अध्यापक है जी ने गलत कह रहा हूं है अब प्लीज बोली है मैं यही चीज़े हुई थी वहां पर मैच के दो रहाना आपस मैंसे कर लिए वे चीज़े शोट हो चुकी है यह देखिए आप टीचर है अध्यापक के और बिल्कूल आपने बहुत अच्छी बात की और एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए समाज को सही रास्ते पर लेकर जा में ऐसे ही टीचर की जर्वत है लेकिन फिर अब वहीं पूछा जाएगा एक सवाल अगर आप अध्यापक है तो आप और जो आपने फिर बार बार और चुकी देखिए मैं यह सवाल पुछाओ प्लीज इसको नराज में तुको कि इसको लेकर वी चर्चा है हाल फिल हाल में मैं फिर वह बुला कि अगर मैं आप एक अध्यापक है आपकी जिम्यदारी है आपने जिम्यदारी निभा रहे हैं मैं एक पत्रकार हूँ मैं पत्रकार के तोर पर जिम्यदारी निभाओंगा अगर अलविश पहले क्या था वो मतलब नहीं है लेकिन बिग बॉस जब से वो बोलने पर जब खास तोर से नहीं जब वो वीडियो में आता है सोसल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थोड़ा संयम रखा जाए चुकि यह अध्यापक है आपने कभी यह बातचीत की जो विवाद और अभी विवाद हाल फिलाल में चलना तो आपके कान तक एक ख बेलकुल कहूँगा और उसको सम्मझाता भी अग्यापका और सम्मझाऊगा भी आगए और इसकी पिताइभी कर दूँगा। कर देता हूं मैं अगर गलत बात है तो ट delsाहरे नहीं उसका में अम्हीं पापा है अर गलत करेगा वह वो कहीं लगेगा हमें तो आपक को ब़ता है या वो चीज है तो गलत तो गलत ही रहेंगे उसको आप ठहरा नहीं सकते हैं लेकिन हम इस मुद्धे पर बात करने आए हैं उसकी बात करें कि वह भी गलत है बिल्कुल सरासर हमारे बच्छे को अतम करने की कोशिस है तुसमा जी जानती है आपका बेटा इतना बड़ा नडी पीएस एक्ट की लगा दी यह भी एक है कि उसके पास से कोई ड्रग रिकवर नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चलें कि यह सबसे पर लगे कर दें कि दरसल नौंबर में यह केस दर्ज किया था नोईडा पुलिस ने पीएफे जैसा कि एल्पिस के पिता राम उतार जी यह कह रहे हैं पीएफे ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे सेक्टर उन्चास पुलिस थाने में एफाई यार दर्ज हुई थी और बहुत धरानी के बात है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने एफाई यार दर्ज की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक् है और उसके बाद अचाना गिरफतार कर लिया लेकिन अब उस पर रोप यह है कि वह तुन्टी सेवन ए जो एंडी प्या सेक्ट है कि वह ड्रक्स के लिए फैनेंसिंग करता है साजिश में सामिल है उसकी रेव पार्टी में साब के जहर का इस्तवाल होता है वह ड्रक्स का स कोई कुछ भी लगा दे इंचे जोंगा कोई दुक थोड़ी ना है ठीक है पर हम तो एक ही चीज गहेंगे कि आप एक भार पुछोगे यह लाग बाद पूछोगे हमारा लड़का बिल्कुल बेकसूर है बेकसूर वे कि ऊश्का उश्या गया है बिल्कुल अज जिसने फश जो ए धारा होती है नडी पीए सेक्ट की वो मैंने चुकि सुसांत के दौरान कवर किया था मुंबई में रहते हुए इन डी पीए स्की जो एक धारा होती है तौन्टी सेवन ए एंडी पीए समें वहता है ड्रक्स की फैनेंसिंग करना अच्छा खरीद फरोग्त करना फैनेंसिंग करना तो यह जो कानून के सलाकार उसमें यह बांते हैं कि बहुत आसानी से जमानत प्लीज आपी लीजे बहुत अगर यह बहुत पता ने चीज यह जोगा यह जाए पाले कर पूरा विस्वास है कि शायद जल्दी हो जाए बाकि चलो हमें तो नहीं पता है इन चीज हो कि इलकोल भी जान नहीं चीज हो कि अगर नवकील से बात कि हमने पारी बेब उनिया लगा कितने जिन पुछ रह ले कि को आफ़यां में दो सुनिंहीं यह हमें नहीं पता कि हमें नहीं पता है को 24 गंटां पता हमारे ःता इस जा शाए ऑटकर इसी से ख़ल आ हो रहाएं кोड कि यह यह चीज से पहुआ पहुंच गाया यह सैन नहीं हो रही है प्भी बोह आइतने ब草ं वह यूटूबर Besides YouTube अ कि ऐसा इसमें क्या पिछ्छे लग गए इसके क्या देख लिया इसा कोई कुछ भी लगाए मा कि ऐसा कुछ भी नहीं है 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 कि हमें जीने का अधिकार नहीं है हमारे लड़के को जीने का अधिकार नहीं है यह बते हैं तो पिछले चैनल पे भी कहा हूँ कि मुझे हजार जनम मिले पिता बनने के लिए तो मैं ऐसा ही बेटा चाहूं जैसे मेरा है इस चीज के लिए हम सिर्फ जुकाएंगे भी नी क्योंकि हमारा लड़का बेकसूर है कि नजरे आजी कुछ भी सिच्वेशन है हमारी नजर नहीं जुकिए है अगर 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 अजुकिए पालिक का है और यहीं अपील करने आया आप लोगों से बस इसी बारे में कि उसकी करें देखें मत दिखाओ अच्छा ही आप उसकी बुराई भी ना मतलब इस तरह की अपने तरफ से बिना उसकी चीजे ना करें आप से जो वाजीब सवाल है वो पूछा और देखिए ख़वर चल भी रही है यह बास तो सच्छाई है क्या आपके वाजीब सवाल के जबी जी चोड़ो आप इस इंची जोगमत करो आप चोड़ो नहीं चाहिए बिल्कु लगजरी गाड़ी ओने ची बिक बॉस विनर है पैसे कमा रहा है नहीं आपको आपको वाज़ार डिली थी वेगनार मैं आपको ऑनियर कह रहा हूं किसी सक्स के पास गाड़ी होना पैसा होना अगर अपनी ओ मेनथ से कमा रहा है तो कोई जूर्म नहीं है आपको यहीं बता दे रहा हूं आपके साब करण करोट है मैं उस ताम दिमाग लगा लिए पैसे ना ची प्लोट दे देना चारो भाईो ने ले लिया था अपना जितनी जमीन थी उसके बदले में उस पहर बना रहे तीन साल होगे दिरे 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 पैसा जो तन खा का हुआ रहा हो और भी है खुछ वो भी कर रहा है अपना बीडियो में तो फिरमाल थोड़ा सा लोगों को दिखाने की करता है यह है वह है ओर चीज है वह कलए अश्ता अष्मुप वह वे दस बाई दस के कमरे में लेटता है वी भी आके हम खाट पे सोते हैं भाई आपके भी आपके बेटे का आपके प्रकर रहेगा लेकिन जो आपने बात बताई उससे थोड़ा सा तो मैं विच्रित हूँ कि मैं भी पता करूं किल से जाके मुझे नहीं पता था इन चीजों के बारे मुझे दहराएं लगाई है 29 ड्रक्स के लिए साजिस 27 ए ड्रक्स की फैनेंसिंग करना देखिए अज लगाई आज नहीं उसी एक्ट में ग्रिफ्तारी हुई है यही तो मैं साप वाला जो होता है प्रतिबंदी सर्फ उस पर वाइल लाइफ एनिमल एक्ट लगता है लेक्ट वो आईपीसी की धारा होती है एंडीपियस की धारा जो ड्रक्स का कारोबार करते हैं ड्रक्स का इस्तमाल करते हैं ड्रक्स का सिंडिकेट चलाते हैं ड्रक्स के लिए पैस जब टाइम आएगा बेकसूर सीध होगा बेकसूर तो है अचीध होगा आप हमें खुद बुलागे फिर बिठाओगे ऐसे अब फिर हम आप से बिलकूल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे पिप्र में यह बोला हूँ जैसे आप यह आपने उसकी बाद की फज़ दे के हर पिता चाहता है कि उसका बेटा उससे जादा कमा और बिल्ट बिग बॉस में जा रहा है इतना वड़ा सूशा आजकल तो यूट्यूबर जितने हैं वो भी पैसा कमा रहे है चाहे पड़े लिखे हो चाहे ना लिखे हो तो पैसा कमाना किसी के पास होना अगर वो मांदारी से अपनी मेनस से कमा रहा तो यह कोई जुर्म नहीं है एल्विस के पास पचास गाड़ियां हों हमें कोई अतराज नहीं है दो हमने कभी ख़बर चलाई लेकिन हां यह भी एक कड़ी सच्चाई है कि आज की डेट में एल्विस किरफतार है उस पर आर सवाल नहीं पूछते आज हम यह सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि हकी बिग बॉस ओटीटी का विजयता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबाप परिशान है इस वज़े से हम भी आप से बात करना चाहते थे हम चाहते थे कि आपकी बात लोगों तक पहुंचे कि क्या यह जो ड्रक्स का आरोफ है कि वह ड्रक्स यूस करता है ड्रक्स के लिए फैनेंस करता है रेव पार्टियां लग अलग होती है जिससे कोई क् दूचार मैं आनुमान ना भॉक्त भेके दिखा दूने। कुछ नी करता हूँ कुछ भी हैं क्ठी इसा काम कुछ भी ohosh पर इसी चीज़ कहा में अफसोच है कि कुछ किये बिना उसका नाम भी जोड़ दिया, वो जब हो के पुछ कहीं कुछ भी है नहीं तच में इसनी है इस जोके सरवक्त के इन ज़ार कर आओ, लाख वार कर आओ, हजार बार कितनी बार कर आओ नहीं है इस इजरेशन कुछ भी इतना भी नहीं है इतना भी उनको सदबुद्धिदे भगवान जिनों ने ऐसा चीज़े की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वो भी नोड़ा पुलिस जो अगर कहना चाहें आप उनको अब तो उनका रोल ही खतम हो गया सदा आपने बता दिया जो कर दिया जो नहीं अभी 14 दिन की नहां चाहूंगे जिनके एंज्यू के थ्रू यह चीज हुई है कि एजे माँ सोच के देखो और जो उनके प्याफए वाड़े हैं उनके ओपर ध्यान दो कि विक्या कर रहे हैं किस बच्चे के ऊपर एलिविशन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मेवारी बनती है तो एक ऐजे माव उसोचे कि आज उनके मावाप किस सीचुशन प्योजर रहे हैं कि उनके लिए एक बेटा है बस मेरी बात पहुंचे तो मेनका गांदी जी तक पहुंच जाए यह जीज़ नवड़ा पुलिस वाला उसे क्या कहना जी वे भी कहीना कई पिता भी है एक एक और करेंगे बात अगर आप कहरें कि चोदा दिन बात दुबारा कुछ क्या बता रहे हो आप अभी तुसाइब करेंगे हम कुई वही इसको पुन्रा बिटती होगर ऐसा हुआ है तो उनसे मिलें कि उससे करेंगर मिल जाएंगे तो कि उसा है कैसा मैं कहा रहाा आप उने पता करूंगा मैं जाकी कि वही क्या हुआ है क्नई मुझे नहीं पता बिलकुल है क्योंकि हम इन चीजहों है पड़े नहीं कभी भी पता ही नहीं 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 कि हमारी तरफसे यह यहज़दार्धा इसके पहले क्या कभी जैसे नोड्या पुलिस से सामना हुआ क्या इसके पहले कभी अल्विसको लेकर किसी और पुलिस से सामना हुआ न्वम्बर मौदा व्यग विलाय था इसको जब ये केस हुआँ था त्ब adesso दो गंटे पूच्टास कर गहों जाओ उसके बाद मुलाएद हमें की विलाष्ट भ्यान अंगित करने हम चले गई लेके मैं उसके बाद बता नहीं अब आप बता रहे हुए जानकारी है कि ऐसा ऐसा हुआ है हुआ तो कुछ भी नहीं है लेकिन चलो आप कहरा तो मान रहे हैं कि ऐसा अगर हमें सोचते कि हमार अब बाद आप बैठे वे तबने गर में शांते ही जिन्दिगा अब अमेरा लड़का निर्दोस है तो कुछ भी नहीं है अब एक ही बात कहता हुए नहीं है तो मैं क्यों किशीजी के पास जाओं की मेरा यह हॉए वो है मैं तो अबना आप मेरा वो अठ जाएगा पर बाक कि अगर हमें लगता कि लड़के इनने कुछ गल्थी किया तो हमां हत्पाउं नी मारती दर उदर तर तो सोचो आप इस चीज़ को जाने के लिए कुछ करने के लिए मलकी यह दिन ना दे तो यह भी क्या दिया था जब तीन राजयों के पर इस जो रोड़ा था था तीन रा तो फिर आपकी उसमत अलविस से बात चीज़ हुई तो हमने आपको आई रहा था था तो यह क्या चल दिया जी मेडिया में क्या चलना में वह आजा भई घर तो वो राज रोड़ इसली बुलाय था हमने कि रोड़ आतू पताय भी लग जाएगा इनको तो वह उन्हों को जाने जहां भी जा रहा है को खबर आज चल रही थी तो वह तीन राज्यों के पुलिस डूंटे बता नितना सरग क्या हो गया इसके मतलब क्या हो है तो यह चीज़ें अब तो यह मैं आपको बताता हूँ हर चीज मेडिया को बिसिकली क्या है यह पुलिस कहती है कोई जहां डेश को चला रही है मैं कौंगा विकि हम लेकिन मैं कहले जब भी उस पुलिस वालों ने नावर्डा पुलिस से कंट्रक्ट किया था यह हमें जान का था कि वह एसा कुछ भी अब ही नहीं है अब देखें लेकिन वही बात हुई ना वही पुलिस जो बोली थी नहीं है आखिर वो नॉंबर, डिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च बात कैसे प्लट भी? आप जो मीडिया को बने पता ही है प्लट भी? आप पता करूँ नहीं आप दारा लगे आप कैसे मालनों की वह है? मुझे तो नहीं पता जिन दारा होगी, हम पता करके फिर आ पर एक कुछ थी की कौण कौण सी NDPS में धराये लगाई है तब वो अलग अलग ंडेपयस की धराये होती है, जैसे IPC की धराय होती है, वैसी-वैसी धराये होती है जिसने केस किया है करवाया है तो अपने तरफंचे कसर थोड़ी छोटेगा वो तो है मेन बात तो यह ना कि कितना भी जोट गो लो जो बहुत ना पावरफुल आदमी हो गऊ जो भी है ऐसा थोड़ी है वाइल लगवाया उसके कोण जहर कहा बेच रहा है कोण क्या कर रहा है इसका नाम जोड़ना आपके लिए काम कर रहा हूं है ओजा जी कि लहाँ जा अचा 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 बस बना दिया मेरा लड़के का अवरा अब रिवोड़िंग शल रही है जैसे जुश में हमने देखा आपको पता भी आप से कोई पुछ आप अलुशादो को जानते हो तो आप क्या का होगे हाँ जानतो हूं यही तो का होगे ना आज नाम बना हूआ है ह क्या लेना देना मुवात देना हूँ ठीक है जी लेकिन अब चीजे संब्लनी रही नहीं मतलब हमारे तो कड़ी जूना रही क्योंकि हमी चीज़ंपड़े नहीं का भी भी बेटा यह कहत रहा है पापजी मेरा को लेना देना नहीं है आप ए फिकर रही बस कुछ नहीं है मे यह भी एक है, अगर आप ही कहा है, पुल्टिकल एंगल जैसे आप बता रहे थे, पिछले बाले बता रहे दे कि वह उसको वो टिकट का दावविदार भी माना जा रहा था, एक्षन का दावविदार लट सकता है, तो क्या बता उसको हटाने के लिए रास्ते से यह चीजे उस अगर उसका रुजान था या है, तो देखो बात अलग है, वागि हम भी पॉल्टिक्शन उसको नहीं उता रहेंगे, क्योंकि वह स्याद इसी चीज का भी हो गया हो, कि कि शिवा ऐसा लगा हो, क्योंकि इतना वह उसको प्यार मिल रहा था देश में, हो सकता किसे न सोचा हो अगर हमारा कम्पीटर आ गया, क्या पाता भी है, क्या वो प्रटिक्स में इंट्रेस्ट है रिसको लोगो को लगाओ, इसको सम्वानित करने आय थे, तो लोगो को लगाओ कहीं, कहीं कुछ इसको ना कुछ कर दे, क्या रहे हैं, मुझे भी आसा काफिला चीए, हसमुक तो ह मुझे भी आसा काफिला चीए, जैसे कीटर साब के पिछे चला था, तो लोगो ने सोच लिया, शायद पोलिटिक्स ना जोएन कर लेए कभी, ऐसा हो सकता है, अच्छे, मैं ये जाना चाहता हूँ, दो मेरे सवाल है, बल्कि ये अल्विस की ये शुरुआत कैसे हूई यू मतलब छोड़ी चोड़ी वीडियो वगारा, तो इसको शोग था, फोन जैसे आया मुझसे वीडियो बनवा लेता हूँ, तो हमें तो यही नहीं पता था भाई साब उस टाइम की यूट्यूब होता क्या है, मैं तो बल्कि उसको मत क्या है, सादे फोन लेके चलता रहता है, यह वीडियो बनाई, यह वीडियो बनाई, वह देरे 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 फिर, हमें भी बता चल गया, बस फिर अपने वीडियो से बनाने लगाई, फाइनल एर तकाता, देखें मैं एक चीज यह बोलूँगा, देखें उस पर आरोप है, और आरोप यह दावा नोड़ा पुलिस क है कि सांपो के जहर का, मीडिया का दावा नहीं है, इस वज़े से नोड़ा पुलिस ने ग्रफतार किया है, सल्मान खान की एक बात को लेते वे मैं एक सवाल पूछूँगा, कि सल्मान खान ने बिग बॉस का जब खतम हुआ था तो एल्विस को सला दी थी, कुछ, आप लो पूछना कभी हो, कि ये जैसे कोई भी सेलिबरिटी जैसे बहुत फेमस हो गया, पहले आपके लिए तो बेटा ही है, घर में जाता होगा, भले एक बिग बॉस बिनर है, एक माबाप के लिए बेटा किता ही बड़ा हो जाए, वो बेटा ही रहता है, लेकिन क्या, अब अगर चीजें हुई अब मिली, तो जो वीडियोज में गाली गलोच, अब शब्द भासा का इस्तमाल, क्योंकि आप यकिन जानी कि बहुत छोटे-छोटे बच्चे भी ऐल्विस के फैन है, सेवंध क्लास के, मैं आपको नहीं मालूँ, मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि मैं म मैं मिला हूँ, यह तारीफ ही समझ लीजे, कि सेवंध क्लास के बच्चे, एट क्लास के बच्चे, थर्ड क्लास के बच्चे, यह सब एल्विस के फैन है, अगर आपको नहीं पता है, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ, मैंने बताया कि घर में भी हैं तो क्या उनको यह बता रहा हूं तो क्या मिलें तो लिविस को बताएंगी कि बेटा अब तुम्हारी जिम्मादारी तुम सलीबरिटी जो थोड़ा सा नए तरीके से चलना होगा छीले की से बताए हैं अरे सा टारएहर है यार दोस्तोस में साठी ओधार अरिजन के अध्यार्ड एग कि बीडाव शीमिए विडेयो की आप आप कर रहा हैं है हैं अगanic फैरो चाहर बहुत करतों अभलत वाद में डिया है ऽीच ने कृट फ्राइद एंगः। फिडियोर से क यही हर माबाप होते हैं कोई भी माबाप हो सेलेवरिटीस कोई भी हो लेकिन यह जो माबाप होते हैं वो यही बिलकुल accept करते हैं कि अगर ऐसा कुछ है तो उसको भी बदलाओ करेंगे लेकिन सीधे सीधे ये आरोप लगाया PFI पर Elvis की मान ने कि एक कॉंस्परेसी के तहट Elvis यादो को फसाया गया है पिता अध्यापक है इनका कहना है कि अपने बेटे को हमेशा सलाह दी है वो किसी तरह से किसी भी ड्रक्स में इंवाल्ब नहीं है किसी ड्रक्स के सिंडिकेट में इंवाल्ब नहीं है जेल जाकर उन्होंने मुलाकात की और ये माबाप का कहना है कि Elvis यादो पर जो भी आरोप लगे हैं वो पूरी तरह से बेबुनियाद है और ये लडाई अदालत तक जारी रहेगी Elvis यादो कौन नहीं जानता सोसल मीडिया इंफ्लूएंसर फेमस यूट्यूबर जिसे नोडा पुलिस ने गिरफतार किया है आरोप लगा है रेव पार्टी में सापो के जहर के इस्तमाल का अब नोडा पुलिस ने कई महिनों की तफ्तीज के बाद Elvis यादो को गिरफतार कर लिया है उस पर IPC के सक्षन के अलावा NDPS की कई संगीन धाराएं लगाई है पूस्ताच के बाद Elvis यादो को नोडा पुलिस ने गिरफतार किया उसे 14 दिन की नियाई खिरासत में जेल भेज दिया है ये तो बात हुई OTT Big Boss के विनर की जिसकी काफी प्रसिद्धी है लोग उसके फैंस काफी जादा है लेकिन जब एक बेटा जेल में होता है तो उसके माबाप पर क्या गुजरती है ये भी जानना जरूरी है और इसलिए हमारे साथ मौजूद है Elvis यादो के पिता और माता जी नमश्कार सुस्मा जी आपने देखा होगा मेडिया में, टीवी में तमाम जगा पर चल रहा है सापो क्या जहर, सापो की पार्टी और तमाम चीज़ें चल रही होंगी देख भी रहोंगे पहले तो ये बताईए कि आपका बेटा जो एक फेमस है, आप खुद चुनके साथ रहते हैं उनकी इतनी फैन फॉलोइंग है अब उसको एक विल्लें के तौर पर पेस किया जा रहा है आपको कैसा लग रहा है, आपका क्या कहना है दिखो जी, यही तो बात करने आया मेडिया की मेडिया से यही बात करने आए, कि वो विल्लें नहीं है और यह चीजे नेगर्टिवीटी फैलना बंद करें रिक्वेस्ट है मेडिया वालों से कि बिना तत्थों पर आधारित बाते ना करें मैं कल से देख रहा हूं है, दो दिन विजी था परसो में साथ ही ले गया था उसको, हम तो एक उसका संबन आयत है कि उसको ठाने में आके वो रिपोर्ट करना है, अपने बियान लिखवाने है सिंपल, अगर हमें पहले ऐसा पता हूँ कि कुछ होने वाला है तो बहुत से तरीके होते हैं, ना भी जाते हैं हमसे तो पुलिस वाले जाने की कौन से संबन के तहत क्या होता है लेकिन उसमें यह लिखा हुआते है कि इसमें आपका व्यान अंकित किया जाना है जी, एक सो साथ कर नोटिस था जाते है वहाँ पे लोकेस न भेज़ दिया हमने, वहाँ से बात करेंगे सिंपल हमें रुक गया, वकील थे साथ एक उचले गए साथ उसके बाद हमें पता लगया कि वह तो भई हरासात हम भेज़ दिया चोदा दिन की में जैसे सुचना है, मतलब साथ थे कि ऐसा हो गया जी, कल में गया हूँ फिर में, से मिलने क्योंकि मैं तो समली नहीं पाया इस चीज को लेकि कि आये कि इस काम के लिए थे और हमें अंदेशा होता है, वकील साथ भी यह कह रहे थे कि इसमें तो कोई गरिफतारी हो यह नहीं सकती अब वो तो खेर परसासन जाने जी वो तो उनका काम है, मुझे तो पता नहीं है किस चीजगा क्योंकि हमारा ना कोई बैकरांट ऐसा फैमिली और ना हमें चीज़ों से कभी गुजरें हैं और श्याद कोई भी नहीं गुजरना चाहेगा तो उसके बाद हमें कल बेटे से मिलने कया हूं तो हमने पूछा भई कल नूजी सलतर पड़ी की उसने कबूल कर लिया यह कर लिया और पापाजी मेरे को तो कई रोका ही नहीं औ जब अपनी बात रखी जाए और आमें आक भी है क्योंकि किसी का भी बेटा ऐसे जुरम में या इस तरह कि जूटे जुरम में सच्छे में तो वही है पीड़ा यही है कि कुछ किया नहीं है क्या आप जब ऐल्विस से आप मिलने गए जेल में है किसा हालत में है क्या बातचीत हुई है किसे फैंस भी जानना चाहते हैं जो सके फैंस जुरम ठीक है ओ और बगवान उसको इसे प्रे करें कि उसको यह चीजे करने के सकती कि जटने दो भी आप कानून से उपर तो क्या है अब तो क्योंकि कानून के उसमें चले गए हम यह और प्रेस्की सोरह में है और भष्मार कंवान से कि उसको महार रहने कि जितने दिन भी इन चीजा़। पूर मैंने नहीं नहीं कारवाई हो उता हैं किया कारवाही स citrus हं वित्ती थाथ हिर भाहि मैंने तरहानास करेंस जो भी शुचें गुरी वारी corridor में जए अब नहीं करना हो इंक धाया है हमारे फैमिली बैग्राउंड चेक करिया बिना तत्थो पे अधारित बात करिए कि अरे कहां है रेव पार्टी हुई होगी लाओ मेरे बेटी की टिकट कहां एंट्री कि उसने किसको क्या किया लाओ उने कुछ सामने हम बेद पता लगे अर्फ दोरान वो यहां पर है नहीं ना कभी वो उसमें गया है मैं कह रहा हूं कि जितने भी दुनिया में पूरा परसेंट है मैं ठोक कहता हूं दावा करता हूं वो हमारी परवरेश है ऐसा काम में बिलकुल सनलिपत नहीं है बिलकुल भी क्यो दाले लगाई वो किसने बाई सब को सब पता है पीछे बैक में कौन काम कर रहा है यह फेवारे हैं जो जिनकी लेडर वो है उनके संट्रक्शन में जलता है मैं बिलका गांदी जी बाई बड़े राजवादमी हमारी कहां टक कर रहा है उन्हों है क्यों किया है यह वीड़ उठा लया आठ महीने पह काड़ लाया और यह करके सब शड़े अंतर के तहत किया गया जी बाकि अब यह है कि अच्छा मजी जब जब पहला केस नोड़ा पुलिस ने धर्च किया था और F.I.R. में अल्विस का नाम आया था तब आपकी अल्विस से कोई बातचीत हुई थी कि बेटी क्या है क्या आ किसी भी तरीक की कोई उस है निए उसरा आप मेरे घरी नहीं गये मैं है नहीं आया तो आरोप कैसे लगा हो गया जब आया है यह आप आप इस चीजे ग्राउंड पे भी लेवले पर सोच ना खुद अपने आपको रखके सोच ना कि आपकी मुझू कुछ है नहीं तो यह च आपको नहीं तो मेडिया वाला हमारे के छोट रख्या हमको हमारे गर में कोई आग लगा जाए इतना इतना प्रोवगेंट आप भला दिया नहीं नहीं आप रूह को नहीं मैं ऐसे अपली की एफायर करवा दी अगर दो अगर दोशी होता तो मैं बहुत कुछ कर देता क्या कुछ करके हो थो कैसे मालू मैं आपको नहीं पता न्यौधल करता है तो नहीं पता मुझा पता उत्त मेरा पैरेंड ये अब नहीं देखे लिए वीडियो गएरा कैसे हमने में के साथ हस्ता खेलता है हो किया कितना संगर्श किया इसने लोगों ने वो देख लिया उसका वाई यहाज इसको पकड़ो इसको करो साले को खराब कर आगे जाके कहीं क्या पता कौन कौन काम कर रहा है कोई उसके बैक में कि किसी को क्या है कि कल को क्योंकि सीम साब भी आये थे कि समानित करने का अगर चीए ता उसको कोई भी श्याम को अगर आपका अगर अच्छा काम किया था बच्चे ने आगया को यह रहता श्याद नहीं आता तो आना भी चीए श्याम को उससे कुछ लोग उसके साथ जोड दिया थे बीजेपी का है मेरा तो बच्चा इनने डू कि अगरा अगर अँदेशा होगी यह पकड़गे बच्चों को कर रहे हैं नहीं करोंगे क्या यह मना कर दो गया हूं की मता हो आप जब एलविस के पास जेल में गये तो आपने पुचा कि बेटा यह क्या है यह बातचीत एक्सिट अब तक तो मैं साथी था सर तर क्या है है वही नहीं कुछ भी हमारे घर में बात नहीं होती थी मैंने यह काहा कि मैं उसको खुद लेके गया हूं भी इंगे पिता बेटा चलो जल्देश निमट के आते जो लिखनाय लिखवा लेंगे जी और भी काम है हमारे जी और चलो पापाजी आज ही कर लेते हैं अगर हमें मेडरा हैरे जहीं मेड़ा है अ मारी खीलाप और आज से चल रहा है हां जिसा पता नहीं है और हम हम दों जात्या दोगों जये जार हूं प्लटा दोगे उमारी यह लगा तीन देन खाना खाया हो लिया हमने, मेरी नाइंटी एर्स की मदर भी खाना नहीं खा रही है, मेरी लड़की विदेश रहती है, उनके गहर में चूला निचवट रहा है, हाँ भूक नहीं लग रही है, हमें, प्रूग निर्दोशा हमें भी पता है, कल को लेकिन यह चीज यहां तक आई क्यों, कि इन दिनों की मरभाई करते हैं, रहा है कि अमने कुछ किया नहीं हमें डरने के आउशकता नहीं पापाजी, भलानी यह चीज, रेव पार्टी यह हमारे अपकी पार्श नहीं परसो तक तो बात ही हो रही थी भाही, अपने हमें बा आपके लास्ट व्यान होने, अब तो वो जाने उन्होंने क्या किया है, अब तो प्याइफ में खुश होगा बहुत है, मेरा एक सवाल देखिए, मैं बताओ जी बोलना हूँ, जैसे आपने मीडिया के बात की, तो दरसल नोडा पुलिस ने एक प्रेस रेलीज जारी किया, पुरी बात सुनिएगा, और नोडा पुलिस के DCP से मैंने खुद इंट्रूव किया, नोडा पुलिस का ये कहना है कि जो नवंबर में पांच लोग गिरफतार हुए थे, जिनके पास से नो प्रतिबंदित सांप, जो वाइल डाइफ एप में आता है, वो रिकवर हुए थे 20 ml जो साप का जहर है, वो रिकवर हुए था, जिसको जैपूर के टेस्ट लेब में भीजा गया, उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई, और जो पांच आरोपी गिरफतार थे, उनसे ऐल विस की कनेक्टिविटी, CDR कॉल डिटेल से, वो कनेक्ट हुई है, और उन लोगों ने बता प्रेस रिलीज जारी हुई है, और उसमें NDPS की मतलब जो ड्रग हुआ है, मुझे इस बारे में ग्याननी है, यह ऐसे कुछ हुआ है, मुझे इतना पता कि मैं अपने बेटे को लेगा, तर बिना पूच्छे को, महाँ पे, मतलब सीधा हो लेगे, नहीं आच्छा, चली है, इसके मुझे एक केस है, चुकि नोडा पुलिस का यह दावा है, एक वक्ति को उसको गिरफ्तार किया गया है, अभी नयाई खिरासत में चाशीर दाखी लोगे, चाशीर दाखी लोने के बाद ट्राइल चलेगा, और उसके बाद फैसला होगा, आप आहत है, और यह हमारे द किसी यूतीवर ने दरजकराई कि हमारे साथ मारपीट की हमारा स्पाइन तोड़ने के कोशिस की, हाला कि यह भी देखा गया कि समझता हो गया, उस धगड़े के बारे में अपकी बातचीत कोई कभी अलविस से हुई या उस आख के बारे में जानकारी हुई? जोही को यूंकि तो मुझको को होगे को इसको जो हूंने सित्ट थिक है कि आपकी वीडियो कि आपकी लगा हूं है उसका कई वीडियो इंफेक्ट हम ने आपके देखें जो यह सब कुछ विवाद Elvis के साथ जुड़ा खासतोर से जब बिग बहुस में जीता यह जो सब कुछ विवाद लाए जगले कई वार भी होता है तो उस पर कभी आपके कोई बातचीत या आप कभी बताने की कोई बात मत रखता हैं भी अपना मत रखते हैं मुझे घरम सब बच्चे माबाप से बात करते हैं माबाप में बच्चों से बात करते हैं पहले जब Elvis जो था छोटा वालक अब जब फेमास हुआ उसके बाद क्या परिवर्तन आया या अल्विस में कोई चेंजे आपने देखे किसी त बात चेंजे नहीं के प्रेक्ट पासे होगा कि एंपने बच्चे के बारेट जो को गचा कोई सोच तो कि वह किसने किया है किसने नहीं इंट लो एइगें में आप के स्वाफने रोशनी में बेटतें थिर विंश्ड़ परकोशनी क्वे यह किया उन्होंने पता तो उनको भी है अब दिखिए जो चुकि दर्सक है और बहुत चर्चा चल रही है चुकि मैं आप बताऊं कि हमारे घर में भी कुछ लोग है जो एलविस को पसंद करते हैं मैं साब बता देना चाहता हूं तो यह चुकि मैं अब यह क्यों कर रहे हैं अगर ऐसा है लेकिन फिर वहीं चल्चा यह चलती है जेखिए जो सेलिब्रेटीज हो जाता है चुकि मैं पत्रकार हूं तो मेरे जिमदारी हो जाती है अगर स्रणक पर मुझे लोग पहचानते एक खुले से चुकि आप भी माबाफ है मैं भी एक किता हूं मेरे एक सवाल है कि जो वीडियोज आते हैं और आजकल चुकि यंग जेनरेशन है लोग थोड़ा सा खुले विचार के हैं तो जो वीडियोज आती है जिसमें कई अपशब्द भासा का इस्तवाल किया जाता है और स में घुर्चूबर स कभी आप लोगों ने वह वीडियोज देखे हैं तो एक वीडियो मैं तो बहुत कम देखता हूं आप देखा से और कुछ लगते हैं कोई शचाव्द में उसको समझा देती हैं कि आपने कभी बातचीत की कि इस तत्रह के अब और शब्द मालो जो मुझ अभी जो रिसंड का जो विवाद हुआ था ड्रग पर हम फिर आएंगे एक मुनववर फारूकी के साथ फोटो जो पिक्चर जगड़ा आप लोको मालू मैं कि ये जो मुनववर फारूकी के साथ जगड़ा है उसका नहीं फोटो जो वायरल हुआ था अप बताओ क्या है नही हम तो आप से पुछने घर में चल्चा हो जब आप इसने मुनववर का जिकर कर दे तो बताओ से हैं मैं क्या बोल रहा हूं जो ये उसकी फैंस है और जो अभी ट्रोलिंग पुरा ट्रेंड किया था एल्वेस कोई मुनववर फारूकी है उसके साथ कोई कोई सोसल मीडिया म पिछे से हाथ डाल के सचिन कोई किया था अच्छा फिर क्या हो गया तो पिछे से जैसे सारे किर्केटर बगएर बस वो काम किया था तो क्या हो गया विबाद क्या हो गया इसको किसको एल्वेस ने उसको गड़े क्यो लगा लिया किसको मुनवर को मुनवर को मुनवर को इसको लेकर ही तो जगड़ा तुछ नहीं किसी को मुद्धे को लेकर एसी बाते सोचती हैं खूब दिन भर ट्रेंड चला मुझे नहीं पता जिनाथ समय पर ट्रेंड चला उसको लेकर ऐसी नोबत आ गई मैं बताता हूँ, Elvis जो एक खास राइट विंग या हिंदुत की बात करता है Elvis और इस वज़ा से जोड़ा से सौल हो चुकी है जी आप अपड़ा से मैं बोलूँ हाँ, बिल्कुल बोलूँ प्लीज मुझे नहीं पता आप कौन है कोई मुद्धा नहीं इन चीज होगा जी मैं तो बहुन के टीचर हूँ, अगर हम यह चेजर रखेंगे जाति दारम यह चीजर मैं तो कोसो दूर हूँ, आप माने ना माने, आप मेरे जितने स्कूलों में पता करें कि मैं तो यह कहते हूँ बच्चों से, कोई अगर बच्चा है कि मेरे साथ चल को जाती वाद अब कहला तो कहना कि तुई है हम इंसान हैं अगर बच्चे ने गड़े लगा लिया मेरे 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 कोई फर्क ने पड़ता है तो मेरे असाफ से तो भूर ठीक है ऐसे तो मैं जादा तो नहीं बड़ी बात कहूंगा लेकिन हमारे बड़े-बड़े जो देश को चराने वाड़े उन्हो के चीजे शोट हो चुकी है यह देखिए आप टीचर अध्यापक के और बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात की और एक अध्यापक को ऐसे ही होना चीए समाज को सही रास्ते पर लेकर जाना चीए अब इस चीज़ कोई बुरा भी मेरा भी मान लेकि उसका पिता ऐसा कह अध्यापक को ऐसे ही होना चीए ऐसे ही अध्यापक पूरे देश में आज की दौर में ऐसे ही टीचर की जर्वाट है लेकिन फिर अब वहीं पूछा जाएगा एक सवाल अगर आप अध्यापक है तो और जो आपने फिर बार बार और चुकी देखिए मैं यह सवाल पुछ प्लीज इसको लेकर भी चर्चा है हाल फिल हाल में फिर ही बोला कि अगर मैं आप एक अध्यापक हैं आपका जिम्हाडरी है आपने जिम्हादारी निभा रहे है मैं पत्रकार को ब्र pen कि जम्हादारी निभावगा अगर यलविश पहले क्या था वह मतलब नहीं लेकिन ब अब नहीं बढ़ जाती है कि उसको अपने बोलने पर जब खास तोर से नहीं जब वो वीडियो में आता है सोसल मीडिया में आता है तो बोलने पर चालने पर थोड़ा संयम रखा जाए चुकि यह अध्यापक है आपने कभी यह बातचीत की जो विवाद और अभी विवाद हा कर दो बोला है कि वह देखो मैं तो बेंग टीचर मेलकुल कहूंगा उसको सम्झाता भी रहता हूं और सम्झाओंगा भी आगे और इसकी पिटाइभी कर दूँगा कर देता हूं मैं अगर गलत बात है तो ठीक ऐसा नहीं वो मेरा बेटा है उसका मेरा ही सबसे पहला मैं ही कर गलत करेगा वो कहीं लगेगा हमें तो आपको लगता है कि मैं डाटता हूंगा मैं जैसा अपने बेटे मैं तो क्लास में यही कहता हूं कि जैसा मैं तुम्हें डाटता हूं अपने बेटे के समान समझगे बच्चों को डाटता हूं मैं कि चीजे गलत है तो गलत है वो अ सब्सक्राइब करने की कोशिश है आपका बेटा इतना बड़ा इंफुलेंसर है लेकिन आज की डेट में इस पर यह आरोप है कि वह सांप की जहर का इस्तमाल करता है वह आरोप यह बिल्कुल बेगुनिया दे और अब तो यह भी आरोप 27A सबसे संगीन धारा NDPS Act की लगा दी यह भी एक है कि उसके पास से कोई ड्रक रिकावर नहीं हुआ यह भी हम आपको बताते चलें कि यह सबसे पहले हम यह क्लियर कर दें कि दरसल नौंबर में यह केस दर्च किया था नोईडा पुलिस ने पीएफे जैसा कि एल्गिस के पिता राम उतार जी यह कह रहा है पीएफे ने बकायदा एक कुछ एविडेंस दिये थे सेक्टर उन्चास पुलिस थाने में एफाई यार दर्च हुई थी और बहुत धरानी के बात है कि जिस दिन जिस अधिकारी ने एफाई यार दर्च की उसी का तबादला हो गया था उसके बाद सेक्टर बीस में केस ट्रांसफर हुआ नवंबर में एफाई यार दर्च हुई और अब मार्च में यानि चार पांच मेंने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है मार्च में एल्वी स्यादों को अचानक जैसा पिता बता रहे हैं कि नोटिस आपको दिया और पू द्रच का सिवन भी करता है इस तरह के भी आरूप लगर है सर एक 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 बात गला तरह आए ऐसे कोई कुछ भी लगा दे इंचे जोंगा को तुक थोड़ी ना है ठीक है पर हम दर एक ही चीज गएंगे कि आप एक बार पुछोगे या लाग बार पुछोगे हमारा लड़क बिल्कुल बेकसूर है बेकसूर है और बेकसूर है उसको फसाया गया है बिल्कुल आज जिसने फसाया जिनोंने उनसे भी पुछो कि ऐसी क्या रंजिश्ट थी एक बच्चे से कि अधार लगा दे कि को भी बाहर नहीं आएगा हूँ ने बाहर तो ऐसा नहीं हदालत है क्योंकि हमारे तो पता नहीं ना थारा क्या होती है 27 जो ए धारा होती है न्डीपेसक्ट की वो मैंने चुकि सुसांत के दौरान कवर किया था मुंबई में रहते हुए 27 एंडीपेस हेशर में होता है drug की financing करना आच खरीद फरोग्त करना financing के दाला तो कार आब श bırak शाकार उसमें इنت अजद कि बाहते हैं कि बहुत आओने लगा किभी बेब उनियाद लगा कितने जिंक फूछ रहलेगा कोई ये बताओ मुझे, भुछ ने रहे रहे किसी बच्चे को फुसा कर, गल्ट गल्ट, क्या किया मलिए ऐसी नहीं नहीं चीज़े, नहीं जो हमेने तो जिन्दिक में सुनी नहीं है, हमें नहीं पता है मैं 24,000 गंटचन हमारे पास रहतेält हैं हमारे बच्चह कैसा है कैसा है कैसा नहीं क्या नहीं करते है यह ब चिछे उठागे है उठा उठागे ज्यए किक तनिकल कर कहां से कहां पहुच गया यह चीज. उडी वे यूटुबर बैठे हुए है, क्या मेरा लड़का यूटुबर है, ऐसा इसमें, क्या पिछे लग गए इसके, क्या देख लिया ऐसा? कोई कुछ भी लगाए मां कि ऐसा कुछ भी नहीं है कुछ भी नहीं है कुछ भी महां के लिए बादकime लिवाड़ धुन है हमारे लड़के को उने गार नहीं है यहां पिछ बाती ना त। पिसले चैनल पे भी कहा है कि मुझे हजार जनम मिले पिता बनने के लिए तो मैं इसा ही बेटा चाहूं जैसा मेरा है कि फक्र मैशूस कराया है हमेशा ही उसने हमारा सिर्फाक प्रूपा जिस के लिए हम इस चीज के लिए हम शिर्फ जुकाएंगे भी नहीं क्योंकि हमारा लडगा बेक सूर है कि नजरी प्रूपालिक का है और यह अपील करने आया आप लोगों से बस इसी बारे में कि उसकी च सवाल है वो पूछा और देखिए ख़वर चल भी रही है यह बास तो सच्चाई है क्या आपके वाजिव सवाल थे जो भी हुए थे मैं बिल्कुल है ने प्लीज पूलिए कौन सा सवाल आपको चुभा बिल्कुल हो सकती है देखे ने वो चीज का जवाब दो ना कि लगजरी गाड़ी आए फोर्चुनर गाड़ी हमारे गाव में हर तीसरे गर में ख़ड़ी है जी छोटो आप इसे जोगमत करो आप छोटो ने चुकि भाई है हमारे एसे लाइन उसके पास गाड़ी होना पैसा होना अगर अपनी ओ मेहनत से कमा रहा है तो कोई जूर्म नहीं है आप आपको यही बता दे रहा हूं? वीडियो में तो थोड़ा सा लोगों को दिखाने की लिए करते होगा यह है वह चीज है वह अलग चीज है असलिस अश्वाव है वह दस बाई दस के कमरे में लेट तावी भी आकर हम खाट पे सोते हैं भाई लेकिन जो आपने बात बताई उससे थोड़ा सा मैं विच्रित हूँ कि मैं भी पता करूं कि मुझे नहीं पता था इन चीजों के बारे मुझे दहराएं लगाई है 29 ड्रक्स के लिए साजिस 27 ए ड्रक्स की फैनेंसिंग करना आज लगाई आज नहीं नहीं उसी एक्ट में ग्रिफतारी हुई है यही तुम्हें आपको बता रहा हूं जो यह खबर चल रही है कि जहरी यह जहर पार्टी यह पता नहीं आपको जानकारी तो हम आपको जानकारी दे दें कि उस पर जो यह सांप वाला जो होता है इंडिकेट चलाते हैं ड्रक्स के लिए पैसा करते हैं उसमें डीपियस एक्ट लगता है तो एंडीपियस एक्ट भी लगाए इसमें और उसमें गिरफतार हुआ है तब ही जो आप देख रहे होंगे यह जहर वहर की बाद सो जासे लगाने दो जिसको भी वक्तिशीज का भ आप से बिल्कूल बुलाओंगा आप दोनों को बुलाओंगा और आप आएंगे मैं यह बोला हूँ जैसे आभी आपने उसकी बात की पर देके हर पिता चाहता है कि उसका बेटा उससे अधा कमाया और बिग बिग बॉस में जा रहा है इतना बड़ा सुस आजकल तो यूट अचास गाड़ियां हों हमें कोई अतराज नहीं है दो हमने कभी ख़बर चलाई लेकिन हाँ यह बी एक कड़ी सचाई है कि आज की डेट में एल्विस किरफतार है उस पर आरोप है नोड़ा प्लिस ने प्रेस रिलीज जारी किया है प्रेस रिलीज हमारे पास है और उस पर आरोप है इस वजह से मीडिया इस वजह से हमने आपसे पूछे हमने कभी हम आपसे कॉंटेक्ट नहीं करते कभी हम आपसे सवाल नहीं पूछते आज हम यह सवाल पूछ रहे हैं क्योंकि हकी बिग बॉस ओटीटी का विजेता आज लुकसर जेल में बंद है और उसके माबा आप परिशान है इस वजह से हम भी आपसे बात करना चाहते थे हम चाहते थे कि आपकी बात लोगों तक पहुचे कि क्या यह जो ड्रक्स कारोप है कि वो ड्रक्स यूज करता है ड्रक्स के लिए फैनेंस करता है रेव पार्टियां अलग अलग होती है जिसमें कोई दूचा जार में आनुमान नाहो जी चुछाती बाड़ के दिखा दूंए अच्छ नहीं करता हो कुछ भी नहीं करता है ऐसा काम कुछ भी और इसी चीज़ गामे अफसोच है कि कुछ किये बिना उसका नाम बे जोड़ दिया वो जब मोके कुछ कहीं कुछ भी है नहीं तच में इस सरवक्त का इन जार पहाओ हजार बार कितनी बार कवाओ कि नहीं है इस इस इसलेशन कुछ भी इतना भी इनको सब बुद्यद्य भग्वान जिनों रेसा चीज़ चीज़ की है लेकिन कहीं ना कहीं सोचे वह भी पुलिस जो अगर कहना चाहें आप उनको अब तो उनका रोल आपने बता दिया कि उन्हां तो कर दिया जो नहीं अभी 14 दिन की नहां चाहूंगे जिनके एंज्यू के थ्रू ये चीज हुई है कि एजे माः सोच के देखो अर जो इनके भी वाड़े हिरे उनके ओपर ध्य हन दो कि या कर रहे हैं किस बच्चे उपर एलिफिशन लगा रहे हैं गलत यह उनकी जिम्मेवारी बनती है तो एक ऐजे मावा सोचे कि आज उनके मावाप किस सीचुशन प्रूजर रहे हैं क्योंकि उनके लिए एक बेटा है बस मेरी बात पहुंचे तो मेनका गांदी जी तक पहुंच जाए यह जीज़ अवेड़ा पुलिस वाला उसे क्या कहना जी है वे भी कहीना कई पिता भी है एक जगे और करेंगे बात अगर आप कहरें कि चोदा दिन बात दुबारा कुछ क्या बता रहे हो आप अभी तुछ साथ कस्टिगी अपील करेंगे हम कुई इसको पुन्रा बिटती होगर ऐसा हुआ है तो उनसे मिलें कि उसे करेंगर मिल जाएंगे तो कि ऐसा मैं कह रहा ह पी एफए की जो आपने बात करी पी एफए का ये कहना है कि उनके पास कावी एविडेंस है आडियो है वीडियो है जालो ठीक है जी कहने दो इसके पहले क्या कभी जब जैसे नोडा पुलिस से सामना आमना हुआ पुलिस से क्या इसके पहले कभी ऐल्विस को लेकर किसी और अब पुलिस से कभी सामना होगा? नहीं. कभी कोई? कभी नहीं. नोड़ा पुलिस के नोवंबर मोधा इग वर सामना तब बुलाए था इसको. जब ये केस वा था. तब बस दो गंटे पूस्तास कर गहर बज़ा होगी. उसके बाद बुलाए था. पुलाश्ट ब्यान अंगित कर ने हम चले गए लेके में. उसके बाद बता नहीं अब आप बता रहे होए जानकारी हैं कि ऐसा ऐसा हुआ है. हुआ तो कुछ भी नहीं है लेकिन चलो. आप कहरा तो मान रहे हैं कि ऐसा. अगर हमैं छोच खिव कि हमारि लडके ने कुछ किया है. लड़का सोस्ता मैंने कुछ पिया है. ज tut protochod blessings सोच वे चार महीने भी नियुन हुआ एं पिके हमारा कैश्ट करता वेकित करण घर के वख डिख अनृट. वहां भी नहीं हम इंगा पता था क्या चल रहा है अब अराम जे बैठे वे था पने गर में शांती की जिंदिगे वह अमारे लड़का निर्दोस है तो पुछ भी नहीं है अगर एक ही बात कहता हूं तो पाबज मेने कुछ किया है नहीं है तो मैं क्यों डरने की क्यों कि वहां में हमारे पुछ करने के लिए यह परण देखे का बीज़गर को तर्स पादा था इन राजों यू नहीं हो तो पुलीस ने रोका था ने तो कुस्मक क्या हूआ था इन इंहां तो मीड्या में लाओं त तब चला दिया था था तो फरा रहे वह तो तीन राजों के तो फिर आपकी उसमत अलविस से बाद चीत होई थी? तो आई रहा था पंबे से महात वह रहा है पापा जयार क्योंकि उस दोरान था ही वहीं पर बोले यह क्या चल दिया जी क्या चलना को आईकशन की वाना इतो क्या है अगर उश्टेम मुझे ृ- बोटियू जा करना था उठाइ् जा अगर जाना हो अगयि थी?